हेलो बच्चों, नमस्कार, क्या हाल चाल, तो कैसे हैं आप सब लोग? आखिरी चैप्टर में आपका स्वागत है। इनऑर्गेनिक के इस सफर में हमारा आखिरी चैप्टर है उम्मीद का, है ना। और इसके बाद हमारा कंप्लीट जो सिलेबस है वो उम्मीद सीरीज पे हो जाएगा ये है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, बहुत सारे मैसेज आते हैं, सर पहली बार जुड़ा है छोड़ दें क्या? बेटा कम से कम एक दो सवाल तो आएंगे, है ना, कम से कम एक और ज़्यादा से ज़्यादा तो दो आराम से आएंगे। छोड़ के नहीं जाना है, छोड़ के नहीं जाना है ये चैप्टर। इस चैप्टर को छोड़ने के लिए कहने वाले जो गुरुजी लोग होते हैं वो फिर एक एक घंटे के शॉर्ट्स बना के भेज देते हैं, वो फिर अलग तरीके से पढ़ाते हैं, है ना, अलग तरीके से। अगर इस चैप्टर को देखा जाए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। असल मायने में असली इनऑर्गेनिक chemistry यही होती है। वो तो ठीक है अब तक थी नहीं तुम्हारे सिलेबस में, पर अब है, ठीक है भाई। चलो इसी बात पर लाइक करो, लाइक करो इसी बात पे, अब भी करो। हैं, डांस का वीडियो तुम बिना देखे लाइक कर देते हो, बिना मांगे। पढ़ाई का वीडियो के लिए मैं लाइक मांगूंगा। चलो करो, अभी करो, आप रिफ्रेश करो। हम्म, अभी देखो कितना हुआ, हजार लाइक से पहले शुरू नहीं कर रहा मैं, नहीं हुआ। चलो लाइक करो, अभी करो। एक आ गया, कह रहा पढ़ने का मन नहीं होता, हो जाएगा भाई, कर तो सही। यस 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 यस, जल्दी, जो भी नया आ रहा है लाइक करो रे, जल्दी लाइक करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, हेलो गाइस फॉलो कर लो। अब करूंगा स्टार्ट। नौ सौ पचासी, पंद्रह लाइक और एक हजार लाइक होते ही पढ़ा दूंगा मैं, एक हजार लाइक होते ही शुरू कर दूंगा। एक हजार लाइक हो गए, आ जाओ भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, शुरू करो, आ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, फटाफट फटाफट फटाफट। देखो चैप्टर का नाम salt analysis, एक सॉल्ट जिसका analysis करेंगे। एक सॉल्ट में क्या होता है, एक सॉल्ट में क्या होता है? अरे एसिड और बेस होता है। अच्छा, तो एसिड और बेस से बना हुआ जो चीज होती है उसको क्या बोलते हैं? सॉल्ट बोलते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे इसमें करने क्या वाले हैं, एक तो कंप्लीट चैप्टर पढ़ने वाले हैं। और अच्छी बात ये मैं बता दूं कि हमारे neet के सिलेबस में जो जो एनायंस हैं वो ये लिखे हुए हैं और जो कैटायंस हैं वो ये लिखे हुए हैं। एक बार बड़ी प्यारी नजर से इसे देखो भी और नोट कर लो, और सौगंध खा लो कि इनमें से ही सवाल आने वाला है, और सौगंध खा लो कि इसके अलावा मैं भी नहीं पढ़ाऊंगा। जो कुछ बेसिक चीजें हैं वो कॉमन है वो तो पढ़ाऊंगा, लेकिन जो स्पेसिफिक टेस्ट होते हैं, कंफर्मेटरी टेस्ट होते हैं, मैं इन्हीं कैटायंस के और इन्हीं एनायंस के पढ़ाऊंगा। इसलिए कमेंट बॉक्स में जाके ये लिखना बंद कर दीजिएगा कि सर ये तो बहुत ज्यादा है, याद नहीं हो रहा है। तो बेटा एक घंटे वाला वीडियो देख ले, कोई कहीं पढ़ा रहा होगा, बहुतों ने पढ़ा दिया salt analysis एक एक घंटे में, वो पढ़ा थोड़ी रहे, वो तो बता रहे हैं। तो तुम बताने वाला देख लो फिर, या तो या सीखना है तो फिर इधर आ जाओ, दोनों चीजें तुम्हारे पास है ना। मैं तो तुमसे प्रोडक्ट बुलवाऊंगा, मैं आज तुमसे प्रोडक्ट बुलवाऊंगा कि क्या बनेगा ये तू बता, क्योंकि मेरा काम है पहले सिखाना। शुरुआत में मैं आपको ऐसी बेसिक बेसिक चीजें, सॉल्युबिलिटी के ऑर्डर्स जो हैं वो सिखाऊंगा, उसके बाद मैं आपको चीजें, उसके बाद वो टेस्ट आपके लिए मजाक हो जाएंगे, मजाक करेंगे हाँ ठीक है ये तो आता ही है, है ना। किसी चीज को याद रखना है वो तब आसान हो जाता है याद रखना जब आपने समझा हुआ हो। ओके, टाइम, हर्षिता वर्मा पहले ही टाइम पूछ रही है। <laughs> बेटा हर्षिता पता नहीं कितना टाइम लगेगा, <laughs> आप तो मुझे नहीं पता। चले जो भी नए आ रहे हो लाइक करो, आ जाओ भाई। तो ये नोट कर लिया क्या? हाँ भाई राजे, नोट कर लिया क्या राजे? ओए राजे, हाँ बारह बजे तक तो निपटा दूंगा, कोशिश करूंगा बारह बजे से पहले भी, है ना। एक कह रहा है सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस करा दो, भाई भाग जाओगे यहां से अगर इसके सीधे सवाल करा दिए तो। यस, लोगों के दिमाग में, बच्चों के दिमाग में इस चैप्टर को लेके गलत फहमियां भर दी हैं लोगों ने, टीचर्स ने। अरे कुछ नहीं है, छोटा सा चैप्टर है। छोटा सा चैप्टर है, हैं? अगर कंप्लीट salt analysis होता ना बेटा, पूरा एक रजिस्टर भरता है उसमें, एक साइड में एक चैप्टर का एक रजिस्टर होता है, मोटा वाला salt analysis. ये तो ठीक है, शुक्र मनाओ कि यही सब दिया है और हम भी एनसीईआरटी बेस्ड ही पढ़ेंगे। आजा आओ अब शुरू करते हैं, आ जाओ। Salt सबको पता है, Salt क्या होता है? एसिड प्लस बेस। क्या नई चीज है? नहीं है सर, Salt प्लस वाटर। जैसे H C L N A O H ले लिया, एसिड है एन ए ओ एच है, बेस है, एन ए सी एल बन गया एच टू। अब जो भी Salt बनता है बेटा उसमें एक केटायन होता है और एक एनायन होता है। इस Salt में एक केटायन होता है और एक एनायन होता है। यहां तक किसी को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, पूछ नहीं रहा हूं, होनी नहीं चाहिए। केटायन को इस टेस्ट की भाषा में बेसिक रेडिकल बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा इसको? जब भी हम टेस्ट करते हैं तो salt analysis में केटायन को ऐसे बोला जाता है कि तू क्या है, तो वो कहता है कि अब मेरा नाम बदल गया है, मुझे दुनिया बेसिक रेडिकल के नाम से जानती है। ठीक है, हम भी इतना कोई एम्फेसाइज नहीं कर रहे हैं इस बात को कि उसे बेसिक रेडिकल ही बोलना है, बट मैं बता रहा हूं कि जब हम salt analysis करते हैं तो इसकी भाषा में इसे बेसिक रेडिकल बोला जाता है। सर याद कैसे रखेंगे? बेसिक का बी और बेस का बी, ऐसी चीज जो बेस से मिली हो, बेस से, ये बेस है हमारा, बेस से कौन मिला है हमको? केटायन मिला है, कम्स फ्रॉम बेस। और एसिड रेडिकल मतलब एनायन, ए से A, acid radical anion, acid radical anion. और एनायन कहां से आता है बेटा? एसिड से आता है। एसिड रेडिकल जो है वो किससे आता है? Acid, acid radical acid, basic radical base. ठीक है, ठीक है भाई, याद रहेगा पक्का, भूलोगे तो नहीं?
इतनी सी बेसिक बात है, ये तो समझ में आ गया। चलो फिर ये salt है। अब salt analysis क्या होता है? जैसे मेरे को कोई एक salt दे दिया, ये सिंपल salt है, हो सकता हो एक से ज्यादा कैटायन हो, हो सकता हो एक से ज्यादा एनायन हो, मिक्स्ड salt हो सकता है, है ना, मिक्स्ड salt हो सकता है, मतलब एक से ज्यादा कैटायन और एनायन भी हो सकते हैं एक salt में। तो उनमें प्रेजेंट कैटायन और एनायन का डिटेक्शन करना कहलाता है salt analysis. तो salt analysis की डेफिनेशन क्या करना है? डिटेक्शन। किसका करना है? एनायन और कैटायन का, है ना। किसमें करना है? जो भी हमको लेबोरेटरी के अंदर चूर्ण दिया गया है उस चूर्ण में क्या क्या है निकालना है। चूर्ण बोले तो सैंपल, सैंपल बोले तो मिक्सचर। लैब असिस्टेंट एक पुड़िया में थोड़ा सा आपको क्या देता है बेटा? चूर्ण देता है, सफेद चूर्ण, हल्का नीला चूर्ण, हल्का भूरा चूर्ण, है ना, ऐसे बहुत सारे चूर्ण होते हैं। तो उस चूर्ण में क्या क्या है वो देखना है भैया। चूर्ण समझते हो? हाँ ठीक है, ठीक है। तो अब ये क्या कहलाएगा? Salt analysis. ये एक क्वालिटेटिव ANALYSIS होता है। क्वालिटेटिव ANALYSIS का मतलब है उसमें आपको ये नहीं निकालना है कि इसमें कितना प्रेजेंट है, उसमें क्या प्रेजेंट है। कभी भी किसी चीज के लिए, जैसे आपको एक salt दिया कि इस चूर्ण में क्या है, तो वो एक क्वालिटी वाली बात होती है, क्वालिटी वाला कैरेक्टरिस्टिक है कि इसके अंदर ये है, बस कितना है नहीं पूछा, वो होता है क्वांटिटेटिव मेजरमेंट। हम क्वांटिटेटिव की बात यहां पर नहीं कर रहे हैं। Salt analysis is a qualitative analysis. आपको सिर्फ यह पता करना है कि इसमें है क्या, किस तरह के कैटायंस इसमें है और किस तरह के एनायंस इसमें है, यह कहलाता है क्वालिटेटिव। अब सही है ना? यस। एनसीईआरटी की नीड है क्या नोट्स के बाद? किंजल कश्यप पूछ रही है। किंजल कश्यप, पहली चीज तो एनसीईआरटी इसकी जो प्रैक्टिकल वाला लैब मैनुअल होता है वो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, और अगर किसी के पास है खरीदी हुई तो एक अच्छी बात है, इलेवन ट्वेल्थ में कभी खरीदी हो तो। और अगर इतना नहीं होता है तो मैं सिंपल सी भाषा में कह देता हूँ कि नहीं जरूरत है, है ना। ये नोट्स अगर तुम अच्छे से करके चले जाओगे तो तुम्हारा सवाल तो नहीं अटकेगा, ठीक है। क्योंकि जेईई मेंस के इस जनवरी वाले सेशन के भी मैंने देख लिए क्वेश्चंस, वो तो मैं करवा भी दूंगा, और जेईई मेंस के अभी अप्रैल वाले कल से शुरू हुए हैं, जो कल आया था salt का क्वेश्चन वो भी आसान है। तो नोट्स से बाहर कुछ नहीं जा रहा है, जेईई मेंस नहीं जा रहा है, NEET डेफिनेटली नहीं जाएगा, आप चिंता मुक्त रहिए, निश्चिंत रहिए। ये कर लिया तो भैया जो भी सवाल आया वो आपका पक्का। अब बात आती है कि सर हमारे पास तो चूर्ण में एनायन भी होगा और कैटायन भी होगा, तो पहले हम किसका टेस्ट करें? अच्छी बात है सर, है ना, आपने पूछा है ना कि पहले किसका करूं, तो ये भी बहुत बड़ी बात है। कह रहे कि पहले किसी का भी कर ले, मेरा मन कर रहा है आज मैं पहले कैटायन का करूंगा। नहीं, तेरे मन से नहीं चलेगा, तेरे मन की जब बात यहां नहीं चलेगी, चलेगी किसकी? मन की। किसकी? मेरे मन की। कैसे? मैं जो बताऊंगा वो सुन, फिर उसके बाद समझ आएगा। पहले हमेशा एनायन का ही किया जाता है।
पहले जब भी उस चूर्ण को, उस चूर्ण में तो कैटायन एनायन दोनों है ना बेटा, पहले किसके टेस्ट लगाएं सर, पहले किसका पता करें, तो पहले हमेशा एनायन का पता किया जाता है। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? Reason, if any interfering anion, ओ हो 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 हो, मतलब एनायन को इसलिए पहले किया जा रहा है कि कुछ खराब एनायन होते हैं बेटा, बेकार एनायन है ना, बेकार एनायन है जिसका काम होता है रोड़े अटकाना, है ना, मतलब दूसरों का काम खराब करना, जिनको बोलते हैं इंटरफेयरिंग एनायंस। क्या बोलते हैं? If any interfering anions is present in mixture then they will interfere with test of some cations. अगर आपने पहले एनायन का टेस्ट नहीं किया तो आपको पता नहीं चलेगा ना। अब मान लो उसमें कोई इंटरफेयरिंग एनायन प्रेजेंट हुआ और तुम पहले कैटायन का टेस्ट कर रहे हो, ऐसा नहीं कि तुम पहले कैटायन का टेस्ट करोगे तो वो चूर्ण मना कर देगा कि चूर्ण में से एक हाथ आएगा कि झापड़ मार के पागल है क्या, है पहले ये क्यों कर रहा है, ऐसा नहीं है। पहले, पहले कैटायन का टेस्ट करोगे तो हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन तुम एक मिस्टेक कर दोगे। क्या कि अगर तुम पहले एनायन का टेस्ट नहीं करते हो और मान लो कोई इस तरह की प्रजाति प्रेजेंट हुई, इंटरफेयरिंग एनायंस प्रेजेंट हुए, तो वो तुम्हारे कैटायन के टेस्ट को भी खराब करते हैं, इंटरफेयर करते हैं। इसका मतलब है कैटायन के जो तुम टेस्ट पहले कर रहे हो वो भी ओरिजिनल नहीं आएंगे, सही नहीं आएंगे, एक्यूरेट नहीं आएंगे, गलत आएंगे। तो इसीलिए पहले क्या करो, पहले एनायन के ही टेस्ट करो। तो एनायन के टेस्ट करने का सर हमें क्या फायदा हुआ? अरे एनायन के टेस्ट करने का हमें यह फायदा हुआ कि अगर कोई इंटरफेयरिंग एनायन है तो हमें पहले ही पता चल जाएगा कि भैया इंटरफेयरिंग एनायन प्रेजेंट है, नहीं है ओके, और है तो हमें पता होगा, या फिर उसके कोई सुटेबल मेथड्स होंगे हटाने के तो हम हटा देंगे उसको, ठीक है। इसीलिए पहले एनायन। सर ये कौन होते हैं, ये कौन होते हैं, इसको हटाओ, ये तो बाद की बात है, पहले गलती से स्लाइड आ गई। लो, ये कौन होते हैं? तो इंटरफेयरिंग एनायंस होते हैं बेटा borate, phosphate, arsenate, oxalate, fluoride और सिलिकेट। सिलिकेट का फॉर्मूला इसलिए नहीं लिखा क्योंकि सिलिकेट तो बहुत तरह के होते हैं, चेन सिलिकेट, रिंग सिलिकेट, है ना, थ्री डी सिलिकेट, तो सिलिकेट तो एक ग्रुप है, तो फॉर्मूला लिखने का यहाँ कोई लॉजिक नहीं है, इसीलिए सिलिकेट्स तो आपने पढ़े हुए हैं किसी जमाने में, मुझे याद है, अब तो वो सिलेबस में से हट गए, बट आपको पता है कि सिलिकेट्स एक ग्रुप होता है। तो आप सिलिकेट को सिर्फ ऐसे समझ लो कि एसआई से रिलेटेड उसका ऑक्साइड, सिलिकॉन और उसका कोई ऑक्साइड, अब वो उसका फॉर्मूला कुछ भी हो, S I O four four minus हो सकता है, S I, O three two minus हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है, वो आप छोड़िए, प्लस सिलिकेट याद रखिए। और याद रखने का तरीका है, बाप सॉफ्ट है, कैसे याद रखोगे? Borate, arsenate, phosphate, silicate, oxalate और फ्लोराइड। बाकी ऐसे याद रखता हूं, बाप सॉफ्ट है, है ना, याद रह जाए तो अच्छी बात है, किसी भी तरह से याद रहना, क्योंकि वो neet में सिर्फ आपका ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा एनायन इंटरफेयरिंग एनायन है, इससे रिलेटेड कोई बहुत बड़ा सवाल नहीं आएगा, ठीक है। या मैं तो कह रहा हूं neet में ये पूछ लेगा वो कि भाई अगर तू ले, एक्चुअली वो मेरी बात सुनो, कायदे की बात बोलूं, इन्होंने इस बार प्रैक्टिकल chemistry ऐड क्यों किया?
क्यों किया? ताकि वो ये चेक करेगा कि भैया बच्चा स्कूल गया है कि नहीं गया है, है ना। और अगर स्कूल गया है तो प्रैक्टिकल किया होगा, और अगर प्रैक्टिकल किया है तो पता तो होगा कि पहले किसका टेस्ट करते हैं। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि neet में कहीं ये सवाल ना आ जाए कि मिक्सचर में पहले किसका टेस्ट करते हैं, केटायन का या एनायन का। वो तो इतना सिंपल सवाल भी पूछ लेगा। तो आंसर है एनायन का। फिर वो ये पूछ लेगा कि इनमें से कौन सा एनायन इंटरफेरिंग एनायन है, तो इंटरफेरिंग एनायन जो है वो आपके सामने है क्या कि बाप सॉफ्ट है, है ना? खुददार मतलब गुस्सा नहीं करते, पापा में पापा बहुत सॉफ्ट होते हैं। हाँ सर, मेरी फ्रेंड आपको, अच्छा शांभवी, ले नाम ले लिया बेटा, अब क्या हुआ शांभवी का? शांभवी, जय हो माता पार्वती की। चलो चलो ठीक है, बाप सॉफ्ट। अरे भाई देखो, मैं आगे भी बोल रहा हूं, अभी भी बोल रहा हूं कि ट्रिक्स बनाने की जिम्मेदारी मेरी नहीं है। ट्रिक्स बनाने की जिम्मेदारी उसकी होती है जिसे याद करना रखना होता है। मतलब मुझे तो याद है कि मैं तो डायरेक्ट बिना ट्रिक के भी बना लूंगा, और ये ट्रिक भी शायद मैंने पढ़ाते हुए बैच में ही बनाई है, मैं पहले से नहीं लाया हूं। आगे भी ऐसा कहीं पे भी तुम्हें लगे कि ट्रिक बनानी है तो मैं तुम्हें एक मिनट का समय दूंगा, सबसे बेस्ट ट्रिक को चुना जाएगा और इनाम दिया जाएगा जब वो सेलेक्ट होगा तब। उससे पहले तो कैसे दे दूं, या thank you बोला जाएगा इनाम के नाम पे, ठीक है। आ जाओ भाई, आ जाओ नेक्स्ट। तो मुझे बताओ वापस से, यहीं का यहीं याद करके आगे बढ़ो, यहीं का यहीं आगे याद करके आगे बढ़ो। बताओ एनायन, बोलो बोलो फटाफट, बोलो बोलो फटाफट, बोलो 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 बोलो, क्या कि कौन से होते हैं बेटा, बताओ इंटरफेरिंग एनायंस कौन से होते हैं? तो बोले कि जिस भी ट्रिक से आपको याद है, बोरेट, आर्सेनेट, फॉस्फेट, है ना, सिलिकेट, ऑक्जेलेट एंड फ्लोराइड्स, याद हो जाएंगे बेटा, है ना। बाप सॉफ्ट है या जो भी आप, कुछ बच्चे लिख रहे हैं बाप ऑफ सिलिकेट, हाँ बहुत बढ़िया, बाप ऑफ सिलिकेट है, जैसा भी आपको ठीक है, बाप ऑफ सिलिकेट, ठीक है। फिर आते हैं कि सर एनायंस की बात कर रहे हैं, शुरुआत में एनायंस ही पढ़ेंगे, एनायंस का टेस्ट करना है। अब एनायंस के क्लासिफिकेशन देख लेते हैं, क्योंकि देखो जब तक हमको पता नहीं होगा ना कि इसका एड्रेस क्या है, ये कहाँ रहता है, इसका क्या कैटेगरी है, है ना, तो हम किसी के बारे में बात कैसे करें। डायरेक्ट आएंगे लोग, कार्बोनेट का टेस्ट पढ़ा के चले जाएंगे, तुम्हें तो अच्छा लगेगा कि अरे सर ने एक ही घंटे में करा दिया, है ना, कार्बोनेट का टेस्ट डायरेक्ट सर ने शुरू कर दिया, हमें बहुत अच्छा लग रहा है सर, ओ एक घंटे में, एक घंटे में सर ने बहुत अच्छा। नहीं रे, वो तेरे साथ धोखा हो रहा है, तुम उसको दस बार पढ़ेगा एक घंटे वाले लेक्चर को। क्यों? क्योंकि जब आगे पीछे का कुछ नहीं पता हो और डायरेक्ट टेस्ट कर रहा हो तो फिर मजा नहीं आता, है ना। आगे पीछे का पता होना चाहिए। अरे खानदान के बारे में तो पता करो कि कहाँ का है ये, तो हम खानदान के बारे में पता करेंगे। क्या करेंगे बेटा? खानदान के बारे में। ये खानदान है कि कहाँ से बिलोंग करते हो भैया तुम। तो क्लासिफिकेशन बेसिकली बहुत ज्यादा सिस्टमेटिक तो नहीं होता, जिस तरह से केटायंस का क्लासिफिकेशन एकदम सिस्टमेटिक चलता है, हम आगे जाके पढ़ेंगे भी उनको, लेकिन एनायन का क्लासिफिकेशन इतना सिस्टमेटिक नहीं होता। लेकिन फिर भी कुछ चीजें हैं जिनके बेसिस पे इन्हें क्लासिफाई किया गया है और वो बहुत हेल्पफुल है। और आप बोलोगे कि सर बहुत डीप में जाने की, मैं कह रहा हूं बहुत डीप में जाने की जरूरत नहीं है, ये सीधा यहां से ही सवाल आ जाएगा। वो तो यही पूछ लेगा कि इनमें से कौन से ऐसे एनायंस हैं जो किसी एसिड के साथ वोलेटाइल प्रोडक्ट देते हैं। तो बेसिकली मैं आपको क्या सिखा रहा हूं कि क्लासिफिकेशन यहां पर class A and class B, और फिर इनके अंदर भी दो दो ग्रुप हैं, sub group one and sub group two, sub group one and sub group two. Class A याद रखना बेटा, क्लास ए, क्लास ए वाले वो होते हैं जो किसी एसिड के साथ कोई गैस देंगे। वोलेटाइल प्रोडक्ट का मतलब सिंपल सी बात है, कोई वेपर बनेगी, गैस बनेगी। वापस सुनो, क्लास ए वो हैं जो किसी एसिड के साथ वोलेटाइल प्रोडक्ट देंगे, और क्लास बी वो हैं जो वोलेटाइल प्रोडक्ट नहीं देंगे। तो इसका मतलब है सर ये क्लासिफिकेशन किस बेसिस पे हुआ? तो ये क्लासिफिकेशन बेस, किस बेसिस पे हुआ कि जब हमें salt मिलता है, जब हमें salt मिलता है और हम एसिड डालते हैं, जब हमें salt मिलता है चूर्ण, चूर्ण में हमने एसिड डाला और कुछ नहीं हुआ, तो समझ जाओ क्लास बी है। और अगर चूर्ण में एसिड डाला और कोई गैस निकलती हुई दिखी, वो गैस कलरफुल भी हो सकती है, वो गैस कलरलेस भी हो सकती है, मतलब व्हाइट भी हो सकती है, या आपको कलरलेस का पता नहीं चल रहा तो हो सकता हो कि गैस जब लिक्विड में से निकलती है तो बुलबुले होते हैं, बुलबुले वगैरह आपको दिख रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप क्लास ए में हो। और क्लास ए में भी सब ग्रुप वन और सब ग्रुप टू को इस तरह से क्लासिफाई किया गया है कि एसिड कौन सा लेना है। यहां तो कॉमन लिख दिया बेटा एसिड। अब एसिड अगर डाइल्यूट HCl और डाइल्यूट H2SO4 है तो होता है सब ग्रुप वन, और अगर एसिड अगर कंसंट्रेट H2SO4 है तो सब ग्रुप टू। दोनों एसिड हैं, अगर डाइल्यूट एसिड है दोनों तो कोई सा भी ले सकते हो, डाइल्यूट HCl भी ले सकते हो बेटा, और डाइल्यूट क्या हो सकता है H2SO4 भी ले सकते हो।
तो सब ग्रुप वन वाले डाइल्यूट HCl और डाइल्यूट H2SO4 के साथ रिएक्शन करेंगे और कौन सा कोई गैस देंगे। और यहाँ पर सब ग्रुप टू वाले कंसंट्रेट H, मैं आपको पता है आपको मजाक लग रहा होगा, लेकिन यही तो सवाल आएँगे NEET में, विश्वास रखो यही सवाल है, वो तो ये पूछ लेगा इनमें से कौन सा एनायन कंसंट्रेट H2SO4 के साथ कोई वोलेटाइल प्रोडक्ट देगा, और तुमको पता ही नहीं है। अभी तो मैं हालाँकि इसका क्लासिफिकेशन आगे आएगा तब मैं बता दूँगा। अब सुनो, ये ग्रुप टू हो गया, सब ग्रुप टू हो गया, ये रहा इधर, ये कोई गैस गैसियस प्रोडक्ट नहीं बनाएँगे एसिड के साथ, बिल्कुल नहीं बनाएँगे, ठीक है। तो सर इनमें फिर सब ग्रुप वन और सब ग्रुप टू कैसे डिसाइड करते हैं? तो इनमें कैसे डिसाइड करते हैं बेटा कि इनमें से हालाँकि अपने पास अपने सिलेबस में सिर्फ एक ही एनायन है इस पूरे ग्रुप में से, क्लास बी में से हमारे पास सिर्फ सल्फेट है और कुछ नहीं है। क्लास बी में से सिर्फ हमारे सिलेबस में सल्फेट है, बाकी जो भी एनायंस है वो हमारे सब ग्रुप वन में से हैं और सब ग्रुप टू में से हैं क्लास ए के, ठीक है। तो क्लास बी में से हमारे पास सिर्फ सल्फेट है। तो यहाँ पे क्या होगा कि भाई कोई वोलेटाइल प्रोडक्ट तो आया नहीं, तो क्या होगा कि इनको फिर आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, तो इनके प्रेसिपिटेट बनाएँगे। प्रेसिपिटेट जानते हो, ना घुलने वाली चीज, आपने कोई चीज मिलाई और वहाँ पर कोई इनसॉल्युबल चीज आपको नजर आने लग गई, उसको बोलते हैं प्रेसिपिटेट। क्या बोलते हैं बेटा उसको? प्रेसिपिटेट। तो इनको तो किसी प्रेसिपिटेट रिएक्शन से देखते हैं। और सब ग्रुप टू जो होता है उसमें जनरली रिडॉक्स रिएक्शंस की वजह से हमें कोई कलर चेंजिंग के ऑब्जर्वेशंस नजर आते हैं। जैसे आपने कुछ मिलाया तो हरे से नीला हो गया, नीले से हरा हो गया, इस तरह की चीजें रिडॉक्स चेंज होते हैं। तो बेसिकली सब ग्रुप वन वो होते हैं जो प्रेसिपिटेट रिएक्शंस देते हैं और सब ग्रुप टू होते हैं वो रिडॉक्स चेंजेस देते हैं। एनीवेज ये क्लास बी का इतना लोड नहीं लेना है क्योंकि क्लास बी में सिर्फ सल्फेट है हमारे अंदर, ठीक है। और सल्फेट के जो टेस्ट होते हैं वो प्रेसिपिटेट वाले टेस्ट होते हैं, यानी कि सब ग्रुप टू तो हमारे सिलेबस में ही नहीं है, ठीक है, NEET के सिलेबस में नहीं है। और सब ग्रुप वन में हमारे पास सिर्फ सल्फेट है। इधर से हमारे पास सारे हेलाइड्स हैं, है ना, जिसमें से एफ माइनस हटा दो क्योंकि वो हमारे सिलेबस में नहीं है, तो हमारे पास आएगा क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड और नाइट्रेट, ठीक है। और इधर हमारे पास है कौन कौन से, कार्बोनेट, सल्फाइड, डमरू वाला ड, सल्फाइड, और साथ में एक और है कौन सा, नाइट्राइट। तो नाइट्राइट इधर है और नाइट्रेट इधर है। एनीवेज ये आपने बना लिया होगा, ऐसे मत समझना कि मैं आगे नहीं बता रहा हूं, इससे आगे मैं आपको और चीजें बताने वाला हूं। तो बताओ यहाँ पे कुछ आपको मैं एग्जाम्पल्स लिख के दे देता हूं, इधर लिखे हुए नहीं है, ठीक है, इधर लिखे हुए नहीं है, चलो इधर लिखे हुए हैं, डायरेक्ट एग्जाम्पल भी आ जाएँगे और क्लास भी आ जाएगी, एग्जाम्पल भी आ जाएँगे और क्लास भी आ जाएगी। ये slide NEET point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं अभी तो बहुत स्लो पढ़ा रहा हूं, उसका कारण है कि मुझे पता है पहली बार है, बेसिक बेसिक चीजें पूछी जाएँगी, बहुत ध्यान से इन चीजों को देखो, बेसिक चीजों से ही आपका क्वेश्चन बनता हुआ नजर आ जाएगा आपको, क्योंकि इस बार पहली बार सवाल बनेगा, वो बहुत बेसिक सवाल बनाएगा अगर उसे लगा तो।
मुझे भी ऐसा लगता है कि वो ऐसा ही करने वाला है, इसीलिए मैं इन पर थोड़ा ज्यादा क्या पूछ सकता है वो। जैसे आप सुनो बेटा, मैंने कहा था ना क्लास ए, क्लास ए क्या करता है, कोई वोलेटाइल प्रोडक्ट बनाता है, किसके साथ, एसिड के साथ। किसके साथ बनाता है बेटा, एसिड के साथ, ठीक है। तो यहां पर हमको ये सब ग्रुप टू भी मान लेना है, उसको मैं अगली स्लाइड पे बनूंगा, सब ग्रुप टू, ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पे, ठीक है। तो अब वन और टू, अब हम क्लास ए की बात कर रहे हैं सिर्फ, ठीक है, अब हम सिर्फ क्लास ए की बात कर रहे हैं, उधर ये, ये पढ़ रहे हैं हम अब सिर्फ, इधर बाद में आएंगे। आ जाओ फिर देखो सब ग्रुप वन, अच्छा कॉन्सेप्ट क्या है कि जो भी गैस निकलेगी उससे गैस करेंगे। बोलो क्या करना है, गैस से गैस करना है। वापस बोलो क्या, गैस से गैस करना है, यही कॉन्सेप्ट है। जब भी एसिड डालोगे कोई गैस निकलेगी। क्यों निकलेगी, क्योंकि क्लास ए है, और क्लास ए क्या करता है बेटा, वोलेटाइल प्रोडक्ट देता है। तो गैस से गैस करो, यही कॉन्सेप्ट है इसका। कैसे करेंगे, जैसे आपको कोई सैंपल दिया हुआ है, अब आप, मैंने तो इसको सिस्टमेटिक बना दिया है, आपको मैं कैसे बता रहा हूं ये तो आपको याद करना ही है, मैं बता रहा हूं। मान लो ये रही टेस्ट ट्यूब, इसमें आपने डाला एक पिंच ऑफ salt, थोड़ा सा, है ना, ऐसे चिमटी भर के डाल दिया उसमें, ठीक है, डाल दिया। एक छोटा सा चम्मच रहता है उससे डाल देते हैं टेस्ट ट्यूब के अंदर, हाथ से नहीं डालते हैं, छोटा सा चम्मच रहता है उससे डाल देते हैं छोटा सा। फिर उसमें क्या करना है, उसमें कोई क्या एसिड मिलाना है, डाइल्यूट एच सी एल या डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर मिला दिया, मिला दिया। क्या हुआ, कोई गैस निकलने लगी। अब वो गैस अपनी कोई कैरेक्टरिस्टिक स्मेल देगी या अपना कोई कैरेक्टरिस्टिक कलर देगी, उस बेसिस पे हमें बोलना है कि इसके अंदर ये एनायन प्रेजेंट हो सकता है। लेट सपोज आपने salt के अंदर, salt के अंदर इनमें से कोई भी एसिड मिलाया और अगर colourless, odourless, brisk effervescence, effervescence, sir ये कैसे पता चलेगा? सोडे की बोतल खोलिए कभी, सोडे की बोतल खोलने पर नजर आया है कि उसके अंदर से कैसे बुलबुले जाते हैं, जाते हैं, वो सी ओ टू रिलीज हो रही होती है। तो जब भी कुछ ऐसा अपीयरेंस आएगा तो समझ जाना सी ओ टू निकली है। कोई स्मेल नहीं होगी, कोई, अ, जो कलर है वो नहीं होगा। अगर आपको कुछ विजिबल होगा तो सिर्फ एक चीज कि वो गुड़गुड़ नजर आएगी आपको। गुड़गुड़ कैसी, जैसे आपको स्प्राइट वगैरह में नजर आती है, तो इसका मतलब है वो सी ओ टू रिलीज हो रही है। तो अच्छे से ये नाम पढ़ लो, कलरलेस, ऑर्डरलेस, ब्रिस्क एफरवेसेंस, ठीक है, ये सब किसकी प्रॉपर्टी है, सी ओ टू की। जब सी ओ टू रिलीज होगी तो कार्बोनेट या उसका बाइकार्बोनेट दोनों प्रेजेंट हो सकते हैं, बाइकार्बोनेट और कार्बोनेट। कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट अगर salt में है तो सी ओ टू रिलीज होगी एसिड डालने पर। वापस सुनो, कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट अगर है तो सी ओ टू रिलीज होगी। यानी कि अगर कुछ ऐसा ऑब्जर्वेशन आपको देखने को मिलता है तो आप ये नहीं बोलोगे कि कार्बोनेट पक्का है, और चले जाओगे लेब असिस्टेंट के पास, <laughs> कार्बोनेट है इसमें, वो बोलेगा इधर आ, कंफर्मेटिव टेस्ट कौन तेरे पापा करेंगे, ये तो प्रीलिमिनरी टेस्ट है, ये सिर्फ ऐसे लिखे जाते हैं कि कार्बोनेट may be present, bicarbonate may be present, ऐसे लिखा जाता है बेटा, ऐसे नहीं लिखा है कार्बोनेट इज कंफर्म्ड, नहीं, ऐसा कभी नहीं लिखना है कि इधर से निकले कह रहे है सोडे की बोतल जैसी गे-, अरे भैया गैस निकल गई रे, लो हो गया अपना काम, लिख दो। कह रहे क्या लिखना है, कह रहे कॉपी में लिख दो, क्या लिखे, कह रहे कार्बोनेट इज प्रेजेंट, वो ऐसा झापट मार कर भाग यहां से, ठीक है, मे बी प्रेजेंट, क्योंकि हम ये प्रीलिमिनरी टेस्ट करें। कार्बोनेट अगर हमें लगता है कि कार्बोनेट है तो हम कार्बोनेट के आगे फर्दर टेस्ट करके कंफर्म करेंगे कि भाई तू कार्बोनेट ही है ना, क्योंकि पहली आंख तो धोखा हो सकती है ना बेटा, होती है वो तो आपको भी पता है। हाँ, तो पहली नजर में ना तो प्यार होता है और ना ही टेस्ट कंफर्म होता है, इसलिए पहली नजर वाले प्यार पे और पहली नजर वाले ऑब्जर्वेशन पे भरोसा नहीं करना, ठीक है, हाँ याद रखना। ये आ गया अब अपना कि अगर गैस निकली ऐसी जिसका बर्निंग सल्फर लाइक स्मेल है। सर ये बर्निंग सल्फर लाइक स्मेल क्या होती है? पटाखा जब जलता है ना, पड़ाका है ना, यूपी वाले पड़ाका, पड़ाका जब जलता है तो वो कैसी स्मेल देता है? वो सल्फर के जलने की स्मेल होती है। वैसी बारूद के जलने की जो स्मेल होती है ना, पटाखे के जलने की, वैसी स्मेल आएगी। चॉकिंग स्मेल होती है, वो चॉकिंग स्मेल होती है। चॉकिंग मतलब दम घुटने लगता है, सफोकेटिंग। आपको लगता है आपने सूखा और गया, अरे यार थोड़ा सा दम घुट रहा है, सांस नहीं आ रही, ऐसा वाला कुछ हो तो क्या बोलना है? SO2। आप बोलोगे मैं इतना टाइम लगा क्यों रहा हूं, मैं कह रहा हूं इधर से ही सवाल आने वाला है, इधर से ही सवाल आने वाला है। अगर SO2 गैस, वापिस सुन लो, बर्निंग सल्फर लाइक स्मेल और चॉकिंग स्मेल, सफोकेटिंग स्मेल, ऐसा कुछ भी दम घुटने वाला कुछ महसूस हो, है ना, तो डॉक्टर के पास नहीं जाना है, थोड़ी देर लंबी सांस लेनी है और लिखना है कि सल्फाइट या उसका बाईसल्फाइट प्रेजेंट हो सकता है, क्योंकि सल्फाइट या बाईसल्फाइट, ठीक है। तो ऐसा कभी भी हो तो क्या लिखना है? सल्फाइट में भी प्रेजेंट और बाईसल्फाइट भी प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है भाई। आदित्य रूही को कुछ पूछ रहा है कि रात को टेक्स्ट करूंगी तेरे को टेलीग्राम पे, आदित्य पूछ रहा है रूही से। भाई रूही का पता नहीं, पढ़ ले, नहीं तो रिजल्ट देख के रूह कांप जाएगी। रूह, रूही, एक तो नाम ऐसा है और रात को टेक्स्ट करेगी तो डर जाएगा। रूही, इसको सफेद साड़ी में फोटो भेज दो।
फिर आता है सल्फाइड, फिर क्या आता है बेटा? सल्फाइड, डमरू वाला, वो सल्फाइड ट है, ये ट है, ये ड है बेटा, यही नहीं पता होगा तो क्या ही salt, salt analysis पढ़ोगे। इसीलिए मैंने नाम लिखे हैं सल्फाइड, जिन पर सितारे लग रहे हैं वो हमारे सिलेबस में है, लेकिन यहां पर बाकी भी चीजें पूछी जा सकती है, चिंता मत करो, क्योंकि ये एक बेसिक ऑब्जर्वेशन होता है, तो इतना तो पता होना ही चाहिए। वो ऐसा नहीं कि यहां पर भी सिर्फ स्टार लग रहे हैं उसी के ऑब्जर्वेशन पढ़ के जा रहे हैं ना, कंफर्मेटरी टेस्ट हम उन्हीं के पढ़ेंगे जिन पे स्टार लग रहे हैं। हम एसीटेट के कोई भी कंफर्मेटिव टेस्ट नहीं पढ़ेंगे, हम थायोसल्फेट के कोई भी कंफर्मेटिव टेस्ट नहीं पढ़ेंगे, नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। हम सल्फाइट के नहीं पढ़ेंगे, बाई सल्फाइट के नहीं पढ़ेंगे। लेकिन ये एक टेस्ट ट्यूब है और इसमें तुमने एसिड डाला तो इनमें से तो कुछ भी हो सकता है ना भाई, तो वो तो सिलेबस की बात हो गई फिर, ठीक है। तो इनमें से तो कुछ भी आ सकता है। आ जाओ आगे, आ जाओ, फिर आ जाओ। अब देखो अगला, अगला तुमने टेस्ट ट्यूब ली और उसमें मिलाया क्या? एसिड, और बड़ी गंदी नाले जैसी स्मेल आने लगी। ओ हो हो हो, क्या कर दिया। पास वाले ने भी गरियाना शुरू कर दिया कि दिमाग खराब है क्या, है ना, क्या सड़ा रहा है ये। तो जब भी ऐसा गंदा सड़े है तो समझ जाना बेटा कि उसमें एच टू एस गैस आ गई है। और एच टू एस गैस कैसी होती है? रोटन एग लाइक स्मेल, मतलब एक तो अंडे और ऊपर से सड़े हुए, है ना, एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा, तो वो वाली बात हो जाती है बेटा। एक तो अंडे पहले से ही स्मेल मारते हैं और ऊपर से सड़े हुए अंडे और भयंकर मारते हैं। तो क्या होगा कि सड़े हुए अंडों की जो स्मेल होती है ना, वो कैसी होती है? वो होती है एच टू एस। कैसी होती है बेटा? एच टू एस। अब जिनको अंडे की नहीं पता उनको बता देता हूं कि बहुत गहरा जून की गर्मी में तपता हुआ काला नाला और उस पर उठते हुए बुलबुले पानी में थैलियां तर रही है, वो जो स्मेल होती है ना वो वैसी सी होती है। हाँ, जो, जो अंडे नहीं खाते हैं उनके लिए नाले से याद करो, वो अपना मूड नाले की सोच के खराब करें, और जो अंडे खाते हैं वो सड़े हुए अंडे का सोच के खराब करें अपना मूड। लेकिन अपना मूड खराब करके क्या याद रखना बेटा कि ओ हो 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 गंदा, बड़ा गंदा, क्या हो गया बेटा उसमें? सल्फाइड होगा। क्या होगा उसमें? सल्फाइड। वैसे तो सही बताऊं, लेबोरेटरी के अंदर जब एच टू एस गैस रिलीज होने लगती है ना, तो आसपास सबको पता लग जाता है। पास में फिजिक्स लैब वाले भी बोल देते हैं कि क्यों देते हो इनको सल्फाइड सॉल्ट, हमें भी ये प्रैक्टिकल नहीं करने दे रहे हैं। तो लेबोरेटरी के अंदर एच टू एस गैस जब भी आती है तो कंफर्म हो जाता है कि यार सल्फाइड ही है। लेकिन आलस नहीं करना है कि भैया यार अब निकल गई रहे गंदी सी स्मेल जो सल्फाइड ही है, अब क्या करना है। मुझे पता है कोई टेस्ट करता नहीं है लेबोरेटरी के, उस लेब असिस्टेंट के सामने जानबूझ के मिला रहे होते हैं, पता ही लग जाता है सल्फाइड है, फिर सल्फाइड के कंफर्मेटिव टेस्ट टीप के लिख देते हैं कॉपी में, अगर हो गया हो गया, चलो। लेकिन ऐसा नहीं करना है, हमें तो पढ़ना ही पड़ेगा। आ जाओ आगे, नाइट्राइट क्या है बेटा? नाइट्राइट। नाइट्राइट क्या होता है? एनओ टू माइनस। नाइट्रेट क्या होता है? एनओ थ्री माइनस। तो नाइट्राइट में जब आप ये मिलाओगे ग्रुप रिएजेंट, है ना, ग्रुप रिएजेंट, जीआर का मतलब ग्रुप रिएजेंट है, हाँ, तो इसमें ब्राउन कलर की फ्यूम्स आएंगी, ब्राउन कलर की गैस, आपको टेस्ट ट्यूब में से ब्राउन कलर की गैस निकलती हुई दिखेगी, मतलब वो NO2 gas निकल रही है। और हमें पता है कि NO2 gas brown colour की होती है। NO2 के बारे में जितनी पंचायती करनी है कर ली। एसिडिक ऑक्साइड होता है, ब्राउन कलर की गैस होती है, पैरामैग्नेटिक होता है, ऑड इलेक्ट्रॉन होता है, डाइमर बना सकता है, कम तापमान और ज़्यादा प्रेशर पे N2O4 बना देता है। क्या कुछ याद आ रहा है? पानी में जाके NO2 जो है वो डिस्प्रोपोर्शनेट हो जाता है NO plus HNO3 में, ये भी याद आ रहा है। हैं? अरे बोलो, अरे कहाँ पढ़ाया था? अरे केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ाया था। है सर, एक NO2 और इतने सवाल? बिल्कुल बेटा, इसका बॉन्ड एंगल 120 से ज़्यादा और 180 से कम होता है, लगभग 134 डिग्री होता है। अरे कुछ याद आ रहा है? हैं? अरे मैं नहीं पढ़ाया था, मैं नहीं पढ़ाया था। हाँ यस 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 यस, चलो चलो। रोटन फिश वाला कौन सा है? गोपाल कह रहा है रोटन फिश वाला PH3 है बेटा। PH3 gas जो होती है ना, वो सड़ी हुई मछली वाली गैस होती है। पी से पानी और पानी में मछली रहती है, याद रखना बेटा, ठीक है। ये मत बोलना मछली अंडे देती है तो ऐसा मिक्स कर दो कुछ। चलो, मछली अंडे देती है क्या? मछली जरायुज होती है या अंडज होती है? ऐसे अंग्रेजी में क्या बोलते हैं वो तो मुझे नहीं पता। सर दर्द कर रहा है भाई, अंग भी लिख दे, अंग कौन सा दर्द कर रहा है? दिमाग ठीक है। एसीटेट, एसीटेट जो होता है ना वो एकदम बिल्कुल सबने रेस्टोरेंट में जाके सिरके वाले प्याज खाए होंगे, खट्टी खट्टी स्मेल जो होती है सिरके वाले प्याज, विनेगर होता है सिरका। तो अगर एसीटेट अगर प्रेजेंट है तो एसिटिक एसिड की वेपर्स निकलेगी, और वो वेपर्स की स्मेल कैसी होती है? वो वेपर्स की स्मेल होती है खट्टी खट्टी विनेगर सिरके वाली, है ना। आ जाओ फिर। और ये है थायोसल्फेट। अब देखो इसमें भी क्या होगा, इस थायोसल्फेट में और इसमें कितना फर्क है जरा बताना, है ना। इसको याद करने का तरीका बताता हूं, आजा। थायोसल्फेट में और SO3 में एक होता है SO3 two minus और एक होता है S2O3 minus two minus, S3O2 minus. इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है? इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है? क्या एक्स्ट्रा है पता? इसमें और इसमें क्या एक्स्ट्रा है? अरे बता रहा है, जल्दी बता। इसमें और इसमें क्या एक्स्ट्रा है? कितना फर्क है? एक सल्फर बस। तो इस वाले का ऑब्जर्वेशन याद है, SO2 gas.
इस वाले का ऑब्जर्वेशन याद है, SO2 गैस तो वो तो है ही, एक्स्ट्रा क्या है, बोले एक सल्फर है, अरे तो उसको नीचे लगा ले, सल्फर का प्रेसिपिटेट आ जाता है। साथ में अगर सिर्फ सफोकेटिंग गैस है, बर्निंग सल्फर लाइक स्मेल है, सिर्फ वही है, और सॉल्यूशन के अंदर कुछ भी आपको टर्बिडिटी नहीं दिख रही। टर्बिडिटी का मतलब होता है मेलापन, मटमेलापन, धुंधलापन, ठीक है, ये मट में ये होता है टर्बिडिटी। तो अगर वो थायोसल्फेट होगा ना, तो इस तरह के ऑब्जर्वेशन के साथ साथ टेस्ट ट्यूब में आपको टर्बिड सॉल्यूशन हल्के पीले रंग का, है ना, हल्के पीले रंग का गंदा सा मटमेला सा हल्के पीले रंग का एक जो है सॉल्यूशन नजर आएगा। अनक्लियर इज not actually, turbid का मतलब होता है अनक्लियर, ज्यादा मटमेला वगैरह मत पढ़ो। टर्बिड का मतलब क्या होता है बेटा, अनक्लियर, जो कि आपको टेस्ट ट्यूब के उस पार देखने नहीं देगा, थोड़ा सा है ना, हाँ गंदा गंदा हो जाएगा, ठीक है। जो नया है वो लाइक करो भाई, जल्दी लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आ जाओ भाई। तो अब क्या हम ये देखो, किस किस को ये ऑब्जर्वेशन याद है जल्दी बताओ, किस किस को ये ऑब्जर्वेशन याद हो चुके हैं जल्दी बोलो। अगर कलरलेस ऑर्डरलेस गुड़ गुड़ करती हुई गैस आए तो CO2, अगर, अगर तो CO2, और CO2 निकल रही है मतलब कार्बोनेट बाइकार्बोनेट। अगर सफोकेटिंग सल्फर की स्मेल आए, सफोकेटिंग सल्फर के जलने की स्मेल आए, बर्निंग सल्फर की स्मेल आए, चॉकिंग स्मेल आए, तो बताओ क्या, सल्फाइट और बाइसल्फाइट। अगर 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 हम्म, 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 वाली स्मेल आए तो क्या, H2S मतलब सल्फाइड, है ना, मतलब क्या प्रेजेंट हो सकता है, सल्फाइड हो सकता है। अगर विनेगर जैसी स्मेल आए, सिरके जैसी स्मेल आए तो एसीटेट प्रेजेंट हो सकता है। अगर ब्राउन कलर की फ्यूम्स निकलती हुई दिखे तो नाइट्राइट हो सकता है। अगर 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 सफोकेटिंग स्मेल के साथ सॉल्यूशन भी टर्बिड हो जाए तो समझ जाओ सल्फाइट नहीं थायोसल्फेट प्रेजेंट है। ओके, याद हो गया बेटा, ऐसे का ऐसे, इसको ऐसे ही याद करना पड़ेगा और कोई तरीका नहीं है। आ, लाइक ना करूं तो सर, अरे मत कर भाई, अगले साल किसी बैच को परचेज कर रहा होगा, मत कर, मत कर, वो डांस वाला लाइक कर लेना, मेरा नहीं, इसका भी करना है कर लेना। डांस के वीडियो पे तुम बिना कहे लाइक कर देते हो, डांस कर दे। आ जाओ अब सब ग्रुप टू, बताओ बेटा, सवाल, मेरा सवाल, सब ग्रुप वन का ग्रुप रिएजेंट कौन है? मेरा सवाल, सब ग्रुप वन का रीएजेंट कौन है? सब ग्रुप वन का रीएजेंट कौन है?
डाइल्यूट HCl या डाइल्यूट H2SO4, ये ऐसे सवाल पूछेगा। सब ग्रुप टू का रिएजेंट कौन है? तो कंसंट्रेट H2SO4। कंसंट्रेट H2SO4 के पास एक पावर होता है जो कि डाइल्यूट H2SO4 के पास भी होता है, वो है पहला। ये एसिडिक नेचर तो ये और इसका सस्ता वर्जन नापतोल से मंगाया हुआ डाइल्यूट H2SO4 वो भी होता है, ठीक है, सही है ना। तो लेकिन जो दो प्रॉपर्टी होती है ना बेटा, वो दो प्रॉपर्टी स्पेसिफिक इसी की होती है, ओनली कंसंट्रेट H2SO4। भाई एसिडिक नेचर तो वो भी दिखा देगा। एसिडिक नेचर का मतलब क्या है? H प्लस देना, तो H प्लस तो ये भी देता है, ठीक है, लेकिन देख लेता है कि सामने कौन है, जहां इसकी नहीं चलती वहां ये H प्लस दे देता है, और जहां इसकी चलती है वहां पे ये ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर करता है। तो जहां नहीं चलती है चुपचाप H प्लस दे देगा, कह रहे कि ठीक है मैं मैं भी तो एसिड हूं, मैं dilute H C H two S O four मेरा भाई है, मैं भी वैसा ही हूं। तो अभी आपको पता चलेगा कि किसी किसी जगह पे इसकी नहीं चली और किसी किसी जगह पे इसकी चल गई, ठीक है। तो फिलहाल मुझे बताओ कि डाइल्यूट H2SO4 की प्रॉपर्टी अगर आपसे पूछे कि इनमें से कौन सी प्रॉपर्टी डाइल्यूट H2SO4 की नहीं है, तो आंसर जाएगा डिहाइड्रेटिंग एजेंट और, और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। लेकिन एसिडिक उसकी भी है, इसकी भी है। एसिडिक प्रॉपर्टी ऐसी है जो दोनों की कॉमन है, मतलब H प्लस देना, ठीक है बेटा। चलो आ जाइए, तो हमारे पास सब ग्रुप टू में जो एनायंस हैं वो यहां लिखे हुए हैं, ऑल हैलाइड्स और उसके बाद ऑक्जेलेट, नाइट्रेट और बोरेट, ठीक है। ऑल हैलाइड्स, ऑक्जेलेट, नाइट्रेट और बोरेट, ये नाइट्रेट हैं। अगर आप इनके नाम लिखना चाहो तो लिख देना बेटा, इनके तो लिखने की जरूरत नहीं है, मैं जानता हूं। इसका नाम ऑक्जेलेट, इसका नाइट्रेट, उसमें नाइट्राइट था, और ये है बोरेट। आप सुन ले फटाफट, देख ले। ये फ्लोराइड का अगर कोई सैंपल में सॉल्ट में फ्लोराइड हुआ और तुमने कंसंट्रेट H2SO4 मिलाया, कुछ नहीं बनेगा, क्लियर सॉल्यूशन आएगा। लेकिन अगर उस टेस्ट ट्यूब को तुम लंबे समय तक छोड़ दो तो टेस्ट ट्यूब होती है ग्लास की और ग्लास होता है SiO2। टेस्ट ट्यूब होती है किसकी? ग्लास की, और ग्लास होता है क्या? SiO2। अगर उस टेस्ट ट्यूब में तुमने HF पड़ा रहने दिया तो वो HF उस टेस्ट ट्यूब के ग्लास को धीरे-धीरे उसकी ऊपर की परत को खा जाएगा, सॉल्युबल बना देगा। SiO2 और HF की रिएक्शन को कहा जाता है बेटा एचिंग ऑफ ग्लास।
एचिंग ऑफ ग्लास एक बहुत आ, क्या बोलते हैं, कॉमन सी टर्म है, जिसकी वजह से बहुत सारी जगह पे तुम ये देखते हो, है ना। हमारे घरों में भी कई बार ऐसे कांच लगे होते हैं जिन पर फूल पत्ती बनी हुई होती है, कलर की नहीं, स्टिकर की नहीं, ग्लास की ही। लगता है कि एक फूल बना रखा है लेकिन वो फूल धुंधला है। ऐसा लगता है कि ये वाला ग्लास यहाँ पर अलग है डिजाइन में, नहीं, वो क्या होता है कि उस उस पर्टिकुलर जगह पे एचएफ जो है ना वो स्प्रे किया होता है। तो ग्लास की ऊपर की परत को हटाने से क्या होता है, वो ब्लर्ड हो जाता है, ब्लर्ड हो जाता है वो। तो ऐसा आपने डिजाइन्स देखी होंगी कांच के अंदर कि ग्लास जो है वो ट्रांसपेरेंट होता है और उस पर एक ब्लर्ड ब्लर्ड फ्लावर बना होता है, डिजाइन विजाइन कुछ भी डिजाइन बन सकती, ठीक है, मेरे एक्शन पे ना जाए, है ना, कुछ भी डिजाइन बन सकती है। तो H F S I O two और H two S I F six, ये एक सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स बन जाता है बेटा, H two S I F six. तो अगर आप उस टेस्ट ट्यूब में उस एच एफ को पड़ा रहने दोगे जो कि हाइड्रोफ्लोरिक एसिड है, वो क्या करेगा, उस टेस्ट ट्यूब को धीरे धीरे जहां जहां पे भरा हुआ है ना, फिर आप चाहे उसको थोड़ी देर बाद खाली कर दो, आप देखोगे आपकी टेस्ट ट्यूब खराब हो जाती। क्यों हो जाती है? क्योंकि एच एफ था भाई अंदर, उसको तो कांच पसंद है, वो खा जाएगा। ठीक है, चलो आगे आहो जी, आगे आहो जी। फिर आता है क्लोराइड। अब मेरी बात सुनो, अच्छा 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 सुनो सुनो सुनो, मैं तुमसे पूछता हूं, इस फ्लोराइड के सामने इसने कौन सी प्रॉपर्टी दिखाई? सोच समझ के बताना। ये पी ब्लॉक का सवाल भी है इसलिए बोल रहा हूं, ऐसे मत समझ लेना कि ये नहीं आएगा, ये तो आएगा, ये तो पी ब्लॉक भी है। इस फ्लोराइड के सामने, इस फ्लोराइड के सामने कौन सी प्रॉपर्टी दिखाई? यस, एसिडिक। क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग कैसे दिखाएगा? वो फ्लोरीन है। फ्लोरीन सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। अगर कोई शेर है और उसके मुंह में हड्डी पड़ी है तो तुम कैसे निकालोगे उसके मुंह से हड्डी? नहीं निकाल सकते ना। तो ये जब सामने गया तो एफ माइनस ने बोला हाँ भाई क्या, किधर, क्या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है किधर? कह रहे नहीं नहीं मजाक कर रहा हूं, एच प्लस ले लो, एसिडिक हूं सर, एच प्लस ले लो, आप माइनस माइनस में ही रहो, मुझे क्या दिक्कत है, <laughs> एच प्लस ले लो, तो एच एफ बन गया। उसी तरह से जब ये नीचे गया क्लोराइड के पास, तो क्लोराइड भी चौड़ में है, क्लोराइड भी कम नहीं है, क्लोराइड कह रहा ओ भाई ओ हेलो किधर, कोई इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन नहीं है, चुपचाप एच प्लस दे दे। तो यहां पे बन गया एच सी एल। क्या हो गया? एच सी एल। अब एच सी एल के व्हाइट फ्यूम्स होते हैं। एच सी एल के कैसे फ्यूम्स निकलते बेटा? व्हाइट फ्यूम्स निकलते। वहां तो तुमको ऑब्जर्वेशन के नाम पे सिर्फ क्लियर सॉल्यूशन नजर आएगा। अगर तुमने di H two concentrate H two S O four मिलाया और सफेद कलर के धुएं निकलने लग गए, कह रहा भाई धुआं धुआं कर दिया, लेकिन तुम कह रहे हो कि अभी और धुआं धुआं करूंगा, तो तुमने क्या किया कि किसी को ग्लास रोड दी, ग्लास रोड जानते हो, कांच की एक छड़ होती है, कांच की एक रोड होती है पतली सी, है ना, पतली सी कांच की एक डंडी होती है, ग्लास रोड लेबोरेटरी के अंदर आपने देखी होगी। एक ग्लास रोड देके अपने जनरली दो दो तीन तीन के ग्रुप में, अ, चूर्ण मिलता है, तो आपने ग्रुप में से एक बंदे को कहा कि जल्दी जाओ और अमोनियम हाइड्रोक्साइड में डिप करके लिया। क्या बोला? अमोनियम हाइड्रोक्साइड में डिप करके लिया। वो गया, उसने अमोनियम हाइड्रोक्साइड में जाके डिप कर दी उस ग्लास रोड को। अब जिस टेस्ट ट्यूब से तुम्हारे व्हाइट फ्यूम्स निकल रहे हैं, जिस टेस्ट ट्यूब से तुम्हारे व्हाइट फ्यूम्स निकल रहे हैं, उस ग्लास रोड को किसमें, अमोनियम हाइड्रोक्साइड में भीगी भीगी सी उस ग्लास रोड को तुमने उस टेस्ट ट्यूब के मुंह पे रखना शुरू किया। जैसे ही तुमने टेस्ट ट्यूब के मुंह पे रखना शुरू किया, तुमने देखा कि इंटेंसिटी जो है व्हाइट फ्यूम्स की जो इंटेंसिटी है वो इंक्रीज हो गई। अब वो डेंस हो गए, डेंस व्हाइट फ्यूम। क्यों? क्योंकि अब वो बन गया किसका, अब वो बन गया है NH4Cl। क्या बन चुका है बेटा? NH4Cl बन चुका है। तो आपको पता होना चाहिए कि जब कभी भी, ये मैं बता देता हूं कि ये रहा HCl और अगर आप इसमें NH4OH मिलाओगे तो बेटा क्या होता है कि अमोनियम आयन जब भी, अमोनियम आयन जब भी किसी, अमोनियम आयन जब भी किसी एसिड को देखता है, अमोनियम आयन जब भी किसी क्या देखता है, अगर अमोनियम आयन जो है ये क्या करेगा, इसके साथ Cl माइनस के साथ चला जाएगा। इसके साथ कहां चला जाएगा, Cl माइनस के साथ चला जाएगा। ये देखो, तो ये अमोनियम क्लोराइड बन जाएगा। और ये अमोनियम क्लोराइड ये बताता है कि यहां पे क्या है, व्हाइट डेंस फ्यूम्स आएंगे। तो ये इस वजह से यहां पे हमको व्हाइट डेंस फ्यूम मिले। अब आ जाओ, अब आएगा ये अपनी औकात पे, ठीक है। जैसे ही कंसंट्रेट H2SO4 मिलाया और ब्रोमाइड अगर अंदर बैठा है, तो ब्रोमाइड एक बार के लिए तो सभी अपनी कोशिश करते हैं, तो ब्रोमाइड ने बोला कि मैं भी इलेक्ट्रॉन नहीं दूंगा। <laughs> क्या बोला? मैं भी इलेक्ट्रॉन नहीं दूंगा। कंसंट्रेट H2SO4 ने बोला इधर आओ, और वो, वो कौन बैठा है, कि आयोडाइड है, उसको भी बुलाओ, दोनों आ जाओ एक साथ। क्या बोला? दोनों आ जाओ। कह रहे कि सटाक फ्लोराइड बनता है, सटाक फ्लोराइड बनता है, हैं? दुनिया मुझे moderately strong, moderately strong oxidising agent बोलती है, बहुत ज्यादा तो नहीं हूं, मानता हूं तुम्हारी फैमिली के दो का इलेक्ट्रॉन नहीं छीन पाया, पर तुम ज्यादा मत कूदो, तुम वैसे ही जमाने में बदनाम हो इलेक्ट्रॉन देने के लिए, तुम्हें दुनिया रिड्यूसिंग एजेंट कहती है और तुम चौड़ में मत रहो, ठीक है। तुम्हारा काम है इलेक्ट्रॉन देना तो दे, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करूंगा तो करूंगा, माइनस वन से जीरो में ले जाऊंगा तेरे को, तू ज्यादा मत कूद। तो इसको बोला, और वो तेरा अगला वाला उसको भी लेके आ, जब तेरी नहीं सुन रहा तो इसकी क्या सुनूंगा। तो ये दोनों बेचारे बी आर टू और आई टू बन गए। क्या बोला बेटा? ये दोनों क्या बन गए? बी आर टू और आई टू बन गए। अब बी आर टू जब भी बनता है तो ब्राउन कलर की वेपर होती है। सर ब्राउन कलर की वेपर तो एनओ टू भी होती थी, है? तो सर नाइट्राइट भी तो हो सकता है, अरे सर नाइट्रेट भी तो हो सकता है, ये भी NO2 है, ये भी ब्राउन कलर की वेपर है। अब क्या करें? ब्राउन कलर की वेपर के कारण तो नाइट्रेट भी हो सकता है, नीचे आ रहा है देखो, नाइट्राइट भी हो सकता है, पहले पढ़ लिया। और अब क्या करें? तो सिंपल है, अगर वो ब्राउन कलर की वेपर को तू पानी में मिलाता है और पानी जो है वो भूरा भूरा हो जाता है, ब्राउन कलर का सॉल्यूशन हो जाता है, तो समझ जाना बेटे वो ब्रोमीन थी। और अगर उसी ब्राउन वेपर को, उसी ब्राउन वेपर को पानी में डालता है और वो कलरलेस ही रहती है, मतलब वो ब्राउन वेपर पानी में जाके कलरलेस हो गई, तो समझ जाना बेटे वो Br2 नहीं है, वो NO2 है, क्योंकि NO2 पानी में जाके डिसप्रोपोर्शनेट हो जाता है बेटा। ये रहा प्लस चार और पानी में गया तो प्लस दो और प्लस पांच में टूट गया। NO और HNO3 में कोई कलर नहीं है, NO और HNO3 colourless होते हैं। तो अगर ब्राउन कलर की गैस दिख रही है, ब्राउन कलर के वेपर दिख रहे हैं और कंफ्यूजन है कि Br2 है या NO2 है, तो सबसे बढ़िया तरीका पानी ला रहे, और अगर पानी लाया और पानी में फ्लो करवाया, पानी भूरा हो गया तो Br2 है, और पानी कलरलेस है तो समझ जा NO2 है। याद रहेगा? याद रहेगा? अरे बोलो याद रहेगा? ठीक है, मजा तो आ रहा है ना, फील तो आ रही है ना, थोड़ा थोड़ा ऐसा लग रहा है बहुत मुश्किल है, ये प्रैक्टिकल है और इसे थियोरिटिकल पढ़ाना कितना मुश्किल है ये मैं जानता हूं एक टीचर के लिए, मैं सिर्फ अपनी बात नहीं कर रहा, लेकिन पूरी कोशिश कर रहा हूं। ठीक है बेटा, यहीं याद करके जाएंगे, उसके बाद सिर्फ नोट्स रिवाइज करे जाएंगे। आज पढ़ने के बाद दो से तीन बार आपको neet से पहले ये नोट्स रिवाइज करने हैं। ठीक है, ये salt analysis एक ऐसा चैप्टर है जिसको आपको हर तीसरे दिन तो देखना ही पड़ेगा, हर दूसरे दिन देखना पड़ेगा, तीन तो छोड़ो। तो इसीलिए इसके नोट्स को आप ऐसे अपने टेबल पे जरूरी चीजों के साथ रख दें, जैसे वो पेन पेंसिल पड़े रहते हैं ना तुम्हारे, हाँ वैसे पास में रख देना कि यार ये चार पन्ने पांच पन्ने तो मुझे पढ़ के ही जाने, हमेशा ही पढ़ना है ये तो। ठीक है भाई, अब आया आयोडीन, आयोडीन ने वायलेट कलर की फ्यूम्स दे दी, हम समझ गए भैया अंदर आयोडाइड है। फिर आया ऑक्जेलेट, ऑक्जेलेट दो गैस का मिक्सचर देता है, अब ये भी कलरलेस होती है और ये भी कलरलेस ही होती है, तो पता कैसे करें कि ऑक्जेलेट है, ये तो कार्बोनेट भी हो सकता है CO2। तो CO के कुछ स्पेसिफिक चीजें होती है, है ना, जैसे CO जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट है, CO जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट है, CO जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट है। तो जैसे कोई सॉल्यूशन ले लिया, उसमें CO फ्लो करवा दी, वो रिड्यूस हो गया, कलर बदल गया, तो CO जो है ना वो रिड्यूसिंग एजेंट होती है। इससे पता लग जाता है कि वो ऑक्जेलेट है या कार्बोनेट है, क्योंकि कार्बोनेट सिर्फ CO2 देता है, और oxalate carbon monoxide plus CO2 देता है। अब ऐसे तो ये भी कलरलेस है, ये भी कलरलेस है, तो हमें तो पता ही नहीं चलेगा ना मिक्सचर आ रहा है सीओ CO2 का। तो अगर अंदर सीओ प्रेजेंट है तो सीओ रिड्यूसिंग एजेंट होती है और CO2 रिड्यूसिंग एजेंट नहीं होती। तो कोई भी एक रिडॉक्स रिएक्शन लगवा देंगे, कोई भी एक रिडॉक्स रिएक्शन लगा देंगे, ठीक है, या कुछ नहीं, या कुछ नहीं तो सिंपल सा ये, वैसे करने नहीं देते लैब वाले, लेकिन एक माचिस की तिल्ली ऊपर रख दो, अगर ब्लू फ्लेम फ्लेम में जलने लग जाए, है ना, क्योंकि CO2 तो बेटा जलने में मदद नहीं करती, CO2 तो जलने में मदद नहीं करती। कार्बन जहाँ प्लस चार में पहुँच गया, मोह मोक्ष प्राप्त कर चुका है, वो नहीं जलेगा। आप CO2 तो जला जुलाया प्रोडक्ट है, कंप्लीट कंबशन का प्रोडक्ट है ये, और ये कंप्लीट कंबशन का प्रोडक्ट नहीं होता सीओ, आप ऐसा पढ़ते हो तो CO2 का मतलब तो है सब कुछ जल चुका, वो हेल्प नहीं करेगी आपकी फ्लेम को आगे बढ़ाने में। तो जब भी पता करना हो कि इसमें से CO2 और सीओ दोनों निकल रही है तो माचिस की एक तीली ऊपर लगा के, ऐसे माचिस को जला के और उस टेस्ट ट्यूब के ऊपर ऐसे रख दो, क्या होता है कि अगर सीओ निकल रही है तो फ्लेम ब्लू कलर की हो जाएगी, और अगर फ्लेम ब्लू कलर की हो जाए तो समझ जाना कि कार्बन जिंदा है, अभी अभी वो प्लस दो में है और चार में जाना चाहता है, मतलब और जलेगा। जय वर्मा, ठीक है, जो भी तू लिख रहा है ना ठीक लिख ले, क्योंकि अगर मैंने किसी एक्स वाई जेड किसी की आ, मतलब तुम्हारे एंटरटेनमेंट के लिए कोई चीज बोली है तो तुम एक्स वाई जेड मैम की आईडी पे नीचे जाके वहाँ पे कमेंट लिख रहे हो कि कौन कौन यहाँ पर एमडी सर के कहने से आया है। अरे यार कम से कम अपनी नहीं तो मेरी इज्जत का तो ख्याल करो कि मैं इसलिए बोल रहा हूँ ताकि तुम्हारा माइंड फ्रेश हो, और तुम वहाँ जाकर कमेंट इसलिए लिख रहे हो ताकि मैं मेंटली परेशान हो जाऊँ। थोड़ी तो शर्म करो, थोड़ी तो इज्जत करो, हैं? वहाँ पे जाके लिख रहे हो कि कौन कौन एमडी सर के वीडियो पे के बाद आया है इधर। जिसने भी किया है अपना अपना कमेंट वहाँ जाके हटा देना, अगर मेरी थोड़ी सी भी रिस्पेक्ट करते हो तो। और पता है मैं किस मैडम की बात कर रहा हूँ तुम्हारे सामने, ठीक है ना यार। ठीक है, कोई बात मजाक मस्ती के लिए मैंने तुमको बैच में बोल दी, घर की बात है ना, तुम तो अपने घर की बात भी बाहर ही बताते हो, फिर तो बता देते होंगे क्या आ, अरे आज मेरी बहन के थप्पड़ पड़ी कि क्यों, कह रहे पापा ने पकड़ लिया था, बॉयफ्रेंड से बात कर रही थी। बता दे फिर सारा बता, घर की बातें बाहर थोड़ी बताते हैं। पापा मम्मी झगड़ रहे थे, बाहर बता दो, हैं मूर्ख हो क्या? घर की बातें हैं बेटा, घर की बातें बाहर जाके नहीं बताते। समझदारी रखिए, मैच्योरिटी रखिए।
ठीक है, मुझे पता है कि सब गए वहां पे देख के आए, लेकिन देख के आओ कोई बात नहीं, कमेंट में वहां मेरा नाम लिख रहे हो तुम यार, बेवकूफ। कुछ बच्चे मुझे स्क्रीनशॉट भेज रहे हैं कि सर देखो ये आपने क्या बोला है कि बच्चे, मैं तो नहीं देखने गया, लेकिन सर आपने क्या बोला है ये कि बच्चे वहां पे आपको वहां पे फेमस कर रहे हैं। अरे भाई अच्छी जगह पे नाम ले लो यार मेरा, कम से कम थोड़ी तो इज्जत किया करो। हम्म? नाइट्रेट NO2 देगा, ब्राउन कलर की गैस है, H2O में डालोगे पानी में जाके 25 हो जाएगी, 25 मतलब दो पांच, दो पांच मतलब NO और HNO3, डिसप्रोपोर्शनेट हो जाएगी, लिख देना आके डिसप्रोपोर्शनेशन। बोरेट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी व्हाइट फ्यूम्स आते हैं वो बोरिक एसिड के होते हैं व्हाइट फ्यूम्स, ठीक है। फर्दर इनके टेस्ट करके सेपरेट किया जाता है HCl और इसको, जैसे वही है कि ये व्हाइट फ्यूम्स अमोनियम हाइड्रोक्साइड के बाद डेंस नहीं होते, लेकिन ये व्हाइट फ्यूम्स अमोनियम हाइड्रोक्साइड की ग्लास रोड जो होती है ना उस पर डेंस हो जाते हैं। तो यही इनका सेपरेशन है बेसिकली, ठीक है। चलें आगे, नेक्स्ट। चलो ये तो हो गया बेटा क्लासिफिकेशन किसका, क्लास ए का, और क्लास बी का क्लासिफिकेशन हमारे सामने ये है। कुछ नहीं करना है, बस ऐसे लिखे हुए हैं, देख लो, ठीक है। हमारे काम का सल्फेट है, हम इनके टेस्ट करेंगे ही नहीं, कोई प्रीलिमिनरी टेस्ट होता ही नहीं है। आप इनको खाली सल्फेट आयन का जब भी टेस्ट आएगा तो हम कर लेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको मैं एकदम चिल चिल जिंदगी, ये क्या है परमैंगनेट, ये क्या है डाइक्रोमेट, ये क्या है क्रोमेट। तो क्रोमेट दोनों तरफ होता है बिकॉज वो प्रेसिपिटेट भी बन जाता है बहुत सी जगह पे, और वो ऑक्सीडाइजिंग रिएक्शन भी दे सकता है। ये सब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, देखो oxidising agent, oxidising agent, oxidising agent. तो ये क्या करेंगे, रिडॉक्स रिएक्शन तो दिखाएंगे ही ना, तो इनको तो रिडॉक्स रिएक्शन से चेक किया जाता है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट सेगमेंट नहीं है। और सबसे अच्छी बात है हमारे सिलेबस में सिर्फ सल्फेट है, तो सल्फेट जब आएगा तब हम क्लियरली लिख देंगे, तो यहाँ पे ज्यादा टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। आ जाओ, अब वो चीज जो तुम्हें बाकियों से अलग बनाएगी, अब वो चीज जो तुम्हें बाकियों से अलग बनाएगी, क्योंकि अगर मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं तो मैं तुम्हें थोड़ा पहले सॉल्युबिलिटी का नॉलेज देना चाहता हूं। मेरे साथ चाहे यहां पर मुझे पंद्रह मिनट लग जाए, इनको यहीं याद करोगे। कुछ चीजें सुन लो, कुछ चीजें सुन लो। एक होता है लो फाई वर्ड, क्या होता है बेटा? Lo fi word, lo fi शब्द होता है। लो फाई कैटायंस जो होते हैं ना बेटा, लो फाई कैटायंस कौन कौन से होते हैं, कौन बताएगा? एक होता है Na प्लस, एक होता है K प्लस, एक होता है रुबिडियम प्लस और एक होता है सीजियम प्लस। इनको बोलते हैं लो फाई कैटायंस। इनका फाई, फाई बोले तो चार्ज अपॉन रेडियस, इनकी जो चार्ज की डेंसिटी होती है ना वो कम होती है, क्योंकि साइज में बड़े हैं और प्लस एक ही है। अब बड़ी साइज पे एक प्लस वन है तो डेंसिटी कम रखता है, तो इनके पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी क्या होती है बेटा, कम होती है, तो इन्हें बोला जाता है लो फाई कैटायंस। क्या बोला जाता है इनको? लो फाई कैटायंस। याद रहेगा। अब सुन लो मेरी बात, वापिस सुन लो, इसको बाद में पढ़ेंगे, वापिस सुन लो। क्या सुनोगे? सबसे पहले फटाफट अपनी टिप्स पे दो चीजें याद करो, लोफाई सॉल्ट्स और अमोनियम सॉल्ट्स सॉल्युबल होते हैं। और क्या सॉल्युबल? वाटर सॉल्युबल। कब? On normal temperature, room temperature 25 degree centigrade की बात कर रहे हैं हम। हम बात किस सॉल्युबिलिटी कर रहे हैं? पानी की बात कर रहे हैं, नॉर्मल टेम्परेचर पे बात कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि गर्म कर रहे हो, उबाल रहे हो, हो सकता है वहां पे सॉल्युबिलिटी चेंज हो जाए। सॉल्युबिलिटी जब तुम पढ़ते हो तो एक टर्म आता है केएसपी। किन्हें किन्हें याद है केएसपी का मतलब क्या होता है बेटा? एक वर्ड यूज होता है KSP, KSP total solubility product. किसको किसको याद है जल्दी बताओ। सर समझ नहीं आ रहा है, एम टेन ऑल गेम। तो बेटा तू गेम खेलना, यहाँ क्या कर रहा है समझने के लिए है? गेम खेल, गेम समझ आ जाएगा तेरे को, ये तेरे बस का नहीं है, जा गेम खेल ले, उसके बाद सब समझ आ जाएगा। एक दिन सब समझ आएगा बेटा तुझे, आज नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं। आ जाओ, लाइक करते रहना बेटा, जो भी नया है भूलना नहीं है, है ना, भूलना नहीं है। बहुत मेहनत करते हैं तुम्हारे लिए, हर टीचर को जो पढ़ा के गया उसे लाइक करो। आ जाओ, अगर तुमने उससे कोई दो बात भी नहीं सीखी है, दो छोड़ो एक भी सीखी है, एक छोड़ो आधी भी सीखी है, लाइक करके जा, क्योंकि तू खाली है, तुझमें कुछ तो भर रहा है, ये जो सामने खड़ा है, है ना, जो सामने खड़ा है वो तू अगर इतना भरा है तो इतना भर रहा है, और बिल्कुल खाली है तो भी कुछ भर रहा है, इसलिए लाइक करके जा, ठीक है। जो सीख रहा है उससे तेरा घर चलेगा, जो नाच रही है उससे तेरा घर नहीं चलेगा, ठीक है ना। तो तेरा फायदा डांस से नहीं होगा, तेरा फायदा एक टीचर जब पढ़ाएगा तभी होएगा। तो अपने फायदे के लिए लाइक करो, मेरे फायदे के लिए नहीं। तुम्हारा फायदा तभी होगा जब तुम पढ़ाने वाले को लाइक करोगे। तो अपने फायदे के लिए लाइक करो, तुम्हारा फायदा है। डांस के लिए क्या लाइक करते हो? डांस से तुम्हारा कोई फायदा नहीं। पैसा होगा तो तुम ऐसे ही करवा दोगे डांस किसी से। लो आ जाओ, पढ़ो पढ़ो, सक्सेसफुल बनो। ये लो, इससे बड़ा मोटिवेशन क्या दूं मैं, अब क्या चाहिए तुमको? सर हम आपके स्टूडियो के नीचे खड़े हैं।
अच्छा आ जा रहे। तो कार्बोनेट जो होते हैं ना, पहले क्या बताया मैंने, केएसपी की बात कर रहा था। हाँ यस, मैं पहले केएसपी सिखा देता हूँ, बोलो। केएसपी एक वर्ड आता है केएसपी, क्या होता है इसका मतलब? अगर हाई केएसपी ज्यादा होगी तो केएसपी इंक्रीज होगी, अगर केएसपी इंक्रीज होती है तो इसका मतलब है वो क्या होगा, सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होगी। और अगर लो केएसपी है, ऐसे समझो लो केएसपी है, ये हो गया हमारा हाई केएसपी। हाई केएसपी का मतलब सॉल्युबिलिटी ज्यादा, लो केएसपी का मतलब है वो इनसॉल्युबल, और जो इनसॉल्युबल होता है वो क्या बनाता है, पीपीटी फॉर्मेशन। तो किसी की केएसपी का कम होना मतलब सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट का कम होना। अरे जिसके नाम में सॉल्युबिलिटी है वो कम है तो सॉल्युबिलिटी कम, सॉल्युबिलिटी कम तो प्रेसिपिटेट जल्दी आएगा। तो बताओ जितनी कम केएसपी, वापस सुनो, जितनी कम केएसपी उतना आसान प्रेसिपिटेट। वापस सुनो, जितनी कम केएसपी उतना आसान प्रेसिपिटेट। क्या मैं सही हूं? और अगर नहीं तो मुझे करेक्ट करो, क्या मैं सही हूं? जितनी कम केएसपी उतना जल्दी प्रेसिपिटेट, जितनी कम केएसपी उतना जल्दी प्रेसिपिटेट आएगा। ज्यादा नहीं, जल्दी भी बोलो, ज्यादा तो आयंस की कंसंट्रेशन पर डिपेंड करता है, है ना। जितना कम केएसपी उतना जल्दी प्रेसिपिटेट आएगा। ओके, ठीक है बेटा, याद रहेगा पक्का? ठीक है, इस अब भी बता रहा हूं, इस चीज को मैं बाद में काम में लूंगा। आ जाओ फिर फटाफट। लो, मैंने लिखा कार्बोनेट। जनरली सारे कार्बोनेट वाटर इनसॉल्युबल होते हैं बेटा। ये डब्ल्यू आई का मतलब है W for water and I for insoluble. Okay, याद रहेगा। अगर इस आई की जगह मैं एस लगा दूं तो वाटर सॉल्युबल। वापस मेरे साथ अब भी का भी याद करो, all carbonates are water insoluble. सारे कार्बोनेट्स वाटर इनसॉल्युबल होते हैं एक्सेप्ट लोफाई एंड अमोनियम, क्योंकि लोफाई और अमोनियम हमेशा घुलेंगे ही घुलेंगे, चाहे वो किसी के भी हो। लोफाई एंड अमोनियम तो हमेशा ही सॉल्युबल होते हैं। याद हो जाएगा, वापस सुन लो, फटाफट सुन लो। ऑल कार्बोनेट, मेरे साथ बोलो, मेरे साथ बोलो, जोर से बोलो, घर में सारे सुन ले ऐसे बोलो। All carbonates are water insoluble except lo-fi and ammonium. अब भी बोलो, क्योंकि ये चीजें अगर क्लियर हैं तो मजा आ जाएगा इस salt analysis में। क्या बोलोगे? सारे कार्बोनेट वाटर इनसॉल्युबल होते हैं, सिर्फ लोफाई और अमोनियम वाटर सॉल्युबल होते हैं। ठीक है, याद रहेगा। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, फटाफट सारे आ जाओ। सल्फाइट टेंशन नहीं लेनी, सेम एज कार्बोनेट।
डन, ठीक है। और इसका तो कभी पूछेगा भी नहीं क्योंकि हमारे सिलेबस में ही नहीं, तो छोड़ो। बाइकार्बोनेट, बाइकार्बोनेट, बाइकार्बोनेट जो होता है ना बेटा, वो क्या करता है, याद करो हाइड्रोजन बॉन्डिंग में, Yakeen 2.0 वाला अगर कोई यहाँ है तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग में ये बताया था कि बाइकार्बोनेट जो है वो एच बॉन्डिंग कर लेता है, और एच बॉन्डिंग जब भी होती है तो पानी के अंदर सॉल्युबिलिटी बढ़ती है, इसीलिए बाइकार्बोनेट जो होते हैं ना वो कार्बोनेट के उल्टे होते हैं बेटा। बाइकार्बोनेट और कार्बोनेट उल्टे होते हैं, है ना। कार्बोनेट का भाई, भाई कार्बोनेट सॉल्युबल होता है, बाइकार्बोनेट सारे सॉल्युबल होते हैं। एकमात्र ऐसा बाइकार्बोनेट है जिसको स्पैरिंगली सॉल्युबल बोला जाता है, एकमात्र ऐसा बाइकार्बोनेट है जो थोड़ा कम सॉल्युबल होता है, वो होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। स्पैरिंगली का मतलब होता है पार्शियल सॉल्युबल। वापस सुन लो, स्पैरिंगली का मतलब क्या होता है बेटा, पार्शियल सॉल्युबल। बेटा ये चीजें बहुत ध्यान से पढ़ लो, शुरू के एक डेढ़ घंटे अगर एक तो हो चुका है, डेढ़ दो घंटे अगर शुरू के अच्छे से पढ़ लोगे, टेस्ट कुछ नहीं है, टेस्ट तुमको याद रखने हैं, मैं तुमसे प्रोडक्ट बुलवाऊँगा, खट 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 हम टेस्ट करते जाएँगे, उसकी कोई टेंशन नहीं। पर बेसिक चीजें वापस, क्या बाइसल्फाइट की बात कर सकते हैं? इसको बाइसल्फाइट बोलते हैं, ये सेम एज बाइकार्बोनेट। देखो ये कार्बोनेट का, कार्बोनेट सल्फाइट सेम सेम और बाइकार्बोनेट बाइसल्फाइट सेम सेम। आ जाओ आगे, फिर आता है नाइट्रेट और नाइट्राइट। वापस सुनो, नाइट्रेट और नाइट्राइट, अच्छी बात यह है इनमें कोई टेंशन नहीं है, सब के सब सॉल्युबल होते हैं। एक AgNO2 जो है वो इनसॉल्युबल होता है। इसका मतलब नाइट्रेट की तो दिक्कत ही नहीं है, मतलब नाइट्रेट तो सारे ही सॉल्युबल है, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन एक नाइट्राइट, एक ऐसा नाइट्राइट होता है ना, एक ऐसा नाइट्राइट होता है जो वाटर इनसॉल्युबल होता है। अब मैं तुमसे पूछूँ, मेरे कॉमन सेंस यूज करना बेटा, मैं जो सवाल पूछ रहा हूँ, मैं जो सवाल पूछ रहा हूँ वो सीधा सीधा ऐसा बेसिक सवाल बन के आ जाएगा, तुम बोलोगे यार क्या आदमी यार कैसे सवाल पूछता है, हैं? मैं पूछता हूँ क्या नाइट्रेट अपनी जिंदगी में कभी प्रेसिपिटेट का टेस्ट दे सकता है? आपसे वो आपसे चार ऑप्शन बना देगा, which of the following salt can not give precipitate test, मतलब जो पीपीटी बेस्ड टेस्ट होते हैं वो कौन नहीं दे सकता इनमें से, जल्दी बताओ आंसर क्या है? नो। ये सवाल बन गया। चार ऑप्शन बना देगा, एक में सल्फेट डाल देगा, एक में नाइट्रेट डाल देगा, एक में क्लोराइड डाल देगा और एक में नाइट्राइट डाल देगा। आंसर हो गया नाइट्रेट। इनमें से कौन सा salt अपने जीवन में कभी प्रेसिपिटेट का टेस्ट नहीं दे सकता? अरे पीपीटी का टेस्ट तब देगा ना जब कोई किसी का नाइट्रेट, किसी मेटल का नाइट्रेट, किसी का कोई नाइट्रेट कभी प्रेसिपिटेट बने तो, तो प्रेसिपिटेट का टेस्ट आएगा। वो प्रेसिपिटेट बनेगा तो प्रेसिपिटेट का टेस्ट देगा। तुम उसका प्रेसिपिटेट बना ही नहीं सकते तो उसको प्रेसिपिटेट वाले टेस्ट में कैसे ले जाओगे? याद रहेगा बेटा, याद रहेगा। चलो।
आकांक्षा शर्मा पूछ रही कि सर ये चैप्टर बेसिक से है क्या? तो बेटा जो लोग पढ़े हुए हैं वो इसे बता सकते हैं कि क्या ये बेसिक से है, क्योंकि फर्क तो उन्हें भी नजर आ रहा होगा, है ना। जिन्होंने कहीं एक आध डेढ़ घंटे में पढ़ाई करी हुई है, एक बार पूछ लो, एक बार बता दो बच्चे, बच्चा लोग, आकांक्षा शर्मा को तुम बताओगे, है ना। और उनके मन में जो भी आकांक्षाएं चल रही हैं उसको थोड़ा विराम दोगे। हाइड्रोक्साइड्स की बात करते हैं बेटा, हाइड्रोक्साइड्स की बात करते हैं, हाइड्रोक्साइड्स की बात करते हैं बेटा। हाइड्रोक्साइड्स हैं, ऑल आर वाटर इनसॉल्युबल, सारे हाइड्रोक्साइड। हाँ, हाइड्रोक्साइड सुनने में ऐसा लगता है कि पानी का भाई भाई, हाइड्रोक्साइड जो होते हैं ना खराब होते हैं, पानी में नहीं घुलते। और जहां पर भी मैंने इनसॉल्युबल लिखा है ना, वहां पर मैंने एक कैटेगरी बनाई है खास तौर से, और वो है मोस्ट इनसॉल्युबल। और मोस्ट इनसॉल्युबल होता है बेटा आलू फेंका करो। कैसे याद रखोगे? आलू फेंका करो, ठीक है, आलू फेंका करो। तो इसका मतलब ये कैसा प्रेसिपिटेट होगा? एल ओ एच का होल थ्राइस। ये कैसा प्रेसिपिटेट होगा? एफ ई ओ एच का होल थ्राइस। ये कैसा होगा? सी आर ओ एच का होल थ्राइस। कलर वलर की बातें बाद में करेंगे, अभी मैंने नाम ही नहीं लिया इनके कलर का। तो जब टेस्ट आएगा तो कलर अपने आप लिख दूंगा, मैं डराना नहीं चाहता, इसलिए मैंने अभी कोई कलर का नाम नहीं लिखा है कि ये कैसा कलर का है, ये कैसे कलर का है, ये कैसे कलर का। हाँ, इतना पता है कि ये सब प्रेसिपिटेट हैं। ये सब क्या है बेटा? प्रेसिपिटेट हैं। और प्रेसिपिटेट के आगे ऐसा निशान लगाया जाता है, नीचे वाला एरो। कैसा एरो लगाया जाता है बेटा? नीचे वाला एरो। मोस्ट इनसॉल्युबल का क्या मतलब है? मैंने देखो सारे ही इनसॉल्युबल होते हैं, वापस सुन लो, सारे ही इनसॉल्युबल होते हैं, लेकिन मैंने मोस्ट इनसॉल्युबल लिखा, इसका मतलब क्या है? एक्सेप्शनली लो केएसपी है इनकी, सबकी इतनी लो है कि वो प्रेसिपिटेट तो बनाएंगे, लेकिन इनकी एक्सेप्शनली लो केएसपी है, मतलब ये अगर होंगे तो सबसे पहले प्रेसिपिटेट बनेंगे। सारे हाइड्रोक्साइड में से ये तीन पहले मुंह निकालते हैं, हम पहले पीपीटी बनेंगे साहब। क्यों? क्योंकि हमारी केएसपी बाकियों से भी कम है। कह रहे भाई सबकी कम है, अरे हमारी और कम है। मोस्ट इनसॉल्युबल, आलू फेंका करो, ठीक है बेटा। उसके बाद आता है कि कौन से घुल जाएंगे। अगर आपने यहां इनसॉल्युबल लिखा है तो कुछ कुछ ऐसे हाइड्रोक्साइड्स भी होते होंगे जो सॉल्युबल होते होंगे, तो वो तो पता ही है हमको। लोफाई हो गया, अमोनियम हो गया, ये तो हमारे पास पता ही है कि जो भी इनसॉल्युबल होता है उसका लोफाई और अमोनियम सॉल्युबल होता है। तो जैसे लोफाई मतलब sodium hydroxide, potassium hydroxide, caesium hydroxide, rubidium hydroxide, ammonium hydroxide, ये सब सॉल्युबल होते हैं। लेकिन साथ में यहां पर बीएससी करनी पड़ेगी तुमको, मतलब ऐसा नहीं बोलूंगा गंदी बात है, लेकिन बीएससी का ध्यान रखना पड़ेगा। तो अगर बीएससी साथ है तो उसका भी ध्यान रखना पड़ेगा।
बीएससी का मतलब barium hydroxide, strontium hydroxide and calcium hydroxide. वापस सुनो, लोफाई अमोनियम एंड बीएससी, कैसे याद रखोगे? Lofi ammonium and BSc, lofi ammonium and BSc के हाइड्रोक्साइड सॉल्युबल होते हैं। लोफाई अमोनियम तो क्लियर है, यहां पे नई चीज जो है वो बीएससी है। फिर आता है सल्फेट। सल्फेट सारे वाटर सॉल्युबल होते हैं लगभग, लेकिन होगा तो सही यहां पे भी कुछ न कुछ पंगा, और वो क्या है कि आज होगा प्रभात। कैसे याद रखोगे बेटा? आज होगा प्रभात। कैसे याद रखोगे? आज होगा प्रभात, आज होगा, और उसमें भी मरकरी प्लस वन में है। क्यों? क्योंकि two H G two two plus है, यानी कि ये प्लस वन में है, और ये है प्रभात। आज होगा प्रभात के और बीएससी के सल्फेट इनसॉल्युबल होते हैं। अब लफड़ा देखना बेटा, बीएससी का हाइड्रोक्साइड पानी में घुलता है, लेकिन वही बीएससी का सल्फेट पानी में नहीं घुलता है। मैंने जानबूझ के इन दोनों को एक साथ लिया है ताकि यहीं का यहीं कंपैरिजन हो जाए, कंफ्यूजन ना हो। मैं स्लाइड बदलता तो तुम्हारे दिमाग में कंफ्यूजन हो जाता कि अरे अभी तो अभी तो सॉल्युबल थे, अब इनसॉल्युबल हो गए। वापस सुन लो, हाइड्रोक्साइड में बीएससी सॉल्युबल है, ठीक है। वैसे भी इस डब्बे में जो भी चल रहा है वो नॉर्मल चीजों से उल्टा है। ये डब्बा मैंने जानबूझ के इधर बनाया है, इस डब्बे में जो भी चीज है वो उल्टी चीज है। उल्टी मतलब अगर तुम्हें यह पता है कि सल्फेट सारे सॉल्युबल होते हैं तो फिर बीएससी इनसॉल्युबल होगा। तो सल्फेट ऑफ आज होगा प्रभात एंड बीएससी इज इनसॉल्युबल। हाँ भाई आ जाओ, सल्फेट ओके, ये तो हो ही गया। आगे आ जाओ, अभी खत्म थोड़ी हुए हैं। <laughs> Chloride, bromide, iodide, all are water soluble. Chloride, bromide, iodide जो होते हैं वो लगभग क्या होते हैं, वाटर सॉल्युबल होते हैं सारे के सारे। लेकिन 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 वो आज होगा प्रभात, यहां पर वाटर इनसॉल्युबल होता है। जैसे सल्फेट होता है ना बेटा, सल्फेट की तरह ही चलता है ये, आज होगा प्रभात वाटर इनसॉल्युबल होता है, ठीक है भाई। और एच, ये मर्क्यूरस है, ये मर्क्यूरिक है, है ना। एक होता है एच जी प्लस वन और एक होता है एच जी प्लस टू। ये मर्क्यूरिक है। वैसे तो मर्क्यूरिक सारे सॉल्युबल होते हैं, बट ये एच जी आई टू जो होता है ये वाटर इनसॉल्युबल होता है। अलग से देख लेना, रेड पीपीटी इसका होता है, स्कारलेट रेड पीपीटी बोलते हैं इसको। वैसे तो मर्क्यूरस इनसॉल्युबल होते हैं, मर्क्यूरिक सॉल्युबल होते हैं। अगर मैं एच जी सी एल टी बोलूं, अगर मैं एच जी सी एल टू बोलूं ना, एच जी सी एल टू, तो वो सॉल्युबल है। लेकिन ये एक मर्क्यूरिक salt ऐसा है जो इनसॉल्युबल है, मर्क्यूरिक होते हुए भी। मर्क्यूरिक समझते हो बेटा, एक मतलब ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट, यानी कि एच जी प्लस टू, और मर्क्यूरस का मतलब होता है एच जी प्लस वन। मर्क्यूरस तो इनसॉल्युबल है ही, लेकिन मर्क्यूरिक सारे सॉल्युबल होते हैं। ये एक मर्क्यूरिक का ध्यान रखना बेटा, एच जी प्लस टू में भी इनसॉल्युबल होता है आयोडीन के साथ, H G I two water insoluble होता है, रेड पीपीटी होता है। तो अलग से मुझे लगा कि ये इंपॉर्टेंट भी है तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। ठीक है बेटा, घबराना नहीं है, घबराना नहीं है। इस चैप्टर को अभी तक नहीं देखा, ऐसे ही पढ़ा जाता है इस चैप्टर को। डेफिनेटली मैं ये कह रहा हूं कि इस चैप्टर में तुम्हें सबसे ज्यादा चीजें अगर याद रखनी है तो याद ही रखनी पड़ेगी, और कोई तरीका नहीं है। लेकिन बेटा क्यों कर रहे हो ये मेहनत? डॉक्टर बनने के लिए कर रहे हो ना, तो उसके लिए जब तुमने ये कसम खाई थी एडमिशन लेते वक्त कि जान लगा देंगे, क्या बात करते हो, तो बेटा जान तो मांग ही नहीं रहा ना मैं, मैं तो कह रहा हूं कि याद रखना पड़ेगा, जान नहीं मांग रहा मैं, है ना। तुमने तो इतना ही जोश दिखाया था कि क्या बात करते हो साहब, जान लगा देंगे इसके लिए, लेकिन जान नहीं मांग रहा हूं मैं, मैं तो सिर्फ ध्यान मांग रहा हूं तुम्हारा कि ध्यान दो, जान मत दो, अच्छे से कर लोगे, है ना। ऐसे फैलते नहीं है, हैं? शूरवीर हो तुम। ऐसे चैप्टर आया आया याद करने का है, हैं? ऐसे थोड़ी है। शूरवीर, और शूरवीरों की जो परीक्षा होती है वो घर पे बैठ के नहीं होती, वो संग्राम में ही होती है, युद्ध में ही होती है। कि जब लड़ेगा तभी पता चलेगा कि कितना बड़ा शूरवीर है। इसके अलावा मार्केट में निकल के बिना लड़े कोई बोलता रहे कि मैं बहुत बड़ा शूरवीर हूं, कोई नहीं मानेगा। शूरवीर की असली परीक्षा जब वो लड़ेगा तभी होगी, लोग तभी जानेंगे जब तू जड़ेगा, ए, मतलब लड़ेगा, जड़ेगा नहीं, सॉरी। ठीक है, समझ रहा बात को? आ जाओ आगे। लड़कियों के लिए भी बोलो। हाँ तो लड़कियां भी जो है क्या बोलते हैं, झांसी की रानी, महारानी, वो भी होती है शूरवीर, ऐसी बात नहीं है।
है ना। तो तुम भी लड़ो, जमाना तुम्हें भी याद रखेगा। S two minus, S two minus, वीरांगना, बस S two minus, all are water insoluble, सारे सल्फाइड वाटर इनसॉल्युबल होते हैं, ठीक है भाई, सारे सॉल्युबल, सारे सल्फाइड्स वाटर इनसॉल्युबल होते हैं। मोस्ट इनसॉल्युबल का मतलब पता है? हाँ, क्या होगी? पंजाबी कुड़ियां, आहा, देख रहे हो, सीधी बिंदास होगी पंजाबी कुड़ियां, सीधी बिंदास, और सब के सब प्लस दो में। यहां मर्क्यूरिक है, फर्क वही है, यहां मर्क्यूरिक है क्योंकि सल्फाइड के साथ वैसे ही मर्क्यूरिक ही होता है। H G S, H G S, H G S, P B S, C U S, C D S, B I two S three. वापिस सुनो, H G S, P B S, C U S, C D S, B I two S three, क्या ये सब प्रेसिपिटेट है? यस। क्या कलर है बाद में देखेंगे, अभी पता है कि इनके सल्फाइड्स प्रेसिपिटेट होंगे। इनके सल्फाइड क्या होंगे बेटा? प्रेसिपिटेट होंगे। आओ आगे, लो फाई एंड अमोनियम यहां पर भी वाटर सॉल्युबल है, ठीक है, और अमोनियम के सामने लिख के तो वाटर सॉल्युबल लिख दो, जब इतनी देर से उस बक्से में अमोनियम अमोनियम कर ही रहे हैं। एसीटेट भी सारे सॉल्युबल होते हैं। आज होगा प्रभात में से प्रभात हटा दो और कॉपर ले आओ, क्यूप्रस ले आओ। प्रभात हटा दो बेटा, ये हटा दो, बस इसमें से ये हटा दो, आज होगा प्रभात को, तो आज होगा तक तो ठीक है। कॉपर ले आओ यहाँ पे, सी यू प्लस वन ले आओ, C U two two plus, copper का एसीटेट ऐसे समझ लो, कॉपर का एसिड, यहां से प्रभात हटा दो। लेड एसीटेट सॉल्युबल होता है, लेकिन लेड सल्फेट सॉल्युबल नहीं होता, लेड क्लोराइड सॉल्युबल नहीं होता, लेड ब्रोमाइड सॉल्युबल नहीं होता, लेड आयोडाइड सॉल्युबल नहीं होता। ये देखो, lead iodide PbCl2 precipitate, PbBr2 precipitate, PbI2 precipitate, PbSO4 precipitate, पीछे था ना, लेकिन Pb lead acetate not precipitate, वो सॉल्युबल है। हाँ, लेकिन यहां एक चीज नहीं है कि प्रभात हटा के कॉपर आ जाएगा बेटा, है ना। तो आज होगा क्यों लिख देना, ऐसे लिख देना, आज होगा प्रभात नहीं बोला, आज होगा क्यों। अब ठीक है, एक बार चाहे दो मिनट के लिए फटाफट इस चीज को रिवाइज करो, फटाफट रिवाइज करो, जल्दी मन में रिवाइज करो, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ये जान है, जान इस चैप्टर की, इस चैप्टर की जान है, सिर्फ not for the anions, cations also.
ना। केटायंस के लिए भी यही चलेगा सेम। ऐसा नहीं कि तुम इसको, मैंने एनायन का क्लासिफिकेशन पढ़ाने के बाद जनरल सॉल्युबिलिटी रूल पढ़ाए हैं तो तुमको लग रहा है कि ये एनायन एनायन के लिए, नहीं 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 नहीं, टेस्ट जितने भी होंगे ना, चाहे वो केटायन का हो चाहे एनायन का हो, काम आएगा। एक मिनट को वीडियो को रोको, ठीक है, और मन में फटाफट सारे एक बार देख लो, रिवाइज करो, फटाफट रिवाइज करो। इसके बिना तो आगे बढ़ना ही नहीं है भैया, इसके बिना तो आगे बढ़ना ही नहीं है, ठीक है। और जो नए आए हैं वो लाइक करो, और जो जा रहे हैं वो भी लाइक करके जाना। रजत सर मरकरी की सॉल्युबिलिटी एक बार क्लियर करवा दो। देख मर्क जो क्लोराइड होते हैं, ठीक है, और जो सल्फेट होते हैं और जो एसीटेट होते हैं, उनमें तो मर्क्यूरस का ध्यान रखना है। मर्क्यूरस मतलब H G two two plus, मतलब प्लस वन हो गया, ठीक है, H G plus one mercurous. तो क्लोराइड हो गए, सल्फेट्स हो गए और एसीटेट हो गए, इनमें तो मर्क्यूरस जो होता है ना वो क्या होते हैं, इनसॉल्युबल होते हैं। क्लोराइड हो गए, मतलब क्लोराइड ब्रोमाइड आयोडाइड तीनों हो गए इनफैक्ट, है ना, chloride bromide iodide, mercurous, acetate mercurous, और पीछे सल्फेट है वो भी मर्क्यूरस। इनके मर्क्यूरस इनसॉल्युबल होते हैं। मर्क्यूरिक जो है वो सिर्फ सल्फाइड का इनसॉल्युबल होता है, वो मर्क्यूरिक है, देख उसको एच जी टू प्लस है बेटा, वो एच जी टू प्लस है, मतलब उसका सल्फाइड बनेगा तो एच जी एस बनेगा। मर्क्यूरिक में सल्फाइड इनसॉल्युबल है मर्क्यूरिक में, और एक वो iodide, mercuric iodide, mercuric iodide एक वो इनसॉल्युबल है। तो मर्क्यूरिक ज्यादा तंग नहीं करेगा, मर्क्यूरस वाले ज्यादा तंग करेंगे, ठीक है ना। तो मर्क्यूरस मैंने क्लियर कर दिया, ऐसे ही याद रखना पड़ेगा, और तो कैसे याद रखूं। डॉक्टर राहुल कह रहा है कुछ समझ नहीं आया बेमोहित। देख बेटा, कुछ समझ नहीं आया तब तक तो ठीक था, बेमोहित लिख रहा है ये ठीक नहीं है, ठीक है ना, ये ठीक नहीं है। अब तू डॉक्टर अपने नाम के आगे लगा रहा है, ठीक है, और जिस तरह से तू बात कर रहा है तो तू डॉक्टर तो है नहीं, तो नाम के आगे डॉक्टर लगाने से डॉक्टर नहीं बन जाते, ठीक है। तो पहली चीज, नाम के आगे डॉक्टर लगाने से कुछ नहीं हो रहा तेरे, क्योंकि तेरा लहजा बता रहा है कि तेरे से नहीं हो रहा, ठीक है, और ऐसे तो होएगा भी नहीं। आजा, स्पैमर्स तो है ही ना, तो स्पैमर्स क्या आदमी क्या भैंस थोड़ी बैठी उधर से कमेंट करने के लिए, स्पैमर भी कोई बच्चा ही होगा, है, या कोई ऐसा इंसान होगा जिसके घर पे बच्चा होगा, उसको काम दिया होगा कि जा उसकी क्लास में जाके स्पैमिंग कर।
लेकिन जो लाइक आएंगे उसके बाद वो बेचारे रोएंगे, कह रहे कि लाइक कैसे रोकोगे। अगर याद हो गया है तो प्रैक्टिस करते हैं, आओ। <laughs> हाँ, ऐसा थोड़ी छोड़ूंगा, प्रैक्टिस करवाऊंगा ना, याद होएंगे। ठीक है, आ जाओ फिर। मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मेरे को कोई जल्दबाजी में घास काट के नहीं जाना है यहाँ पे। जब तक बेसिक क्लियर नहीं होंगे मैं टेस्ट तेज करवाऊंगा ही नहीं, उसके बाद तो मैं टेस्ट तो फटाफट करवा दूंगा। आजा आजा फटाफट। जरा क्या बताना है कि कौन वाटर सॉल्युबल है कौन वाटर इनसॉल्युबल है। यस, सल्फाइड। जैसे ही सल्फाइड देखो, सल्फाइड सल्फाइड सल्फाइड, ओहो यहां तक सल्फाइड है, तो सल्फाइड के बारे में सोचो। All sulphides are water insoluble except lo-fi and ammonium. The most insoluble is होगी पंजाबी कुड़ियां सीधी और बिंदास। तो हमें क्या करना है मोस्ट का, हमें तो बस इतना ध्यान रखना है कि जो लो फाई है वो वाटर सॉल्युबल है, बाकी सब वाटर इनसॉल्युबल है रे राजा। ले आजा फिर फटाफट, जिसको समझ आ रहा है। अब इन्हें स्पैमर्स की और गंदी फूकती है, क्योंकि तुम जब जवाब देते हो ना तो इनके और जलन मचती है, कह रहे मुझे नहीं आ रहा, इनको आ रहा है। आजा बेटा, आजा भाई, चलो आ गया। Hydroxide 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 hydroxide, hydroxide के बारे में सोचो। All hydroxides are water insoluble except lo-fi and ammonium. देख लो अमोनियम है तो वाटर सॉल्युबल लिख दो, और बीएससी भी सॉल्युबल था तो बीएससी है तो वाटर सॉल्युबल लिख दो। अगर उसके बाद जो भी है वो सब वाटर इनसॉल्युबल लिख दो, बात खत्म, आगे चल रहे राजा। बीएससी, बीएससी में सी भी है, ओहो मतलब वाटर सॉल्युबल लिख देते हैं इसको भी। चलो ये वाटर इनसॉल्युबल लिख दें क्या बेटा, आओ जाओ। अब आ जाओ, क्या है सल्फेट, सल्फेट सल्फेट सल्फेट, यहां तक सल्फेट। सल्फेट के बारे में सोचो। All sulphates are water soluble, all sulphates are water soluble except आज होगा प्रभात, एक्सेप्ट आज होगा प्रभात एंड बीएससी, एंड बीएससी, ये वाटर इनसॉल्युबल हैं, बाकी सब वाटर सॉल्युबल है रे। चल आगे चल, आगे चल, आगे चल, आगे चल, आगे आगे। सीधा पूछेगा वो इनमें से कौन सॉल्युबल है कौन नहीं, फिर क्या करेगा? है बड़े बड़े टेस्ट पढ़ के आएगा एक घंटे में। आ गया, आजा, आ गया। नाइट्रेट नाइट्रेट नाइट्रेट, अरे नाइट्रेट के बारे में क्या सोचना है यार, नाइट्रेट तो सारे ही वाटर सॉल्युबल होते हैं, बात खत्म, आगे चल।
नाइट्रेट के बारे में क्या ही सोचना है। एसीटेट, ओके, एसीटेट, एसीटेट में आज होगा प्रभात नहीं था, आज होगा क्यों था, इसका मतलब है ये तो वाटर सॉल्युबल है और ये आपका वाटर इनसॉल्युबल होगा क्योंकि आज होगा क्यों था, तो या तो मर्क्यूरस हो या सिल्वर हो, ये तो इनसॉल्युबल रहेगा। फिर आता है chloride, all chloride, bromide and iodides are water soluble except आज होगा, मतलब आज, आज आ गया water insoluble, water soluble, mercurous water insoluble. ये स्पेशल केस है, स्टार लगा रहा हूं, वाटर इनसॉल्युबल, पीछे लिखा हुआ है red BPT. Ammonium chloride water soluble, carbonate सारे वाटर इनसॉल्युबल होते हैं अगर वो लोफाई और अमोनियम नहीं है तो। बाइकार्बोनेट सारे वाटर सॉल्युबल होते हैं, अमोनियम कार्बोनेट है तो वाटर सॉल्युबल होगा क्योंकि अमोनियम तो कुछ भी हो वाटर सॉल्युबल ही होता है। सल्फाइट, सल्फाइट कार्बोनेट की तरह ही तो चलता है बेटा, और सारे सल्फाइट और सारे कार्बोनेट वाटर इनसॉल्युबल होते हैं एक्सेप्ट लोफाई एंड अमोनियम। हो गया खत्म, साफ। चलो चलो भाई चलो आगे चलो आगे चलो, मजा आया तो लाइक करो। सर AgNO3, अरे बेटा AgNO3 घुलता है, AgNO2 नहीं घुलता है, वापिस चेक कर, AgNO2 है वो जो सॉल्युबल नहीं है, AgNO3 तो सॉल्युबल है बेटा, पूरी कोऑर्डिनेशन chemistry पढ़ डाली है, कॉम्प्लेक्स के अंदर वर्नर थ्योरी के अंदर एक्सेस ऑफ AgNO3 मिला मिला के मिला मिला के AgCl के प्रेसिपिटेट निकाल डाले, और नादान यहां पूछता है कि AgNO3 का क्या। अरे भाई AgNO3 silver nitrate solution है भाई, तुम्हारे फेलिंग फेलिंग में भी काम आता है ये सिल्वर मिरर वाला। ऐसे करोगे क्या? आ जाओ फिर। लो फाई वाले हाँ हमेशा सॉल्युबल होते हैं, वो एक सोडियम बाइकार्बोनेट का केस अलग है, वो थोड़ा स्पैरिंगली सॉल्युबल होता है, एसएस होता है, स्क्रीनशॉट। चलो भाई, हाँ टोलेंस रिएजेंट होता है, फेलिंग नहीं होता है, सॉरी मैं my mistake, क्योंकि मैं तो पढ़ाता नहीं हूं ना, मैं तो भूल चुका हूं ना। आ जाओ, अब बहुत सौर करोगे और पीपीटी पीपीटी हो गए, जिंदगी में बहुत पीपीटी हो गई, बहुत सारे प्रेसिपिटेट बन गए, लेकिन बेटा तो पानी में बने, ये सॉल्युबिलिटी हम पानी में, अगर किसी ने पानी में नहीं घुल रहा है तो इसका मतलब वो जीवन में कभी नहीं घुलेगा क्या? ऐसा तो नहीं हो सकता। क्या ऐसा होए कि प्रेसिपिटेट बन गया तो अब जिंदगी भर प्रेसिपिटेट रहेगा? नहीं नहीं, वो तो पानी में प्रेसिपिटेट है ना। प्रेसिपिटेट को घोलने के तरीके भी तो हो सकते हैं। प्रेसिपिटेट में एसिड मिलाओ घुल जाए, भाई तुमने कुछ मिलाया, प्रेसिपिटेट आ गया, अब वो तो पानी में नहीं घुल रहा है, तो उसने कसम थोड़ी खाई है कि मैं पानी में नहीं घुलूंगा मतलब दुनिया में कभी नहीं घुलूंगा, ऐसा नहीं है। पानी में नहीं घुल रहा है इसका मतलब किसी में तो घुलेगा, एसिड में घुल सकता है, बेस में घुल सकता है, तुमने ज्यादा कोई लिगेंड मिला दिया तो कॉम्प्लेक्स बना के घुल सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो क्या सर हमको ये देखना पड़ेगा कि कौन सा प्रेसिपिटेट घुल सकता है, प्रेसिपिटेट कब कब घुल सकते हैं। तो neet सिलेबस को ध्यान में रखते हुए मैं कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, ऐसा नहीं कि मैं उसमें सारी चीजें कवर करूंगा, एग्जाम्पल भी वही लूंगा जो काम के हैं और तुम्हारे आगे भी काम आएंगे टेस्ट वगैरह में। तो आ जाओ फिर शुरू करते हैं। क्या आओ लो देख, important points related to PPT dissolution, कि ये पीपीटी घुलता है तो कैसे घुलता है, पीपीटी घुलता है तो कैसे घुलता है। थोड़ा बहुत दिमाग लगाओ कि यार पीपीटी भी घुल सकता है क्या, तो आंसर है हाँ, पीपीटी भी घुल सकता है। कैसे घुलेगा अभी देखते हैं। तो कुछ तरीके होते हैं, जैसे अगर आपको भी पता है कि कार्बोनेट लगभग सारे वाटर इनसॉल्युबल होते हैं, तो यहाँ पे कार्बोनेट हमने वाटर इनसॉल्युबल लिखा है, तो अब ऐसे नाराज नहीं होना कि सर ये कार्बोनेट तो सोडियम भी हो सकता है। अरे सोडियम नहीं है ना ये, अगर मैंने वाटर इनसॉल्युबल लिख दिया तो ना तो ये अमोनियम कार्बोनेट है, ना ये सोडियम है, ना ये पोटेशियम है, ना ये रुबिडियम है, ना ये सीसियम है। अगर मैंने इनसॉल्युबल लिखा है इसका मतलब मैं ये कह रहा हूं कि ऐसा कार्बोनेट जो इनसॉल्युबल है, अगर तुझे उसको सॉल्युबल करना है तो एक्सेस ऑफ CO2 डाल दे। अगर CO2 access में जाता है तो वो बाइकार्बोनेट में बदल जाता है, और जो बाइकार्बोनेट्स होते हैं वो सॉल्युबल होते हैं। तो जब भी कोई कार्बोनेट है, जब भी कोई कार्बोनेट है उसमें तुम एक्सेस में CO2 मिलाते जाओ, CO2 मिलाते जाओ, मिलाते जाओ, मिलाते जाओ एक्सेस में, तो वो बाइकार्बोनेट में बदल जाता है। और ये पता कहाँ पढ़ा था ये लास्ट ईयर, मतलब, मतलब पहले आपने भी पढ़ा हुआ होगा, ऐसा बोलना तो नहीं चाहिए पर ठीक है, पहले पढ़ा होगा, जब हाइड्रोजन और एस ब्लॉक चैप्टर हुआ करते थे तो ये चीजें पता होती थी हमको। सेम इसी की तरह ये चलेगा, ये तो भाई है दोनों आपस में, तो अगर इसमें एक्सेस CO2 डाल रहे हो तो इसमें एक्सेस SO2 डालेंगे, जब एक्सेस SO2 डालेंगे तो HSO3 बनेगा, इसमें वो बनेगा बाइसल्फाइट, और बाइसल्फाइट जो होता है वो भी वाटर क्या होगा, सॉल्युबल होगा। तो कभी भी कोई कार्बोनेट नजर आ रहा है और तुम चाहते हो कि हम गोल के दिखाएंगे इसको, तो गोल के दिखा एक्सेस CO2 flow करवा दे, वो बाइकार्बोनेट बदल जाएगा। अगर कोई सल्फाइट है तो उसमें एक्सेस SO2 डाल दे, वो बाई सल्फाइट में बदल जाएगा और वाटर सॉल्युबल हो जाएगा। तो इन दोनों के प्रेसिपिटेट को तो ऐसे घोला जा सकता है।
कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के, सॉरी, कार्बोनेट और सल्फाइट के प्रेसिपिटेट को इन दोनों तरीकों से सॉल्युबल किया जाता है। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये जनरली शब्द लिख रहा हूं, इसका मतलब है इससे बाहर भी चीजें हो सकती है, लेकिन हमें काम है, हमें काम क्या है कि हम सवाल ना अटके हमारा। तो ये नोट्स इस तरह से डिजाइन किए गए हैं कि आपका क्वेश्चन जो है वो नहीं अटकेगा। क्या लिखा है? Generally all precipitates are soluble in strong acids like HCl and HNO3। अगर आपको मान लो कि पानी में कोई प्रेसिपिटेट है तो लेबोरेटरी के अंदर ये चीज, ये प्रैक्टिस किया जाता है कि उसमें HCl मिला के थोड़ा सा गर्म कर देते हैं, वो घुल जाता है। HNO3 मिला के थोड़ा सा गर्म कर देते हैं, वो घुल जाता है। हाँ, लेकिन ये जो BaSO4 है और जो HgS है, ये होता है आपका व्हाइट पीपीटी, ये होता है आपका ब्लैक पीपीटी। ये जो होते हैं ये ब्लैक और ये व्हाइट हैं, ये दोनों ही, दोनों ही इनसॉल्युबल होते हैं, insoluble in HCl and HNO3। ठीक है बेटा, ये ऐसे हैं जो कहते हैं कि भाई कतई नहीं घुल रहे हम तो, तो सर इनको कैसे घोलेंगे? तो इनके लिए भी कोई तरीका है, वो मैं आगे बता दूंगा। एक्वारेजिया नाम की एक चीज होती है, कुछ याद आ रहा है? एक्वारेजिया क्या होता है कि HCl और HNO3 अलग-अलग नहीं मिलाने हमको, इसको 3 रेशियो में और इसको 1 रेशियो में, थ्री इज टू वन रेशियो में HCl और HNO3 का थ्री इज टू वन रेशियो लेकर एक्वारेजिया, अम्ल राज बोलते हैं जिसको, एक्वारेजिया में जो है उसमें घोल दो, फिर वो लास्ट हथियार है, उसमें सब घुलेंगे। ठीक है, तो चलो अभी तो हमने इसकी बात करी है, तो ये तो ये एक्वारेजिया नहीं है, ये अलग-अलग है। एक्वारेजिया होगा तो मैं एक्वारेजिया लिखूंगा, पर वो जब टेस्ट आएगा तभी हम करेंगे। फिर चौथा पॉइंट है कि कुछ एसिड बेस रिएक्शन से भी हम घोल सकते हैं और कुछ कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन रिएक्शन से भी हम प्रेसिपिटेट को डिसॉल्व कर सकते हैं। तो हमारा फोर्थ पॉइंट हम यहां पर ले लेते हैं एसिड बेस रिएक्शंस। तो PPT dissolution by acid base reactions, आ जाओ फिर। इंपॉर्टेंट एग्जांपल, शब्द पे जोर देना बेटा, इंपॉर्टेंट एग्जांपल बोल रहा हूं, यानी कि ऐसा नहीं कि इनके अलावा कोई एग्जांपल नहीं है, होते हैं लेकिन काम के ही करेंगे। आ जाओ, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, जहां जहां पर अब चीजें नोट करते जाना बेटा, व्हाइट जिलेटिनियस पीपीटी सिर्फ दो के ही होते हैं, एक जिंक हाइड्रोक्साइड और एक एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। वापस सुनो, व्हाइट जिलेटिनियस पीपीटी मतलब अगर ऐसा कुछ, मतलब, अ, ऐसा कहते हैं ना कि अनक्लियर टाइप का पीपीटी होता है, जेल टाइप का पीपीटी होता है, जिलेटिनियस। व्हाइट जिलेटिनियस पीपीटी दो के ही होते हैं पूरी chemistry में, एक एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड एंड एक जिंक हाइड्रोक्साइड, ZnOH का होल ट्वाइस। इन दो के व्हाइट जिलेटिनियस पीपीटी होते हैं। व्हाइट जिलेटिनियस पीपीटी अगर है एल्यूमिनियम का, तो हम एसिड और बेस के साथ रिएक्शन करवा सकते हैं। ये एसिड बेस रिएक्शन का मतलब है एसिड बेस की रिएक्शन नहीं है, एसिड एंड बेस रिएक्शन है, मतलब एसिड के साथ भी रिएक्शन और बेस के साथ भी रिएक्शन देख सकते हैं उसकी। तो जब एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड HCl के साथ रिएक्शन करेगा, प्रोडक्ट बताना राजा क्या बनेगा?
प्रोडक्ट बताना क्या बनेगा, प्रोडक्ट बताओ जल्दी, क्या बना दूं, प्रोडक्ट बताओ जल्दी, बताओ प्रोडक्ट बताओ। AlCl3 प्रोडक्ट क्या बनेगा बेटा? Yes, AlCl3। All chlorides are water soluble except आज होगा, वो आज वाला एल्यूमिनियम नहीं है, सिल्वर है। All chlorides are water soluble, गोल दिया तुमने, इसमें मिलाया HCl, बन गया क्लोराइड, क्लोराइड सारे सॉल्यूबल होते हैं, कुछ को छोड़ के, वो हमें पता है कौन है। फिर अमोनियम हाइड्रो, अच्छा क्या ये एम्फोटेरिक है? और एम्फोटेरिक क्या एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्शन करेगा? यस और नो। क्या एम्फोटेरिक एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्शन करेगा? करेगा। तो HCl के साथ भी करेगा, NaOH के साथ भी करेगा। जब NaOH बहुत एक्सिस में लिया हुआ होता है तो ऐसा एक कॉम्प्लेक्स बन जाता है, ऐसा एक कॉम्प्लेक्स बन जाता है और ये वाटर सॉल्यूबल होता है। क्या इसका नाम बता सकते हो? मैं बता सकता हूं सोडियम, मैं बता सकता हूं टेट्राहाइड्रोक्सीडो एल्यूमिनेट 3, ले ले बस, सोडियम टेट्राहाइड्रोक्सीडो एल्यूमिनेट 3। एल्यूमिनेट क्यों बोला है सर? अरे तो एनायनिक कॉम्प्लेक्स है ना, सोडियम हटाएगा तो डब्बे पे चार्ज माइनस है, डब्बे पे चार्ज जब माइनस होता है तो मेटल के नाम के आगे एट लगता है। कोऑर्डिनेशन से डर लग रहा है? नहीं लगना चाहिए, मैं तो ये रिवीजन करा रहा हूँ। सोडियम टेट्राहाइड्रोक्सीडो एल्यूमिनेट याद है? और ये कहाँ करी थी? पी ब्लॉक में भी करी थी। एल्यूमिनियम की NaOH के साथ रिएक्शन करी तब भी ये प्रोडक्ट बना था। कुछ याद आ रहा है? आ जाओ, क्या क्रोमियम प्लस तीन भी एम्फोटेरिक होता है बेटा? क्या ये भी एम्फोटेरिक होता है? बस फिर देखते जाओ, देखते जाओ, ये भी एम्फोटेरिक होता है। तो क्या लिखोगे यहां? क्या बनेगा बेटा? यहां C R C L three बनेगा, जो क्या होगा? सॉल्यूबल। और अगर एक्सेस NaOH के साथ करोगे तो इसी तरह का ये भी कॉम्प्लेक्स बना देगा, इसको भी सॉल्यूबल। अब हर जगह अपने को याद थोड़ी करने बैठ के, कुछ नहीं करना, सॉल्यूबल सॉल्यूबल, बस खत्म बात, सॉल्यूबल हो गया, घुल गया भाई, HCl में भी घुल गया, NaOH में भी घुल गया। फिर आता है ये वाला आयरन प्लस तीन में बेसिक होता है, रेड ब्राउन कलर की पीपीटी है, है ना, ये वही तो है, आलू फेंका करो के हाइड्रोक्साइड मोस्ट इनसॉल्यूबल, आलू फेंका करो, आलू फेंका करो, आलू फेंका करो के मोस्ट इनसॉल्यूबल हाइड्रोक्साइड है, मतलब प्रेसिपिटेट है। अब कलर भी आ गए तुम्हारे पास, व्हाइट, ग्रीन और रेड ब्राउन, जहां जहां आ रहे हैं फटाफट नोट करते जाओ। अब ये बन गया बेटा तुम्हारा FeCl3। क्या बताओ ये सॉल्यूबल होता है? यस, येलो सॉल्यूशन होता है ये। और बेसिक बेस के साथ रिएक्शन करेगा क्या? नो, तो मतलब अनचेंज रहेगा, मतलब वो अगर तुम उसमें NaOH मिलाते हो तो प्रेसिपिटेट नहीं घुलेगा, रिमेन्स इनसॉल्यूबल।
क्योंकि बेस बेस के साथ रिएक्शन नहीं करता। चलें आगे, आ जाओ। इसका तुम बताओ, इसका बताओ भाई, जल्दी बताओ। पार्थ मिश्रा प्रेजेंट सर, वाह पार्थ मिश्रा अटेंडेंस लगवा रहा है। हेलो लवली, मिस्टर खान पूछ रहा है किसी लवली से, हेलो लवली। हाँ तो MgCl2 what, soluble और इनसॉल्युबल? अबे नालायकों, जब इतनी सारी सॉल्युबिलिटी पढ़ा दी क्लोराइड की तो दिमाग लगाओ, MgCl2 तो ठीक है, MgCl2 is soluble और इनसॉल्युबल? यस, ऊपर सॉल्युबल, यहां सॉल्युबल और यहां इनसॉल्युबल। आहो जी आगे बढ़ गए जी, आहो जी आगे बढ़ जाते। अच्छा ये बता दो, चलो एक एक तुम बता दो, मैं, मैंने अभी पांचवें नंबर का और इंपॉर्टेंट है वो मुझे याद आ गया, कर ही लेते हैं। ZnOH का होल ट्वाइस, HCl NaOH, बताओ भाई जल्दी बताओ। गैलेक्सी फाई क्या होता है एक बार बता दो, वो वहीं पे अटका हुआ है। मतलब लिटरली बोल रहा हूं कि अगर वो एक डाउट को जब तक मैं देखूंगा नहीं, भेजता रहेगा भेजता रहेगा भेजता रहेगा कोई भी बच्चा, वो इतना बड़ा बेवकूफ है कि वो उस अपने एक डाउट के चक्कर में आगे का कुछ भी नहीं समझ रहा। उससे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है, कोई बड़ा बेवकूफ नहीं। जबकि वो इस चीज को बाद में खुद भी नेट पे सर्च करके देख सकता है, लेकिन वो इतना ज्यादा बड़ा बेवकूफ है कि वो पैनिक करने लग जाता है एक ही चीज पे। फाई मतलब होता है चार्ज अपॉन रेडियस, चार्ज की औकात, कितनी साइज पे कितना चार्ज है, चार्ज अपॉन रेडियस। फाई का मतलब होता है पावर, आयनिक पोटेंशियल बोलते हैं उसको, उसके आयनिक, उसके आयंस में कितना पोटेंशियल है, power. Charge upon radius is known as phi. एक ही मैसेज को बार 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 करते रहते हो भाई, क्या क्या तुम कैसे देखते हो, तुम किस तरह से दुनिया को देख रहे हो, किस तरह की प्रिपरेशन कर रहे हो तुम, हैं?
ये ZnCl2 बनेगा तो बताओ सॉल्यूबल हो जाएगा क्या? यस। और ये एक्सेस NaOH ले लोगे तो ये भी सॉल्यूबल हो जाएगा। अरे सर कैसे? अरे तो सिंपल है भाई, वो तो एम्फोटेरिक है ना। अब एम्फो वाले तो दोनों तरफ रिएक्शन करेंगे, तो ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा Na2ZnOH का होल फोर सॉल्यूबल। नाम बता इसका जल्दी, चल नाम बताओ फटाफट, नाम लिखो इसका। सर सेन कशिश पूछ रही है कि सर NaOH और MgOH का क्या बनेगा? कुछ नहीं बनेगा बेटा, बेस बेस के साथ रिएक्शन नहीं करता। कशिश सेन, जिंदगी में इतनी कशिश भी नहीं रखनी होती कि सेम सेम के साथ बन जाए, कुछ भी नहीं बनता ऐसा। बोल नाम बोल इसका बेटा, हाँ बोल। सोडियम टेट्रा हाइड्रोक्सीडो जिंकेट टू है ना, प्लस टू आएगा ना, तो वो लिख देना sodium, sodium tetrahydroxido zincate two, oxidation state two है जिंक की। वाह बहुत बढ़िया, चलो आगे, चलो आगे, अब आओ आगे। ये लो सर, हम कॉम्प्लेक्स बनाने की बात भी कर रहे थे, हाँ तो कर सकते हैं। कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए क्या चाहिए? एक्सिस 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 लिगेंड चाहिए। ये सब लिगेंड है, ये पहले से प्रेसिपिटेट है CuCN, ये पहले से क्या है? प्रेसिपिटेट है CuCN, ठीक है। अब इसको और एक्सिस CN मिलाओगे तुम, एक्सिस CN, तो ये क्या बनेगा? ये बनेगा CuCN4 और थ्री माइनस, ये सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। जैसे अगर तुम यहाँ KCN लेते हो तो K3CuCN4 बन जाएगा। अगर तुम इसको यहाँ पे KCN ले लोगे तो KCN है तो तीन माइनस हट के इधर सामने तीन पोटेशियम आ जाएंगे, तो ये सॉल्यूबल हो गया। NiCN2 ये क्या बनेगा? अब एक्सेस CN2, अब ये दो के साथ तो प्रेसिपिटेट है, लेकिन तुम कह रहे हो कि नहीं और खा और खा और खा और खिलाया, तो क्या बनेगा? NiCN4 two minus, square planar complex, diamagnetic, unpaired electron zero, DSP2 soluble. COCN2 brown colour का प्रेसिपिटेट होता है, दिए जा रहे हो दिए जा रहे हो दिए जा रहे हो, कह रहा है कि क्या हो गया? COCN6 four minus soluble.
ट्रांसफर रूल वाला केस याद करो, ये वाला, इसमें कोबाल्ट में साइनाइड के साथ एक इलेक्ट्रॉन बाहर गया था, है फोर डी में चला गया था, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम कर सकता है ये वाला कॉम्प्लेक्स। AgCl, चाहे ये ले लो चाहे अमोनिया ले लो, अगर ये ले लेते हो तो AgCN2, सिल्वर कभी भी लीनियर कॉम्प्लेक्स ही बनाएगा, याद रखना बेटा। सिल्वर हमेशा कौन सा कॉम्प्लेक्स बनाता है? लीनियर एंड प्लस वन में ही बनाता है। अगर सिल्वर यहाँ प्लस वन है तो प्लस वन में ही बनाएगा, तो यहाँ आ जाएगा AgNH3 2, linear complex ही बनाएगा, यानी दो ही लिगेंड लगेंगे। अब सिल्वर को प्लस वन रखना है, अंदर वाले तो सारे जीरो है तो डब्बे पर ही प्लस वन कर दो। और यहाँ पे डब्बे अगर इसको प्लस वन करना है अगर, तो यहाँ पे प्लस दो चढ़ रहा है, साइनाइड की वजह से प्लस दो चढ़ रहा है, अरे भाई इसको प्लस दो चढ़ रहा है तो इधर बारह एक लगा ले, हिसाब का आ जाएगा, तो बैलेंस कर सकते हो, तो इसीलिए यहाँ पर माइनस एक आ जाएगा। और ये भी क्या होता है? सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स जनरली सॉल्यूबल होते हैं ना, जनरली कॉम्प्लेक्स सारे सॉल्यूबल होते हैं, इसलिए कॉम्प्लेक्स बना बना के भी पीपीटी को गोला जा सकता है। इसका बताओ, इसका कॉम्प्लेक्स बताओ जल्दी। एनआई का एक ऐसा कॉम्प्लेक्स बनाओ, एनआई का एक ऐसा कॉम्प्लेक्स बनाओ, पढ़ रखा है सब सब सब, N I N H three six, N I N H three six two plus, हो गया कॉम्प्लेक्स सॉल्यूबल। आ रहा मजा? देखो बहुतों को तो तकलीफ भी होगी जिन्हें ये लग रहा है कि आज salt analysis कुछ नहीं है, लेकिन उनको salt analysis लग पढ़ते पढ़ते पीछे के चैप्टर्स का भी डर लग रहा है, तेरा कोऑर्डिनेशन भी क्लियर नहीं है, हैं कहाँ गए अपन, ये किस लाइन में आ गए हैं? तो ये चैप्टर तो मतलब ऐसे ऐसे धक धक करेला रे बाबा। <laughs> एक चाय की घूंट पिलाओगे क्या राजकुमार जी? ले आओ, कप में लाना इज्जत से। अब तुमको एक जुगाड़ दूं, देखो बेटा मुझे उस जुगाड़ से तुमको खाली सवाल करवाने हैं, और अगर तुम मेरी रिस्पेक्ट करते हो तो उस जुगाड़ को किसी ऐसी नजर से नहीं देखोगे कि यार ऐसे थोड़ी होता है, आपने तो कहा था ऐसा है, तो उनमें कुछ कमियां भी हो सकती है। जुगाड़ वो होते हैं जो तुम्हारे 100 में से 95 सवाल सही करवा दे, 95% जिसकी एक्यूरेसी लग जाए वो जुगाड़ होता है, ठीक है। तो अगर मैं तुम्हें एक चीज सिखाऊं कि यार अभी मैंने कलर याद नहीं करवाए, अब मैंने लिखे हुए हैं, याद तुमको ही करने हैं, है ना, कि N I plus two green ही होता है, ये देख एन आई प्लस टू है, एन आई प्लस टू है, ग्रीन ही है। A G C L white P P T होता है, ये हमको कोऑर्डिनेशन से ही याद है।
और कॉपर का भी व्हाइट पीपीटी होता है। और अभी कम से कम तुम ऐसा सोच लो कि मैं तुम्हें कुछ ऐसा सिखा दूं कि तुम मैक्सिमम, तुम्हें पता है प्रेसिपिटेट, कलर्ड प्रेसिपिटेट कम होते हैं और व्हाइट प्रेसिपिटेट ज्यादा होते हैं। सुन के थोड़ा अच्छा लगा कि व्हाइट प्रेसिपिटेट ज्यादा होते हैं और कलर्ड प्रेसिपिटेट कम होते हैं, क्योंकि स्पेसिफिक कलर का प्रेसिपिटेट, और कलर आने का कारण जो है ना वो चार्ज ट्रांसफर हो सकता है, डीडी ट्रांजिशन हो सकता है। यानी कि जिसमें डीडी ट्रांजिशन नहीं है वो जनरली कलरलेस होगा, और कलरलेस को पीपीटी के टर्म में व्हाइट बोला जाता है। वापिस सुनो, जब प्रेसिपिटेट की टर्म में कलरलेस बोला जाता है तो वो व्हाइट होता है। क्या होता है बेटा? वो व्हाइट है ना। तो ये कंट्रोवर्सी क्रिएट नहीं करनी है हमको बैठ के कि कलरलेस इज व्हाट। तो कोई प्रेसिपिटेट है और कलरलेस अगर है तो थोड़ा समझो कि वो व्हाइट है। सॉल्यूशन को अगर कलरलेस बोल रहा है तो वो एक अलग चीज है। तो कुल मिला के यहां पे देखो, हमको सबसे पहले ये चेक करना है कि if there is no D block cation in given salt, ठीक है, then precipitate would be white. Generally बहुत से बहुत से इन्वर्टेड कोमा में लिखा हुआ है, इसका मतलब है मैं यहीं पर अपनी बात को गलत साबित करके भी बताऊंगा, लेकिन अगर मेरी बात चार जगह पे गलत साबित होती है तो बेटा बाकी जगह पे तो सच साबित हो रही है ना, तो तुम्हारा तो सवाल बन सकता है ना उससे। फिर मैं बोलूंगा कि देख, अगर कोई डी ब्लॉक का नहीं है तो वो जनरली व्हाइट ही होगा। अब डी ब्लॉक तो देख के पहचान जाएगा ना डी ब्लॉक का है या नहीं है, है ना। तो लेकिन तुम आ गए बोले कि नहीं ये सर ये देखो आर्सेनिक का पीपीटी, टिन का पीपीटी, एंटीमनी का पीपीटी, बीआई का पीपीटी और लेड का पीपीटी। अभी मैंने बताया नहीं कि कौन से पीपीटी, ठीक है, है ना, और मतलब मैंने बताया नहीं कि कौन से पीपीटी। ये क्या होते हैं? कलर्ड होते हैं। ये क्या होता है बेटा? कलर्ड। और वैसे तो मैंने साफ साफ लिख दिया है सल्फाइड। क्या लिखा है? सल्फाइड। सारे सल्फाइड वाटर इनसॉल्युबल होते हैं, तो ये भी प्रेसिपिटेट ही होंगे। अब ये पी ब्लॉक के, ये डी ब्लॉक के नहीं है। वापस सुन ले बेटा, डी ब्लॉक के नहीं होने पर व्हाइट ही होना चाहिए। अगर डी ब्लॉक का नहीं है तो व्हाइट ही होना चाहिए। लेकिन ये कुछ ऐसे हैं जो डी ब्लॉक के तो नहीं है, देख रहा है, डी ब्लॉक के तो नहीं है लेकिन फिर भी कलर्ड है। और कलर मतलब जैसे इनके, जैसे आ, क्या बोलते हैं, इसका कलर है, इसका कलर है, इसमें ऑरेंज कलर का होता है। वो डिपेंड करता है कि एस एन एस टू है या S N two S three है। तो मैं अभी कलर नहीं दिखाना चाह रहा क्योंकि इसमें से कोई भी अपने सिलेबस में नहीं है। एक है लेड, तो मैंने लिख दिया PBS is black coloured, जबकि नियम के हिसाब से ये डी ब्लॉक का नहीं है तो कलर लेस होना चाहिए, आई मीन व्हाइट होना चाहिए।
मेघना त्रिपाठी पूछ रही हैं, सर आप क्या पढ़ा रहे हो? कॉमर्स, कॉमर्स पढ़ा रहा हूं मैं, ठीक है। आप new commerce, new commerce commerce पढ़ रहे हो? आओ, मैं भूगोल पढ़ा रहा हूं ना बेटा, भूगोल गोल गोल है ना मेघना जी, भूगोल गोल गोल। हाँ आओ आगे। यहां सैर सपाटे के लिए आए हो? विदेशी सैलानी हो क्या? विदेशी सैलानी आए हैं यहां पर। अब देखो डी ब्लॉक नहीं है तो जनरली व्हाइट होता है, लेकिन इनका ध्यान रख लेना, ये नहीं होते व्हाइट, और उसमें से पीबीएस तुमसे ज्यादातर पूछा जाएगा। और अगर डी ब्लॉक है, अगर डी ब्लॉक है और डी टेन कॉन्फ़िगरेशन है, डी ब्लॉक है और डी टेन है, डी ब्लॉक नहीं है व्हाइट, अगर है और डी टेन कॉन्फ़िगरेशन है तो भी व्हाइट। क्यों? क्योंकि उसमें डी डी ट्रांजिशन नहीं हो सकता। पर अभी अचानक से अचानक से अचानक से डी टेन होते हुए भी कलर आ जाते हैं। सर फिर डी टेन होते हुए आपने कहा डी टेन है तो कलर नहीं आएगा, तो मैं कह रहा हूं डी टेन होते हुए भी अगर कलर है तो डी डी ट्रांजिशन तो नहीं है, कोई और कारण होगा, और वो और कारण चार्ज ट्रांसफर होगा, पोलराइजेशन होगा। जैसे AgBr D ten है लेकिन पेल येलो कलर है, AgI D ten है लेकिन येलो कलर है, CDS D ten है लेकिन येलो कलर है, HGS D ten है लेकिन ब्लैक कलर है, HgI2 D ten है लेकिन रेड कलर है, पहले भी दो बार बता चुका हूं। Ag2S D ten है लेकिन ब्लैक कलर है। तो डी टेन वाले जनरली व्हाइट होते हैं। अब इनके अलावा अगर कोई डी टेन नजर आ रहा है तो फिर तुक्का मार देना, व्हाइट प्रेसिपिटेट है वो, क्योंकि मैं तो तुम्हारा ध्यान जो है ना वो सीधा सीधा इस पर लगवाना चाह रहा हूं कि भाई कभी सवाल आ जाए तो एटलीस्ट दो तीन ऑप्शन काट सके, क्या पता काटने से ही आंसर आ जाए। तो मैं कोई ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट नहीं सिखा रहा हूं, मैं जस्ट आपको एक डायरेक्शन दे रहा हूं कि बेटा इस डायरेक्शन में सोच के देख, क्या पता आंसर आ जाए। ये सिर्फ देसी तरीका है, ये जुगाड़ है और कुछ नहीं है। ये ये तुम्हें मदद करेगा और कुछ नहीं करेगा। ये तुम्हें ऐसा नहीं कि एग्जैक्ट आंसर निकाल के दे देगा, बट मैं कह रहा हूं मोस्टली जो डी ब्लॉक के नहीं होते हैं वो व्हाइट पीपीटी होते हैं।
और जो डी टेन होते हैं, डी ब्लॉक के होते हुए डी टेन होते हैं, वो भी व्हाइट होते हैं, ठीक है। जिंक का कोई भी प्रेसिपिटेट उठा ले, जिंक का कोई भी प्रेसिपिटेट उठा ले, व्हाइट होगा। जिंक का कोई भी प्रेसिपिटेट उठा ले, व्हाइट होगा, ठीक है। जेड एन एस व्हाइट अगर प्रेसिपिटेट है तो, Z N S white, zinc carbonate white, समझ गए? अच्छा मुझे बताओ, चलो छोड़ो इसको, P B S O four colour बता, मैं तो प्रैक्टिस करवा लेता हूं ना, छोड़ो ना। P B S O four colour बता, P B S O four colour बता, P B S O four white, P B S O four white, B A S O four white, S R S O four white, C A S O four white, M G C O three white. समझ गए? तो बहुत सारी जगह पे ऐसा तुम्हारे पास आएगा तो तुम कर लोगे, हो जाएगा तुम्हारा काम, ठीक है। हाँ, zinc hydroxide white gelatinous PPT, ठीक है, aluminium hydroxide white gelatinous PPT. तो समझ गए बेटा? ये देखो ये स्लाइड, इसका फोटो खींच लो, है ना। और अगर कोई डी वन से डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन है तो डेफिनेटली कलर्ड होगा। वापिस सुनो, अगर कोई डी वन से डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन है तो डेफिनेटली कलर होगा। एन आई टू प्लस के पीछे दोनों पड़े, क्रोमियम के पड़े, आयरन के पड़े, कोई था क्या व्हाइट? नहीं था ना। अभी पीछे आयरन का पड़ा, रेड ब्राउन था, आयरन हाइड्रोक्साइड रेड ब्राउन था, एन आई का साइनाइड था, निकल का साइनाइड था, डी टेन था, ग्रीन कलर था, क्रोमियम का था, कोबाल्ट का था, कोई व्हाइट था क्या? नहीं था। मतलब डी वन से डी नाइन वालों में तो कलर होगा ही होगा। तो सर क्या कलर याद करने? नहीं रे, कॉमन कॉमन के याद करने। बाकी तो सवाल ऐसा आएगा कि इनमें से कौन सा कलर्ड पीपीटी है, तब भी हो जाएगा तेरा। सर एक बार डांस करके दिखाओ, ऐसा कह रहा है। बेटा इसको बंद करो और थोड़ा सा यहीं आसपास देखो, हाँ नजर आ जाएगा। मैं नहीं होऊंगा, मैं नहीं होऊंगा, कोई और होगा, इसके लिए भी व्यवस्था है। तो मेरे से क्यों बोला डांस के लिए? मैं डांस करूंगा तेरा नशा उतर जाएगा। इससे बेटर है डांस भी वैसा देखना कि नशा चढ़े, है? नशे वाला देखो जाओ। मैं अभी नाचूंगा तेरा सारा नशा उतर जाएगा, क्या मतलब आ रहा है? बंद और करेगा गुस्से में, घर वाले और दो गालियां देंगे, कर क्या है ये आदमी।
और कितना टाइम लगेगा? अबे बैठो आराम से पढ़ो यार, मजे से रहो। हो गया भैया हमारा चैप्टर नहीं, बेसिक बेसिक चीजें। अब हम टेस्ट शुरू करने वाले हैं। ये लो, इसमें कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो नहीं पढ़ाई, सब पढ़ा दिया मैंने, देख ले। salt के साथ एक दो M L dilute H two S O four, class A one के टेस्ट कर रहे हैं, मतलब sub group one, sub group one of class A, जिसको इन्होंने ए वन लिख दिया। क्या मिलाएंगे? डाइल्यूट एच सी एल या dilute H two S O four, ठीक है, मिला दो, दोनों हो सकते हैं, वो भी एच सी एल भी हो सकता है। ये सब हम कर चुके हैं, सारा कर चुके हैं, ठीक है। और इसमें हमें तो दो ही करने हैं, थोड़ी तीन ही करने हैं, क्यों? कार्बोनेट, सल्फाइट और नाइट्राइट कर चुके हैं हम कि किसमें किसमें क्या मिलाना है क्या नहीं करना है। ये हमने गैस कौन सी इवॉल्व हुई और पॉसिबल एनायंस क्या हो सकते हैं पहले देख चुके हैं। तो ये सिर्फ एनसीईआरटी की लैब मैनुअल का एक चित्र लेके आया, मैंने कहा बता दूं भैया मैं बाहर का नहीं पढ़ा रहा। अब आती है कंफर्मेटरी टेस्ट ऑफ एनायंस। वो जो एसिड मिलाया ना, वो कंफर्मेटरी टेस्ट नहीं है। मैंने कहा था एसिड मिलाते हुए हम ये नहीं लिखेंगे कि कार्बोनेट प्रेजेंट है, कार्बोनेट में प्रेजेंट है ना, तो मतलब वो तो प्रीलिमिनरी टेस्ट है, मतलब वो प्राइमरी टेस्ट है, वो संदेह करवाता है कि कार्बोनेट हो सकता है, शक का कारण है वो, ठीक है। लेकिन यकीन करना है तो कंफर्मेटरी टेस्ट करना पड़ेगा। और कंफर्मेटरी टेस्ट के लिए सबसे पहले इधर आओ, सबसे पहले क्या करना है, जो भी salt तुमको गिवन है उसे सॉल्युबल बनाइए। जो भी salt तुमको गिवन है उसे सॉल्युबल बनाइए। अब सर सॉल्युबल कैसे बनाएंगे उसको? हो सकता हो कोई salt गिवन है वो वाटर इनसॉल्युबल हो, लेकिन तुम्हें उसको वाटर सॉल्युबल बनाना है। सर कैसे बनाएंगे? सोडा एक्सट्रैक्ट तैयार करके। क्या करा जाता है? सोडा एक्सट्रैक्ट। एक टेस्ट ट्यूब ली जाती है, उसमें थोड़ा सा चूर्ण मिलाया जाता है, उस चूर्ण में सोडियम कार्बोनेट मिलाया जाता है, ये देख लो, एक पार्ट salt लिया जाता है और लगभग तीन गुना जो है वो सोडियम कार्बोनेट लिया जाता है, और आधी के आसपास टेस्ट ट्यूब भर जाए, बड़ी वाली टेस्ट ट्यूब, मोटी वाली टेस्ट ट्यूब, आधी के आसपास टेस्ट ट्यूब भर जाए उतना पानी मिला दिया जाता है। और फिर उसे क्या किया जाता है बेटा? गरम, और गरम करके छान लिया जाता है। ये क्या है? दिया गया चूर्ण कितना लेना है? एक पार्ट, एक पार्ट चूर्ण में, हाँ एक पार्ट, ये कोई किचन नहीं चल रहा है, मम्मी की रेसिपी नहीं है यहाँ पे कि एक पार्ट चूर्ण ले लो और तीन पार्ट सोडियम कार्बोनेट ले लो और पानी मिला दो और गर्म कर दो। जब गर्म करोगे तो फिल्ट्रेट, जब गर्म करोगे तो घुलेगी चीजें, गर्म करोगे तो चीजें क्या होगी? घुलेगी। वापस सुनो, गर्म करोगे तो चीजें क्या होगी? घुलेगी। कुछ चीजें घुलेगी, कुछ नहीं घुलेगी, लेकिन हमें मतलब है फिल्ट्रेट से। फिल्ट्रेट क्या होता है? फिल्ट्रेट क्या होता है? जो टेस्ट ट्यूब में नीचे आ जाए ये फिल्ट्रेट होता है। अगर आप एक, एक टेस्ट ट्यूब से एक टेस्ट ट्यूब से दूसरी टेस्ट ट्यूब में चीजें मिला रहे हो तो फिल्ट्रेट क्या होता है? ये फिल्ट्रेट होता है जो नीचे आ जाए, और जो यहां जमा हो जाएगा वो क्या होता है बेटा? प्रेसिपिटेट होता है। ये तो सबको पता है फिल्ट्रेशन का प्रोसेस। तो फिल्ट्रेट हमको काम में लेना है, आगे जाके हमको क्या काम में लेना है? फिल्ट्रेट काम में लेना है। सर हमने ऐसा क्यों किया? क्योंकि सुनो, Na2CO3 में क्या बैठा है? सोडियम। Na2CO3 में क्या बैठा है? सोडियम। और सोडियम क्या है? लोफाई। और लोफाई सॉल्ट्स क्या होते हैं? वाटर सॉल्यूबल। अब हमको किसी एनायन का टेस्ट करना है और वो एनायन पानी में घुल ही नहीं रहा, तो हम पहले उस एनायन को पानी में घोलेंगे, क्योंकि जब तक हम पानी में नहीं घोलेंगे तब तक हम टेस्ट कैसे करेंगे? एसिड टेस्ट की बात छोड़ो, वो तो हो गया। अब हम कंफर्मेटरी टेस्ट करने से पहले उस salt का ट्रीटमेंट कर रहे हैं, और उस कंफर्मेटरी टेस्ट को सॉल्युबल करने से पहले ट्रीटमेंट क्या कर रहे हैं कि उसमें Na2CO3 मिला रहे हैं ताकि अंदर जाए सोडियम salt. अंदर क्या जाएगा? सोडियम आयन। ये जो सोडियम आयन है, सोडियम आयन है salt के केटायन को रिप्लेस कर देगा। एनायन थोड़ी चेंज होगा, एनायन का तो हमें टेस्ट करना है। हम खाली बस यूं मान के चलो, यूं मान के चलो कि ऐसे समझो कि सुश्री से श्रीमती कर देना है। समझ रहे हो मेरी बात का मतलब? है तो लेडीज ही है ना, लेकिन सुश्री से श्रीमती बन गए। तो ए, मतलब स्त्री तो स्त्री है बेटा, महिला तो वही है। तो मतलब एनायन नहीं बदलना है, उसके आगे लगने वाली चीज बदलनी है। उसके आगे क्या लगता है बेटा? केटायन लगता है। उसके आगे क्या लगना है? केटायन लगता है। तो सुश्री से श्रीमती कर दो, क्या बदल दो? सुश्री से श्रीमती। मतलब ये आपका कोई भी salt है, हम नहीं जानते ये क्या है, ये सुश्री है। तो आप क्या करोगे? Na2CO3 मिलाओगे, ये आपका गिवन salt है। इसमें आपने क्या ली? MX salt है आपका, ठीक है, MX salt है। X नहीं बदलना चाहिए क्योंकि X के टेस्ट करने हैं हमको, क्योंकि हम एनायन कर रहे हैं, X नहीं बदलना चाहिए, ठीक है। तो हमने क्या करा, आगे लगने वाली चीज बदलनी बस। तो जैसे ही हमने इसके साथ किया तो M की वजह से ये इनसॉल्युबल था, क्योंकि उसके आगे सुश्री लग रहे थे जब तक भाव खा रही थी, इनसॉल्युबल है। लेकिन जैसे ही Na2CO3 मिलाया, आगे सोडियम बैठ गया बेटा, और आगे सोडियम बैठ गया तो अब वही श्रीमती बन चुकी है। देखो NaX, तो सुश्री के बाद श्रीमती, सारी हैकड़ी निकल जाती है श्रीमती बनने के बाद। ये देखो।
हो गया। अब ये वाटर सॉल्युबल हो गया। क्यों? क्योंकि लोफाई salt तो सॉल्युबल होते हैं ना। बताओ क्या एक्स बदला क्या? नहीं। अरे तो सुश्री और श्रीमती लगाने से जेंडर थोड़ी बदल जाएगा बेटा, महिला तो महिला ही रहेगी, है ना। तो ये है सुश्री और ये है श्रीमती, ठीक है। हाँ, ये पापा की परी, ये पति की परी। फिर MCO3 बन गया और कार्बोनेट जो होते हैं वो तो वाटर इनसॉल्युबल होते ही। अब हम क्या कर रहे हैं, छान रहे हैं इसको, फिल्ट्रेशन कर दिया बेटा, ठीक है बेटा। तो क्या होगा, ये जो ऊपर बैठा है ये नीचे नहीं गया, ये कौन है? कार्बोनेट। कौन सा कार्बोनेट? एम कार्बोनेट। मतलब ये सुश्री इधर चिपक गई, ठीक है, और नीचे आ गया कौन? नीचे आ गए श्रीमती जी। समझ रहे बात को? हाँ, NaX। तो हमें तो मतलब X से था ना, हमको क्या मतलब है कि आगे क्या लग रहा है, हमको तो कैटायन का टेस्ट फिलहाल करना ही नहीं है, हमें किसको टेस्ट करना है? एनायन का। तो एनायन नहीं बदलना चाहिए, हमने सिर्फ कैटायन चेंज किया। और क्यों बनाया, आज के बाद क्या याद रहेगा कि हमें सोडा एक्सट्रैक्ट सॉल्यूशन बनाने की जरूरत क्यों पड़ती है? जल्दी बताओ, हमें सोडा एक्सट्रैक्ट सॉल्यूशन बनाने की जरूरत कहां पड़ती है, क्यों पड़ती है, बताओ जल्दी। एक कह रहा पति की तो रानी होगी ना सर जी, अच्छा मैं तो कह रहा हूं पति परा है, फिर तो परी होएगी, क्योंकि हमें जो भी salt गिवन है उसे सॉल्यूबल बनाना है। तो हमें क्या करना है कि हमको पता है कि एक जाति प्रजाति ऐसी होती है सोडियम, जिसको आगे चिपका दो वो सॉल्यूबल हो जाती है। एक लिख रहा श्रीमती बनाने के, मैं थप्पड़ मार दूंगा। ये लिखेगा, कह रहा सर ऑप्शन में नहीं आया था श्रीमती वाला, बस झापटा मार दूंगा मैं। हाँ चल भाई, याद रहेगा रे, आहो जी। चलो ये अपन ऊपर वाला तो पढ़ ही चुके हैं, नोट लगा के लिख दो, कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के लिए सोडा एक्सट्रैक्ट सॉल्यूशन प्रिपेयर नहीं किया जाता, क्योंकि ऑलरेडी कार्बोनेट है उसमें, और सोडियम कार्बोनेट मिला के क्या उखाड़ोगे, ठीक है। तो ये कॉमन सेंस वाली बात है, इसको अकेले में बैठ के सोचना कि ऐसा क्यों लिखा था सर ने, ठीक है। पर याद जरूर लग लेना कि अगर कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट है तो सोडा एक्सट्रैक्ट सॉल्यूशन हम नहीं बनाते हैं, क्योंकि हम बाहर से कार्बोनेट ही तो मिला रहे हैं वापस, सोडियम कार्बोनेट। चलो आ जाओ अब शुरू करते हैं धुआंधार तरीके से। यहां पे मैंने वही लिखे हैं जो हमारे सिलेबस में है, यहां पे मैंने वही लिखे हैं जो हमारे सिलेबस में है। सोचना उसको अकेले में बैठ के, ये ऐसा क्यों बोला था सर। नए आए हो लाइक करो, पांच मिनट ब्रेक दे दूं पक्का? हम ये चले आते हैं लोग। अभी क्या करोगे, दो घंटे में कौन सा ब्रेक है यार, कम से कम चार घंटे तो पढ़ो। हाँ रफा दफा करो। आओ कार्बोनेट ऑल का वापस याद दिला रहा हूं, वैसे मैंने बता दिए, मेरी मेरा काम है जिम्मेदारी। जिम्मेदारी क्या है बेटा? Carbonates are water insoluble except lo-fi and ammonium carbonate. क्या ये बात याद है आपको? बता रहा हूं आपकी जानकारी के लिए, ताकि कार्बोनेट का पढ़ते टाइम कार्बोनेट एक बार फिर से लिखोगे तो याद होगा। कभी भी किसी एनायन को टेस्ट करते हैं ना तो कुछ कॉमन मेथड्स होते हैं, हम उसमें एसिड मिलाएंगे, हम कंफर्मेटरी टेस्ट कर रहे हैं अब, है ना बेटा? हम क्या कर रहे हैं बेटा, कंफर्मेटरी टेस्ट कर रहे हैं। कोई एसिड मिलाओगे, कोई पीपीटी से उसको चेक करोगे, मजा नहीं आ रहा तो रिडॉक्स करवाओगे, मजा नहीं आ रहा तो स्पेसिफिक कोई स्पेशल टेस्ट होते हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि कार्बोनेट के लिए है, ये यहां पर रखे हुए तीनों एनायंस हैं, क्योंकि हमारे सिलेबस में वही है इसलिए उनकी बात कर रहा हूं। तो ऐसी ऐसी हरकतें हम करेंगे कि कोई एसिड मिला दिया, कोई पीपीटी बना रहे हैं कुछ मिला के, कंफर्म करना है, ठीक है, ठोक बजा के कंफर्म करना है बेटा। कंफर्मेटरी टेस्ट का मतलब ये नहीं होता कि एक ही टेस्ट करके कंफर्म हो जाए, नहीं, ऐसा नहीं है बेटा, ठीक है। इधर थप्पड़ मारी, आंख नहीं खोली, तो एक थप्पड़ इधर और मारेंगे, अभी भी आंख नहीं खोली, नब्ज चेक करेंगे, चल रही है, मतलब जिंदा तो है, ठीक है। फिर लाके ठंडा पानी डाल दिया उस पर, मान नहीं रहे हमें। हमें कंफर्मेटरी टेस्ट का मतलब होता है कि एक नहीं कई तरीकों से यह कंफर्म करना होता है कि आदमी जिंदा है। वापस याद रखना, हमें एक नहीं कई तरीकों से यह कंफर्म करना पड़ता है। आगे जब हम कैटायन के टेस्ट पढ़ेंगे ना, तुम घबरा जाओगे। कैसे घबराओगे पता है? एक पीपीटी लेंगे, फिर पीपीटी को गोलेंगे, पीपीटी लिया, पीपीटी में कुछ मिलाया, पीपीटी घुल गया, फिर उसी में कुछ मिलाया, फिर पीपीटी आ गया, फिर उसमें कुछ मिलाया, फिर घुल गया। तो आप बोलोगे क्या मजाक चल रहा है ये? तो मैंने कहा मजाक नहीं, ठोक बजा के चेक करना है, गलती नहीं होनी चाहिए। इसीलिए एक कंफर्मेटरी टेस्ट से कभी भी कंफर्मेशन नहीं आता, कम से कम दो करते हैं और ज्यादा से ज्यादा तो फिर जितना चाहो कर लो, है ना, खूब सारे टेस्ट होते हैं। तो याद रखिएगा, कंफर्मेटरी टेस्ट का मतलब होता है इस तरह से चीजों को पढ़ना कि एसिड मिलाया, थोड़ा कंफर्म हो गया, फिर मजा नहीं आया, करे पीपीटी बना के देखते हैं, मतलब श्योरिटी नहीं है तो पीपीटी बनाओ, रिडॉक्स रिएक्शन करवा लो कोई अगर है तो, और कोई स्पेशल टेस्ट है, कोई रिएजेंट मिला के कुछ आता हो तो वो कर लो। कुल मिला के पूरा, हाँ समझ गए ना, ठोक बजा के।
ठीक है भाई। अच्छा है सर आप डॉक्टर नहीं बने। स्मृति कह रही है अल्ले मेरे क्यूटी सर, ये स्मृति कह रही है। अच्छा बताओ क्या ही बोलूं स्मृति में, अब अभी कुछ बोलूंगा तुम्हारा स्मृति लॉस हो जाएगा। स्मृति मतलब जानते हो, मेमोरी। हाँ ले भाई आजा कंफर्मेटरी टेस्ट। अगर टेस्ट ट्यूब में बैठा कार्बोनेट है सॉल्ट में, पहले क्या मिलाओगे, वही ग्रुप रिएजेंट एसिड टेस्ट करोगे। कर ले इसका एसिड टेस्ट, ये एसिड टेस्ट ही तो है। अरे ये एसिड टेस्ट ही तो है, पहला टेस्ट है ये एसिड टेस्ट। तो एसिड मिला लो, दोनों में से एक मिला लो। अब क्या हुआ भाई साहब, अगर कार्बोनेट है तो क्या होगा, सोडे की बोतल खुलेगी, गुड़ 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 CO2 निकलेगी। उस CO2 को तुम पास में एक टेस्ट ट्यूब, एक को बोल, ग्रुप में सब दो तीन लोग होते हैं है ना, ग्रुप में दो तीन लोग होते हैं, बोले जल्दी से एक टेस्ट ट्यूब में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भर दे, ठीक है। कह रहे कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड नहीं है, अरे तो बेरियम हाइड्रोक्साइड भर दे। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को लाइम वाटर कहते हैं, बेरियम हाइड्रोक्साइड को बेराइटा वाटर कहते हैं। आप सुनो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को लाइम वाटर कहते हैं, बेरियम हाइड्रोक्साइड को बेराइटा वाटर कहते हैं। तुमने पास वाले को बोला अबे जल्दी जा, एक टेस्ट ट्यूब में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भर के ला, अपनी CO2 निकल रही है, और उस CO2 को इसमें फ्लो करवाया, है ना। जनरली कैसे करवाते हैं, वैसे तो एक प्रॉपर नली होती है, दोनों में लगा के फिट करना होता है, बट ऐसा कोई नहीं करता। दो टेस्ट ट्यूब ऐसे पकड़ते हैं और ऐसे हाथ में यूं करके और इधर से पास करवा देते हैं CO2 को, क्योंकि CO2 वैसे तो नॉन टॉक्सिक है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, हाथ को तो खराब करेगी नहीं। तो CO2 जो है वो इस टेस्ट ट्यूब से इस टेस्ट ट्यूब में आ जाएगी, दोनों टेस्ट ट्यूब को ऐसे फ्लो करवा दो। आप देखोगे कि जो लाइम वाटर होता है वो क्या हुआ, मिल्कीनेस आ गई उसमें। अब वो मिल्कीनेस, अगर वो लाइम वाटर लिया होगा तो कैल्शियम कार्बोनेट बनने की वजह से आएगी, और कैल्शियम कार्बोनेट क्या होता है, प्रेसिपिटेट। अब वो दूधिया रंग जो आया है वो नहीं घुलने, टर्बिडिटी कब आती है, जब कोई चीज इनसॉल्युबल की तरफ मूव करती है। टर्बिडिटी कब आती है, जब कोई चीज इनसॉल्युबल की तरफ मूव करती है, तो मिल्कीनेस डेवलप हो गई। अगर वो आपका दोस्त लाइम वाटर नहीं और बेराइटा वाटर लेके आया है तो सिंपल है, वहां तो CaCO3 बना था, यहां BaCO3 बन जाएगा। दोनों ही मिल्कीनेस प्रोड्यूस करते हैं, दोनों ही क्या करते हैं बेटा, मिल्कीनेस प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। फिर यहां से आगे का नॉलेज मैं पहले ही दे चुका हूं कि अगर किसी कार्बोनेट को घोलना हो तो एक्सिस CO2 पास कराओ, अगर किसी सल्फाइट को घोलना हो तो एक्सिस SO2 पास करवाओ।
हो गया काम। अब तुम चेक, अब ये तुम्हारा हो गया है ना, यहां तक तो बोल सकते हो कि CO2 हो सकती है, सॉरी कार्बोनेट हो सकता है, यहां तक तो प्रीलिमिनरी टेस्ट हो गया। अब इससे आगे जो भी कर रहे हो वो कंफर्मेटिव है। उस CO2 को तुम लाइम वाटर में डाल रहे हो या बेराइटा वाटर में डाल रहे हो तो वो मिल्कीनेस आ रही है। अभी मजा नहीं आ रहा, कह रहा कि यार अभी और करेंगे, कह रहा क्या करोगे, लगातार CO2 पास करवाए जा, मतलब हाथ को ऐसे रखे जा रखे जा रखे जा रखे जा रखे जा। पहले जो मिल्कीनेस आई वो आई इनकी वजह से, अब वही मिल्कीनेस गायब हो गई रे राजा। क्यों? क्योंकि एक्सेस CO2 पास करने पर वो बाइकार्बोनेट में बदल जाएंगे दोनों ही। अगर वो आप डिपेंड करता है आपने क्या लिया है, अगर कैल्शियम लिया है तो कैल्शियम बाइकार्बोनेट या, या फिर barium bicarbonate. All bicarbonates are water soluble, सारे बाइकार्बोनेट पानी में सॉल्युबल होते हैं, तो ये क्लियर सॉल्यूशन हो जाएगा। यहां तो आपको टर्बिडिटी दिख रही थी, यहां तो दूधिया रंग था, ये दूध जैसा जो है, यहां दूध का दूध है और यहां पानी का पानी हो जाएगा बेटा, ठीक है, एक्चुअली दूध का पानी हो जाएगा। समझ रहे हो? समझ तुम समझ रहे हो? ले अभी नहीं माने तुम, अभी नहीं माने, इसको गर्म करना शुरू कर दिया, इसको गर्म करूंगा। जब इसको गर्म करोगे तो ये फिर से बाइकार्बोनेट को जब भी हीट करते हैं तो वो कार्बोनेट में बदल जाता है। कैल्शियम बाइकार्बोनेट, कैल्शियम बाइकार्बोनेट याद करो, temporary hardness of water removal boiling का मेथड था। बाइकार्बोनेट, कैल्शियम मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट टेम्परेरी हार्डनेस रखते थे, हमने उनको गर्म कर करके कार्बोनेट में बदला था। तो अगर इसको वापस हीट करते हो तो ये फिर से कार्बोनेट में ही बदल जाएगा। यानी कि सिंपल सी बात है, ये रहा दूध, दूध में मिलाओ CO2 ज्यादा, दूध, दूध का पानी, पानी का वापस दूध, तो करते रहो दूध पानी दूध, ठीक है बेटा। तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया बेटा, एसिड टेस्ट क्लियर हो गया। ये देखो आप इसकी रिएक्शन देख सकते हो, हर जगह रिएक्शन इंपॉर्टेंट नहीं होती है ना, ऑब्जर्वेशंस इंपॉर्टेंट होते हैं कि क्या बनेगा। कार्बोनेट डाइल्यूट H2SO4 CO2 निकला, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में मिलाया, मैंने कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लिया, आप वहां पे बेरियम भी ले सकते हो। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लिया, CaCO3 बना, मिल्कीनेस आ गई, मिल्कीनेस में और CO2 मिलाया, कैल्शियम बाइकार्बोनेट बनाया, मिल्कीनेस है या गायब, गायब हो गई। अभी हम इसको हीट करें तो फिर से मिल्कीनेस आ गई रही, हो गया, ठीक है। अब मान गए? अभी नहीं मानेंगे, ये तो एसिड टेस्ट है, अभी पीपीटी टेस्ट करेंगे हम। आजा कि कार्बोनेट लिया, ये है ना, एक सॉल्यूशन ले लिया सॉल्यूबल ये। अच्छा, प्रेसिपिटेट टेस्ट किसके लिए करोगे?
है ना, प्रेसिपिटेट टेस्ट, कार्बोनेट होगा इसमें। इसमें क्या मिलाओगे, या तो BaCl2 या CaCl2। सारे ये क्लोराइड तो सॉल्युबल होते हैं ना, अरे भाई क्लोराइड तो सॉल्युबल होते हैं, अगर वो आज होगा प्रभात नहीं है तो, तो ये तो सॉल्युबल है, तो BaCl2 मिला दे, CaCl2 मिला दे, जो सही BaCl2 मिलाएगा फिर से वही BaCO3 का व्हाइट पीपीटी आ गया। ये व्हाइट क्यों? क्योंकि ना तो डी ब्लॉक है और डी ब्लॉक नहीं है, और ना उनमें से है जो कलर्ड है, डी ब्लॉक नहीं होते हुए भी, तो ये तो व्हाइट, ये भी व्हाइट, ले फिर व्हाइट व्हाइट हो गया भाई, ठीक है। अब HCl HNO3 में जनरली सभी घुलते हैं, और इनको घोलने का पीछे एक तरीका और बताया है ना कि भाई या तो एक्सेस CO2 ले ले तब भी घुल जाएंगे, एक्सेस CO2 ले ले तब भी घुल जाएंगे, ठीक है, और HCl और HNO3 लोगे तब भी घुल जाएंगे। मेरा सवाल यह है कि एक्सेस CO2 लेने पर तो ये बाइकार्बोनेट बनेंगे, इसलिए घुलेंगे भाई। तो समझना मेरी बात को कि अगर CO2 लेते हो तो बाइकार्बोनेट बनेंगे, मैं कह रहा हूं कि अगर HCl ले लोगे तो क्या बनेंगे, क्लोराइड्स बनेंगे। मैं कह रहा हूं अगर HNO3 ले लोगे तो क्या बनेंगे, नाइट्रेट्स बनेंगे। तो अब सोच के देखो, अगर HCl लेते हो इसमें तो बेरियम क्लोराइड बन जाएगा, फिर से घुल गया। नहीं सर हम इसमें HNO3 लेंगे तो मैं बोल रहा हूं बेरियम नाइट्रेट बन जाएगा, all nitrates are water soluble, तब भी घुल जाएगा। नहीं सर मैं तो एक्सेस CO2 लगाऊंगा, एक्सेस CO2 लगा ले तो बेरियम बाइकार्बोनेट बन जाएगा, ये भी क्या होगा, सॉल्युबल होंगे। तो कुछ भी ले ले, HCl डाल के देख ले घुल जाएगा, HNO3 डाल के देख ले नाइट्रेट बनेगा घुल जाएगा, HNO3 डालेगा तो नाइट्रेट बनेगा, बेरियम नाइट्रेट, HCl डालेगा तो बेरियम क्लोराइड। अब काम आ रहा है नॉलेज, अब मजा आ रहा है, चीजें कनेक्ट हो रही है, हर बार सॉल्युबिलिटी कनेक्ट होगी, ना चाहते हुए भी वो सॉल्युबिलिटी याद हो जाएगी, तुम यहीं खड़ा हूं मैं, ठीक है। ये देख बेरियम क्लोराइड सोच के देख, HCl डालेगा बेरियम क्लोराइड बनेगा घुल जाएगा, HNO3 डालेगा बेरियम नाइट्रेट बनेगा घुल जाएगा, एक्सेस CO2 बनाएगा बेरियम हाइड्रोक्स बेरियम बाइकार्बोनेट बनेगा घुल जाएगा, कैल्शियम नाइट्रेट बनेगा HNO3 मिलाएगा कैल्शियम नाइट्रेट घुल जाएगा, कैल्शियम क्लोराइड घुल जाएगा, कैल्शियम बाइकार्बोनेट घुल जाएगा, खत्म बात। इसलिए तीनों में से कुछ भी मिला दे, घुलना तय है। मजा आ रहा है बेटा, पक्का ना? अब तो आ रहा है, ऐसा लग रहा है ना यार, काम सर वो सॉल्युबिलिटी आपने काम की बताई सर, अब तो मजा आ रहा है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अब देखो ये रहा, ये क्या कह रहे हैं, अच्छा इसको मैं हटा दूं क्या? हटाता नहीं हूं, इसको मैं फोटो कर देता हूं।
लो छोड़ ले भाई। अब देख, टेस्ट बाय AgNO3। AgNO3 क्या है? सॉल्यूशन। तो क्या करेंगे, कार्बोनेट SALT है, AgNO3 मिलाएंगे तो Ag का सिल्वर कार्बोनेट बनेगा। अब सिल, सिल्वर कार्बोनेट क्या होता है बेटा? पेल येलो पीपीटी। देखो ये नया आया है, ये पहले नहीं आया था, तो इसको ध्यान रखना। ये D10 होते हुए भी हल्का हल्का पीला रंग दे रहा है, D10 होते हुए भी हल्का हल्का पीला रंग दे रहा है। ये देखो D10 है पर पेल येलो है, पूरी तरह से कलर्ड नहीं है, डी हल्का हल्का। ये है सिल्वर कार्बोनेट। क्या है बेटा ये? Silver carbonate. सिल्वर कार्बोनेट में तुम अब तुम बोलोगे आंसर, तुम बोलोगे, मैं नहीं बोलूंगा। मैं बोल, मेरा पहला सवाल, इस सिल्वर कार्बोनेट के प्रेसिपिटेट में तुम चार तरह से टेस्ट कर सकते हो, चार है पांच है, पांच तरह से टेस्ट कर सकते हो। जवाब देते ना फटाफट, जवाब दे देना। नहीं चार ही है, चार टेस्ट कर सकते हो, ठीक है। मैंने इसमें एच एन ओ थ्री मिलाऊं मैं, अब ये मेरे पास प्रेसिपिटेट आ गया। पहले तो तुमको AgNO3 मिला के प्रेसिपिटेट लाना है। अब उसी टेस्ट ट्यूब में तुमको जो है ये ये टेस्ट करने के पहले अगर मान लो तुम डाइल्यूट HNO3 मिलाओगे तो क्या बनेगा? फिर से सिल्वर नाइट्रेट बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा? सॉल्यूबल। फिर से क्या बन जाएगा? AgNO3, और वो क्या होगा? सॉल्यूबल। अब सुनो, कार्बोनेट को जब हीट करते हैं तो क्या बनता है, किस किस को याद है? फजान रूल में अब भी इस साल तो हट गया वो सिलेबस से, लेकिन थोड़ा बहुत नॉलेज लगाओ। कार्बोनेट को हीट करने पर हमेशा क्या बनता है? कार्बोनेट को हीट करने पर ऑक्साइड बनता था और CO2 गैस निकल जाती थी। ये कार्बोनेट है, हम बॉईल कर रहे हैं, हम हीट कर रहे हैं, तो ये ऑक्साइड बन जाएगा और ये ब्राउन कलर का पीपीटी होता है, यानी कि प्रेसिपिटेट पेल येलो से थोड़ा डार्क हो जाएगा, Ag2O बन जाएगा। आ जाओ आगे, ये बताओ भाई, अगर प्रोडक्ट बोलो HCl मिलाऊं तो क्या बनेगा? HCl मिलाऊं तो क्या बनेगा? AgCl। क्या लिखूं इसको, सॉल्यूबल या इनसॉल्यूबल? सॉल्यूबल या इनसॉल्यूबल? हाँ इनसॉल्यूबल। कैसा पीपीटी? व्हाइट पीपीटी। लो आ जाओ। अगर अमोनिया ले लिया तो क्या अमोनिया इसको, अमोनिया इसको क्या करेगा? अमोनिया लिगेंड की तरह काम करेगा। बोले क्या करा दूं? AgNH3 2 कर दूं क्या? AgNH3 2 कर दिया, ले आजा। ये क्या हो गया? ये ले, ये ले, ये सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स हो गया। अब बता दो, अब डाउट बच्चों तुम्हारे मन में एक ही डाउट है कि सर हमें ये भी याद रखना है क्या? नहीं, किससे किसकी रिएक्शन हुई है, ये salt में सवाल हमेशा दिया हुआ आता है। इस salt का सवाल जब भी पूछा जाता है ना, तो वो ये पूछा जाता है कि एक एक्स है जिसके साथ हमने ये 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 रिएक्शन करी है, तो मेनली उनका फोकस तुमको जो पूछने के लिए रहता है ना, वो रहता है ऑब्जर्वेशन पे। इसीलिए कभी भी याद रखना है तो ऑब्जर्वेशंस का ध्यान रखना, हमेशा याद रखना। जब भी तुम इसको रिवाइज करोगे ना, तुम्हें कहीं दिक्कत नहीं आएगी। बस इसको रिवाइज करते टाइम एक चीज ध्यान रखना, ये रिएजेंट्स और ये ऑब्जर्वेशंस पता होने चाहिए, क्योंकि वो सवाल जब तुम्हारे सामने लेकर आएगा तो यूँ मान के चलो कि वो सवाल के अंदर ये सारी चीजें तुमको बोल देगा और किसी एक को एक्स या वाई बोल देगा, तो बस तुम्हें खाली प्रोडक्ट का ध्यान रखना है। बहुत सारे इनकी रिएक्शंस याद करवाते, जरूरत ही नहीं है ना इनकी रिएक्शंस करवाने की। आ जाओ आगे, अगला सवाल। अब ये देखो, और है एक टेस्ट और है, कुछ भी नहीं है, कुछ ऐसा लगे तो मेरे को बता देना, मैं यहीं खड़ा हूं। कार्बोनेट क्या मिलाया? लेड नाइट्रेट, लेड एसिटेट, क्या ये दोनों ही सॉल्यूबल होते हैं? ठीक है, बन गया। अब होगा क्या भाई, तुम चाहे लेड नाइट्रेट मिला लो, चाहे तुम लेड एसिटेट मिला दो, बनना तो लेड कार्बोनेट ही है, क्योंकि वो रहा कार्बोनेट। अब तुम सॉल्यूबल है और ये इनसॉल्यूबल चीज होती है, तो जब इनमें से तुम कुछ भी मिलाओगे, है ना, लेबोरेटरी के अंदर लेड नाइट्रेट भी होता है, लेड एसिटेट भी होता है, कुछ भी मिला दो, बनेगा क्या? एक व्हाइट प्रेसिपिटेट। क्यों? क्योंकि ये जो लेड है ये इस कार्बोनेट के साथ चला जाएगा। बताओ क्या? व्हाइट पीपीटी। व्हाइट क्यों? क्योंकि हमारी कंडीशन यहां पे फॉलो हो रही है। लेड का सल्फाइड है वो कलर्ड है, या आगे क्रोमेट आएगा तो वो कलर्ड है, तो वो जब जहां जो आएगा मैं करवा दूंगा। लेकिन लेड कार्बोनेट अगर नहीं पता तो डायरेक्ट व्हाइट लिख दो ना, काम हो गया तुम्हारा। तो कलर्ड होगा तो मैं बताने वाला बैठा ही हूं। ठीक, ये लो PbCO3 व्हाइट पीपीटी। अब इसमें क्या करना है? HCl मिलाना है। मेरा सवाल यह है कि वो इनसॉल्युबल क्यों लिखा मैंने? क्या बनेगा वहां पे कि तुमने इनसॉल्युबल लिख दिया? बताओ। मजे मजेदार पॉइंट वही है। क्लोराइड बनेगा। सर क्लोराइड तो सॉल्युबल होते हैं सारे, क्लोराइड तो सॉल्युबल होते हैं ना, क्लोराइड तो सॉल्युबल होते हैं, फिर क्यों इनसॉल्युबल है? All chlorides are water soluble except आज होगा प्रभात। ए प्रभात है भाई, प्रभात, PbCl2 व्हाइट पीपीटी।
क्योंकि पीछे भी तो तुमने ये नहीं सोचा कि सर क्लोराइड बन गया फिर भी पीपीटी है, अरे तो वो आज होगा प्रभात है ना। तो सिल्वर का क्लोराइड, मर्क्यूरस क्लोराइड और लेड का क्लोराइड इनसॉल्युबल रहते हैं, इसीलिए वो एचसीएल में घुला नहीं है ना, वरना तो एसिड में घुल ही जाते हैं जनरली, पर ये महाराज एसिड में जाकर भी इनसॉल्युबल रहे तो प्रेसिपिटेट ने अपनी फॉर्म बदल दी। वो कार्बोनेट था मानता हूं, अब वो क्लोराइड बन चुका है, पर पॉइंट ये है कि पीपीटी तो पीपीटी ही रहा, इनसॉल्युबल तो इनसॉल्युबल ही रहा। ठीक है भाई। फिर आता है एक्सेस NaOH। सोचो लेड एम्फोटेरिक, लेड क्या है? एम्फोटेरिक, सॉल्युबल हो जाएगा, क्या बन जाएगा? PbOH का होल फोर नेगेटिव। और अगर इसमें लिखना है तो इसको Na2 कर दो रे, ये लो, एम्फोटेरिक है तो NaOH के साथ रिएक्शन कर जाएगा ना, एम्फोटेरिक है तो NaOH के साथ रिएक्शन कर जाएगा। एक चीज का ध्यान रखना कि अगर मैं यहां एक्सेस नहीं लिखता हूं तो प्रेसिपिटेट ही रहेगा, ये रहा। अगर मैं यहां NaOH सिर्फ थोड़ा सा डालूंगा उस टेस्ट ट्यूब में तो, तो लेड का हाइड्रोक्साइड बनेगा जो कि इनसॉल्युबल होगा। लेकिन मैंने यहां ऑलरेडी एक्सेस NaOH लिखा हुआ है कि नहीं मैं तो NaOH ढेर सारा डालूंगा, तो फिर वो उसको घोल देगा। ठीक है, राम रूमी तो कर लो, और तो डिफेंडर तू ही बायो है, मैं जद को पढ़ान लाग रही हूं, घंटा ढाई हो गया मैंने अटे। राम रूमी ने के करे वो राम रूमी आजा भाई। HNO3 बता, HNO3 मिलाओगे क्या बनेगा HNO3? देखो ऐसे ही तो सवाल आते हैं, तुमको क्या लग रहा हो तुमको ये सब याद करने? अरे नहीं, अरे वो सवाल की लैंग्वेज में लिखेगा इसमें HNO3 मिलाया, तुमको दिमाग में सोचना लेड नाइट्रेट बन जाएगा, और लेड नाइट्रेट सारे नाइट्रेट सॉल्युबल होते हैं, ले नाइट्रेट बन जाएगा ना, नाइट्रेट बन जाएगा, ठीक है। एसीटेट, एसीटेट तो लेड एसीटेट बन जाएगा ये वाला। और आज होगा क्यों? एसीटेट में कॉपर का एसीटेट इनसॉल्युबल होता है, लेड का नहीं, लेड का सॉल्युबल होता है। याद कहा था, याद है? लो अब, अब लिख रहे हैं सर इजी है, इजी तो बनाया जाता है, अगर वक्त दिया है मैंने पहले सॉल्युबिलिटी पे तो खटाखट खटाखट खटाखट। हाँ ये मैं मानता हूं कि बेटा ये चीजें एक रिवाइज तो करनी ही पड़ेगी, वरना भूल ही जाओगे ना। लेकिन मैं इस चीज के दा-, दावे के साथ गारंटी ले सकता हूं कि जब रिवीजन करोगे तो तकलीफ नहीं आएगी, क्योंकि तुम्हें यहां पर ऐसा कोई भी पॉइंट अनक्लियर नहीं रहेगा, ऐसे नहीं रहेगा कि यार क्यों हो रहा है ये इनसॉल्युबल, क्योंकि मैं सॉल्युबिलिटी पहले बता चुका हूं। तुम्हें सिर्फ ये सोचना है कि बन क्या रहा है, और जो बन रहा है वो वाटर इनसॉल्युबल है या सॉल्युबल है, बात खत्म हो गया तुम्हारा काम।
आ जाओ आगे, सल्फाइड पे आ जाते हैं। हमारा कार्बोनेट खत्म, हम सल्फाइड पे आते हैं। वही पहला पॉइंट, एसिड टेस्ट करेंगे। सल्फाइड में एसिड डालोगे, ग्रुप वन का रिएजेंट है, हम्म, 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 रोटन एक्स स्मेल आएगी। अब ये एच टू एस गैस है, अब ये क्या है, एच टू एस गैस है, ठीक है, एच टू एस गैस है बेटा। अच्छा, मेरा सवाल ये है कि क्या कार्बोनेट रिडॉक्स रिएक्शन दिखा सकता है? जैसे यहां सी ओ टू गैस निकली थी, क्या ये रिडॉक्स रिएक्शन दिखा सकती है? जल्दी बोलो। नहीं, ऑब्वियसली नहीं, क्योंकि अबे नहीं दिखा सकती भाई, प्लस चार में है वो, स्टेबल है, कार्बन प्लस चार में स्टेबल है। तो मैंने यहाँ पे एक चीज बताई थी कि कुछ कॉमन टेस्ट होते हैं, कहाँ गया, कुछ कॉमन टेस्ट होते हैं, यहाँ बताया था। तो हमने कार्बोनेट के लिए कोई रिडॉक्स नहीं किया, क्यों? क्योंकि कार्बोनेट में सी ओ टू निकलेगी। तो हमने एसिड टेस्ट किया, हमने पीपीटियां बनाई, और हमने वो एक स्पेशल कोई टेस्ट है तो वो ए जी एन ओ थ्री मिला के या लेड एसिटेट लेड नाइट्रेट मिला के कर लिया, वो स्पेशल टेस्ट है। हमने कोई रिडॉक्स टेस्ट करवाया क्या? करवाया क्या बता? हमने रिडॉक्स टेस्ट नहीं किया था। इसका मतलब है कार्बोनेट में तो रिडॉक्स टेस्ट हमने किया नहीं। अब मेरा सवाल, एच टू एस में रिडॉक्स टेस्ट आएगा क्या? एच टू एस में अगर गैस निकली है एच टू एस, तो सल्फाइड आयन में रिडॉक्स टेस्ट आएगा क्या? आंसर बोलो, सल्फाइड आयन में रिडॉक्स टेस्ट आएगा क्या? देखो मैं सिखा रहा हूं, मुझे घास नहीं काटनी बेटा, मैं बता के नहीं जा रहा हूं, मेरा one shot one shot नहीं है, इस चीज का ध्यान रखना। ये पहली बार ऐड हुआ हुआ चैप्टर है और मैं जानता हूं बच्चा इसमें बहुत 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 ज्यादा दुखी है, या तो पढ़ाया नहीं गया है, या अगर पढ़ाया गया है तो पता नहीं किस तरह से पढ़ाया गया है जहां पे भी तुम पढ़ के आए हो। लेकिन मेरा काम है तुम्हें ये चीजें क्लियर करना कि नहीं बेटा ये चीज कंसेप्चुअल है, इसे सीखो सीखो। क्या एच टू एस में सल्फाइड आयन है, क्या ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम करता है? यस, अगर ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम करता है तो हम इन सब के साथ जब सल्फाइड आयन का टेस्ट करेंगे तो यहां पे कोई रिडॉक्स टेस्ट भी कर लेंगे। सर रिडॉक्स, रिडॉक्स टेस्ट का मतलब क्या होगा कि उसमें रिडॉक्स रिएक्शन होगी, कोई कलर वलर चेंज हो जाएगा, उससे हम कंफर्म हो जाएंगे। कह रहा, सही बात है। तो बात समझ आई है तो क्या मैं सल्फाइड आयन का टेस्ट शुरू कर सकता हूं बेटा? मजा आ जाएगा। आ जाओ सल्फाइड आयन का टेस्ट शुरू करते हैं बेटा, आ जाओ जल्दी आ जाओ।
एसिड टेस्ट पहला, ये सब तो यहां तक तो सबको पता है। अब हमको करना क्या है, अब हमको करना क्या है, यहां पे रिडॉक्स नहीं है क्योंकि वो तो एसिड टेस्ट कर रहे हैं। अब फिल्टर पेपर होता है लेबोरेटरी के अंदर, क्या होता है, एक फिल्टर पेपर होता है, होता है फिल्टर पेपर, सबने देखा है, ठीक है। जब ये H2S गैस इस टेस्ट ट्यूब से निकल रही थी तो तुमने तुम्हारे साथी को बोला जल्दी जा और वहां पे देख लेड एसिटेट रखा होगा, और अगर लेड एसिटेट नहीं रखा हो तो कैडमियम एसिटेट रखा होगा, और दोनों ही सोल्यूबल हैं तो बोटल्स रखी होती है, उन पे लगा होता है लेबल, लेबल पे लिखा होता है लेड एसिटेट, कैडमियम एसिटेट रखा होता है वो, ठीक है। तो आपने अपने साथी को भेजा, जब आपने एसिड मिलाया और गंदी सी स्मेल आने लगी तो उसको कहा कि भाग यहां से, इसलिए नहीं कि गंदी स्मेल आ रही, नहीं, भाग यहां से, लेके आ लेड एसिटेट और कैडमियम एसिटेट और फिल्टर पेपर लेके जा। क्या बोला? फिल्टर पेपर लेके जा। जिस तरह से सरसों की तेल निकालते हैं बेटा बाल में डालने के लिए, ऐसे तेल की शीशी को ऐसे ही निकालते हो, तो उस शीशी के ऊपर, उस बोतल के ऊपर फिल्टर पेपर रखना है और ऐसे हथेली में तेल लेते हैं ना हम, ऐसे करके ऐसे ले लेना है। तो फिल्टर पेपर पे क्या होगा, एक स्पॉट आ जाएगा। फिल्टर पेपर पे क्या होगा, इन दोनों सॉल्यूशन का, दोनों में से कोई भी ले सकते हो, स्पॉट आ जाएगा। और फिर उसको बोला जल्दी लेके आओ वो फिल्टर पेपर। तो जो फिल्टर पेपर तुमने इनसे गिला गिला किया उसको बुला लिया वापस, और अब जो H2S निकल रही है उस H2S पे वो फिल्टर पेपर इस तरह से लगा दिया, वो फिल्टर पेपर इस तरह से लगा दिया। जैसे ही फिल्टर पेपर उस पर लगाया, इधर से कौन जा रहा है, इधर से कौन जा रहा है, सल्फाइड आयन। बोलो सल्फाइड आयन कैडमियम के साथ जाके क्या बन जाएगा, सीडीएस का येलो पीपीटी बन जाएगा बेटा। आहा हा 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 हा, यानी कि पीपीटी नहीं बनेगा, उस फिल्टर पेपर पर एक येलो कलर का स्पॉट बन जाएगा। जहां जहां पे तुमने ये लगाया है वहां वहां पे पीले कलर का स्पॉट नजर आएगा। लेकिन तुम्हारे दोस्त को पीला स्पॉट पसंद नहीं है और तुमने देखा कि उसने तो काला स्पॉट बन गया, और काला स्पॉट बन गया तो समझ जाना कि तुम्हारा दोस्त लेड एसीटेट से भिगा के लाया है, कैडमियम एसीटेट से भिगा के नहीं लाया है। ये आपका ब्लैक पीपीटी हो गया। अगर दाग काला हो तो समझ जाना लेड एसीटेट लगा के लाया था वो, है आंवले का तेल, सरसों का नहीं लाया वो। और कैडमियम जो है वो येलो पीपीटी देगा, मतलब येलो स्पॉट बनाएगा। कुछ याद आ रहा है? आहो जी, ठीक है। मैंने तो स्मेल आते ही टेस्ट ट्यूब दोस्त की नाक पर लगा दी थी, ठीक रहा, नाक पे ही लगाई। चलो भाई, तो ये फिल्टर पेपर टेस्ट क्लियर हुआ क्या? यहां तक तो हमको ऑलरेडी पता था कि रोटन एग लाइक स्मेल आती है। अब वो गैस निकल रही है तो वेस्ट कंफर्म करना है ना उस गैस से, कर लो, आगे ले आओ और चीजें।
चलो भाई आगे पीपीटी टेस्ट करेंगे, सभी एक साथ पीपीटी टेस्ट करेंगे। आओ जी आओ, हाँ जी हाँ, जल्दी जल्दी प्रोडक्ट बोलते जाओ फटाफट, कोई भी नहीं अटकेगा। गोली की तरह प्रोडक्ट लिखो इनके, गोली की तरह फटाफट, गोली की तरह प्रोडक्ट लिखो, जल्दी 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 जल्दी। जल्दी जल्दी जल्दी। Sulphide silver Ag2S, sulphide lead PbS, sulphide lead PbS, sulphide cadmium CdS, sulphide mercury HgS। अरे होगी पंजाबी कुड़ियां सीधी और बिंदास, और इतना कुछ नहीं सोचना है, सल्फाइड सारे ही इनसॉल्युबल होते हैं। ये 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 ब्लैक, और ये है येलो, और ये है ब्लैक। पीपीटी पीपीटी पीपीटी, हाँ बेटी पीपीटी, सबको समझ आ रहा बेटी पीपीटी। सर एक बात सुनो कि सुंदर चेहरे को संवरने की क्या जरूरत, सादगी में भी तो कयामत की अदा होती है। अनुपम तिवारी की तरफ से ये चंद लाइनें पेश हैं कि सुंदर चेहरे को संवरने की क्या जरूरत, सादगी में भी तो कयामत की अदा होती है। तो बेटा लेकिन लड़कियां सादगी में आ गई ना कुछ कुछ, तो कयामत की रात उसी दिन हो जाएगी तेरी, इसीलिए संवर लेने दे उनको। जिसको संवरने की जरूरत नहीं होती वो वैसे भी नहीं संवरती, ठीक है। उसको पता है कि मुझे संवरने की जरूरत है कि नहीं है, तुम मत बताओ, उसका अपना पता होता है, उसको पता होता है कि डेंटिंग पेंटिंग करनी है कि नहीं करनी है, हैं? तो वो डेंटिंग पेंटिंग वाले जो होते हैं ना, उसको पता होता है। और जिसको पता होता है कि एकदम हाँ अपन तो सादगी में ही सल्टा देंगे, तो बेटा वो तो सादगी में ही सल्टा देगी, ठीक है ना। लेकिन अगर डेंटिंग पेंटिंग की जरूरत है तो फिर तो है यार, क्या कर सकते हैं। चले भाई आगे। अब अगर इनके वापस से आगे टेस्ट करोगे तो जैसे इसमें एच एन ओ थ्री मिला दो ये घुल जाएगा, A G N O three घुल जाएगा। इसमें एच सी एल मिलाओगे तो ए जी सी एल बनेगा, नहीं घुलेगा। इसमें एच सी एल मिला दो P B C L two बन जाएगा, नहीं घुलेगा। इसमें भी P B C L two बनेगा, नहीं घुलेगा। लेकिन नाइट्रेट एच एन ओ थ्री मिलाओगे तो घुल जाएगा। अब यहां पर भी कैडमियम नाइट्रेट बनाओगे, एच एन ओ थ्री मिला दो इस प्रेसिपिटेट में घुल जाएगा, एच सी एल मिला दो क्लोराइड बनेगा, घुल जाएगा। ये एक ऐसा है जिसमें तुम एच एन ओ थ्री मिलाओ या एच सी एल मिलाओ नहीं घुलेगा।
ठीक है, ये ध्यान रख लेना, क्योंकि इसके लिए मैंने पहले बताया हुआ है कि ये HCl और HNO3 में नहीं घुलता है। तो ठीक है, इतना डिटेल में मैं आगे नहीं ले जाना चाह रहा हूं। अगर कभी आ जाए तो थोड़ा दिमाग लगा लेना यार कि क्या मिला रहा है और क्या बनेगा, और जो बनेगा वो घुलेगा नहीं घुलेगा वो सब तुमको पता है। ठीक है, वो कह रहा है तो इससे पता कैसे चलेगा कि हमको सल्फाइड लिया है? तो भाई सल्फाइड का कंफर्मेटरी टेस्ट कर रहा है, ये पीपीटी आएगा, ये पीपीटी आएगा, इतना काला काला पीपीटी आएगा, या इनका काला आया, ठीक है, इनमें से कोई एक कर ले। मैंने सारे बता रखे हैं तो सारे थोड़ी करते हैं लेबोरेटरी के अंदर, कोई भी एक मिला ले काला आ जाएगा, फिर दूसरे पार्ट में ये मिला ले तो पीला आ जाएगा। समझ जाना बेटा, है? सारे बैठ के मत लिखना, नहीं करते सारे टेस्ट थोड़ी करते हैं, पर ये तो थियरी में तो पढ़ाना पड़ता है ना कि क्या क्या होगा, सवाल तो पूछ लेगा वो किसी में भी, सारे नहीं करते। कितने टाइम तक चलेगा भाई, मजा आ रहा है पढ़ा ले देना यार। ये देखो, ये देखो, मैंने कहा ना कि ये रिड्यूसिंग एजेंट है और ये रिडॉक्स टेस्ट देगा, रिडॉक्स रिडॉक्स टेस्ट देगा। इनके प्रोडक्ट फटाफट बोलो, मैं एक मिनट में आया, जल्दी बोलो। आए हैं।
हाँ भाई, ये तुम्हारे सामने कि भाई आयोडेट आयन है, कलरलेस होता है, डाइक्रोमेट ऑरेंज होता है, परमैंगनेट पर्पल कलर का होता है, आयरन प्लस तीन येलो कलर का होता है। तो ये आयरन प्लस तीन ऐसे हवा में नहीं लेना है, F E C L three का कोई सॉल्यूशन होगा, ठीक है, ये कोई के एम एन ओ फोर होगा, ये K two C R two O seven होगा। मैंने आयंस लिख दिए हैं, आप साथ में कैटायन सोच लो। जैसे ये के आई ओ थ्री हो गया, ये के आई ओ थ्री ले लिया, ये K two C R two O seven ले लिया, के एम एन ओ फोर ले लिया, F E C L three ले लिया। ये तो सी एल टू वाटर ही लेना पड़ेगा, ये बी आर टू वाटर ही लेना पड़ेगा, और बी आर टू वाटर ब्राउन होता है, ये हमको पता है। ठीक बेटा, आ जाओ, आ जाओ भी, आ जाओ। अरे आहो जी, कह रहे ए जी टू एस जो है वो सॉल्यूबल है क्या? सल्फाइड सारे ही इनसॉल्यूबल होते हैं। ले आ जा, देख हो गया, सल्फाइड आयन है या एच टू एस गैस है, कुछ भी ले लो, हो गया। क्या करोगे, आई ओ थ्री ये रिड्यूस करके इसको आई टू में ले आएगा, प्लस पांच को जीरो में किया तो रिड्यूस होगा, जैसे ही आई टू बनेगा वॉयलेट हो जाएगी। ये सल्फर सल्फाइड है, इसको प्लस छह से प्लस तीन में ले आएगा, ये जैसे ही प्लस तीन में आएगा ग्रीन हो जाएगा। ये प्लस सेवन है, इसको प्लस दो में ले आएगा, जैसे ही प्लस दो में आएगा कलरलेस हो जाएगा, तुम्हें पता चल जाएगा कि है अंदर सल्फाइड आयन, वो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है, रिडॉक्स चेंज तो हो रहा है। ये ये एफ ई प्लस टू है, ये सॉरी प्लस तीन है, प्लस टू में चला जाएगा तो ग्रीन हो जाएगा। लो ये सी एल टू है, अब सी एल टू को रिड्यूस करेगा तो सी एल माइनस बनेगा, बी आर टू को रिड्यूस करेगा तो बी आर माइनस बनेगा। अब हेलाइड्स में कोई कलर नहीं होता, हेलोजन्स कलर्ड होते हैं, ठीक है, तो ये कलरलेस हो जाएगा। तो वो जो येलो ग्रीन कलर का पानी है अगर वो कलरलेस हो जाए और ये ब्राउन कलर का पानी अगर कलरलेस हो जाए तो समझ जाओ सल्फाइड ने इलेक्ट्रॉन फेंक के मार दिए, सल्फाइड रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है। ये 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 लो बस हो गया। किसने कहा कि टेस्ट याद नहीं होते, दिमाग चाहिए, ये सब तो वो पूछेगा, तुम बस दिमाग लगाओ क्या बन सकता है, खटाखट हो जाएंगे। ऐसा भी कुछ नहीं है, ऐसा भी कुछ नहीं है, गलत जगह चले गए थे तुम, हैं, परेशान होकर रखा था तुमको सिर्फ, ठीक है। इधर आओ, समझाने वाला चाहिए, सब समझ आता है, ठीक है ना बेटा। हाँ, लेकिन उसके बाद ऐसा भी नहीं बोलूंगा कि यहां मैं समझ आ रहा हूं फिर तुमने छोड़ दिया, नहीं नहीं, वो तो रिवीजन तो करना ही पड़ेगा, करना ही पड़ेगा, बार बार बारंबार। स्पेशल टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सिर्फ सल्फाइड आयंस के लिए होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से सवाल बन सकता है। जो भी स्पेशल टेस्ट होते हैं और वो अगर सिलेबस में है और वो भी ऐसी जगह की दो दो चैप्टर में हो, उसका वेटेज एकदम से ज्यादा हो जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एसएनपी होता है बेटा सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड। क्या होता है ये? सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड, वो लिखा हुआ है ऊपर देखो, सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड, ठीक है। एसएनपी जो होता है वो रेड ब्राउन कलर का एक रिएजेंट होता है लेबोरेटरी के अंदर, ठीक है। अगर उसमें तुम सल्फाइड आयन मिला दोगे, मतलब तुम्हें सल्फाइड आयन का टेस्ट करना है, तो सल्फाइड आयन टेस्ट ट्यूब में अगर है और तुम उसमें एसएनपी मिलाते हो तो तुम देखोगे कि वो जो रेड ब्राउन है वो वायलेट कलर में चेंज हो जाएगा। उसका कारण है ये जो सल्फाइड है ये इस कॉम्प्लेक्स में जाके एनओ के साथ जुड़ जाएंगे, एनओएस हो जाएंगे, इसको बोलते हैं सोडियम थायोनाइट्रोप्रुसाइड। इस टी का मतलब क्या आ जाएगा? थायो वर्ड आ जाएगा, बाकी नाम सेम है, सोडियम थायोनाइट्रोप्रुसाइड। और ये मैंने जो है कोऑर्डिनेशन में पढ़ा रखा है, कोऑर्डिनेशन में बता रखा है, ठीक है बेटा। ये कोऑर्डिनेशन में बताया हुआ है कि एसएनपी से एसटीएनपी बन जाएगा। अब इनके नाम ये याद रख लेना, ये एनओ प्लस हैं, क्योंकि आयरन के साथ जब भी एनओ होता है तो एनओ प्लस होता है, तो यहां पर आयरन और एनओ प्लस, एनओ है तो एनओ प्लस होगा बेटा ये, ठीक है। बैच में बता रखा है, ummeed का मुझे नहीं पता, ये चीजें मैंने बताई नहीं बताई, बैच में तो बता रखा है। खैर कोई बात नहीं, इस चीज का ध्यान रखें। इनके आईयूपीएसी नाम वगैरह आप लिख सकते हो, लिख लेना, ये तो ऑर्गेनिक में भी था। हाँ नेक्स्ट आ जाओ, नाइट्राइट की बात कर लेते हैं। तीसरा ग्रुप, सब ग्रुप वन का आखिरी एनायन जो हमारे सिलेबस में है, एक बार याद दिला देता हूं, all nitrite, all nitrites are water soluble except AgNO2। तो मैं ये बोलूं कि इसमें क्या पीपीटी टेस्ट होगा? जैसे उसके लिए मैंने कार्बोनेट के लिए बोला ये रिडॉक्स नहीं दे सकता, फिर मैंने सल्फाइड में बोला कि ये रिडॉक्स दे देगा। तो ऐसे ही मैं सिर्फ जानकारी चाह रहा हूं कि क्या इसमें पीपीटी टेस्ट होगा, क्या इसमें कोई पीपीटी टेस्ट आ सकता है? आंसर है यस, और वो भी कितना? वन, सिर्फ वन। क्या कि AgNO2 बना देंगे ज्यादा से ज्यादा, इससे क्या है, ये क्या है? व्हाइट पीपीटी है। तो एक तो देगा ना, एक के अलावा तो किसी की पीपीटी नहीं बनेगी इसमें। तो एक ही टेस्ट हो सकता है पीपीटी का कि हम AgNO2 बना दे। है? ऐसा कुछ मिला है कि सिल्वर मिल जाए और सिल्वर जाके नाइट्राइट को उठा के ले आए? यस, सिर्फ AgNO2 एक बन सकता है सिर्फ। तो अगर मैं कहीं मान लो नाइट्रेट के लिए बोलूंगा तो फिर मना कर देना कि नहीं बिल्कुल नहीं हो सकता। एसिड टेस्ट वही हमको पता ही है क्या है, नाइट्राइट है, नाइट्राइट में H2SO4 मिलाओगे गैस निकलना शुरू हो जाएगी ब्राउन कलर की, ये चीज हमको पता है। मेरा सवाल है ये गैस NO2 बनी कैसे? तो मैंने समझाया है कि salt के अंदर बैठा हुआ नाइट्राइट एसिड के H plus के साथ रिएक्शन करके HNO2 बनता है। एसिड अंदर जाएगा, H plus देगा, salt में बैठा हुआ नाइट्राइट H plus खाएगा। ये कहां से आया बेटा? From acid.
कहां से आया? From acid. एसिड हमने मिलाया है तो पहले HNO2 बनेगा, सीधी NO2 नहीं बनती, पहले HNO2 बनेगी। अब देखते जाना, HNO2 जो होता है वो अनस्टेबल होता है। HNO2 क्या होता है? अनस्टेबल होता है, डिसप्रोपोर्शनेट हो जाता है। जो भी इंटरमीडिएट और अनस्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो डिसप्रोपोर्शनेट होने की टेंडेंसी रखती है। जैसे ही HNO2 बनेगा पहले वो HNO3 और NO में टूट जाएगा। अभी भी NO2 नहीं बना सर, फिर कहां से NO2 निकल रही है बाहर? अब इसमें HNO3 तो एसिड है तो नीचे रह जाएगा टेस्ट ट्यूब में, और NO गैस जो है वो ऊपर उठना शुरू होगी। ये देखो HNO3 और NO अंदर बना है और NO गैस जो है वो ऊपर उठना शुरू हो गई, क्योंकि टेस्ट ट्यूब कोई वैक्यूम तो होता नहीं है, टेस्ट ट्यूब तो ओपन होती है, मतलब एयर होती है, यानी ऑक्सीडाइजिंग मीडियम में ही काम चल रहा है। और ऑक्सीडाइजिंग मीडियम में काम चल रहा है तो हवा से O2 खा के NO जो है वो मोटा तगड़ा NO2 हो गया, और NO2 इस चक्कर में हमें NO2 मिलता है, क्योंकि ये बहुत सारे, ठीक है छोड़ो बोलना नहीं चाहिए, पर कईयों को नहीं पता होता कि ये NO2 कहां से आया, तो मैंने बताया कहां से आया है। ऐसे डायरेक्ट NO2 नहीं निकलती बेटा, डायरेक्ट NO2 नहीं निकलती, डायरेक्ट NO2 नहीं, NO2 आने का प्रोसेस है, क्या प्रोसेस है वो देख, वो ये प्रोसेस है, क्योंकि किसी के दिमाग में तो आएगा कि सर ये NO2 तो NO2 माइनस नाइट्राइट salt तो सर प्लस तीन में होता है, हाँ सर, लेकिन गैस प्लस चार में कैसे निकल रही है जबकि यहां तो कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं है सर। डाउट तो आना चाहिए, किसी टीचर से पूछोगे तो वो भाग जाएगा, फिर मैं नहीं जानता, पूछना मत, ठीक है। तो ऐसा पूछ ले, कह रहे कि सर आपने डाइल्यूट H2SO4 मिलाया and dilute H2SO4 is not an oxidising agent, then इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज कैसे हुई, ये ऑक्सीडाइज कैसे हुआ, नाइट्रेट नाइट्राइट जो है वो प्लस तीन से प्लस चार में कैसे आया, सोचो सीखो, ऐसे आया कि पहले तो HNO2 ही बना, मतलब वो जो एसिड गया उस बेचारे ने तो उसको प्लस तीन से प्लस तीन में ही रखा, लेकिन वो डिसप्रोपोर्शनेट हो गया, और वो जब डिसप्रोपोर्शनेट हो गया तो उसका जो प्लस दो वाला उल्टा वो तो कम में चला गया, उसका प्लस दो ने हवा खाई और हवा खा के बेटा NO2 बन गया। क्या याद रहेगा NO2 गैस कैसे बनी? यस, आगे बढ़े। देखो जिस जिसने भी इस चैप्टर से अब तक नफरत की है, मैं दावे के साथ कह रहा हूं मोहब्बत करवा दूंगा इससे, इस चैप्टर से मोहब्बत करवा दूंगा, ठीक है, बस मेरे साथ बने रहना पड़ेगा।
जिस जिसने भी, और बाद में याद करना पड़ेगा। दूसरा टेस्ट है कि NO2 माइनस में KI स्टार्च, और ये इसको याद कर लेना बेटा, ये स्पेसिफिक टेस्ट टाइप हो गया, ठीक है। पोटेशियम आयोडाइड, स्टार्च और C S three C acetic acid मिला दो उस salt में, उस salt में ये सब मिला दो, इस salt में ये सब मिला दो, तो लास्ट में ब्लू कलर का सॉल्यूशन मिलता है हमें, वो भी कंफर्मेशन टेस्ट होता है। तो कैसे कि nitrate, nitrite, sorry nitrite, acetic acid, H N O two, H N O two K I के साथ रिएक्शन करेगा, आई माइनस रिड्यूसिंग एजेंट होता है, इसको रिड्यूस करेगा और खुद ऑक्सीडाइज हो जाएगा। ये आई टू स्टार्च के साथ जब भी रिएक्शन करता है तो ब्लू कलर आता है, याद रखना आई टू प्लस स्टार्च हमेशा ब्लू कलर होगा। और ये आपने पहले कहीं छोटी क्लासों में भी पढ़ा हो, मैं भी, है ना, कि आई टू की स्टार्च, वही बेसिक टेस्ट होते हैं, ऑर्गेनिक में भी क्या पता आया हो, I two plus starch blue colour होता है। सर N I S, P B S, H C S में बोला है एन आई एस मोस्ट सॉल्यूबल। हाँ, तो पीबीएस और एचजीएस हैं, ये केटायन में पता चलेगा, है ना, कि होगी पंजाबी मोस्ट इनसॉल्यूबल है ना, तो एचजीएस पीबीएस होगी पंजाबी। अब जो कोई मोस्ट सॉल्यूबल है तो वो बाकी सल्फाइड से तो कम ही soluble, sorry most insoluble, I am sorry sorry sorry, most insoluble, most insoluble होगी पंजाबी कुड़ियां सीधी बिंदास। तो आप पूछ रहे हो बच्चा कि पीबीएस और एचजीएस और एनआईएस, जरा सोचो कि पीबीएस, एचजीएस और एनआईएस, अब आप कह रहे हो कि सर इसको सबसे ज्यादा सॉल्यूबल बताया है, हाँ तो सही बात है ना, होगी पंजाबी कुड़ियां, होगी पंजाबी कुड़ियां सीधी बिंदास तो मोस्ट इनसॉल्यूबल है ना बेटा, ये तो मोस्ट इनसॉल्यूबल है, मतलब इनकी केएसपी बाकी सल्फाइड की केएसपी से तो कम है, तो अगर कंपैरिजन करोगे तो इसकी केएसपी थोड़ी ज्यादा होगी, सॉल्यूबल नहीं है ये, लेकिन केएसपी की लैंग्वेज में सोचो, केएसपी की लैंग्वेज में सोचो कि इन तीन को कंपेयर कराऊं तो तुम किसको ज्यादा सॉल्यूबल मानोगे, तीसरे को मानेंगे। अब हो गया बेटा ये सवाल, आकाश की टेस्ट सीरीज के सवाल पूछ रहा है, आजा इधर। पीपीटी टेस्ट, पीपीटी टेस्ट।
Yes, starch can hold I2 in its helical structure, इसी वजह से वो चार्ज ट्रांसफर की वजह से कलर दिखाता है। बेसिकली I2 को होल्ड नहीं करता, वो I3 माइनस को होल्ड करता है। ठीक है, अब तू उतनी डिटेल में जाएगा मैं तुझे कंफ्यूज कर दूंगा, बेटर है तू अपने लेवल पे सीख, मैं भी तुझे तेरे लेवल पे सिखाता हूँ। ठीक है, स्टार्च की हेलिकल स्ट्रक्चर में I3 माइनस जाके चार्ज ट्रांसफर करके कलर लाता, छोड़ वो सब, अभी फंस जाएगा तू, जितना मैं पढ़ा रहा हूँ पढ़ ले, ठीक है ना। Only one test, PPT test एक ही हो सकता है, इसमें AgNO3 मिला दे व्हाइट पीपीटी बन जाएगा, बात खत्म। आगे चलो, आओ जी आगे चलो, आगे चलो। क्या ये रिडॉक्स दिखा सकता है? दिखा सकता है, प्लस तीन वाला है, बीच वाला दोनों तरफ जा सकता है, रिडॉक्स दिखा सकता है, डिसप्रोपोर्शनेट भी हो रहा था, इधर भी जा सकता है, इधर भी जा सकता है, दिखा सकता है, क्या दिक्कत है। Can work as reducing agent as well as oxidising agent, बीच वाला तो दोनों तरफ जा सकता है। सल्फाइड की तो मजबूरी थी कि वो तो रिड्यूसिंग एजेंट ही हो सकता है, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि माइनस दो से ज्यादा तो वो इलेक्ट्रॉन वैसे भी नहीं खाएगा, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की, लेकिन ये कर सकता है ना, नाइट्रोजन तो माइनस तीन में भी जाता है, नाइट्रोजन तो प्लस पांच में भी जाता है। ये महाराज तो रिडॉक्स भी दिखाएंगे और दोनों तरह से काम भी कर सकते हैं, दोनों तरफ जा सकते हैं, दोनों तरफ जा सकते हैं। आजा फिर NO2 माइनस रिड्यूसिंग, पहले हम इसकी कौन सी प्रॉपर्टी की बात करेंगे, रिड्यूसिंग एजेंट की बात करेंगे। तो पहले हम रिड्यूसिंग, अगर ये रिड्यूसिंग एजेंट है तो सामने ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेंगे, भाई रिडॉक्स करवानी है तो अगर तुम इसको रिड्यूसिंग एजेंट की फॉर्म में ले रहे हो तो सामने वाले को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वाले लो फिर। तो ये रहा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऑरेंज, बोलता जा क्या बना दूं, क्रोम ग्रीन, KMnO4 Mn2 प्लस, क्या बना दूं, कलरलेस, पर्पल से कलरलेस हो गया, डीकलराइज हो गया, वो डीकलराइज नहीं हुआ, उसका कलर बदल गया। Br2 brown, reducing agent है, Br माइनस कलरलेस। तो इनमें कोई नई बात थोड़ी है, जो पीछे पड़ी वही बात है, तो क्या ही देख रहे हो इसको ऐसे, हैं, हैरानी भरी आंखों से क्यों देख रहे हो बेटा, तो पता ही है ना। आ जाओ अगला, अगला मजेदार पॉइंट है। देखो यहां तक की चीज भले ही सिलेबस में ना हो, पर ये टेस्ट तो आगे फिर आ जाएंगे और वो सिलेबस में भी है, क्योंकि जब हम अमोनियम आयन के टेस्ट करेंगे केटायन में तो ये सेम टेस्ट वहां पर भी आएंगे। तो इसलिए ये मत बोलना, बहुत सारे बच्चे बोल देते हैं कि ये आपके सिलेबस में नहीं है, हमने क्यों करवा दिया था। अरे कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, रुक जाना, इतनी सी बात सीख लेना, इतनी सी बात सीख ले। ये होता है एक डेवर्डाज एलोय। क्या होता है बेटा? डेवर्डाज एलोय, देवदास एलोय नहीं। हाँ, डेवर्डाज बोलते हुए दिमाग में देवदास ही आता है, ठीक है। डेवर्डाज एलोय होता है। क्या होता है डेवर्डाज एलोय? मतलब एलोय मतलब एक से ज्यादा मेटल होंगे, जिंक, एल्यूमिनियम एंड कॉपर का एलोय होता है। वापस सुनो, जिंक, एल्यूमिनियम और कॉपर। वापस सुन लो, वापस सुन लो, क्या? जिंक, एल्यूमिनियम और कॉपर। बेसिक सवाल तो वो यहीं से पूछ लेगा, डेवर्डाज एलॉय क्या होता है? Zinc, aluminium and copper. जब आप जिंक, एल्यूमिनियम और कॉपर को साथ में लोगे तो ये क्या करते हैं, ये क्या करते हैं? NaOH लोगे साथ में एक्वस, साथ में क्या लेना है? NaOH एक्वस लेना है। जब NaOH एक्वस लोगे तो क्या करेगा? H2 गैस बनेगी। यहां पे कौन सी गैस बनेगी बेटा? ये पहले क्या करते हैं कि जब आप नाइट्राइट आयन आपका salt पड़ा हुआ है, नाइट्राइट आयन में आपको क्या करना है, यहां पर डेवर्डाज एलोय लेना है। डेवर्डाज एलोय में आप NaOH मिलाओगे तो भयंकर तरीके से H2 गैस निकलेगी। H2 गैस इतनी ज्यादा मात्रा में निकलती है कि रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करना शुरू कर देती है। अब इधर ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा, इस बार पीछे तो रिड्यूसिंग एजेंट था, तो अब क्या करेगा ये इसको रिड्यूस करेगी, तो ये इसको प्लस तीन से माइनस तीन भर भर के इलेक्ट्रॉन खिलाएगी, कह रहे खा खा तू मस्त रहे। तो सोचो नाइट्राइट में बैठा हुआ नाइट्रोजन प्लस तीन में बैठा था, नाइट्राइट में बैठा हुआ नाइट्रोजन प्लस तीन में बैठा है। आपने डेवर्डाज एलोय लेके अमोनियम हाइड्रोक्साइड, सॉरी डेवर्डाज एलोय लेके NaOH मिला के H2 गैस निकलवा के उस H2 गैस ने रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम किया और इसको रिड्यूस कर करके कर करके कर करके माइनस तीन में पहुंचा दिया। अब हमारा नाइट्राइट अमोनिया बन चुका है, अब हमारा नाइट्राइट अमोनिया बन चुका है। ठीक है, समझ रहे हो? अब ये अमोनिया की रिएक्शन सारी आपके सिलेबस में है, इसीलिए ऐसे ना सोचें कि ये सिलेबस में नहीं है। ठीक है, थोड़ा दिमाग लगाएं, स्मार्ट one shot नहीं, स्मार्ट दिमाग भी रखें बेटा। ये देखो HCl, red litmus, CuSO4, NiCl2, K2HgI4 plus KOH is your Nessler's reagent. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आजो फिर, आजो सारे, आजो सारे, आजो सारे, आजो। ये देख अमोनिया HCl, क्या मानते हो क्या बनेगा? दुनिया में जब भी अमोनिया को, अमोनिया को जब भी H प्लस नजर आता है ना, ये तुरंत अपना लोन पेयर फेंक के मार देता, कह रहा ले जाओ और हमें अमोनियम बना दो। जब भी H प्लस नजर आता है इसे, ये एसिड है, नजर आ गया H प्लस, एसिड है, नजर आ गया H प्लस। अमोनिया को जब भी एसिडिक मीडियम दिखाओगे अमोनियम बनेगा, और अमोनियम को जब भी बेसिक मीडियम दिखाओगे अमोनिया बनेगी। आजा फिर अमोनिया एसिडिक मीडियम अमोनियम, अब प्रोडक्ट बन गया अमोनियम तो ये, और साथ में क्लोराइड। बोलो क्या व्हाइट डेंस फ्यूम आ गए रे?
लो जी लो, ए लो जी लो, ए लो जी लो, चलो आ जाओ आ जाओ। बेसिक अमोनिया नेचर में क्या है रे? अमोनिया नेचर में क्या है? अमोनिया नेचर में क्या है? एसिडिक या बेसिक? एसिडिक या बेसिक? बोल बोल बोल, जल्दी बोल जल्दी बोल। बेसिक क्या है? बेसिक क्या करेगा? रेड लिटमस को क्या कर देगा? ब्लू में कन्वर्ट कर देगा। बेस ब्लू में ले जाता है। बी से बी याद रखना, जो भी बेस होता है वो फाइनल बी लेके आता है। बेस से बी बनेगा, बेस से ब्लू बनेगा, यानी कि बेस रेड में मिलाओगे तो ब्लू बनेगा, याद रहेगा। ठीक है भाई, चलो। CuSO4 अमोनिया, ये तो सबको पता है कौन सा, CuNH3 4 और SO4, ऐसा एक कॉम्प्लेक्स याद आ रहा है क्या? Square planar complex transfer rule, square planar complex transfer rule, blue colour का कॉम्प्लेक्स बन जाता है और बकायदा डार्क ब्लू लिख दो इसको तो। NiCl2 NH3, वही कॉम्प्लेक्स फिर से NiNH3 6 और क्या हो जाएगा यहाँ पे प्लस टू, लो कॉम्प्लेक्स बन गया। ये देखो, ये है नई चीज और ये आगे बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट मार्क कर देना बेटा। और ये तो तुमने ऑर्गेनिक में भी पढ़ा है कि यहाँ पे क्या आता है कि HgO डॉट यहां आएगा तुम्हारा Hg और NH2 और I, Millon's base, iodide of Millon's base, ये बन जाता है बेटा। और ये भी प्रेसिपिटेट होता है और कौन से कलर का होता है, है? ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट होता है बेटा। ये कौन से कलर का प्रेसिपिटेट होता है? ब्राउन पीपीटी, ब्राउन पीपीटी। अच्छे से देख लेना ये, इसमें से ये खास तौर से ये, बाकी तो चलो ठीक है ये याद रह जाता है, वो पहले से पढ़ा हुआ है, ये पहले से पढ़ा हुआ है, अच्छे से ये और ये, तो ये इंपॉर्टेंट है काफी। ओके, आ रही मौज है, आ गया स्वाद salt का। स्पेशल टेस्ट, नाइट्राइट का भी ब्राउन रिंग टेस्ट होता है। अभी तक तो हमने नाइट्रेट के लिए ही सुना था, आज salt पढ़ रहे हो तो एक चीज नई सुन के जाओ, नाइट्रेट एंड नाइट्राइट दोनों क्या कर सकते हैं, दोनों के दोनों ब्राउन रिंग टेस्ट दिखा सकते हैं। ये बहुत सावधानी से किया जाने वाला टेस्ट होता है।
और ब्राउन रिंग का मतलब है ऐसा नहीं कि इसमें कोई रिंग बनेगी, कॉम्प्लेक्स में कोई रिंग नहीं बनेगी, चिलेशन नहीं होगा। हाँ, विजिबली हमें एक रिंग दिखाई देगी ब्लू ब्राउन कलर की। टेस्ट ट्यूब के जो किनारे हैं उसके ऊपर एक ब्राउन कलर की रिंग दिखाई देती है। क्योंकि ये ब्राउन कलर की रिंग जो बनती है, ये रिंग एक कॉम्प्लेक्स होती है जिसमें कोई रिंग नहीं होती, वो तो सिंपल कॉम्प्लेक्स होता है। और ये हमने ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स पढ़ा हुआ है, कोऑर्डिनेशन में पढ़ा हुआ है। ये इतना ज्यादा अनस्टेबल होता है कि इस टेस्ट को तुम बहुत ज्यादा टेस्ट ट्यूब को हिला हिला के नहीं कर सकते, वरना वो रिंग ही गायब हो जाएगी। ठीक है, कारण इसके, इसके अनस्टेबल होने का कारण कि अगर तुम इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हो तो आयरन इसमें प्लस वन में होता है, और प्लस वन में आयरन हाईली अनस्टेबल है। तो यूँ मान के चलो कि उस टेस्ट ट्यूब में जो ब्राउन रिंग आई है ना, उसको दौड़ के जाके टीचर को नहीं दिखाना है। क्यों? क्योंकि वहाँ पहुंचेगा तब तक तो वो गायब हो जाएगी। उसको ऐसे ही रखे रहना है और साथ वाले को बोलना है कि जल्दी जा रहे, बुला गला उसको, इसको टीचर को, और टीचर को बोलो कि आप आके इधर दिखाओ क्योंकि हमारे हाथ में ब्राउन रिंग है, खराब हो जाएगी अगर हिलाया तो। तो फिर उसको दिखाना है कि हाँ मैडम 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 देखो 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 मैडम मैडम रिंग आ गई, रिंग ऐसे। तो ऐसे नहीं कि दौड़ के गए तो खराब हो जाएगी रिंग, ठीक है, हाईली अनस्टेबल। ठीक, एक कह रहा सर ये इतना डिफिकल्ट क्यों लग रहा है? पहली बार में लगता है, ठीक है, पहली बार में लगता है। अच्छे से अच्छे बच्चे मुझे मैसेज करके ये कहते हैं कि छोड़ दें क्या? देखो छोड़ना जो है ना वो सॉल्यूशन नहीं है। कारण इसको छोड़ के जाओगे, किसी और चैप्टर के दो सवाल मुश्किल आ गए, फिर वो छोड़ने पड़ेंगे वहाँ मजबूरी में। यहाँ तुम चॉइस से छोड़ रहे हो, वहाँ तुम मजबूरी में छोड़ोगे, तो ये छोड़ोगे वो छोड़ोगे, है ना, ये तो छोड़ के ही जा रहे हो, वो तुम्हें छोड़ने ही पड़ेंगे, तो नुकसान ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, इसलिए करके तो सब जाओ। ये मैं कह सकता हूँ कि इसमें से सवाल मुश्किल नहीं आएगा, सीधा आएगा। पहली बार आ रहा है, सीधा पूछेगा, ठीक है, मुश्किल नहीं पूछेगा। बाकियों में तो मुश्किल पूछ सकता है ना बेटा, तो इसमें से लेवल अच्छा ही बनाएगा वो, छोटा सा सस्ता सा। करके जाओ यार, समझो बात को, मेरी भी बात समझो। देखो हुआ क्या वो सुनो, पहली चीज सुन लो, इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यही है कि इस F E S O four का रोल क्या है, तो मैं वो सिखा रहा हूँ, आ जाओ। जो भी नाइट्राइट है उसमें H प्लस डालो, कहाँ से गया, इनमें से कोई भी ले लो, ये ऑब्लिक लगाया हुआ है, तुम्हें खाली H प्लस चाहिए, तुम डाइल्यूट HCl ले लो, तुम डाइल्यूट H2SO4 ले लो, या तुम एसिटिक एसिड भी ले सकते हो, तुम्हें H प्लस से मतलब है, ले लिया तुमने। वो H प्लस जाके इसको HNO2 बनाएगा, अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा कि वो तो अनस्टेबल है, वो टूट जाएगा HNO3 और NO में, ये चीज पहले से हम क्लियर कर चुके हैं।
अब मुद्दा यह है कि हमें लिगेंड कौन सा चाहिए? एनओ। लेकिन हमें, हमारे पास सारा का सारा एनओ है ही नहीं, हमारे पास तो HNO3 आ गया। तो हम क्या करेंगे, HNO3 जो कि प्लस पांच में बैठा है, हम एक रिड्यूसिंग एजेंट लेके आएंगे और वो रिड्यूसिंग एजेंट है FeSO4। क्या करेंगे हम, FeSO4 मिलाएंगे इसमें। FeSO4 का जो आयरन है वो प्लस दो में है और वो तो चला जाएगा प्लस तीन में और इसको ले जाएगा प्लस दो में। कुल मिला के ये NO हमारे पास कम था, कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए हमें लिगेंड ज्यादा चाहिए, एक्सेस चाहिए, ये तो कम है ना, तो हमें ज्यादा चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इस HNO3 को भी NO में कन्वर्ट करेंगे, इसीलिए हमने FeSO4 मिलाया, वो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करके उसको NO में आया। तुमसे सवाल ये पूछा जाएगा कि ब्राउन रिंग टेस्ट में FeSO4 का काम क्या है, बताओ। सवाल इसका एक ही सवाल बन सकता है, ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स का फॉर्मूला क्या है और ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स टेस्ट में FeSO4 का काम क्या है। जल्दी बताओ, FeSO4 का काम क्या है? रिड्यूसिंग एजेंट क्या रिड्यूसिंग, किसको रिड्यूस कर रहा है, किसको रिड्यूस कर रहा है, किसको रिड्यूस कर रहा है? HNO3 को रिड्यूस कर रहा है, किसमें? NO में। इसलिए कैसा भी सवाल होता है, रिड्यूसिंग एजेंट है मैं मानता हूं, लेकिन काम तो काम तो काम होता है, रिड्यूसिंग एजेंट हूं, अरे तो काम बताना क्या करता है, रिड्यूसिंग एजेंट है तो किसको काम कर, कुछ तो कर रहा होगा, है? काम तो होगा ना। मैं मिस्त्री हूं, अरे प्लास्टर कर रहा है, ईंट लगा रहा है, बाथरूम बना रहा है, क्या कर रहा है भाई, छत डाल रहा है, क्या कर रहा है बता ना। मैं रिड्यूसिंग, मैं मिस्त्री हूं, अरे मिस्त्री के भी तो काम होते हैं, बता क्या कर रहा है, काम बताओ। मैंने काम पूछा तो काम बताओ। It reduces HNO3 into NO, ठीक है बेटा। चलो बेटा, बाकी ये कॉम्प्लेक्स वगैरह मैंने कोऑर्डिनेशन में बताया हुआ है, और आगे ये वाला टेस्ट तो फिर से आ जाएगा जब हम नाइट्रेट की। अच्छा ये चीज ध्यान रख लेना, हमने ये जो FeSO4 लिया है ना, ये काम आ गया, फिर हम फ्रेशली प्रिपेयर्ड FeSO4 और लेते हैं एक्वस। वो इसलिए लेते हैं क्योंकि हमें यहां पर कॉम्प्लेक्स भी बनाना है, आयरन चाहिए भी हमें, और आयरन चाहिए हमें, वो आयरन तो प्लस तीन में चला गया, हमारे काम का नहीं, ये आयरन चाहिए हमें और, तो और FeSO4 मिलाते हैं तो ये रहा SO4 तो और Fe अंदर बैठ गया। तो इसलिए ध्यान रखना, इसमें FeSO4 दो बार यूज होता है, पहला वाला थोड़ा सा यूज होता है, वो रिड्यूसिंग एजेंट का काम करता है, दूसरी बार में जब आप यूज करते हो तो वो फ्रेशली प्रिपेयर्ड FeSO4 चाहिए। इस FeSO4 का कोई यूज नहीं बचेगा क्योंकि ये FeSO4 का आयरन प्लस दो से प्लस तीन में चला जाएगा क्योंकि उसको निपटाएगा। अगर ये रिड्यूसिंग एजेंट है तो खुद का ऑक्सीडेशन कर लेगा, इसलिए ये हमारे किसी काम का नहीं है। आयरन इस ये वाला आयरन तो खत्म हो जाएगा, प्लस तीन में चला जाएगा बेटा।
इसीलिए याद रखना इसको अंदर दो स्टेप में FeSO4 मिलाया जाता है। आहो जी आगे, ये भी आपके सिलेबस में है, डरावना है लेकिन कोई बात नहीं, याद हो जाएगा। या नाम होता है ग्रीस इलोसवेस टेस्ट। क्या नाम होता है इसका? ग्रीस इलोसवेस टेस्ट। क्या होता है इसमें? ये भी नाइट्राइट का स्पेसिफिक टेस्ट है। क्या करता है? नाइट्राइट सॉल्ट ले लो, सल्फानिलिक एसिड ले लो, एसिटिक एसिड ले लो, है ना, एसिटिक एसिड ले लो, सल्फानिलिक एसिड ले लो और वन नेफ्थिलएमीन ले लो। ये सब इस नाइट्राइट में जब मिलाओगे तो अगर नाइट्राइट हुआ तो लाल कलर की एक डाई जैसा कलर हमें दिखेगा, रेड एजो डाई मिलेगी, ये रही। कोई आपको इसकी स्ट्रक्चर्स याद करने की जरूरत नहीं है, मैं क्लियर बोल देता हूं, आप परेशान मत होना। आपको ये रिंग्स वगैरह याद करने की जरूरत नहीं है, ना ही कोई स्ट्रक्चर याद करने की जरूरत है। मैंने जस्ट एक बता रखा है, आप सिंपल सा फंडा भी ध्यान रख लेना कि ग्रीज इलोसवेस टेस्ट में फाइनल कलर रेड कलर का एजो डाई आता है, ठीक है। और ये हमारे यूरिन इन्फेक्शन में यूज होता है, पैथोलॉजी वाले ये टेस्ट करते हैं, है ना, जब हम डब्बे में भर के यूरिन देते हैं कि भाई टेस्ट कर लेना इसको, तो यूरिन इन्फेक्शन जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जब हमारे यूरिन में डेवलप हो जाते हैं तो वो बेसिकली नाइट्राइट का एक अच्छा सोर्स होते हैं। इसीलिए नाइट्राइट अगर प्रेजेंट है तो समझो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। ऐसा बहुत ज़्यादा डिटेल में तो मैं भी नहीं जानता, बस थोड़ा बहुत मुझे भी पता है। तो ये, ये चीज़ें लेबोरेटरी के अंदर पैथोलॉजी लैब में ये टेस्ट किया जाता है। ये ग्रीज इलोसवेस टेस्ट जो होता है ना, वो यूरिन इन्फेक्शन में मेनली यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन वगैरह जो होता है, यूरिन इन्फेक्शन जो होता है, उसके अंदर ये चीज़ पता की जाती है, है ना, कि अगर आप यूआईटी है, यूआईटी में इन्फेक्शन है तो यूरिन में इन्फेक्शन होगा और उससे ये चेक किया जाता है। ये सब मिला के अगर यूरिन जो है वो रेड एजोडाई में कन्वर्ट हो जाता है तो समझ जाओ कि उसमें नाइट्राइट है। सर विनीता मान गई, नहीं मानी रही, रेड एगो नहीं है ये, ए, ए जो है, जेड है बेटा, है ना। हाँ ले बस अब खुश है। तो ए इसको आपको कोई ऐसा कुछ स्ट्रक्चर्स वगैरह याद रखने की जरूरत नहीं है, सिंपल सा एक फंडा। बट हाँ, क्योंकि नाम से आया हुआ टेस्ट है और लैब मैनुअल में है एनसीईआरटी की, इसीलिए ये आ सकता है। तो खाली बस ध्यान रखना, फाइनल रिजल्ट याद रखना कि लाल कलर की डाई बन जाती है। हाँ, और, और सल्फानिलिक एसिड और वन नेफ्थिलेमिन मिलाए जाते हैं इसमें, बाकी इसको इतना इज्जत देने की जरूरत नहीं। अब हम सब ग्रुप टू की तरफ मूव कर रहे हैं। कहाँ मूव कर रहे हैं बेटा? सब ग्रुप टू की तरफ मूव कर रहे हैं।
देखो इसको सीखते हैं सब ग्रुप टू को। सब ग्रुप टू में याद दिला दूं मैं कौन कौन से होते थे, वो तो ठीक है तुम्हें याद हो गई, लेकिन हमारे सिलेबस में C R B R I और एन ओ थ्री माइनस है, ये हमारे सिलेबस की बात है। जो भी मैं कंफर्मेटिव टेस्ट करा रहा हूं उन बच्चों को मैं साफ साफ बोल देता हूं, मैं कोई भी बाहर की चीज नहीं करवा रहा हूं। मुझे बच्चे बोल रहे थे कि आपने बहुत ज्यादा पढ़ा दिया। अरे नहीं बेटा, तूने जिसका भी देखा है ना वो उसने बहुत कम पढ़ाया है, इतना तो पूछ सकता है ना वो, इतना तो पूछेगा। तो सिलेबस के अंदर एनायंस हैं तो इनके टेस्ट तो आ ही सकते हैं ना भाई, है, इनके टेस्ट तो आएंगे ही। इसलिए मैंने ज्यादा नहीं पढ़ाया है, तूने जिससे पढ़ा है या तेरे दोस्त ने जिससे पढ़ा है उसने बहुत कम पढ़ाया है। ब्रेक देंगे, अभी देंगे बेटा, है ना। ये 40 स्लाइड्स हुई हैं और 45, 47 के आसपास ये पूरा पार्ट खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम ब्रेक देंगे। ओके, क्लियर है? अभी आ जाओ इधर। तुरंत प्रभाव से मैंने नाइट्रेट को पहले लिया, उसका कारण यह है कि नाइट्रेट और नाइट्राइट एक टेस्ट शेयर करते हैं, and that is brown ring test. वो नाइट्राइट भी देता है और नाइट्रेट भी देता है, तो मैंने पहले नाइट्रेट उठाया है क्योंकि इन तीनों के तो कुछ कॉमन टेस्ट भी होते हैं, इन तीनों के स्पेसिफिक अलग-अलग तो हम देख लेंगे, लेकिन इन तीनों के कॉमन टेस्ट होते हैं। अब जब कॉमन होते हैं तो C L B R, C, C L B R I के मतलब क्लोराइड ब्रोमाइड आयोडाइड के जो भी कॉमन टेस्ट हैं तो हम कॉमनली एक साथ ही देख लेंगे ना, हम क्यों परेशान हुए अलग-अलग करके, हैं? तो इसलिए ये तो कॉमनली हम देख लेंगे, पर पहले हम नाइट्रेट पढ़ लेते हैं, टेस्ट ऑफ नाइट्रेट। पहले एसिड टेस्ट करेंगे, नाइट्रेट भी। अब फर्क ध्यान रख लेना बेटा, यहां पे वापस लिख देता हूं, यहां ग्रुप रिएजेंट कंसंट्रेट H2SO4 है। द मेजर डिफरेंस जिसमें हम अब अब बदल रहे हैं, हम अब सब ग्रुप टू में आ चुके हैं और सब ग्रुप टू में हमारा जो ग्रुप रिएजेंट है, जल्दी बताओ क्या होगा, अब कंसंट्रेट H2SO4 होगा। जोया नोटी हो रही हो, अबे जोया चाहे नोटी हो रही हो या चाहे ठोटी हो रही हो, तू क्यों परेशान हो रहा है? सर मेरे लिए विनीता मान गई। तो सुनो, नाइट्रेट में कंसंट्रेट H2SO4, वही अपना NO2 गैस निकलना शुरू हो जाएगी। अब तुम चाहते हो कि यार NO2 गैस को और तगड़ा गाढ़ा करना चाहता हूं मैं, ये NO2 आ रही है, कम आ रही है, और निकालूंगा, तो NO2 बढ़ानी है तुम्हें। तो तुमने क्या किया कि साथ वाले को बोला, ऐसे टपली पे मार के, किधर है वो ना, वहां पे जाके देख कॉपर के छिलके पड़े। अरे कॉपर के छिलके, हाँ कॉपर की टर्निंग्स बोलते हैं। कॉपर मेटल होता है, कॉपर, कॉपर मेटल के कुछ छिले हुए ऐसे टुकड़े से होते हैं कॉपर के, ठीक है, टर्निंग्स बोलते हैं इसको, कॉपर टर्निंग्स, कॉपर के छिलके होते हैं। तो जैसे ही वो NO2 गैस निकल रही है ना, तो उस टेस्ट ट्यूब में उसको बोला कि जा तू वो कॉपर की टर्निंग्स लेके आ। वो भाग के गया, करो तो है ना, जल्दी लेके आता हूँ। तो कॉपर की टर्निंग्स उसने, आपने उसी टेस्ट ट्यूब में डाल दी और उसको हीट करना शुरू कर दिया। और जब आपने हीट करना शुरू किया तो NO2 निकल तो रही थी, अब और भयंकर NO2 लिख रही है। कह रहे इंटेंसिटी ऑफ NO2 इंक्रीज हो गई, जैसे ही कॉपर टर्निंग्स मिलाई इंटेंसिटी और इंक्रीज हो गई, है ना। ब्राउन कलर भी तुम्हें ज्यादा दिखने लगा, ब्राउन लिख दो, रेड ब्राउन लिख दो, किताबों में दोनों तरह से लिखता होता है, ठीक है। तो ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ समझते हैं। सबसे पहले बेसिक चीज सीखते हैं कि पहले तो तुमने नाइट्रेट में एसिड मिलाया तो HNO3 बन गया, यहां तो डायरेक्ट HNO3 बनेगा भाई, यहां तो नाइट्राइट तो है नहीं कि HNO2 बने, यहां तो नाइट्रेट ही है तो HNO3 ही बनेगा। HNO3 जब बन गया तो HNO3 जो है, पहले आप हीट तो कर ही रहे हो, इसको गर्म तो कर ही रहे हो, तो HNO3 ब्रेक होगा किसमें, NO2 प्लस O2 में। दुनिया का हर नाइट्रेट, दुनिया का हर नाइट्रेट जो है अगर वो लो फाई नहीं है तो वो NO2 और O2 में टूटता है, टूट गया, NO2 O2 में ब्रेक हो गया, ठीक है। यही NO2 जो है ये तुम्हें दिखाई देने लगी, ठीक है, लेकिन तुम्हें मजा नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि साथ में O2 भी निकल रही। तो जब O2 साथ में निकलती है तो O2 तो कलरलेस है और NO2 ब्राउन कलर है। अब ब्राउन कलर के साथ कलरलेस गैस निकल रही है तो ब्राउन की इंटेंसिटी थोड़ी घट जाएगी, तो तुम्हें मजा नहीं आया। तुम्हें पता है कि NO2 निकल रही है पर तुम्हें मजा नहीं आया, इसीलिए तुमने तुम्हारे दोस्त को बोला था कि जल्दी जा वहां से कॉपर की टर्निंग्स लेके आ, अभी पता करते हैं। तो वो गया कॉपर की टर्निंग्स लाया। अब हुआ क्या, अब कॉपर जैसे ही अंदर गया तो अंदर तो HNO3 बैठा है ना बेटा, सारा थोड़ी टूटा है, वो तो रिएक्शन चल रही है भाई, टूट रहा है, टूट रहा है, टूट गया नहीं है, सारा थोड़ी टूटा है, जैसे जैसे टूट रहा है वैसे वैसे NO2 ऊपर उठ रही है। तो अंदर क्या है, HNO3 है। अब ये कॉपर गया और इसने HNO3 के साथ रिएक्शन करी तो इसने तुम्हारे को NO गैस दिया, लेकिन हमें तो NO2 चाहिए। हाँ तो कोई बात नहीं ना, अंदर O2 बैठा ही है, तो NO जब है वो O2 के साथ रिएक्शन करके NO2 बन गया। अब ये O2 जो निकल रही थी वो NO2 को खाएगी, मतलब सॉरी NO को खाएगी और NO2 बन जाएगी। कुल मिला के मैं ये कहना चाह रहा हूं, जो यहां पर NO2 गैस निकल रही थी तुमने इसके साथ और NO2 ऐड करवा दी। कैसे करवा दी? जैसे ही कॉपर टर्निंग्स मिलाया, कॉपर टर्निंग्स मिलाते ही NO बना, NO ने O2 के साथ रिएक्शन करके NO2 बनाना शुरू कर दिया। मतलब जिस O2 की वजह से तुम परेशान हो रहे थे उसको तुमने यूटिलाइज कर दिया, कह रहा कि तेरी वजह से कलर फीका दिख रहा है रे, तो रुक जा, तो NO के साथ O2 मिला के NO2 और बना दिया। सर विनीता से मेकअप किट छीन लो मान जाएगी, जय वर्मा कह रहा है। अच्छा सर चैप्टर ना करें क्या, अब कुछ समझ नहीं आ रहा। यस, जो हिम्मत हार चुका है वो चला जाए, ठीक है। कि sir please increase your speed, रुक जा अभी, तुम रुक जा, बाद में बोलेगा स्लो कर दो, अभी कर देंगे, रुक जा। पीपीटी टेस्ट नहीं देंगे, क्यों? क्योंकि नाइट्रेट सारे सॉल्युबल होते हैं। स्पेशल टेस्ट देंगे, रिडॉक्स भी नहीं देंगे। रिडॉक्स इसलिए नहीं देंगे क्योंकि नाइट्रोजन ऑलरेडी प्लस पांच में बैठा हुआ है, ठीक है, कर सकता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम, लेकिन फिर भी रिडॉक्स रिएक्शंस की बात नहीं करते हम इनके लिए। Brown ring test, brown ring test में nitrate H plus H N O three, H N O three F E S O four, ये बन गया F, ये तो प्लस तीन में चला गया। मैं कह रहा था ना पहले मिलाया हुआ F E S O four plus तीन में चला जाता है, वो जो प्लस तीन में गया तो वो इस फॉर्म में जाएगा, फेरिक सल्फेट, क्या बोलते हैं इसको, फेरिक सल्फेट। बोला था मैंने कि जो पहले मिलाते हो सेम ही तो है, सेम ही तो है बेटा, और प्लस क्या आ गया एनओ, बस हमारा काम हो गया एनओ, एनओ आ गया। अब तुम ये एक्वस मिलाओ फ्रेशली प्रिपेयर्ड अलग से, ये नहीं है ये, ये इसका क्या करोगे, ये तो निपट गया, ये तो ऐसा बन गया, जो ऐसा बन गया वो हमारे किसी काम का नहीं, तो हम अलग से और मिलाएंगे। फिर जब F E S O four H two O N O add करेंगे तो लास्ट में ये फिर से वही ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स जैसा उधर बना था वैसा इधर बन जाएगा। इसमें और उसमें फर्क क्या है? इसमें और उसमें सिर्फ एक ही फर्क है, क्या? कि वहां पे एच एन ओ टू बन के टूट रहा था एच एन ओ थ्री और एन ओ में, तो वहां पे हमको एन ओ कुछ हद तक मिल रहा था, यहाँ पे हमें बिल्कुल भी एन ओ नहीं मिल रहा है, हम सारे के सारे एच एन ओ थ्री को कन्वर्ट करके एन ओ बना रहे हैं। और वहां एन ओ मिल तो रहा था पर कुछ साथ में एच एन ओ थ्री आ रहा था, तो उसको कन्वर्ट कर रहे थे एनओ में। तो इसीलिए दोनों टेस्ट में एफ ई एस ओ फोर का रोल वही है जो मैंने सिखाया था। एफ ई एस ओ फोर का एक ही काम, क्या बोलो, एच एन ओ थ्री को किसमें कन्वर्ट करेगा, एनओ में करेगा। अरे बोलो क्लियर है? तो यह चाहे नाइट्रेट के लिए बोल दे चाहे नाइट्राइट के लिए बोल दे, एफ ई एस ओ फोर का रोल जो है सेम है, सेम। F E S O four का रोल क्या होगा बेटा, सेम होगा। क्लियर है? चले ओके, ये तो समझ आ ही गया। सवाल मैंने बता ही दिया क्या होगा।
अब अगर मान लो, वैसे तो ये पॉइंट अगर नहीं भी पढ़ोगे तो चलेगा यार, कि अगर नाइट्रेट है तो ये क्या करते हैं कि कंसंट्रेट H2SO4, मान लो नाइट्रेट salt दिया है तुमको ना, चूर्ण दिया है, और वो चूर्ण में नाइट्रेट किसका दिया है, बेरियम, स्ट्रोंशियम और लेड का दे दिया। सुनना मेरी बात को, ऐसा होता है। ये कॉम्प्लिकेशंस लेबोरेटरी में जब प्रैक्टिकल करते हैं तो, तो फेस करनी पड़ती है। अब सुनो, यही पॉइंट है जो तुमको बाकियों से अलग बनाएंगे कि अगर तुमको नाइट्रेट चूर्ण जो है ना, उस चूर्ण में नाइट्रेट है और नाइट्रेट भी किसका है, बेरियम का, स्ट्रोंशियम या लेड का नाइट्रेट है, तो तुम तो कंसंट्रेट HNO3 मिला रहे हो ना, ग्रुप रिएजेंट, तुम तो ग्रुप रिएजेंट मिलाओगे। जैसे ही तुम कंसंट्रेट H2SO मिलाओगे, ये बन जाएगा BaSO4, ये बन जाएगा SrSO4, ये बन जाएगा PbSO4। अब जैसे ही ये SO4 बनेंगे, सल्फेट बन जाएंगे इनके, और ये सल्फेट क्या होते हैं, व्हाइट प्रेसिपिटेट होते हैं। अब तुमने मिलाया और पीपीटी आ गया, अब तुम कैसे ब्राउन रिंग टेस्ट करोगे, तो पीपीटी आ गया, दिक्कत हो गई भाई। चूर्ण में अगर नाइट्रेट, इन तीनों के नाइट्रेट हुए तो वो तो कंसंट्रेट H2SO4 तुम मिलाते ही हो, मिलाते ही वो तो सल्फेट बन जाएंगे, सल्फेट बन गए तो पीपीटी आ गया। पीपीटी कैसे, तो कैसे करोगे टेस्ट, तो कोई बात नहीं यार, पीपीटी आ गया तो हमें क्या मतलब है। पीपीटी का मतलब क्या होता है, एक चीज जो ऐसी जो नहीं घुल रही है लेकिन बाकी तो पानी तो होगा, तो हम खाली कुछ नहीं करना है, फिल्ट्रेशन कर दो, कुछ नहीं करना है। एक स्टेप ऐड होती है कि जैसे ही पीपीटी आया, साथ वाले को बोला अरे जा रहे फिल्टर पेपर लेके आ, वो फिल्टर पेपर लेके आया, ये पीपीटी तुमने साइड में कर दी, ये सारे सल्फेट इधर साइड में रह गए ऊपर, और जो फिल्ट्रेट आया उसमें तुम आगे वही प्रोसेस करो जो कर रहे थे बाकियों के लिए, वही FeSO4 वगैरह मिलाओ और फाइनली तुम्हारे को रिंग मिल जाएगी। बस एक मॉडिफिकेशन है, फिल्ट्रेशन करना पड़ेगा, छानना पड़ेगा। कुल मिला के अगर कचरा आ गया तो छान लो, और जो छनित्र है, छनित्र बोलते हैं बेटा फिल्ट्रेट को, जो निकल जाता है नीचे पानी। ये रिपीट बोलूं, इसको रिपीट करूं? अगर नाइट्रेट बेरियम स्ट्रोंशियम और लेड का दे दिया तुमने, तुम्हारे मजे ले लिए उसने, लेब असिस्टेंट को तुमने कभी कुछ बोला था, आज उसका दिन है, उसने तेरे को नाइट्रेट दे दिया तो इन तीनों का दे दिया, मान ले तीनों में से किसी का भी नाइट्रेट दे दिया चूर्ण। अब तू कर रहा है क्या, ब्राउन रिंग टेस्ट है ना, तो तूने कंसंट्रेट H2SO4 मिलाएगा। अब कंसंट्रेट H2SO4 तो ग्रुप रिएजेंट है, वो तो तू मिलाएगा ही नाइट्रेट के लिए, तो पीपीटी आ गया और वो भी व्हाइट पीपीटी आ गया। अब वो साइड में बेटा हंस रहा है कि अच्छा बेटा अब कर, कुछ नहीं करना है, वो पीपीटी सल्फेट के हैं, छान लेना है, ठीक है, घबराना नहीं, वो तेरा पेशेंस चेक करेगा कि तू क्या करता है, ठीक है, ये ले, अब तो ठीक है।
अब आ जाओ और तगड़े तगड़े पॉइंट इस बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है इसलिए बोल रहा हूं, ठीक है, कि मैं इसके दो चार पॉइंट डिस्कस करूंगा, चार स्लाइड पे इसी के पॉइंट डिस्कस करूंगा। Brown ring complex most important test है, इसीलिए इसके बारे में बात करना जरूरी है। अब सुनो, क्या हमने इंटरफेरिंग एनायंस पढ़े थे? हाँ, ये वो नहीं है, क्योंकि वो तो जो केटायन के टेस्ट को इंटरफेयर करते हैं, है ना, तो छेड़खानी करने वाले को तो छेड़खानी करने वाला ही बोलेंगे ना। यहां पर जो छेड़खानी करते हैं ये किसी केटायन के टेस्ट में छेड़खानी नहीं करते। तुमसे जब पूछा जाए कि इंटरफेरिंग एनायंस कौन से हैं तो ये नहीं बोलने, वही बोलने जो बताएं, बाप सॉफ्ट है। ये इंटरफेरिंग एनायंस सिर्फ ब्राउन रिंग टेस्ट के लिए। वापिस सुनो क्या, ये इंटरफेरिंग एनायंस सिर्फ ब्राउन रिंग टेस्ट के लिए है। तो इसीलिए अगर ये चीज मेंशन करे वो कि कौन कौन इनमें से कौन सा एनायन ब्राउन रिंग टेस्ट को इंटरफेयर कर सकता है, तो ये नाम बोलने हैं। वो तो है ही, वो अगर सिंपल पूछे कि इनमें से कौन सा एनायन इंटरफेरिंग एनायन कहलाता है तो वो तो हमने सीख लिए, लेकिन अगर ब्राउन रिंग टेस्ट के लिए वो पूछेगा तो अलग से पूछेगा। ओके, परेशान मत होना। पहला तो इसका भाई है कि नाइट्राइट भी इसको दिक्कत कर सकता है। बोले आप बोलोगे कि सर नाइट्राइट भी तो ब्राउन रिंग टेस्ट देता है, तो ये दिक्कत कैसे कर सकता है? अरे तो यही तो दिक्कत है, यही तो दिक्कत है कि नाइट्रेट भी देता है, नाइट्राइट भी देता है। तुम्हें कैसे पता लगेगा कि नाइट्रेट है कि नाइट्राइट है? तो ये तो सबसे बड़ी दिक्कत है, इसका सॉल्यूशन हम ढूंढेंगे। फिर आगे वाली आगे वाले देखो, ये क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ये क्या है? Reducing agent. अब अगर ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो ये क्या कर सकते हैं? इस आयरन को ऑक्सीडाइज कर सकते हैं जो तुम FeSO4 मिला रहे हो, है ना। तुमको ऑक्सीडाइज करवाना है किससे? HNO3 से, और ये पहुंच के ऑक्सीडाइज कर रहे हैं, मतलब तुम चाहते हो कि HNO3 और FeSO4 आपस में बात करें और ये पहुंच गए ऑक्सीडाइज कर देंगे इसको, तो ये तो काम खराब हो गया, तो ये दिक्कत कर सकते हैं। दूसरा, ये रिड्यूसिंग एजेंट है, ये कैसे रिड्यूस कर सकते हैं? ये किसको रिड्यूस करेंगे भाई? आयरन प्लस दो से तो और कम में जाएगा नहीं, तो ये इनको रिड्यूस कर सकते हैं नाइट्रेट को। जैसे नाइट्रेट है और ब्रोमाइड आयोडाइड अगर आपने ले लिया, या यूं समझो, अरे सॉरी, कंसंट्रेट H2SO4 ले लिया, वो कंसंट्रेट H2SO4 acidic strength दिखाने की बजाय इनके साथ लग गया, इनके साथ लग गया, कह रहा Br2 बन जाओ, I2 बन जाओ, तो ये डिस्टर्ब करते हैं, ये भी डिस्टर्ब करते हैं, ये जाकर अंदर किसी को ऑक्सीडाइज करेंगे फालतू में, और ये जाकर अंदर किसी को रिड्यूस करेंगे, तो ये डिस्टर्ब करते हैं। तो इनके लिए इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। हम जानते हैं कि वहां पर जो मेजर स्टेप है ब्राउन रिंग टेस्ट की, जो मेन स्टेप है वो ये है क्या कि HNO3 FeSO4 NO। तो FeSO4 reducing agent, HNO3 oxidising agent, यानी कि यही दो आपस में रिएक्शन करने चाहिए तभी NO मिलेगा। लेकिन अगर ये कोई और चले गए तो ये डिस्टर्ब करेंगे उन दोनों को, इसलिए ये नहीं होने चाहिए, इंटरफेयर कर सकते हैं। मजेदार बात ये आती है कि NO2 माइनस, अब यहां पे तुम्हारे दिल को लगेगा एक धक्का, और मैं तुम्हें पूछता हूं कि सब ग्रुप वन, मेरी बात सुनना बेटा, सब ग्रुप वन वालों का ग्रुप रिएजेंट क्या होता है? मैं क्लास ए की बात कर रहा हूं, क्लास बी तो अब मैंने शुरू ही नहीं किया। वापस सुनो, सब ग्रुप वन का ग्रुप रिएजेंट क्या होता है? सब ग्रुप वन में तुम क्या मिलाते हो? क्या डाइल्यूट HCl और H2SO4 मिलाते हो? जल्दी बताओ, क्या डाइल्यूट HCl और H2SO4 मिलाते हो? बिल्कुल मिलाते हो, ठीक है। और सब ग्रुप टू में क्या मिलाते हो? और सब ग्रुप टू में क्या मिलाते हो? डाइल्यूट। सब ग्रुप टू में क्या मिलाते हो? कंसंट्रेट H2SO4। क्या मिलाते हो बेटा? कंसंट्रेट H2SO4। वापस बोलो क्या? कंसंट्रेट H2SO4, है ना, HCl नहीं, कंसंट्रेट H2SO4। अब मैं तुम्हें एक चीज बोलता हूं कि मैंने कोई सब ग्रुप वन का, मैंने कोई सब ग्रुप वन का एनायन लिया हुआ है, कौन हो सकता है? कार्बोनेट, सल्फाइड, है ना, नाइट्राइट, जो हमारे सिलेबस में वही बोलूंगा। अगर मैंने सब ग्रुप वन का एनायन लिया हुआ है और मैंने कंसंट्रेट H2SO4 मिला दिया, मैंने कंसंट्रेट H2SO4 मिला दिया, मेरे पास एनायन तो सब ग्रुप वन का है, लेकिन मैंने मिला दिया सब ग्रुप टू का रीएजेंट, तो मेरा सवाल, क्या वो टेस्ट देंगे? क्या वो टेस्ट देंगे? आंसर है यस, आंसर है यस, यस। ये सब ग्रुप वन वाले हैं ना, ये दोनों के साथ टेस्ट दे देते हैं, दोनों के साथ टेस्ट दे देते हैं। सब ग्रुप वन वाले तो दोनों के साथ टेस्ट दे देते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो सिर्फ कंसंट्रेट H2SO4 के साथ ही टेस्ट देते हैं। वापस सुनो, सब ग्रुप वन वाले तो दोनों के साथ टेस्ट दे देते हैं, लेकिन सब ग्रुप टू वाले सिर्फ कंसंट्रेट H2SO4 के साथ ही टेस्ट देते थे। इसीलिए तो दो ग्रुप बने, दिमाग लगाओ थोड़ा। अगर सारे के सारे दोनों के साथ टेस्ट दे देते तो मैं दो ग्रुप क्यों बनाता रे? थोड़ा तो सोच ले। अगर सारे के सारे, अगर सारे के सारे दोनों के साथ टेस्ट दे देते तो हम बेवकूफ हैं जो हमने दो ग्रुप बनाए कि इस डाइल्यूट और इधर कंसंट्रेट। नहीं, इसका मतलब है कुछ ऐसा था जो डाइल्यूट के साथ रिएक्शन नहीं कर रहा था, कुछ ऐसे लोग थे जो डाइल्यूट के साथ रिएक्शन नहीं कर रहे थे, इसी वजह से हमें दूसरा ग्रुप बनाने की जरूरत पड़ी। तो इसलिए याद रख लेना, ये जो वन वाले हैं ये तो दोनों के साथ तैयार थे, इन्होंने कहा भैया हमारे में तो कुछ भी डाल दो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम दे देंगे। ये अलग बात है कि इन प्रैक्टिस हम डाइल्यूट ही डालते हैं उनके अंदर, लेकिन फिर भी बता रहा हूं कि इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। बोला डाइल्यूट, यस यस, कह रहा कंसंट्रेट, ये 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 कंसंट्रेट में भी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन वो जो सब ग्रुप टू वाले हैं उनको बोला dilute no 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 no, dilute no, कह रहा कंसंट्रेट, यस यस यस, ये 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 कंसंट्रेट में यस। तो इसका मतलब है टू वालों के नखरे हैं, वन वालों के नखरे नहीं है। वन वाले कह रहे हैं दोनों से कर लेंगे साहब, है ना। टू वाले कह रहे हैं एक से ही करेंगे, और वो क्या है, सिर्फ concentrate H two S O four. Cell बदलोगे अभी तो है, मैं बंद ही कर रहा हूं दो चार मिनट में, मतलब ब्रेक दे रहा हूं। तो सुन लो भाई, सुनो अब मेरी बात सुनो। तुम्हारे ले लिए लेबोरेटरी में किसने मजे, लेब असिस्टेंट ने, ये असली दुश्मनी निकालेगा बेटा, सुन लेना। उसने क्या किया, नाइट्राइट और नाइट्रेट दोनों मिला के दे दिए, और तुम जा रहे हो ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स करेंगे, ये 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 NO2 gas निकल रही है, जरा कंसंट्रेट H2SO4 मिला देते हैं, मिला दिया, कंसंट्रेट H2SO4 मिलाया तुमने। वापस सुनना, तुम्हारे मजे कहां लेगा वो सुन लो। तुमको पता नहीं है कि अंदर नाइट्राइट भी बैठा है और नाइट्रेट भी बैठा है, तुमने मिलाया कंसंट्रेट H2SO4, हाँ, क्या बात है, NO2 gas निकल गई भाई। कह रहा है NO2 gas निकल गई, चलो इसके कंफर्मेटिव टेस्ट करते हैं, इसका ब्राउन रिंग टेस्ट करते हैं, ठीक है। तुमने ब्राउन रिंग टेस्ट करा, सब कुछ कर दिया, तुमने कंसंट्रेट H2SO4 मिलाया, FeSO4 वगैरह सब मिला दिया, ब्राउन रिंग बन गई। तुमने कहा नाइट्रेट कंफर्म है, साफ ब्राउन रिंग बन गई, ठीक है। लेकिन तुम ये भूल गए कि तुमने जब कंसंट्रेट H2SO4 मिला के NO2 gas निकाली थी तो वो तो नाइट्राइट भी देता है। मैंने कहा ना नाइट्राइट मतलब सब ग्रुप वन, अगर तुम उसमें कंसंट्रेट H2SO4 मिलाओगे तो उन्हें तो कोई तकलीफ नहीं है, तुम डाइल्यूट मिलाओ कंसंट्रेट मिलाओ, वो तो दोनों के साथ NO2 gas दे देगा। तो तुम्हारा प्रीलिमिनरी टेस्ट में तुम्हारा ऑब्जर्वेशन तो खराब हो गया ना, तुम तो नाइट्रेट मान मान के बैठे हो, लेकिन वो तो नाइट्राइट भी हो सकता है, वो तो नाइट्राइट भी हो सकता है। इसका मतलब सुनो कि इसका मतलब है कि अगर नाइट्रेट प्रेजेंट है, अगर नाइट्रेट प्रेजेंट है और तुम नाइट्रेट के साथ नाइट्राइट प्रेजेंट है, वापस सुन लेना बेटा, अगर नाइट्रेट का तुम टेस्ट कर रहे हो, वापस सुनो, देखो कॉमन सेंस वाली बात है, वापस सुनो, हो जाएगा याद, मैं यही हूं, घबराना नहीं है। अगर तुम नाइट्रेट का टेस्ट कर रहे हो और साथ में नाइट्राइट भी प्रेजेंट है तो NO2 gas दोनों देंगे, ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स दोनों बनाएंगे, तो कैसे बोलोगे कि नाइट्रेट है कि नाइट्राइट है? इसीलिए नाइट्रेट का जब टेस्ट कर रहे हो तो नाइट्राइट नहीं होना चाहिए, क्योंकि तुम जब नाइट्रेट का टेस्ट कर रहे होगे तो तुम तो कंसंट्रेट H2SO4 मिलाओगे ना। तो याद रखिएगा, जब तुम नाइट्रेट का टेस्ट कर रहे हो तो नाइट्राइट नहीं होना चाहिए, वो इंटरफेयर करेगा। क्यों? क्योंकि उसे भी कंसंट्रेट H2SO4 पसंद है। अब उल्टा सुनो, अगर तुम नाइट्राइट का ही टेस्ट कर रहे हो तो तुम कंसंट्रेट H2SO4 मिलाओगे ही नहीं। तुम क्या मिलाओगे? तुम क्या मिलाओगे? अगर तुम नाइट्रेट का नहीं कर रहे हो, नाइट्राइट का कर रहे हो, तो तुम कंसंट्रेट H2SO4 मिलाओगे ही नहीं ना। तुम क्या मिलाओगे? डाइल्यूट मिलाओगे, मिलाओगे। और जब तुम डाइल्यूट मिलाओगे तो नाइट्रेट तो कुछ करेगा ही नहीं। जब तुम डाइल्यूट मिलाओगे, मेरी बात सुनना, जब तुम डाइल्यूट बनाओगे तो नाइट्रेट तो सब ग्रुप टू वाला है, नखरे वाला है, कहता है मैं डाइल्यूट के साथ रिएक्शन नहीं करता। तो जब तुम डाइल्यूट मिलाते हो तो नाइट्रेट कुछ नहीं करता। यानी कि जब तुम नाइट्राइट का टेस्ट कर रहे हो तो नाइट्रेट होने पर भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो करेगा ही नहीं ना रिएक्शन। तो हमारा टेस्ट, जब तुम पहले डाइल्यूट H2SO4 मिलाओगे और NO2 gas निकल गई, तो तुम ये बोल ही नहीं सकते ना कि नाइट्रेट है, नहीं है, वो तो करता ही नहीं रिएक्शन, नाइट्राइट करता है। ये तो समझ रहा है, बात तो समझ रहा है। तो इसका मतलब हुआ कि तुम्हें अब क्या करना है वो देखो, सुनते रहो, देखते रहो, अभी मजा आ जाएगा। ये बहुत तगड़ी चीज है कि तुम टेस्ट किसका कर रहे हो, नाइट्राइट का। तुम टेस्ट किसका कर रहे हो, नाइट्राइट का। तो तुम मिलाओगे क्या, डाइल्यूट H2SO4। ये डाइल्यूट H2SO4 इसको तो रिएक्शन करेगा, लेकिन अगर साथ में नाइट्रेट है तो क्या नाइट्रेट इसके साथ रिएक्शन करता है? तो मैंने काटा हुआ है, नहीं। इस बात को समझ जाना, इधर राइट लग रहा है मतलब करता है, और इधर काटा हुआ है मतलब नहीं करता है। तो फिर अच्छी बात है ना कि इसको भेजोगे तो ये तो इसको उठा के ही नहीं लाएगा, वो तो उसको ही लाएगा। तो इसका मतलब है अगर तुम ब्राउन रिंग टेस्ट करते हो नाइट्राइट का, is possible in presence of NO3 minus, तो आंसर है यस। क्या तुम नाइट्राइट का ब्राउन रिंग कर रहे हो और नाइट्रेट साथ में प्रेजेंट है, तो आंसर है कोई दिक्कत नहीं है। नाइट्राइट के लिए नाइट्रेट इंटरफेयरिंग नहीं है बेटा, वो नहीं करेगा पंगे, क्योंकि उसे मतलब ही नहीं है डाइल्यूट से।
अब आ जाओ आगे, लेकिन तुम नाइट्रेट का ही कर रहे हो तो तुम तो कंसंट्रेट मिलाओगे, जैसे ही कंसंट्रेट मिलाओगे ये तो नाइट्रेट को भी उठाता है और नाइट्राइट को भी कंसंट्रेट परसेंट है, क्योंकि ग्रुप सब ग्रुप वन वाले तो कंसंट्रेट के साथ भी करते हैं सारे के सारे। अब जब तुमने नाइट्रेट का ही करना है तो नाइट्राइट नहीं होना चाहिए। So the brown ring test of nitrate is possible in presence of NO2 minus, तो गलत हो जाएगा, is not possible actually. Okay, तो भाई ये कैसे भी याद रहे रख लेना, बात तो समझ आई, वो ज्यादा मुश्किल तो नहीं था, कॉमन सेंस वाली बात कि इसका टेस्ट कर रहे हो तो नाइट्रेट अगर है तो हमें दिक्कत नहीं है क्योंकि वो डाइल्यूट उठाएगा ही नहीं उसको, लेकिन नाइट्रेट है, नाइट्रेट का टेस्ट कर रहे हो तो तुम कंसंट्रेट H2SO4 मिलाओगे, तुम्हें बताया गया, बोले कंसंट्रेट मिला मिलाओगे तो ये भी आ जाएगा अगर है तो, तो वो तुम्हारे मजे ले गया लेब असिस्टेंट, और ले गया तो फिर तुम कर ही नहीं पाओगे। किसने बनाई रिंग, क्या बोलोगे तुम कि ब्राउन रिंग बन गई इसलिए नाइट्रेट है, तो ब्राउन रिंग तो ये भी बना देगा, इसने क्या बुरा किया, तो कंफर्मेशन नहीं हुआ ना। तो क्या करोगे जब ऐसा हो, so the removal of NO2 minus is required. अगर तुम्हें ऐसा पता लगे जब भी इस तरह का कोई मिक्सचर हो तो फिर तुम्हें रिमूवल करना पड़ता है नाइट्राइट को, नाइट्रेट को नहीं, और उधर को रिमूवल की जरूरत नहीं है क्योंकि वो तो हो जाएगा। तो हमें रिमूवल करना पड़ता है और रिमूवल के कुछ मेथड होते हैं और वो मेथड ये हैं, ठीक है। पहला एजीएफ मिला दो, केजीएफ नहीं रे, एजीएफ। जब एजीएफ मिलाओगे तो एक बनेगा AgNO3 और एक बनेगा AgNO2। एकमात्र पीपीटी साइड में कर, चल आगे, हो गया रिमूव। पीपीटी बनाओ, दूर भगाओ, AgNO2 बन गया। अरे जो नाइट्राइट था वो तो AgNO2 बन गया रे, तो वो तो पीपीटी हो गया, और ये नाइट्रेट है वो सॉल्यूशन ही है, ठीक है हम इसको आगे कर लेंगे फिर। तो एक को छान लो, बस ये मिलाते ही छान लो, अगर मिलाओगे तो NO2 minus white PPT की फॉर्म में अलग हो गया, तुम्हें नाइट्राइट अलग करना था ना, हो गया। चलो आगे चलो, अगला एक और, ये लास्ट स्लाइड है, उसके बाद ब्रेक देंगे तुमको, है ना। ये देखो, बाय यूजिंग सल्फामिक एसिड, ये टेस्ट है तुम, मैं बता देता हूं ये है तुम्हारा, है ना, उसमें सल्फामिक एसिड यूज करो। सल्फ्यूरिक एसिड जानते हो? सल्फ्यूरिक एसिड में दो जगह O और दो जगह OH होता है। सल्फामिक एसिड में एक OH को हटा के NH2 लगा दो, एक OH को लगा के NH2 लगा दो। जब तुम नाइट, एक्चुअली क्या होता है कि नाइट्रेट इसके साथ रिएक्शन नहीं करता, नाइट्रेट जो है वो सल्फामिक एसिड के साथ अनअफेक्टेड होता है। हमें भी वही चाहिए कि एक अनअफेक्टेड रहे और ये निपटा दे इसको। तो नाइट्राइट के साथ तो रिएक्शन करके N2 गैस, बताओ सल्फामिक एसिड ने नाइट्राइट को क्या कर दिया, N2 गैस बना के उड़ा दिया और खुद वापस सल्फ्यूरिक एसिड बन गया। तो सल्फामिक एसिड अगर तुम NO2 माइनस रिमूव करना चाहते हो तो सिंपल है, ये N2 गैस बनेगा और ये H2SO4 बन जाएगा। ठीक है बेटा, समझ में आया क्या? चलें आगे। ये लो, अब ये हो गया है इस स्लाइड का। अब जो बच रहा है वो हमारे क्या बच रहा है वो मैं बता देता हूँ। एनायन बच रहे हैं क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड। एनायन तो तीन बच रहे हैं, उसके बाद हम कैटायन शुरू करेंगे और उसके बाद क्वेश्चन करेंगे। तो ब्रेक आपको मैं दे देता हूँ, है ना। ब्रेक कितना मिनट का लोगे? बीस मिनट का ले लो, नौ बजे मिले हम, चलेगा? लेकिन ईमानदारी से बोलना, अगर मजा आ रहा है तो सारे के सारे वापस आना। हमारा भी मनोबल टूट जाता है बेटा, है ना, जब हम वॉचिंग कम देखते हैं तो हमारा भी मनोबल टूटता है। तो प्लीज हमारे लिए नहीं, अपने लिए तो साथ में बने रहिएगा। पूरा लंबा ब्रेक दे रहा हूं, खाना खा के आना, अच्छे से खाना खा के आना। और जिसने खा लिया है बेटा वो सॉल्युबिलिटी के रूल एक बार जितना पढ़ा है रिवाइज करना, जितना पढ़ा है सब कुछ रिवाइज करना, कसम है तुमको।
हाँ भाई, अरे यार एक्चुअली क्या है कि जिससे खाना मंगवाया था ना, वो खाना लेट लेके आया। नौ बजे तो वो खाना लेके आया, मेरे फंस गया मैं। मैंने कहा अब आ ही गया है खाना तो खा के ही पढ़ा देते हैं, फिर टाइम मिलता नहीं बेटा। कर लेते हैं इसको सेव। पार्ट टू करते हैं शुरू। सिर्फ एनायंस बच रहे हैं हमारे पास, क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड और सल्फेट। देखते हैं इनको और फिर कैटायन शुरू करते हैं और फिर क्वेश्चंस करते हैं। थोड़ा स्पीड में देखो, चीज़ें अब थोड़ी थोड़ी समझ में आने लग गई है कि अब ऐसे फैमिलियर तो हो चुके हो तुम कि क्या क्या करना होता है, पीपीटी बनाना होता है, पीपीटी गोलना होता है, यही सब चल रहा है इतनी देर से। चलो, test for chloride, bromide and iodide. मैंने कहा कुछ टेस्ट तो हम इनके कॉमन करेंगे बेटा, है ना। नाइट्रेट का एक टेस्ट और रह गया है, वो नाइट्रेट का टेस्ट वो डेवर्डाज अलॉय वाला सेम एज इट इज लिख देना, as it is nitrite. Nitrate का जो डेवर्डाज वाला टेस्ट होता है ना, वो सेम टू सेम वैसा ही होता है, कुछ नहीं है। नाइट्रेट को भी एन एस थ्री में बदल देगा वो, कुछ नहीं है। वहां पे नाइट्राइट की जगह एन ओ थ्री माइनस लिख देना, बस हो जाएगा वो।
Acid test, chloride, bromide, iodide, तीनों का एक साथ करते हैं। क्या मिलाएंगे? Concentrate H two S O four, concentrate H two S O four, concentrate H two S O four. हम जानते हैं कि क्लोराइड का साथ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम नहीं करेगा तो एच सी एल निकलेंगे। एच सी एल का व्हाइट फ्यूम होगा बेटा, ये सब चीजें क्लियर हैं। उस व्हाइट फ्यूम को तुम क्या करोगे, एन एच फोर ओ एच के साथ एक भीगी हुई भीगी भीगी सी रोड को इसके साथ रखोगे तो डेंस व्हाइट फ्यूम हो जाएंगे किसके, एन एच फोर सी एल के। ये बी आर टू है, ब्राउन वेपर है, है ना। अगर तुम्हें बी आर टू और ज्यादा चाहिए तो ये तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता ही है, ये तो इसमें से इलेक्ट्रॉन निकाल रहा है और इसे बी आर टू बना रहा है। तुम कह रहे हो कि नहीं मैं और ज्यादा निकालूंगा, अरे और ज्यादा निकालेगा तो इसका हाथ बटाने के लिए एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और मिला, तो क्या करेगा, एम एन ओ टू मिलाएगा। इसमें क्या मिला देगा बेटा, एम एन ओ टू मिलाएगा। एम एन ओ टू जब आप मिलाओगे तो intensity of brown vapour increase हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि जितनी बी आर टू पहले निकल रही थी उससे ज्यादा निकलने लगेगी। अरे भाई ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तुमने एक और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मिला दिया, अब दो मिलके निपटाएंगे। कहने कि आधों को तू निपटा, आधों को मैं निपटाता हूं भाई, तो वो सपोर्ट करने चला गया। सेम चीज यहां पर भी है कि आई टू निकली वॉयलेट वेपर, फिर अगर आप एम एन ओ टू मिलाते हो तो वो इंटेंसिटी वॉयलेट वेपर की भी बढ़ जाएगी जैसी वहां पे बढ़ती है। आवाज के क्या हुआ? एक भी कोई लाइक करने से क्या होता है? देख जहां उधर तो कुछ नहीं होता है, पर यहां लाइक करने से तेरे को मैं अच्छा पढ़ाऊंगा, तेरा सिलेक्शन होएगा। एक भी कोई इधर की बात नहीं सुन रहा है, सब आपस में बात कर रहे हैं, सब आपस में बात कर रहे हैं, देख रहा हूं मैं, सब आपस में बात कर रहे हैं। क्या उखाड़ लोगे तुम? ये जो तुम दिख, ये यहां जो तुमसे रुका नहीं जा रहा है ना, मेडिकल कॉलेज में जाते ही अगले दिन तो तुम कपल बन जाते हो, मेडिको कपल, अगले दिन कपल बन जाते हैं भाई साहब, अगले ही दिन, और साथ में फेल हो रहे होते हैं, अगले ही दिन कपल है। अरे इतना जल्दी क्या मरे जा रहे थे क्या? बिल्कुल है, रहा नहीं जाता।
चलो पीपीटी टेस्ट करते हैं भाई, पीपीटी टेस्ट आ जाओ, पीपीटी टेस्ट करते हैं, लगातार देखते जाओ। ये भी क्या होता है? लिगेंड। ये भी क्या होता है? लिगेंड। और ये भी क्या होता है? लिगेंड। तो तीनों जगह हमने तीन तरह के लिगेंड लिए हैं, मतलब तीनों के लिए सेम तरह के लिगेंड्स लिए, पहला दूसरा तीसरा। कुछ कंसेप्ट सिखा देता हूं मैं। अमोनिया कैसा मॉलिक्यूल है? पानी की तरह पोलर है। उधर देखो एजीएफ तो आयनिक होता है, उसकी तो बात ही छोड़ दो। अभी हमारे पास एक एजीसीएल है, एक एजीबीआर है और एक एजीआई है। इधर से इधर आने पर कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ रहा है, क्यों? क्योंकि Cl minus B R minus I minus की साइज बढ़ती है तो पोलराइजेबिलिटी बढ़ रही है, फजान रूल्स याद होगा। तो अगर कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ता है तो पानी के अंदर सॉल्युबिलिटी कम होती है। अब अमोनिया पानी भाई भाई, क्यों? क्योंकि दोनों ही पोलर सॉल्वेंट है। तो अमोनिया के अंदर इसमें से सबसे ज्यादा सॉल्युबल कौन होगा? तो आंसर है AgCl। फिर थोड़ा कम कौन सॉल्युबल होगा? तो आंसर है AgBr। और फिर सॉल्युबल होगा ही नहीं तो आंसर है AgI। बात सुनना बेटा, वापिस सुन ले, वापिस सुन ले। इधर से इधर आने पर कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं सर। कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ने पर पानी के अंदर सॉल्युबिलिटी कम होती है, ये तो हमने पढ़ा था। अभी मैं पानी के जैसा, अमोनिया भी पानी के जैसा है, पोलर मॉलिक्यूल है, उसका भी डाइपोल मोमेंट जीरो नहीं है, तो अमोनिया भी पोलर सॉल्वेंट है, बिल्कुल है। तो उसमें कौन सॉल्युबल होगा? ये वाला हो जाएगा, ये थोड़ा थोड़ा होगा और ये बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। तो AgCl अमोनिया के साथ सॉल्युबल है, AgBr अमोनिया के साथ पार्शियली सॉल्युबल है और AgI अमोनिया के साथ इनसॉल्युबल है। अब देखते जाओ फटाफट। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि सर ये तो अमोनिया अमोनिया के लिए बताया है आपने, साइनाइड और थायोसल्फेट के लिए बताओ ना, साइनाइड और थायोसल्फेट के लिए भी बताओ। तो साइनाइड और थायोसल्फेट के लिए भी बता देते हैं, आ जाओ। साइनाइड और थायोसल्फेट में सबके सब घुलेंगे, सबके सब। जैसे साइनाइड जो है स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, गोल देगा, क्या बनेगा बेटा यहाँ, क्या बनेगा, यहाँ बनेगा Ag, फिर बनेगा CN, फिर यहाँ पे 2। मैंने कहा सिल्वर हमेशा क्या करता है, अच्छा ये नहीं बताया क्या मैंने, अगर क्लोराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइड है और आप AgNO3 मिलाते हो तो हमें ये पर्टिकुलर पीपीटी मिलते हैं, AgCl white PPT, pale yellow और येलो। आयोडाइड के जो प्रेसिपिटेट होते हैं वो जनरली येलो कलर के रहते हैं, आयोडाइड के जनरली, ठीक है, क्योंकि आयोडाइड कलर ले आता है। रीजन है पोलराइजेशन, इसका पोलराइजेशन मैक्सिमम हो रहा है क्योंकि आई माइनस की साइज सबसे ज्यादा है, तो पोलराइजेशन की वजह से इसमें कलर इंक्रीज होता है। वहां नहीं है, कम है तो व्हाइट है, फिर थोड़ा येलोइश आया, पेल येलो, फीका येलो और ये पूरा येलो, ठीक है बेटा। तो यहाँ देखो AgCN2 आ गया। अब यहाँ पे अगर हमें इसको बनाना है तो प्लस वन को कैसे मेंटेन करूंगा जब बाहर माइनस वन रखूंगा।
फिर मैंने कहा था सिल्वर जो भी होगा दो के साथ जाएगा, तो एस टू ओ थ्री भी कितने बनेंगे बेटा, दो बनेंगे। अब एक पे माइनस दो है, एक पे माइनस दो चार्ज है तो दो पे माइनस चार होंगे। अब माइनस चार हटाओगे, माइनस चार हटाओगे तो प्लस चार लगेगा, और प्लस चार को प्लस वन बनाना है तो बाहर माइनस तीन लगा दूंगा, हो गया मेरा काम। ठीक है भाई, ये भी चीज क्लियर है। अब बात आती है कि अमोनिया तो AgCl तो बेटा सॉल्युबल हो जाएगा, यानी कि ये तो बन गया क्या, AgNH3 2, AgNH3 2 और ये प्लस बन गया। बताओ क्या ये सॉल्युबल है? यस। तो AgCl तो तीनों में ही सॉल्युबल हो गया, AgCl तीनों में ही सॉल्युबल हो गया। AgBr में ये वाला तो सेम है, है ना, मतलब कॉमन है सॉल्युबल वही सेम बनेगा, कॉमन है सॉल्युबल सेम बनेगा। और यहां लिखो पार्शियल सॉल्युबल, याद रखेगा। डिफरेंस कहां क्रिएट हो रहा है वही पूछा जाएगा, इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। डिफरेंस क्रिएट हो रहा है, ये सॉल्युबल होगा, ये पार्शियल सॉल्युबल होगा, यहां पर भी कोई फर्क नहीं है, ये सॉल्युबल है, ये सॉल्युबल है और ये इनसॉल्युबल है। तो मुझे बताओ डिफरेंस कौन क्रिएट कर रहा है? अमोनिया। आप में से बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं कि अमोनिया लेना है या अमोनियम हाइड्रोक्साइड का एक्वस सॉल्यूशन लेना है, एक ही बात है। अमोनिया ले ले या अमोनियम हाइड्रोक्साइड का एक्वस सॉल्यूशन ले ले, वो अमोनिया ही है। ठीक है बेटा, तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड ले ले और अमोनिया ले ले, एक ही बात है, क्योंकि अमोनिया को पानी में डालेगा तो वो अमोनियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगी। ठीक है, तो अमोनिया कहीं नहीं गई, अमोनियम बन गई, लिगेंड बनने के टाइम पे वो फिर से ऐसा हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। दोनों सही होते हैं, अमोनिया ले लो अमोनियम हाइड्रोक्साइड ले लो, फर्क नहीं पड़ता, दोनों एक ही बात है। ठीक है बेटा, तो फर्क कहां से क्रिएट हो रहा है? तो अमोनिया के साथ रिएक्शन से क्रिएट हो रहा है। The reason is covalent character. Reason क्या है बेटा? <clears throat> सर आपको कैसे पता चल जाता है कि कॉम्प्लेक्स सॉल्युबल है? कॉम्प्लेक्स लगभग सारे सॉल्युबल होते हैं, अगर वैसे न्यूट्रल है तो इनसॉल्युबल होगा, ये मैंने पढ़ाया हुआ है कोऑर्डिनेशन में। न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स इनसॉल्युबल रहते हैं पानी के अंदर, बाकी जनरली सारे कॉम्प्लेक्स सॉल्युबल ही होते हैं। हाँ, कुछ एक दो केस होते हैं जैसे आ, क्या बोलते हैं, प्रशियन ब्लू वगैरह हो गया है ना, तो अलग टाइप के वो मैं बता दूंगा जब भी आएंगे तो। तो ऐसा नहीं है कि कभी पीपीटी जो है वो नहीं होगी, पीपीटी बन भी सकते हैं, लेकिन जनरली सारे कॉम्प्लेक्स सॉल्युबल ही होते हैं, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स इनसॉल्युबल रहते हैं, जनरली बोल रहा हूं बेटा। तो पीपीटी टेस्ट क्लियर हो गया, हो गया भाई, हो गया। अभी पीपीटी टेस्ट जो है वो हमको और कर लेना है। ये पीपीटी टेस्ट किसके साथ किया हमने? लेड नाइट्रेट के साथ, सॉरी सिल्वर नाइट्रेट के साथ मिला मिला के। अब हम किसके साथ करेंगे? लेड नाइट्रेट के साथ करेंगे। ये देखो।
लेड नाइट्रेट के साथ अब पीपीटी टेस्ट करेंगे। तो अब लेड नाइट्रेट मिलाओ, वहाँ सिल्वर नाइट्रेट मिला रहे थे, अब लेड नाइट्रेट मिलाओ, ठीक है। लेड नाइट्रेट ले लो या लेड एसीटेट भी ले सकते हो, दोनों में से कोई भी चलेगा। मैंने यहाँ नाइट्रेट से बता दिया है। सिंपल सी बात है, इतना जरूर पता है कि यहाँ किसका व्हाइट पीपीटी आएगा, PbCl2 का, यहाँ PbBr2 का व्हाइट आएगा, यहाँ PbI2 का येलो आएगा। वापिस सुन लो, जो सिल्वर का क्लोराइड AgCl, AgBr और AgI, तो वो क्या थे, व्हाइट, पेल येलो और येलो। ये क्या है, व्हाइट व्हाइट येलो। ये देखो आयोडीन है, फिर से येलो हो गया। बाकी क्या है, व्हाइट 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 व्हाइट। हाँ जी, ये पता कैसे लगता है कि वो क्लोराइड है? तो अगर आप गर्म पानी में घोलते हो, हल्का गुनगुना, वार्म मतलब है गुनगुना बेटा, है ना, हल्का हल्का गर्म पानी है तो ये घुल जाएगा। PbCl2 पानी में नहीं घुलता, नॉर्मल हल्का गुनगुना पानी लोगे घुल जाएगा। थोड़ा टेम्परेचर बढ़ाओगे, पानी को और ज्यादा गर्म करोगे तो PbBr2 भी पानी में घुल जाता है, लेकिन उससे ज्यादा टेम्परेचर वाला पानी होना चाहिए। और ये कह रहा है कि अपन नहीं घुलेंगे, अपने को खोलता हुआ माँगता है, मतलब इसको बॉइलिंग वाटर चाहिए। इसको क्या चाहिए बेटा, बॉइलिंग वाटर चाहिए। क्या चाहिए, बॉइलिंग वाटर चाहिए। मेरा सवाल, मेरा सवाल कि ये वही रीजन है क्यों ऐसा सॉल्युबिलिटी क्यों कम हो रही है पानी के अंदर। मेरा सवाल कि बॉइलिंग वाटर में इनमें से कौन घुलेगा? आसान सा सवाल पूछा है मैंने कि बॉइलिंग वाटर में इन तीनों में से कौन घुलेगा? PbI2 वाले पे दया आ रही मेरे को, PbI2 बोलने वाले पे दया आ रही। तीनों घुलेंगे, कह रहे थर्ड वाला। अरे तीनों घुलेंगे यार। वो कह रहा है मैं गुनगुने में घुल जाऊँगा, तो खोलते हुए मैं तो घुल ही जाएगा था। ये कह रहा है मैं गर्म में घुलूँगा, तो खोलते हुए मैं तो घुल ही जाएगा। यही कह रहा है कि मैं खोलते हुए में घुलेगा, ये गर्म में नहीं घुलेगा, ठीक है। मैं कह रहा हूँ बॉइलिंग वाटर में कौन घुलेगा, तो तीनों ही घुल जाएँगे। मैं ना जूता मार देना, मैं बता रहा हूँ, है भेजा बेच के यहाँ बैठे हो, ओके। ऐसा पूछेगा वो सवाल। वापस आके तुम टीचर को पूछोगे कि सर यहाँ तो लिखा हुआ था बॉइलिंग वाटर में PbI2 ही घुलता है, उसमें तो ऑल ऑफ दिस चला गया था सर आंसर। अरे तो यार घुल जाएगा ना, जो गुनगुने में घुल रहा है वो खोलते हुए तो घुलेगा ही सही। बस। <laughs> चला आगे आ जाओ। अब देखो कॉमन टेस्ट हमने कर लिए। अब हम क्लोराइड, जैसे हम तीन के टेस्ट पढ़ रहे हैं, chloride, bromide, iodide, common test तीनों के लिए कर लिए। कौन कौन से? एसिड टेस्ट, जिसमें एक ने दिया HCl, एक ने दिया Br2, एक ने दिया I2, MnO2 मिला के Br2 और I2 के इंटेंसिटी बढ़ा दी, क्लियर। फिर हमने पीपीटी टेस्ट किया। पीपीटी टेस्ट में हमने AgNO3 के साथ किया और लेड नाइट्रेट के साथ किया। अब क्या करना, जब AgNO3 के साथ किया तो AgCl, AgBr और AgI के पीपीटी बने। इन पीपीटी को हमने तीन तरीके से गोला, तीनों को तीन तीन तरीके से, साइनाइड, थायोसल्फेट और NH3। Cyanide और थायोसल्फेट में तीनों के तीनों घुल गए थे, लेकिन NH3 के साथ AgCl घुल गया, AgBr partially soluble और AgI insoluble. Clear है दोनों। उसके बाद हमने यही सेम चीज इसके साथ करी, पीबी लेड नाइट्रेट के साथ करी, जल्दी सोचो, तो PbCl2, PbBr2 and PbI2 के रेस्पेक्टिवली व्हाइट, व्हाइट और येलो पीपीटी बने। PbCl2 को गुनगुने पानी में घोलो, घुल जाएगा। PbBr2 को थोड़े गर्म पानी में घोलो, घुल जाएगा। और PbI2 के लिए खोलता हुआ पानी चाहिए, बॉइलिंग वाटर चाहिए, घुल जाएगा। क्लियर है बेटा? आगे बढ़ सकता हूं? चलो आ जाओ। अब आता है कि अब हम इनके स्पेशल टेस्ट करेंगे। स्पेशल, तो स्पेशल में पहले क्लोराइड का स्पेशल करेंगे, फिर ब्रोमाइड का स्पेशल करेंगे और फिर आयोडाइड का स्पेशल करेंगे। तो पहले क्लोराइड का स्पेशल कर लेते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके आगे जितनी बार इंपॉर्टेंट लिख सकते हो लिख देना, आ रहा है neet में इस बार ये। इसके आगे जितनी बार इंपॉर्टेंट लिख सकते हो लिख देना, मतलब जिस इंपॉर्टेंट के आगे जितनी बार वेरी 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 लिख सकते हो लिख देना। देख, chloride, chromyl chloride test, very very important, given by ionic chlorides और हैविंग आयनिक कैरेक्टर्स। ऐसे क्लोराइड आयन, ऐसे क्लोराइड्स ही देंगे जो इजीली क्लोराइड्स दे दे, है ना। मतलब कुल मिला के जो, जो Cl माइनस दे दे। हमको क्लोराइड आयन चाहिए ना, तो हमको ऐसा क्लोराइड लेना पड़ेगा जहां से क्लोराइड जल्दी मिल जाए। ये ऐसे वाले में भी क्लोराइड है, C H two, C L two, C H C L three, C C L four नहीं देंगे, कोवेलेंट है। क्यों? क्योंकि यहां से सी एल माइनस फ्री नहीं होएगा। फिर यहां पे ए जी सी एल हो गया, क्लोराइड ऑफ मरकरी हो गया, S N C L four हो गया, ये भी नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि है तो ये मेटल के साथ मान लिया, लेकिन इनमें कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा है, इसलिए नहीं देंगे। तो जनरली तुम्हें क्या करना है, तुमको तो N A C L, K C L, calcium chloride, barium chloride, S N C L two ये दे देते हैं।
है ना, ये दे देते हैं। अमोनियम क्लोराइड भी इनफैक्ट दे देगा, क्योंकि वो भी क्या है आपका आयनिक ही है, है ना, क्योंकि ये एन एच फोर प्लस है और सी एल माइनस है, तो ये भी दे देगा, वो भी आयनिक है, अमोनियम और क्लोराइड अलग अलग है, ये भी दे देगा। तो आप ध्यान रखिएगा, मैं कह रहा हूं ये सवाल जो आपके आने वाला है वो पहला सवाल तो यही आएगा कि कौन देगा और कौन नहीं देगा। तो आयनिक क्लोराइड्स देते हैं, कोवेलेंट क्लोराइड्स नहीं देते हैं। सिंपल सा सवाल बनाएगा, इनमें से कौन क्रोमिल क्लोराइड टेस्ट नहीं देगा। पहला ऑप्शन NaCl, दूसरा ऑप्शन KCl, तीसरा ऑप्शन NH4Cl और चौथा ऑप्शन CCl4। अब तुम कंफ्यूज करें, क्लोराइड तो सबके पास है, आंसर CCl4 होगा। ठीक है बेटा, आंसर CCl4 होगा। कर लोगे आगे, चले आगे, कौन देगा कौन नहीं देगा। ओके चलिए नेक्स्ट, जहां से क्लोराइड आयन हमें मिल जाएगा हमको वही से मतलब है। ये देखो आ जाओ, अब है क्या ये टेस्ट, बहुत तगड़ा टेस्ट है, कुछ नहीं है। Cl माइनस के साथ कंसंट्रेट H2SO4 डालना है और इसको इन्वर्टेड कोमा में लिख रहा हूं, इसके लिए मैंने पीछे सवाल भी बनाया हुआ है। हमें K2Cr2O7 का सॉल्यूशन नहीं लेना है, हमें K2Cr2O7 solid लेना है, क्योंकि क्रिस्टल्स होते हैं उसके, ऑरेंज क्रिस्टल्स होते हैं, लेबोरेटरी के अंदर होते हैं। ऑरेंज कलर के जो क्रिस्टल्स होते हैं वो मिलाने हैं उस क्लोराइड SALT में, और फिर धीरे धीरे कंसंट्रेट H2SO4 मिलाना है। वापस सुन लो, SALT टेस्ट ट्यूब में आपने ले लिया जो आपका क्लोराइड SALT है, उसके बाद आपने solid K2Cr2O7 मिलाना है और उसमें धीरे धीरे कंसंट्रेट H2SO4 मिलाना है। क्या होगा उससे? कुछ नहीं, क्रोमियम प्लस छह में है, अभी भी प्लस छह में रहेगा, कोई ऑक्सीडेशन नहीं हुआ, कोई रिडक्शन नहीं हुआ, लेकिन एक रेड ब्राउन कलर की वेपर डेवलप हुई। कैसे डेवलप हुई? रेड ब्राउन वेपर डेवलप हुई। देखो कोई रेडॉक्स चेंज नहीं है बेटा, ये कोई रेडॉक्स चेंज नहीं है। रेड ब्राउन कलर की एक वेपर डेवलप हुई, उस वेपर का नाम क्रोमिल क्लोराइड है और इसी वेपर की वजह से इस टेस्ट का नाम क्रोमिल क्लोराइड होता है। वापिस सुन लो, क्यों होता है इसका क्रोमिल क्लोराइड? ये रेड ब्राउन कलर की एक वेपर निकलती है क्योंकि ये टेस्ट यूनिक है, तो ये आपको परेशान नहीं करेगा और इस पर सवाल 100% आ रहा है इस बार क्रोमिल क्लोराइड टेस्ट पे। तो देख लो CrO2 Cl2 chromyl chloride. अब आपने क्या किया कि वो जब रेड ब्राउन वेपर निकल रही है तो आपने NaOH मिला दिया उसमें। क्या मिला दिया बेटा? NaOH मिला दिया। जब NaOH मिलाया तो वही क्रोमेट बेसिक मीडियम को देखा, आप, आप, <clears throat> आप देखो क्रोमियम प्लस छह में है, यहां पे भी क्रोमियम प्लस छह में ही है, लेकिन बेसिक मीडियम को देखते ही किसमें बदल जाता है? क्या सोडियम क्रोमेट बन गया? क्या बन गया बेटा? Sodium chromate. क्या बन गया ये? Sodium chromate. और क्रोमेट कैसे कलर का होता है? डी एंड एफ ब्लॉक में पढ़ाया हुआ है, क्या येलो कलर का होता है? हो गया येलो कलर का सॉल्यूशन।
ठीक है, येलो कलर का सॉल्यूशन हो गया भैया, ये तो क्रोमेट हो गया, येलो कलर का सॉल्यूशन। अब इस येलो सॉल्यूशन को एक टेस्ट ट्यूब से दो टेस्ट ट्यूब में बांट दो। एक में पड़ा हुआ है, तुम क्या करो, इसको एक और में ले लो, दो पार्ट में डिवाइड कर दो बराबर तरीके से। कर लिया, बराबर is not important but ठीक है, बराबर ही करेंगे करेंगे तो। तो एक में भरा हुआ है ये येलो सॉल्यूशन, अब इसके दो टुकड़े कर दिए। एक टेस्ट ट्यूब में तुमने कंसंट्रेट H2SO4 मिलाया, एमिल अल्कोहल, वहां बोतल पड़ी होती है एमिल अल्कोहल की, वो मिलाया और H2O2 मिलाया, तो फाइनल तुमको ब्लू कलर का सॉल्यूशन मिला which is CrO5 butterfly structure. देख लेना बेटा, ये बहुत स्पेसिफिक टेस्ट हैं और जो कुछ भी स्पेसिफिक टेस्ट होते हैं किसी भी एनायन के लिए या कैटायन के लिए, जो भी स्पेसिफिक टेस्ट होता है वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो इस बात का ख्याल रखिएगा। उसके बाद आता है कि हम दूसरे वाले पार्ट में लेड एसिटेट मिलाएंगे। आपको पता है लेड एसिटेट जो है वो सॉल्युबल होता है, मिला लेंगे, ठीक है। और इसको हम क्या करेंगे, PbCrO4 में इसका हमें येलो प्रेसिपिटेट मिल जाएगा। अब याद रखना, एक नया प्रेसिपिटेट आया है PbCrO4 और वो येलो है, जिसको क्रोम येलो भी कहते हैं। थोड़ा सा इसको हाईलाइट कर देना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट पूछे जाने वाला प्रेसिपिटेट होते हैं ना कुछ यूनिक टाइप के, डायरेक्ट पूछे जाने वाले प्रेसिपिटेट टाइप का है ये, तो ये पूछा जा सकता है। तो ये हो गया PbCrO4, ये येलो पीपीटी, येलो पीपीटी बना देगा बेटा। कब? जब आप एक पार्ट में एसिटेट मिलाओगे, ठीक है, ये मिलाओगे। अब बात आती है कि <clears throat> हमें यहां पर लेड एसिटेट ही क्यों लिया है ना, और वहां पे वो सॉलिड K2Cr2O7 ही क्यों लिया, लिक्विड क्यों नहीं लिया। मेरा सवाल, सॉलिड में और लिक्विड में दोनों में ही क्रोमियम प्लस छह आयन ही होंगे, लेकिन सॉलिड के अंदर और लिक्विड के अंदर फ्री आयंस की अवेलेबिलिटी कहां ज्यादा होगी? मेरा सवाल वापस सुन लेना बेटा। K2Cr2O7 solid लिया, उसमें भी क्रोमियम प्लस छह में होगा, और लिक्विड K2Cr2O7 ले लोगे, ऑरेंज कलर का सॉल्यूशन ले लोगे, उसमें भी क्रोमियम प्लस छह ही होगा। मेरा सवाल, क्रोमियम प्लस छह आयंस की अवेलेबिलिटी सॉलिड में, फ्री अवेलेबिलिटी, फ्री मतलब फ्री घूमने के चांसेस कहां ज्यादा हैं? आंसर मिल रहा है एग्जैक्टली, क्योंकि मुझे पता है समझ आ रहा है बच्चों को, लिक्विड में है। अगर लिक्विड में क्रोमियम प्लस छह आयंस फ्री घूमेंगे तो क्रोमियम प्लस छह आयंस ऑक्सीडाइजिंग है बेटा। हम जानते हैं कि क्रोमियम प्लस छह की एक आदत है, ये ऑक्सीडाइजिंग होता है बेटा, पता है हमको कि डाइक्रोमेट आयन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये डी ब्लॉक में पड़ा हुआ है, और हम चाहते हैं कि ये ऑक्सीडाइज ना करें, क्योंकि अगर इसने ऑक्सीडाइज कर लिया, कंसंट्रेट H2SO4 के साथ कर सकता है बेटा। वैसे तो मैं जानता हूं कि क्लोराइड जो है और डाइक्रोमेट जो है उसमें क्लोरीन ज्यादा अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये हमने डी एंड एफ ब्लॉक में पढ़ा हुआ है। लेकिन भूलना मत, वो कंसंट्रेट H2SO4 भी तो साथ में मिला रहे हो, तो ये दोनों मिलके तो इसको Cl2 बना सकते हैं। ये अकेला इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ये अकेला इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन ये दोनों मिलके बिगाड़ सकते हैं। इसीलिए हमने ऐसी रिस्क लेनी ही नहीं है। इसीलिए इसके साथ इस टेस्ट को जब किया जाता है तो टेस्ट ट्यूब को एकदम सूखा लिया जाता है, ऐसा नहीं कि उसमें थोड़ा पानी वानी हो, गलती भी नहीं करनी, बिल्कुल ड्राई टेस्ट ट्यूब ली जाती है, ठीक है। तो अब हमारा सवाल जो हम देखें कि ये लो, यही सवाल हम देख लेते हैं, why solid K2Cr2O7 is used. अच्छे सवाल आए तो यही आएंगे। Answer, if we use K2Cr2 in form of solution, there will be more number of chromium plus 6 ions are available, which are strong oxidizing in nature and hence oxidize Cl minus into Cl2, redox reaction हो जाएगी। जबकि हमें क्रोमिल क्लोराइड बनाना है तो रिडॉक्स नहीं चाहिए, हमें रिएक्शन को नॉन रिडॉक्स रखना है। हमें रिएक्शन को क्या रखना है बेटा, नॉन रिडॉक्स करना है। तो आज के बाद अगर आपसे पूछे कि सूखी टेस्ट ट्यूब क्यों ले रहे हो, ड्राई टेस्ट ट्यूब क्यों ले रहे हो, पानी और या फिर K2Cr2O7 direct पूछ ले कि लिक्विड फॉर्म में क्यों नहीं ले रहे हो, जवाब दे दोगे लिक्विड में क्रोमियम 6 फालतू घूम रहे होंगे और फालतू घूमने वाले कीड़ा करते बेटा, तो इसलिए ये क्या कर देंगे, ये Cl minus को Cl2 में बदल देंगे। अगर Cl minus को Cl2 में बदल दिया तो हमारे क्लोराइड जो है वो क्लोराइड ही रहना चाहिए, हमें रिडॉक्स नहीं चाहिए। सर जेई वाले देख सकते हैं क्या? भाई जेई मेंस के पेपर तो बाहर नहीं जा रहे हैं, आप तो आजा देख ले, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आओ आगे, अगला सवाल, Why CH3COOH is used? To neutralize excess amount of NaOH, otherwise in next step Pb will be soluble into NaOH and form। ये सवाल ये तुम्हारे समझ नहीं आया होगा, मैं समझाता हूं। ये देख, ये NaOH है, इसका मतलब है इसमें भी NaOH है, भले ही बन गया ये, पर NaOH तो है ही, बेसिक ही है ये ऑब्वियसली। अब आप बेसिक मीडियम को पहले न्यूट्रलाइज करोगे तो एसिटिक एसिड मिलाओगे ना, ठीक है। पहला एसिटिक मीडियम क्यों लिया आपसे पूछा जाएगा। मेरा पहला सवाल, एसिटिक एसिड यूज क्यों किया? जवाब बोलो, मीडियम को न्यूट्रलाइज करने के लिए। वापिस बोलो, एसिटिक एसिड यूज क्यों किया? मीडियम को न्यूट्रलाइज करने के लिए। क्यों? क्योंकि अगर मीडियम बेसिक रह गया तो लेड का, लेड का हाइड्रोक्साइड पहले बनेगा, क्योंकि NaOH है उसमें, लेड का हाइड्रोक्साइड पहले बनेगा और लेड तो एम्फोटेरिक है, बाद में वो सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स भी बन जाएगा। ये देखो, ये देखो, तो हमको NaOH को हटाना जरूरी है, और NaOH यानी बेस, और बेस को हटाने के लिए एसिड की जरूरत पड़ती है, इसलिए हमने एसिटिक एसिड लिया। मेरा एक और सवाल, तो फिर एसिटिक एसिड ही क्यों लिया, कोई स्ट्रॉन्ग एसिड ले लो। कौन देगा इसका जवाब? हाँ, जो ये बोल रहा है ना डिफेंडर, न्यूट्रलाइज करण खातर, तो बेटा अब तू मने बता कि अगर न्यूट्रलाइज करण खातर लियो है एसिटिक एसिड, तो फिर एसिटिक एसिड ही क्यों लियो है? और भी घना सारा एसिड है, बे गाल दे, बे क्यों कौन लिया? बता रहे डिफेंडर, कह रहा है वो एसिटिक कर देगा। <laughs> नहीं, वो तुम्हारी बात ठीक है, लेकिन लेड एम्फोटेरिक है, और जो भी एम्फोटेरिक होते हैं ना वो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के साथ रिएक्शन करते हैं। आप इस सुनो, लेड एम्फोटेरिक है और एम्फोटेरिक स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड दोनों के साथ रिएक्शन कर जाता है। एम्फोटेरिक कभी भी माड़े मोटे के हाथ नहीं लगाता, एम्फोटेरिक कभी भी वीक एसिड और वीक बेस के साथ रिएक्शन नहीं करते बेटा। इसीलिए हमने वीक एसिड लिया ताकि हमको खाली मीडियम को न्यूट्रलाइज करे, जाके लेड के साथ छेड़खानी ना करे, क्योंकि तू स्ट्रॉन्ग एसिड मिला देगा तो लेड को ये खा जाएगा, कह रहा आओ कभी हवेली पे, वो तो खराब हो जाएगा। हमें चाहिए क्रोम येलो पीपीटी PbCrO4 का, तो हमारा टेस्ट तो खराब हो जाएगा ना। अब समझे? अब तो समझे? नहीं समझ आया? पहली चीज एसिटिक एसिड क्यों लिया? सिंपल है, न्यूट्रलाइज किया, क्योंकि अगर हम न्यूट्रलाइज नहीं करेंगे तो मीडियम में बैठा हुआ NaOH लेड को खा जाएगा, जो हमने लेड एसिटेट मिलाया है उसको खा जाएगा और सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स बना देगा, और हमें तो पीपीटी चाहिए, तो हमारा तो टेस्ट खराब हो जाएगा। दूसरा, एसिटिक एसिड ही क्यों लिया? और भी ले सकते थे न्यूट्रलाइज करने के लिए, तो, तो उसका रीजन है, हम ये नहीं भूल सकते कि लेड है और लेड एम्फोटेरिक है। अगर हमने स्ट्रॉन्ग एसिड लिया तो एम्फोटेरिक तो स्ट्रॉन्ग एसिड की तरफ अट्रैक्ट होता है, तो वो एसिड उस लेड को भी खा जाएगा, तो हम नहीं चाहते कि लेड के साथ कुछ छेड़खानी हो, है ना। तो इसीलिए दोनों चीजें, वैसे इतना डीप तो नहीं पूछेगा, पर चलो ठीक है, पढ़ा दिया मैंने, मेरे से पढ़े हुए हो, कितना गहरा पूछेगा पूछ लेना। फिर आता है ब्रोमाइड और आयोडाइड के लिए स्पेशल टेस्ट है ये, और इसका नाम होता है लेयर टेस्ट। लेयर टेस्ट एक मिनट में समझ आ जाएगा। अगर डी एंड एफ, अगर पी ब्लॉक मेरे से पढ़ा हुआ है तो लेयर टेस्ट एक मिनट में समझ आ जाएगा। लेयर टेस्ट इस बात पर डिपेंड करता है कि F2 जो है वो Cl माइनस, Br माइनस और I माइनस से इलेक्ट्रॉन छीन सकता है। उसी तरह से जो Cl2 है वो Br माइनस और I माइनस से इलेक्ट्रॉन छीन सकता है।
और जो Br माइनस Br2 है वो I माइनस से इलेक्ट्रॉन छीन सकता है। अगर आपको याद है पी ब्लॉक में मैंने पढ़ाया था कि कोई भी हेलोजन अपने से ज्यादा एटॉमिक नंबर वाले हेलाइड को ऑक्सीडाइज कर सकता है। किस किस को याद है? किस किस को याद है? मैंने कहा था कोई भी हेलोजन ऑक्सीडाइजिंग पावर जब हम पढ़ रहे थे ग्रुप सेवनटीन में, याद आ रहा है बेटा, कि कोई भी हेलोजन अपने से ज्यादा एटॉमिक नंबर वाले हेलाइड आयन को ऑक्सीडाइज कर सकता है। बेटा याद आ रहा है? बहुत बढ़िया। अगर याद आ रहा है तो हो गया फिर ये। अब सुनो, लेयर टेस्ट का मतलब है हमें बनानी है लेयर। हमें क्या बनानी है बेटा? लेयर। अरे सर कैसी लेयर? अभी सुन बनाता हूं लेयर। देख, Br माइनस लेगा, Cl2 मिलाएगा, Br2 बनेगा। I माइनस लेगा, Cl2 बनाएगा, I2 बनेगा, क्योंकि Cl2 इन दोनों के हेलाइड को ऑक्सीडाइज कर सकता है। Cl2 इन दोनों के हेलाइड को ऑक्सीडाइज कर सकता है, Cl2 इन दोनों के हेलाइड को ऑक्सीडाइज कर सकता है। जरा देख के बता, ये Br2 और I2 पोलर है या नॉन पोलर? बताओ बेटा, Br2 और I2 पोलर है या नॉन पोलर? अरे जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, Br2 और I2 पोलर है या नॉन पोलर? नॉन पोलर। और नॉन पोलर पोलर में घुलते हैं या नॉन पोलर में ही घुलते हैं? लाइक डिसॉल्व्स लाइक। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये चीजें समझ आ गई तो अभी तो दो मिनट में काम हो जाएगा, तो हो गया लेटेस्ट, तो मतलब खत्म। अब बताओ नॉन पोलर किसमें घुलता है? नॉन पोलर किसमें घुलता है? नॉन पोलर में। और पोलर किसमें घुलता है? पोलर में। नॉन पोलर नॉन पोलर में घुलेगा, पोलर पोलर में घुलेगा। तो इसका मतलब है हम एक लेंगे टेस्ट ट्यूब। हम क्या लेंगे बेटा? टेस्ट ट्यूब। ठीक है, उस टेस्ट ट्यूब में एक तरफ तो हमारा हो गया पानी। पानी क्यों? क्योंकि ये कोई एक्वस सॉल्ट ही तो होगा, जो भी सॉल्ट होगा, लेट सपोज NaBr है, ठीक है, मान लिया कि NaBr है, ऐसे समझ ले इसको, एक ऐसे समझ लो कि मान ले ये NaBr है, ठीक है, NaBr है और Cl2 ले लिया, तो क्या बनेगा ये NaCl प्लस Br2। अब ये तो हो गया नॉन पोलर, और ये एक्वस है तो ऑब्वियस सी बात है ये पोलर ही है, ये नॉन पोलर ये पोलर है, बता यही हुआ। तो एक तो बन रहा है पोलर, एक बन रहा है नॉन पोलर। हम क्या करेंगे, हम करेंगे कि एक तो मीडियम एक्वस हो गया, और हम एक ऐसी चीजें मिलाएंगे जैसे CCl4 ले लो, CS2 ले लो, ये नॉन पोलर सॉल्वेंट है, ये इसमें ऐड किए जाते हैं। CCl4 डाल दिया, CS2 डाल दिया, ये क्या है, नॉन पोलर सॉल्वेंट है।
ठीक है, तो बता पानी और नॉन पोलर, पानी और नॉन पोलर मिक्स होंगे क्या? तो नहीं होंगे। पोलर और नॉन पोलर सॉल्वेंट मिक्स नहीं होंगे। ठीक है, अब बात आती है कि जैसे ही तुम रिएक्शन करवाओगे तो Br2 बनेगा और Br2 नॉन पोलर है। अब ये नॉन पोलर उसमें से कहां जाएगा? पोलर के पास जाएगा या नॉन पोलर के पास जाएगा? ये Br2 कहां जाएगा? पोलर के पास जाएगा या नॉन पोलर के पास जाएगा? तो सर वो तो नॉन पोलर में जाएगा क्योंकि वो तो नॉन पोलर में ही घुलेगा। तो इसका मतलब है कि जो भी कलर आएगा वो CCl4 या CS2 में घुल जाएगा। जैसे अगर ये ब्राउन आएगा तो वहां पे ब्राउन कलर ऊपर आ जाएगा, व्हाइट कलर नीचे रह जाएगा, क्योंकि NaCl है तो वो व्हाइट है, कलरलेस है। तो वहां एक लेयर डेवलप हो गई। क्या डेवलप हो गई बेटा? लेयर डेवलप हो गई। ब्राउन लेयर ऊपर, कलरलेस ऊपर, इसीलिए बोलते हैं उसको लेयर टेस्ट। और अगर I2 हुआ, I माइनस हुआ, तो कुछ नहीं है, यहां पे वो कलर वॉयलेट हो जाएगा, लेयर तब भी वही रहेगी। तो लेयर टेस्ट किस बेसिस पर हो रहा है? ऑक्सीडाइजिंग पावर से। Cl2 दोनों को, ब्रोमाइड और आयोडाइड को ऑक्सीडाइज कर सकता है। और फिर हमने लगाया दिमाग कि बनेंगे तो Br2 और I2, तो हम क्या करते हैं कि इनकी सॉल्युबिलिटी का पता है हमको कि ये नॉन पोलर में घुलते हैं, तो हमने नॉन पोलर सॉल्वेंट डाल दिए साथ में टेस्ट ट्यूब में। अब ये भाग गए नॉन पोलर के पास, तो ये अपना रंग वहां दिखा रहे हैं और पानी में नहीं दिखा रहे हैं। ठीक है बेटा, ये बात समझ आ गई? चलो लो, तो फिर अब बात अगर समझ आ गई तो कर लो फिर। ये लो, मान लो मैंने NaBr लिया, CCl4 लिया, NaBr एक्वस है, ठीक है, और CCl4 या CS2 कुछ भी ले सकते हो, NaBr ले लो, CCl4 ले लो, CS2 ले लो, कुछ भी ले लो। NaBr तो आपका ब्रोमाइड सॉल्ट हो गया। अब आप Cl2 मिलाओ ड्रॉप वाइज, ज्यादा नहीं मिलाना है, ज्यादा मिलाओगे तो ये इसको ज्यादा ऑक्सीडाइज कर देगा, ज्यादा ऑक्सीडाइज कर देगा तो ये जीरो से प्लस में चला जाएगा, हमारा टेस्ट खराब हो जाएगा। अगर ये प्लस में चला गया, जीरो है तब तक ही ब्राउन कलर दिखाएगा, ये जीरो है तब तक ही ब्राउन कलर दिखाएगा। तो ज्यादा Cl2 नहीं मिलाना है, धीरे धीरे ड्रॉप वाइज मिलाना है, लेयर बनते ही छोड़ देना है। ऐसे नहीं कि उड़ेल दिया मग्गा भर के Cl2 ना, ठीक है। तो ये NaBr, Cl2, Br2, NaCl non polar, ये इसमें घुलेगा, ये पानी में रहेगा, तो दो लेयर डेवलप हो जाएगी, दो लेयर डेवलप हो जाएगी। ऊपर नीचे से फर्क नहीं पड़ता, ये ऊपर नीचे मॉलिक्यूलर वेट के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो जाते हैं, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट है, ये लो I2। अब I2 है तो NaI ले लो, ठीक है, वही सेम, कुछ नहीं, डिट्टो एज इट इज, बस ये कलर यहाँ पे वॉयलेट आ जाएगा, सब कुछ सेम है, कलर वॉयलेट आ जाएगा, बस पूरा एज इट इज है, कलर वॉयलेट आ जाएगा, ठीक है। लेयर टेस्ट हो गया। मजेदार बात तो ये है कि मैं अगर बोलूं, अगर तुम्हें मेरी बात समझ आ जाएगा तो तुम्हें मजा ही आ जाएगा, आ जाओ, मजा ही आ जाएगा तुम्हें। ये रहा Cl2 और मेरे पास अगर मिक्सचर में Br माइनस और I माइनस दोनों हैं, ये पहले किसको निपटाएगा, जल्दी बताना, सोच के बताना कि अगर मिक्सचर में ब्रोमाइड और आयोडाइड दोनों हैं, ये टेस्ट ट्यूब है, ठीक है, इसमें तुमने salt ले रखा है, ठीक है, और तुमने इसमें जैसे ही लेयर टेस्ट किया, Cl2 मिलाया, अगर यहां पर, अगर यहां पर, अगर यहां पर ब्राउन लेयर पहले आती है, वापस सुन लेना बेटा, अगर यहां पर ब्राउन लेयर पहले आती है, अगर यहां पे ब्राउन लेयर पहले आती है तो मैं जो बोल रहा हूं उसमें से सही क्या है सुन लेना। अगर ब्राउन लेयर पहले आती है तो उसमें मैं ये बोल रहा हूं, क्या जो मैं बोल रहा हूं वो सही है, B R minus is present, B R minus is present या आई माइनस इज एब्सेंट या बोथ आर ट्रू। वापिस सुनो, अगर ब्राउन लेयर पहले आती है, अगर ब्राउन लेयर पहले आती है तो B R minus is present and I minus is absent और both, both are true. Yes, obvious सी बात है। अगर आई माइनस होता तो तुमने अभी कहा था कि आई माइनस को तो वो पहले खाएगा क्योंकि वो तो और वीक है। तो जब भी मिक्सचर में अगर मान लो आपको आयोडीन, आयोडाइड आयन का टेस्ट ही नहीं करना है, अगर आपके लेयर टेस्ट में, अगर आपके लेयर टेस्ट में ब्राउन लेयर आ जाती है पहले, तो आपको आयोडाइड आयन का टेस्ट ही नहीं करना है कि आयोडाइड तो एब्सेंट है, होता तो पहले वो आता। अरे भाई समझ तो आ रहा है, अरे आधे से ज्यादा तो कॉमन सेंस है इसमें, समझ तो आ रहा है, है ना, मजा आ रहा है ना कि अगर आई माइनस है, अगर आई माइनस होता तो पहले वॉयलेट रिंग आती, वॉयलेट सॉरी वॉयलेट लेयर आती। तो अगर मैं बोलूं कि पहले वॉयलेट लेयर आए, अगर पहले मैं बोलूं कि वॉयलेट लेयर आए तो क्या तुम ये बोलोगे, है ना, क्या बोलोगे तुम? अगर वॉयलेट लेयर पहले आए तो क्या बोलोगे? आयोडाइड इज प्रेजेंट और ब्रोमाइड भी प्रेजेंट हो सकता है, कोई जरूरी थोड़ी है वो बाद में बन जाए, है ना, बाद में भी बन सकती, थोड़ी देर बाद ब्रोमाइड की आ गई, फिर पता चली गया तुमको। तो इस चीज का ध्यान रखें बेटा, ऐसे ऐसे वो घुमा फिरा के सवाल पूछता है। मैंने कहा था कि excess amount of Cl2 water avoid करना है, क्योंकि चाहे वो I2 हो तो भी उसको IO3 माइनस में पहुंचा देगा। अब ये तो वॉयलेट होता है और ये कलरलेस होता है।
ठीक है, तो ऐसा तुम ब्रोमाइन, ब्रोमीन के लिए भी सोच लेना, हो सकता है वो स्लाइड मिस हो गई हो। ये तुम आ, सेम चीज है, बी आर माइनस के लिए भी सेम चीज कंसिडर कर लेना, दोनों के लिए है ना बेटा, सी एल टू है ना, तो क्या है कि ये बी आर टू को इधर B R B R plus में कन्वर्ट कर देगा, उसको और ज्यादा ऑक्सीडाइज कर देगा, तो दोनों में ही कलर आना गायब हो जाएगा। इसीलिए ड्रॉप वाइज धीरे धीरे मिलाया जाता है, क्योंकि हमें जीरो पे ही रोकना है दोनों को, चाहे वो ब्रोमीन हो तो उसको जीरो रोकना है, बी आर माइनस को भी जीरो पे रोकना है और आई माइनस को भी जीरो पे रोकना है, आगे नहीं ले जाना उसको। आगे ले गए तो हमारा किस बात की कलर है, वो तो कलरलेस हो जाएगा, फिर फर्दर और ऑक्सीडाइज कर देगा अगर ज्यादा मिलाओगे तो। ठीक है बेटा, तो ये देखो note, if B R minus and I minus both are present in salt then violet layer come first followed by red brown layer. कि अगर दोनों होंगे, अगर दोनों होंगे तो ये तो मैंने बता ही दिया, अगर दोनों होंगे तो पहले क्या आएगा, आई माइनस की लेयर आएगी, क्योंकि वो जल्दी ऑक्सीडाइज होगा। If red brown layer comes first means I minus is absent. दोनों बातें मैं सिखा चुका हूं, किसी को कोई तकलीफ, ये रेड ब्राउन बोल दो ब्राउन बोल दो, एक ही बात है ना। ये रेड ब्राउन और ब्राउन को लेके chemistry में बड़ा कंफ्यूजन रहता है, तो रेड ब्राउन ब्राउन को ऐसे भाई भाई मान के कर लिया करो। अरे वो आ गया वो ड्रैगन सर, पी ब्लॉक में बी आर टू लिक्विड को रेड लिखा है, रेड नहीं होता है, रेडिश ब्राउन होता है, इसीलिए कह रहा हूं कि रेडिश ब्राउन लिख दे तू, तो रेड मत लिख, रेड मत लिख, रेडिश ब्राउन लिख, बस बच जाओ। कह रहा सर एक जगह रेड लिखा है एक जगह ब्राउन लिखा है, मैंने रेडिश ब्राउन लिख दिया है <laughs> खत्म बात। एक पूछ रहा है सो रही हो क्या, तो तू जगाना चाहता है क्या उससे? आ जाओ आगे। जो पढ़ रहा है बच्चा वो तो चैट ही नहीं कर रहा है, मुझे चैट के तरीके से पता लग जाता है कि पढ़ने वाला बच्चा इस तरह की चैट तो नहीं करेगा। फिर आता है बी आर माइनस और आई माइनस का स्पेशल टेस्ट कॉमन हो गया। अब हम आई माइनस का टेस्ट देखेंगे। तो बहुत आई माइनस के टेस्ट तो मतलब सिंपल से हैं, H G C L two ले लो, ठीक है, आई माइनस के स्पेसिफिक टेस्ट है, तो I minus H G C L two के साथ रिएक्शन करके वही scarlet red H G I two का पीपीटी बना देगा। अब तुम जब आई एक्सेस के आई ले लोगे तो एक्सेस के आई में है क्या, आई माइनस है और ज्यादा, तो ये K two H G I four का सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स बना लेगा।
तो जो भी आयोडाइड की टेस्ट ट्यूब होती है salt में, उसमें H G C L two मिलाओ। H G C L two मिलाओगे तो पहले तो रेड कलर का पीपीटी आएगा, है ना, और फिर तुम उसमें एक्सेस में के आई मिलाओगे तो वो रेड कलर का पीपीटी जो है वो क्या हो जाएगा बेटा, सॉल्युबल हो जाएगा। फिर आता है सी यू एस ओ फोर के साथ। सी, वैसे तो आपके सिलेबस में सिर्फ एक ही है वो H G C L two वाला, फिर भी आप सुन लो। सी यू एस ओ फोर, ये कॉमन, ये इंपॉर्टेंट बहुत है, सुन लो इसको। सी यू एस ओ फोर के साथ तो आई माइनस आपका रिड्यूसिंग एजेंट है, सी यू एस ओ फोर को क्या करेगा, कॉपर को रिड्यूस करेगा। ये देखो प्लस दो से कहाँ आ गया बेटा, प्लस वन में, तो सी you to I to का व्हाइट पीपीटी आ गया। क्या आ गया, सी you to I to का व्हाइट पीपीटी। क्यों आया, क्योंकि डी टेन कॉन्फ़िगरेशन है तो दस, डी टेन की वजह से कलर व्हाइट है, ठीक है। अभी लेकिन जो आई टू बना साथ में, भाई आई माइनस अगर रिड्यूसिंग एजेंट है तो खुद ऑक्सीडाइज होकर आई टू भी तो बनेगा बेटा, ठीक है। अब आई टू बन गया, ये आई टू मीडियम में और आई माइनस होगा, उसके साथ रिएक्शन करके, है ना, salt में से और उठा लिया। ऐसा थोड़ी है कि सबका सब काम आ गया, भाई salt है तो कोई सारा का सारा तो रिएक्शन कर नहीं रहा होगा, रिएक्शन चल रही होगी, सी you to I to बन रहा होगा, आई टू भी बन रहा होगा, ये आई टू उधर से जाके वापस से आई माइनस खाना शुरू कर देता है और बन जाता है I three minus. I three minus क्या होता है, ब्राउन कलर का होता है। आई थ्री माइनस क्या होता है बेटा, ब्राउन कलर का होता है। अब मेरी बात सुन, आई टू है या आई टू आई थ्री माइनस में बदल गया, तो आई टू आई थ्री माइनस में बदल गया, ठीक है। ये ब्राउन कलर का है, मतलब बॉर्नविटा है, और ये दूध है क्योंकि ये सफेद है, ठीक है। अब दूध में बॉर्नविटा मिला के रखोगे तो कलर सफेद रहेगा या ब्राउन होगा? डार्कर कलर जो होते हैं, डार्क कलर्स जो होते हैं वो डोमिनेटिंग होते हैं। तो ये तो रहा दूध, और ये आई टू आई टू रहा ही नहीं, इस आई टू ने रिएक्शन करी और आई माइनस के साथ, एंड फाइनली ये कन्वर्ट हो चुका है I three minus में, तो ये हो गया ब्राउन। तो ये तो हो गया बॉर्नविटा, वो हो गया दूध। अब दूध और बॉर्नविटा एक साथ पड़े हुए हैं तो क्या कैसा दिखेंगे, ब्राउन ही दिखेंगे। कैसे दिखेंगे बेटा, ब्राउन ही दिखेंगे। तो ये व्हाइट और ये ब्राउन, व्हाइट और ब्राउन मिलके क्या हो गया, ओवरऑल पाउंड ब्राउन। ये दूध, ये बॉर्नविटा, ये क्या हो गया, भूरा दूध, है ना, हो गया दूध बॉर्नविटा, ये मिलके ऐसा हो गया। और अभी थोड़ी देर पहले इसके, इसके फ्लैशबैक पे जाते हैं कि तू बना कैसे था रे, है ना, फ्लैशबैक पे जाते हैं कि तू बना कैसे था। तो मैं ये बोलूं कि मुझे दूध को वापस सफेद करना है तो बॉर्नविटा निकालना पड़ेगा।
किसी भी तरीके से अगर मैं बॉर्नविटा हटा दूं, यानी ब्राउन होने का जो कलर, इसका ओवरऑल ब्राउन कलर आता है। यहां पे जब ये रिएक्शन होती है तो ओवरऑल कलर ब्राउन आता है, और वो ब्राउन आने का कारण मैंने बता दिया कि क्यों आता है, आई थ्री माइनस की वजह से आता है। अब मेरा काम ये, मेरा काम ये है कि मुझे वो ब्राउन को वापस सफेद करना है, तो मुझे दूध में से बॉर्नविटा निकालना पड़ेगा। और बॉर्नविटा कौन था? आई थ्री माइनस था। और आई थ्री माइनस में भी, आई थ्री माइनस में भी आई थ्री माइनस इसलिए ब्राउन था क्योंकि वहां पर आई टू और आई माइनस का चक्कर चला था, आई टू और आई माइनस का चक्कर चला था। अगर मैं इन दोनों का चक्कर तोड़ दूं, अगर मैं इन दोनों का चक्कर तोड़ दूं तो आई थ्री माइनस गायब, बॉर्नविटा गायब, दूध फिर से सफेद, दूध फिर से सफेद हो जाएगा। अब मैं क्या करूंगा, मेरे को पता है, मैंने सुना था, मैंने सुना था कि ये आई माइनस जो है ना बेटा, ये आई टू, अगर मैं आई टू, सॉरी, मैंने सुना था कि जो आई टू है ना, आई टू, ये सोडियम थायोसल्फेट जिसका नाम होता है हाइपो, बहुत इंपॉर्टेंट है, हाइपो सॉल्यूशन। तो मैंने क्या किया कि इसमें हाइपो मिला दिया, यानी कि वो जो दूध में बॉर्नविटा मिला हुआ है ना, उस ब्राउन कलर के दूध में मैंने हाइपो सॉल्यूशन डाल दिया। कौन सा सॉल्यूशन डाल दिया बेटा? हाइपो सॉल्यूशन। कौन सा सॉल्यूशन? हाई। अनुभव रुक जा, नहीं तो यहां से बुरा अनुभव लेके जाएगा। रुक जा अनुभव, रुक जा, अभी ब्लॉक करवा दूंगा मैं। इधर से ब्लॉक होते हैं क्या कमेंट? एक अनुभव है, देख, हाँ उसका अनुभव खराब करो थोड़ा, सोशल एंजाइटी वाला हटा उसको, बड़ा बड़ा सा है, ऊपर देखो थोड़ा ऊपर, ऊपर है, बड़े बड़े मैसेज कर रहा वो, दिल तोड़ने वाले, टूटे दिल नहीं। हाँ ये रहा देख, ये है क्या, हटाओ इसको, हाँ हटाओ, वो बड़े बड़े मैसेज करा, हाँ वही है, हटाओ उसको। और कोई ऐसा दिखे ना वाहियात बात करता हुआ, हटाओ उसको, बार बार कॉपी पेस्ट कर रहा हूं। यहां पे रात भर खड़े हैं, ठीक है, मेहनत कर रहे हैं, कभी कभी तो ऐसा लगता किन गधों के लिए मेहनत कर रहे हैं।
तमीज से बैठ जाओ यहाँ पे, कोई फालतू बात नहीं करेगा। अनिल यदुवंशी कह रहा है ये चैप्टर तो डिलीटेड है, कौन से जमाने में तू? NEET कब है ये तो पता है ना तेरे को? N A two S two O three पता पड़े कोई कह देगा इस बार नहीं हो रहा NEET तो मान लेगा। ये आई टू के साथ रिएक्शन करके एन ए आई बन जाएगा। अब सुनो, अगर इस आई टू को मैं आई माइनस में कन्वर्ट कर दूं तो मैंने क्या किया कि इसके अंदर हाइपो मिला दिया। ये हाइपो अंदर गया, अंदर गया, अंदर गया और बोला I three minus, और I three minus का पोस्टमार्टम किया, ओहो आई टू यहां बैठे हो, और आई टू को खींच ले आया। और जब आई टू को खींच के लाया तो इसने क्या कर दिया, एन ए आई, और साथ में बन गया N S two S four O six. अब जब सारा आई टू कन्वर्ट हो गया आई माइनस में तो उसको बॉर्नविटा तो खत्म। भाई किसकी वजह से कलर बना था? आई टू और आई माइनस की मिक्स मिलने की वजह से बना था आई टू और आई माइनस। हम तो आई टू को खा गए, तो अब I three minus बनेगा ही नहीं, I three minus बना ही नहीं तो ब्राउन कलर रहा ही नहीं, ब्राउन कलर रहा ही नहीं तो अब बॉर्नविटा तो गायब, अब दूध हो गया फिर से सफेद। तो इसलिए ये कलरलेस हो जाता है। ये क्या हो जाता है? वापस कलरलेस हो जाता है। ये कलरलेस हो गया, याद रहेगा। हाइपो क्या है? सोडियम थायोसल्फेट, ठीक है। S two O three two minus अभी पढ़ रहे थे ना, थायोसल्फेट आयन, उसके आगे सोडियम लगा दे, सोडियम थायोसल्फेट है। S two O three two minus तो पढ़ा, अभी कॉम्प्लेक्स बना रहा था वहां बैठ बैठ के, वही तो है ये हाइपो। इस बार टू माइनस हटा के दो सोडियम लगा दिए तो नाराज हो गए हैं। ले भाई, अब बच रहा है हमारे पास आखिरी टेस्ट, क्लास बी का एक ही एनायन हमारे सिलेबस में है और वो भी हमारे पास कौन सा है? Sulphate. Sub group one of class B do not give volatile products with acids. Obvious सी बात है, बी वाले वोलेटाइल एसिड जो हैं वो नहीं देते हैं, बी वाले वोलेटाइल एसिड वोलेटाइल प्रोडक्ट्स नहीं देते हैं, ठीक है। देखो आराम से पढ़ो, बारह बजे तक हम खत्म कर सकते हैं, लेकिन अगर तुमने बार बार डिस्टर्ब किया तो ये और लेट हो जाएगा। और मुझे पढ़ाने में कभी कोई दिक्कत नहीं होती, मैं तो सुबह पांच बजे तक भी पढ़ा सकता हूं, ठीक है ना। चाहे मेरा सर दुख रहा हो, कुछ भी हो रहा, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। तुम पढ़ने से थक सकते हो, मैं पढ़ाने से नहीं थक सकता, ये ध्यान रखना।
लेकिन आराम से जवाब फटाफट फटाफट जवाब देते जाओ, सब हो जाएगा। ये देखो, तो हम इसके पीपीटी टेस्ट ही करते हैं और कोई टेस्ट ही नहीं होता है इनका। तो सीधा सल्फेट ले लो, बेरियम क्लोराइड मिला दो, बेरियम सल्फेट का व्हाइट पीपीटी आ गया, आ गया सर। अब इस बेरियम सल्फेट के साथ हमें कंफर्मेशन करना है तो हम तीन तरीके से कर सकते हैं। इसके तीन टुकड़े कर देंगे। इसके क्या कर देंगे, प्रेसिपिटेट ले लिया, प्रेसिपिटेट को साइड में कर लिया। अब उस प्रेसिपिटेट को <clears throat> छान लेंगे, प्रेसिपिटेट साइड में हो गया। अब उस टेस्ट ट्यूब में, एक टेस्ट ट्यूब में थोड़ा प्रेसिपिटेट, दूसरी में थोड़ा, तीसरी में थोड़ा, एक में डाला डाइल्यूट एचसीएल तो बन गया क्या, डाइल्यूट एचसीएल डाला तो क्या बनेगा बताओ? डाइल्यूट एचसीएल में सोल्यूबल हो जाना चाहिए, इनसॉल्यूबल क्यों लिखा है? है ये तो गड़बड़ है। डाइल्यूट एचसीएल में तो सॉल्यूबल हो जाएगा ना। अच्छा BaSO4 है, सॉरी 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 सॉरी, ये नहीं होता है, भूल गया था मैं। हाँ BaSO4 और HgS ये डाइल्यूट HCl में सॉल्यूबल नहीं होते और HNO3 में भी नहीं होते, ठीक है। तो ये पता होगा, मैंने पहले बता रखा है। एक्वारेजिया ले लूं, घुल जाएगा BaSO4। हाँ अरे वो याद आ गया, मैं भूल जाता हूं भाई। एक्वारेजिया होता है HCl3 और HNO3 1 का मिक्सचर, दोनों का मिक्सचर, दोनों को सेपरेटली लोगे नहीं होगा, लेकिन अगर कंसंट्रेट HCl और कंसंट्रेट HNO3 लोगे घुल जाएगा। दूसरा टेस्ट, तुम लेड नाइट्रेट ले लो, फिर PbSO4 का व्हाइट पीपीटी बन गया, ये भी व्हाइट, ये भी व्हाइट। PbSO4 NaOH में पहले प्रेसिपिटेट बनेगा, लेकिन एक्सेस NaOH लोगे तो कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। ये दोनों चीजें हम कर चुके हैं, एक ही बात है। और अगर HCl ले लोगे तो, चलो ये तुम बताओगे, अगर यहां पे HCl ले लोगे तो आप बताओ क्या बनेगा? नहीं है इसमें, पर मैंने पूछ लिया, बता क्या करेगा, बता, बोल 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 बोल। अगर HCl ले लूं तो इनसॉल्यूबल, पूछ क्यों? क्योंकि PbCl2 बनेगा और PbCl2 का व्हाइट पीपीटी होता है। ओके, वाह, बस इतने जवाब अगर मुझे मिल रहे हैं ना तो मजे ही आ गए फिर पढ़ाने में तो। चलो भाई, तो हमारे एनायन हो गए खत्म। अब हम बढ़ते हैं कैटायन की तरफ। अब थोड़ी स्पीड पकड़ेंगे क्योंकि कैटायन में तो सारी चीजें, जैसे शुरुआत के जो ये ड्राई टेस्ट होते हैं ना, ड्राई टेस्ट, ड्राई टेस्ट का मतलब है बेटा कि हमको सूखा सूखा टेस्ट करना है, और वेट टेस्ट का मतलब है कि हमको गिला गिला टेस्ट करना है। तो वहां पे मैं बताऊंगा कि पहले ओरिजिनल सॉल्यूशन बनाया जाता है जिसको कहते हैं OS। क्या कहते हैं बेटा? Original solution OS। हमारे सिलेबस में कौन कौन से कैटायंस हैं वो देख लो एक बार। Magnesium, calcium, barium, aluminium, lead, iron, मतलब फेरिक, आयरन में भी फेरिक बोलो क्योंकि प्लस तीन है, फेरिक, क्यूप्रिक है ना, Ni2 plus, Zn2 plus and ammonium.
देख लो एक बार अच्छे से, ये हमारे सिलेबस में है। होने को कैटायंस और भी होते हैं बट ये हमारे सिलेबस में है, हमको इनके टेस्ट देखने ही है। पहले बात करेंगे हम ड्राई टेस्ट की। ड्राई टेस्ट में एक होता है फ्लेम टेस्ट, एक होता है बोरेक्स बीड टेस्ट, एक फॉस्फेट बीड टेस्ट और एक चारकोल कैविटी टेस्ट। फ्लेम सब में यूज होती है, लेकिन फ्लेम टेस्ट नाम सिर्फ फ्लेम टेस्ट को अलग से दे दिया गया है। इसका मतलब ये नहीं है कि नीचे जो तीन लिखे हुए हैं उसमें कोई फ्लेम यूज नहीं होगी, फ्लेम तीनों में यूज होगी, मतलब सॉरी फ्लेम तो चारों में ही यूज होगी, लेकिन, लेकिन उसमें क्या है कि डायरेक्ट फ्लेम में ही हीट किया जाता है, तो एक स्पेसिफिक नाम उसी के लिए रख दिया फ्लेम टेस्ट। बच्चों को ये डाउट होता है कि यार फ्लेम टेस्ट तो वही पहला वाला ही है क्या फ्लेम टेस्ट? नहीं, कैटेगरी तो बाकी तीन की भी फ्लेम वाली ही है, मतलब फ्लेम का यूज तो चारों में होगा, फ्लेम का यूज तो चारों में होगा। Borax bead test, phosphate bead test, ये दोनों ऑलमोस्ट सेम चलते हैं, कलर्स इनके सेम रहेंगे और चारकोल कैविटी के कलर्स जो हैं वो आगे आ जाएंगे। आपको कलर्स याद करने ही पड़ेंगे। एक बार अच्छे से कैटायंस देख लो भैया, एक बार शुरू करते हैं। फ्लेम जानते हैं, थोड़ी बहुत फ्लेम को जान लेते हैं कि फ्लेम होता क्या है। तो लेबोरेटरी के अंदर आपने एक ऐसा वो बंसन बर्नर देखा होगा, देखा है ऐसा एक पाइप सा होता है जिसमें गैस पाइप, गैस सिलेंडर से कनेक्टेड होता है वो एक साथ पूरी लेबोरेटरी में, है ना, और बहुत तेज आवाज आती है उसकी, फुर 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 फुर, और वो बहुत तेज ब्लू कलर की फ्लेम में जलता है, इस तरह से देखा होगा आपने। <clears throat> आपको उसमें दो तरह की फ्लेम दिखेगी कलर वाइज। फ्लेम तो वो एक ही है बट उसमें दो सेपरेट कलर आपको नजर आते हैं। नहीं आते हैं तो आप व्हाइट बैकग्राउंड के पीछे कभी देखना, वो नजर आते हैं। व्हाइट बैकग्राउंड पीछे रखो और देखो आते हैं। जहां पर ये दोनों मिक्स हो रही है, जैसे ये रहा, अब इसके अंदर दो फ्लेम होती है, एक फ्लेम बाहर वाली, एक फ्लेम अंदर वाली। ये अंदर वाली फ्लेम है बेटा, ठीक है, ये अंदर वाली फ्लेम है और ये बाहर वाली फ्लेम है। अंदर वाली फ्लेम और बाहर वाली फ्लेम का जो ये पॉइंट होता है, ये सबसे गर्म पॉइंट होता है, इसलिए इसको बोलते हैं फ्यूजन जोन। ये लिखा हुआ है देखो, फ्यूजन जोन, हॉटेस्ट पार्ट होता है ये, जब भी ये दो फ्लेम के बीच में। और अगर कूलेस्ट पार्ट की बात करो, सबसे ठंडे, तो जहां से फ्लेम स्टार्ट हो रही है आपकी, उस, ये तो आपका बर्नर हो गया, बर्नर में जहां से फ्लेम स्टार्ट हो रही है, कई बार अगर आप बहुत तेज स्पीड से कभी फ्लेम को चलाते हो ना, कभी उस बर्नर को चलाया हो और बहुत तेज स्पीड से चलाया हो बहुत अच्छे से, तो आप देखोगे कि आपको तो ऐसा लगेगा कि वो फ्लेम वहां से तैर रही है, आपको लगेगा कि ये कनेक्टेड ही नहीं है इससे, आपको ऐसा फील होगा। कभी महसूस किया हो, मैं भी, है ना, कभी किया हो कि आप अगर उसको चलाते हो तो आपको लगता है कि अरे यार ये फ्लेम कनेक्टेड ही नहीं है, एक ओवल शेप का एक ब्लैक कलर का गैप नजर आता है वहां पे आपको।
देखा है? देखा है? आपको लगता है कि तैर रही है ये बेसिकली, कह रहे यार ये पूरी तरह से कनेक्टेड नहीं है, एक ओवल शेप का एक गैप है वहां पे, है ना? देखा होगा इस तरह का कोई ऐसे करके ऐसे करके एक गैप नजर आता है, आता है। अब गैप नजर आने का मतलब ही यही है कि वो जो खाली जगह है ना, जो हमें लगता है कि कनेक्टेड नहीं है, वो जगह सबसे कूलेस्ट पार्ट हो गया। ऑब्वियस सी बात है, वो कनेक्टेड नहीं है, वहां पे खाली है, तो आप वहां पे हाथ लगाओगे तो इतना ज्यादा जल्दी नहीं जलेगा। इसी कारण से जब कोई मोमबत्ती जल रही हो तो मोमबत्ती के ऊपर के हिस्से से पकड़ के कभी भी नहीं बुझा सकते, लेकिन मोमबत्ती को कभी हाथ से बुझाना हो ना तो मोमबत्ती के पास जाके वो जहां से फ्लेम शुरू हो रही है नीचे, वहां से जाके पकड़ लेना, कुछ नहीं होगा, बंद हो जाएगी वो। ठीक है भाई, चलो एनीवेज, <clears throat> अब वो जब से कूलेस्ट पार्ट है तो ऑब्वियस सी बात है वो क्या होगा, लो टेम्परेचर जोन होगा। फिर आता है कि एक ये ऊपर वाली फ्लेम और एक ये नीचे वाली फ्लेम। नीचे वाली फ्लेम होती है रिड्यूसिंग फ्लेम, नीचे वाली फ्लेम क्या होती है बेटा, रिड्यूसिंग फ्लेम। ये नीचे वाली फ्लेम रिड्यूसिंग फ्लेम है और ये ऊपर वाली फ्लेम ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम है। मतलब हमको ऑक्सीडाइज करना है तो ऊपर वाली फ्लेम में जलाओ, वो ऑक्सीडाइज रखेगी। नीचे वाली फ्लेम में कार्बन का कंटेंट ज्यादा होता है, नीचे वाली फ्लेम हवा के संपर्क में कम है, ऊपर आते आते ये एयर के साथ अच्छा खासा संपर्क बना चुकी है, तो कार्बन अच्छे खासे से जलने लग गया, तो वो तो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम है। और ये नीचे वाली जो फ्लेम है, अंदर की जो फ्लेम आपको दिख रही है, अंदर की तरफ ये जो फ्लेम दिख रही है, ये रिड्यूसिंग फ्लेम है। तो दो तरह की फ्लेम हो गई, रिड्यूसिंग एंड ऑक्सीडाइजिंग। जो रिड्यूसिंग है उसे ल्यूमिनस फ्लेम भी कहा जाता है और जो ऑक्सीडाइजिंग है उसे नॉन ल्यूमिनस फ्लेम भी कहा जाता है। याद रखना बेटा, रिड्यूसिंग ल्यूमिनस फ्लेम है और ऑक्सीडाइजिंग नॉन ल्यूमिनस फ्लेम है। ठीक है भाई, आ जाओ। अब हम जो भी ये फ्लेम टेस्ट हो गया, ये जो मैंने अभी ड्राई टेस्ट करवाए हैं, इन ड्राई टेस्ट में तीन तरह के टेस्ट में हमें क्या जरूरत पड़ती है, एक प्लेटिनम वायर की जरूरत पड़ती है और उस प्लेटिनम वायर का एक लूप बनाया जाता है इस तरह से गोल गोल घुमा के प्रॉपर बन जाए। उसके लिए हम क्या करते हैं, पेंसिल या पेन को यूज करके उसको वायर को गोल घुमा देते हैं, तो ऐसा एक लूप बन जाता है, एक सर्कल। और उस सर्कल को क्या करना है, जो भी तुम्हारा salt का जो पेस्ट है, जो भी तुम्हारे salt का पेस्ट है, उसमें डिप करना है उस लूप को और फिर उसे फ्लेम में गर्म करना है। ठीक है, तो जैसे डायरेक्ट फ्लेम टेस्ट कर रहे हो तो उस फ्लेम टेस्ट के लिए तो यही सिंपल है, यहां salt होगा, यहां तुम लूप में उस लूप को उसमें डिप करोगे और फिर उसको गर्म करोगे तो तुम्हें कलर दिखाई देगा, फ्लेम अपना कलर चेंज कर लेगी। और जब फ्लेम अपना कलर चेंज करेगी तो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स दिखाई देंगे, और वो कलर कौन कौन से होते हैं, तो फ्लेम टेस्ट है। Generally for S block salts होता है, जनरली किसके लिए होता है ये? एस ब्लॉक salt के लिए होता है। हमारे सिलेबस में कैल्शियम है और बेरियम है, इसीलिए मुझे लगता है कि अगर कलर पूछा भी तो सिर्फ कैल्शियम और बेरियम का पूछेगा, हालांकि मैंने सारे बता दिए हैं, crimson red, golden yellow, violet, red violet, blue. Beryllium और मैग्नीशियम फ्लेम टेस्ट नहीं देते, उनकी आयोनाइजेशन एनर्जी हाई होती है, इस वजह से उनके अंदर क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो एक्साइट होकर एनर्जी एब्जॉर्ब कर कर वापस नीचे नहीं आता, energy absorption emission absorption emission का स्पेक्ट्रम डेवलप नहीं होता। इन बाकियों में जो भी कलर आ रहा है वो किस वजह से आ रहा है, क्योंकि जब तुम फ्लेम में ले जाते हो तो इलेक्ट्रॉन क्या करता है, एक्साइट होकर हायर एनर्जी लेवल पे जाता है, फिर नीचे आता है, जाता है, नीचे आता है, जाता है, नीचे आता है, उस वजह से तुम्हें ये अलग अलग कलर दिखाई दे रहे हैं। अब याद रखने का तरीका है, बेरिलियम मैग्नीशियम नहीं देते हैं, दैट्स इट। बाकियों के कलर आपको जब आपके चैप्टर में एस ब्लॉक हुआ करता था तब भी याद हुए थे, अभी भी याद होने चाहिए। याद रखिएगा बेटा, ये तो तुम अपनी आंखों से देख रहे हो जो कलर है, लेकिन कई बार होता है कि लेबोरेटरी के अंदर चीज को कंफर्म करना होता है तो एक ब्लू कलर का ग्लास वहां रखा होता है, नीले रंग का एक ग्लास होता है, बेसिकली वो कोबाल्ट का ग्लास होता है, नीले रंग का ग्लास होता है, नीले रंग का ब्लू कलर का एक ग्लास होता है। तो जो तुम्हें अपनी आंखों से ब्रिक रेड दिख रहा है, फिर अगर तुम उसको ग्लास से देखोगे, उस ग्लास से देखोगे तो वो ब्रिक रेड ग्रीन में बदल जाएगा, ब्लू में, ब्लू ग्लास से देखोगे तो ग्रीन दिखेगा। इसी ब्लू, इसी क्रिम्सन रेड को ब्लू ग्लास से देखोगे तो पर्पल दिखेगा, और इसी एप्पल ग्रीन को ब्लू ग्लास से देख, ब्लू, ब्लू ग्लास से देखोगे तो ब्लूइश ग्रीन कलर का आपको नजर आएगा। कलर आपको याद करने पड़ेंगे। मैं फिर कह रहा हूं, सारे हो जाएं बेस्ट हैं, लेकिन स्टार मार्क तो मस्ट है, क्योंकि सिलेबस के कैटायन का ही पूछेगा वो, और सिलेबस में सिर्फ कैल्शियम और बेरियम है, तो ध्यान रखने का कि सारे नहीं होते हैं, किसी ट्रिक से आप कर लो, कर लीजिएगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। नहीं होते हैं तो दो तो जरूर याद रख के जाना बेटा। फिर आता है बोरेक्स बीड टेस्ट। अब बोरेक्स बीड टेस्ट जो है वो क्या है, ट्रांजिशन मेटल्स के लिए होता है। तो बताओ क्या ये जिंक देगा क्या? क्या जिंक देगा क्या? जिंक, जिंक देगा क्या? नहीं देगा। क्यों? क्योंकि वो डी टेन है। जो भी ट्रांजिशन मेटल्स हैं वही देंगे, ठीक है, तो डी टेन वाला नहीं देगा। हाँ यार राजकुमार जी, यो काम था ना, बढ़िया करियो, चाय पिला दी। तो अब है कुछ नहीं, ये बोरेक्स होता है बेटा, उसको हीट करो। जब हीट करते हो तो पहले तो डिहाइड्रेट होता है, यानी कि ये जो 10 के 10 एच टू ओ है, फॉर्मूला देख लेना, N A two B four O seven dot ten H two O, ये 10 के 10 एच टू ओ गायब होते हैं और सिर्फ एनहाइड्रस बोरेक्स बचता है।
उस एनहाइड्रस बोरेक्स को और ज्यादा गर्म करते जाओ। अच्छा, ये बोरेक्स को कहाँ लेना है? उसी प्लेटिनम के लूप में। फ्लेम टेस्ट तो हो गया, मैंने कहा सारे टेस्ट में प्लेटिनम के लूप की जरूरत पड़ेगी पड़ेगी। तो अब हमको बोरेक्स के अंदर, बोरेक्स के पेस्ट के अंदर उसको डिप करना है और हीट करते रहना है। लगातार जब आप हीट करते जाते हो तो आप देखते हो कि उस लूप के अंदर, उस सर्कल के अंदर एक ट्रांसपेरेंट झिल्ली नजर आने लगी है, और उस ट्रांसपेरेंट झिल्ली को बोला जाता है ट्रांसपेरेंट ग्लासी बीड। क्या होता है वो? मोती जैसा सा बन जाता है बीच में, और वो होता है NaBO2 plus B2O3, sodium metaborate plus boric oxide. अब आप उस पर कोई भी सैंपल डालो और हीट करो। अभी तक तो आपने सिर्फ बोरेक्स बोरेक्स का काम किया है। अब आपके पास जो salt का सैंपल है ना, वो उस बीड पे डालो और देखो कि आपको कलर्ड मेटाबोरेट्स नजर आएंगे, जैसे कोबाल्ट का कलर होता है ब्लू कलर का। अब मुद्दे की बात यह है कि कलर याद करने पड़ेंगे। तरीका तो ठीक है, सबको पता है, तरीका तो यही होता है कि प्लेटिनम लूप बोरेक्स में डाला, हीट किया, पहले तो एक ट्रांसपेरेंट मोती बना जिसका फॉर्मूला अच्छे से याद कर लेना, NaBO2 plus B2O3 होता है। वो फॉर्मूला भी पूछेगा, वो नाम भी पूछेगा। प्लस salt का सैंपल डाल दो, salt का सैंपल डाल दिया तो अब salt में जो भी जो भी ट्रांजिशन मेटल होगा salt में, उसका जो भी कलर होगा, जैसे कोबाल्ट प्लस टू का कलर ब्लू है तो वो कलर ब्लू, अब वही मोती जो ट्रांसपेरेंट मोती है वो आपका ब्लू कलर का मोती बन गया, सिंपल। ठीक है भाई। अब तुम हो जाओगे नाराज। देखो <laughs> नाराज नहीं होना है ना। ये नॉन ल्यूमिनस फ्लेम है, ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम, और ये ल्यूमिनस फ्लेम है मतलब रिड्यूसिंग फ्लेम। देखते जाना बेटा, देखते जाना फटाफट। इसको thank you बोलो कोबाल्ट प्लस टू को, सिलेबस में नहीं है लेकिन फिर भी thank you बोलो। सर ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सी चीज है? तो मैं बोलूंगा देख, ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग दोनों इंपॉर्टेंट है कलर तो, कि तुम बाहर वाली फ्लेम में हीट कर रहे हो, वो जो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम थी ऊपर वाली उसमें हीट कर रहे हो, या जो अंदर वाली फ्लेम थी छोटी वाली उसमें हीट कर रहे हो, ये दोनों फ्लेम अलग अलग है। कहां ले जाके तुम उसको हीट कर रहे हो उस हिसाब से तुम्हें कलर दिखाई देगा। अब सुनना, मैं इसको अभी बैठे का बैठा याद करवा दूंगा, बस अभी का भी याद करवा दूंगा, फिर तो खुश हो। और वैसे भी हमारे सिलेबस में ये तीन है, बात खत्म हो गई, आएगा तो उनका आएगा। अब सुनो, लेकिन जो बाकी बचे हुए हैं वो तो बहुत आसान है बेचारे, वो कुछ करते ही नहीं है। जैसे अब तुम कह रहे हो कि सर इंपॉर्टेंट क्या है, तो मैं बोलूंगा कि दोनों सेगमेंट में जो कोल्ड वाला पार्ट है ना वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
हॉट वाला जनरली नहीं पूछा जाता, लेकिन दोनों में जो कोल्ड वाला पार्ट है ना वो थोड़ा ध्यान रखना। कोल्ड का मतलब यही है कि जब तुमने ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में गर्म किया और फिर उसको तुमने छोड़ दिया तो वो ठंडा होके कौन सा कलर दिखा रहा है। और ये जो हॉट वाला पार्ट है इसका मतलब है जब तुम हीट कर रहे हो, ड्यूरिंग हीटिंग कौन सा कलर दिखा रहा है, बाद में उसको हटा के देख रहे हो वो कोल्ड वाला पार्ट हो गया। तो आ जाओ, इन दोनों को थैंक यू बोलो, क्योंकि हमें पहले से पता है कि कोबाल्ट प्लस टू ब्लू होता है और क्रोमियम प्लस तीन ग्रीन होता है, कई बार ये चेक चुका है। और इनको बहुत अच्छे से थैंक यू बोल दो कि भले ही ये हमारे सिलेबस में नहीं है, होते तो हमें और अच्छा लगता, क्योंकि इनके कलर्स बदलते ही नहीं है, कहीं पे भी गर्म कर लो, blue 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 green green green, okay. लेकिन हमारा सिलेबस यहां कॉपर प्लस टू से शुरू हुआ, ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में ये ब्लू है, ठीक है, ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में ये ब्लू है, फिर ये ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में जब तुम गर्म कर रहे होते हो तो ग्रीन दिख रहा होता है, और ठंडे में ये ब्लू होता है, रिड्यूसिंग के ठंडे में ये रेड है, और फिर ये कलरलेस होता है। याद करने का तरीका है, याद करने का तरीका मैंने बैच में पढ़ाते हुए कुछ सोचा तो था, हाँ हाँ, कॉपर गाट कॉपर है ना, गाट कॉपर ऐसे समझ लो, कॉपर गाट कॉपर, मुंबई के पास जगह है, गाट कॉपर की जो गाट कॉपर वाली जो रोड है, घाट कॉपर बीजी रोड है ना, रेड से याद कर लेना। और तुम्हें कुछ अच्छा सा सूझ रहा हो तो मुझे भी बता दो, मुझे नहीं सूझती ऐसी चीजें। ये घाट कॉपर बीजी रोड याद हो जाएगा, बीजी रोड। और ये तो कलरलेस है, इसको तो वैसे भी नहीं पूछते, पर पूछ भी ले तो कलरलेस। ये याद कर लेना कॉपर का कलर। वापिस बोलो, Ghatkopar, Ghatkopar BG road, BGR, Ghatkopar BGR, ठीक है, मुंबई में ही है, हाँ जो भी है मुझे थोड़ी पता, ठीक है, घाट कॉपर बीजी रोड, ठीक है, याद हो जाएगा। Fe three plus, Fe three plus oxidising, Fe three plus का कलर तुम्हें पता है पहले से येलो होता है, जब तुम गर्म में देखोगे तो वो येलोइश ब्राउन थोड़ा डार्क दिखेगा, तो तुम इसको येलो येलो भी मान लो चलेगा, क्योंकि ये तो पूछा जाता नहीं है। तो आयरन का कलर तो तुम्हें प्लस तीन का कलर शुरू से याद है कि येलो होता है, और जब रिड्यूसिंग होगा तो आयरन रिड्यूस होकर प्लस टू में आ जाएगा। यहां पर भी कॉपर जो है ना वो जीरो में आ चुका है, इसीलिए ये लाल है, रिड्यूस हो चुका है कॉपर। यहां कॉपर प्लस टू में है तब तक ब्लू है, यहां रिड्यूसिंग फ्लेम में रिड्यूस हो गया इसलिए लाल है।
और यहाँ पे भी ऑक्सीडाइजिंग है तब तक वो प्लस तीन है और प्लस तीन है तब तक वो येलो है, और इसको भी तुम तो yellow brown yellow brown yellow yellow ही समझ लो, ठीक है। और यहाँ पे जो है ग्रीन हो गया क्योंकि अब आयरन प्लस टू में आ गया। तो इधर से इसको याद करने का सिंपल सा तरीका, ऑक्सीडाइजिंग मतलब प्लस तीन में है, येलो येलो, आगे ब्राउन समझ लेना, कह रहे कि गर्म कर रहे हैं तो ब्राउन है, रिड्यूसिंग ग्रीन ग्रीन, ये भी याद हो गया, दो याद करवा दिए मैंने। यहां देखो, यहां देखो, ये है एन आई टू प्लस, ठीक है, है ना, निकले रवि, निकले रवि, ये क्या था, निकले रवि, है ना, निकले रवि गिरे गिरे, ठीक है, ग्रे होता है तो देसी भाषा में गिरे गिरे बोलना है, लिख लो, मेन एग्जाम में तो यही याद रहेगा। निकले रवि, आर वी आर वी, निकले रवि गिरे गिरे, है ना, निकले रवि गिरे गिरे, भाई याद कर लो, निकले रवि गिरे गिरे, निकले रवि गिरे गिरे, याद हो जाएगा, ठीक है। और अब ये हमारे सिलेबस में नहीं है, है ना, M N two plus, light violet, light violet, colourless, colourless, ये बेचारा सीधा भी है, जो हमारे सिलेबस में नहीं वो सीधे हैं, वो ज्यादा नाटक नहीं कर रहे हैं, ऊपर वाले दो सीधे हैं, नीचे वाला सीधा है, light violet, light violet, colourless, colourless, ठीक है भाई। तो इसका तो एक ही याद रखना है, लाइट वॉयलेट और कलरलेस, बाकी दोनों में तो सेम है, हॉट हॉट और उसमें कोई दिक्कत वाली बात। ये सेम कलर अभी आगे जो एक बोरेक्स बीड की जगह फॉस्फेट बीड टेस्ट आएगा उसमें भी सेम ही चलेंगे, ठीक है। तो सेम कलर चलने वाले हैं आगे, ये लो फॉस्फेट बीड टेस्ट, जिसको बोलते हैं माइक्रोकॉस्मिक सॉल्ट। क्या बोलते हैं बेटा इसको? Microcosmic salt. Microcosmic salt होता है बेटा क्या? सोडियम अमोनियम हाइड्रोजन फॉस्फेट। ये हाइड्रोजन फॉस्फेट क्यों बोल रहे हो? क्योंकि एच थ्री पी ओ फोर के पास तीन हाइड्रोजन है देने को, इसमें से इसने दो दे दिए, एक जगह लग गया सोडियम, एक जगह लग गया अमोनियम, दो जगह से सोडियम अमोनियम लग गए। अब एक जो बचा है वो भी एसिडिक है, और एसिडिक हाइड्रोजन का नाम बोला जाता है, तो नाम होगा सोडियम अमोनियम हाइड्रोजन फॉस्फेट। वापस बोलो क्या? Sodium ammonium, sodium ammonium hydrogen phosphate dot four H two O.
ठीक है, sodium ammonium hydrogen phosphate dot four H two O. अगर ये फोर एच टू ओ याद नहीं रहे कि चार कैसे आया तो इस फॉर्मूले में चार के अलावा कुछ है ही नहीं। N H four H P O four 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 याद रहेगा, इसलिए फोर के अलावा यहां पे कुछ भी नहीं है। तो sodium ammonium phosphate, sodium ammonium hydrogen phosphate dot four H two O, ये माइक्रोकॉस्मिक salt होता है। इसको भी जैसे वो बोरेक्स होता है वैसे होता है, इसको भी हीट करो ये भी टूटेगा। वहां NaBO2 था, यहां NaPO3 होगा। बस फर्क इतना है कि इसके साथ बाकी जो दोनों निकलते हैं टूट कर वो तो गैस है, वो तो उड़ जाती है। NH3 उड़ गई, H2O vapour की फॉर्म में उड़ गया। ये सिर्फ बचता है सोडियम मेटाफॉस्फेट। क्या नाम होता है बेटा इसका? सोडियम मेटाफॉस्फेट। ये भी एक बीड होती है जैसी वो बनी थी। वहां पर बीड के फॉर्मूले में दो चीजें हैं, NaBO2 plus B2O3, sodium metaborate plus boric anhydride या boric oxide. Colours are same as borax test. तो जैसे CuO ले लिया, मतलब यहां salt मिला दो, इसके बाद इसमें salt देना, और आपने साथ में सो, ये सोडियम मेटाफॉस्फेट लिया तो ये ब्लू कलर का बीड बन जाएगा। तो जैसे कलर कॉपर वहां दे रहा है यहां पे भी देगा। वहां कलर्ड मेटाबोरेट्स बनते थे, यहां कलर्ड जो है फॉस्फेट बनेंगे। यहां क्या बनेंगे? कलर्ड मेटाफॉस्फेट बनेंगे। बनेंगे वही सर, कलर कलर सेम रहेगा, बिल्कुल सेम, वो वाली टेबल ऐसी की ऐसी। अब आता है चारकोल कैविटी टेस्ट। ऐसा लैब के अंदर एक चारकोल का टुकड़ा होता है। चारकोल मतलब कोयला, ज्यादा सीरियसली नहीं लेना है। कोयले का एक मतलब ऐसे, मतलब क्या बोलते हैं उसको, एक आ, मतलब टुकड़ा सा होता है, बढ़िया सा है ना, है तो वो कोयला ही, पर उसको बढ़िया शेप में दिया होता है। तो सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, छेद करना है। छेद करने में तुम माहिर हो तो तुमको क्या करना है, इसमें एक कैविटी बनानी है। उस छेद को क्या बोलते हैं बेटा, कैविटी। उस छेद में क्या बोलते हैं, कैविटी बोलते हैं। तो कैविटी बना लो एक, क्या बनाना है, कैविटी। जब कैविटी बनाओगे तो उस कैविटी में तुमको मसाला डालना है। ये कैविटी बना ली, ये कैविटी बना ली ऐसे, यहां पे एक छेद बना दिया, ठीक है, बना दिया छेद। इस छेद में तुमको salt डालना है। छेद इसलिए बनाया क्योंकि उस कैविटी में कुछ डालना है। कैविटी में क्या डालोगे, salt डालोगे। डालोगे salt, डाल दो।
और salt डाल के हीट करना है, फ्लेम के पास ले जाना है, ठीक है, फ्लेम के पास ले जाना है। अब फ्लेम तो ऊपर उठ रही होगी, फ्लेम तो ऊपर उठ रही होगी, तुम इसको ले जाके गर्म कैसे करोगे? छेद में salt पड़ा है और तुम्हें फ्लेम salt तक पहुंचानी है, कैसे करोगे? तो इसको जाके फ्लेम पे उल्टा करोगे तो माल गिर जाएगा। भाई माल तो अंदर पड़ा है, माल तो इसमें पड़ा है, अगर तुम इसको ले जाके फ्लेम पे उल्टा कर दोगे तो माल नीचे गिर जाएगा। इसीलिए हमको चाहिए एक भूंगली। भूंगली क्या होता है? फूंकनी। फूंकनी होती है फूंक देने की, तो हमें फूंक देना है। ये देखो ये भाई साहब फूंक दे रहे हैं, हैं? ये भाई साहब फूंक दे के कर क्या रहे हैं? इस फ्लेम को, जो कि फ्लेम ऊपर थी, इस फ्लेम को हवा देकर उस माल तक पहुंचा रहे हैं। एकदम बिल्कुल वैसे ही जैसे कोई जो अपने आ, जो आ, सोने चांदी का काम करते हैं, जो स्वर्णकार होते हैं, वो स्वर्णकार कैसे करते हैं? फूंकनी से वहां पे पाइजब पे फूंक मारते हैं ना, जोर से फुर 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 करते हैं ना, उसको शेप देते हैं, डायरेक्शन देते हैं। तो हवा से इसको माल तक पहुंचाओ, ठीक है, माल तक पहुंचाया। अब माल गर्म होएगा और माल गर्म होएगा तो कलर आएगा, बस यही तो है। ये ले क्या है, ये देख charcoal cavity test, salt plus Na2CO3। हाँ, इसमें माल में क्या साथ में क्या मिलाया जाता है भाई? उस डब, बस उस उस खड्डे में, उस कैविटी में salt और Na2CO3 मिलाया जाता है। क्यों मिलाया जाता है? क्योंकि हमें ऑक्साइड बनाना है, और ऑक्साइड कैसे बनाए? तो ऑक्साइड के लिए ऑक्सीजन चाहिए, और ऑक्सीजन किस फॉर्म में ले ली हमने? कार्बोनेट की फॉर्म में ले गए। हम कह रहे कि कार्बोनेट मिला देते हैं, और जब कार्बोनेट टूटता है तो ऑक्साइड बनता है। कार्बोनेट जब भी टूटता है तो ऑक्साइड बनता है, CO2 बनती है और H2O निकलता है। वापिस सुन, कार्बोनेट जब भी टूटता है तो CO2 बनता है और ऑक्साइड बनता है, और अगर वो बाइकार्बोनेट होता है तो H2O भी निकलती है। तो हमने यहाँ पे सोडियम कार्बोनेट यूज करके कलर्ड मेटा ऑक्साइड। अब कलर क्यों आएंगे? तो अलग अलग, अगर salt में अगर लेड हुआ, ठीक है, तो ग्रे कलर आएगा, कैडमियम हुआ तो ब्राउन आएगा, आर्सेनिक हुआ तो व्हाइट आएगा, और लहसुन जैसी खुशबू आएगी। और स्टार लग रहे हैं जिंक वाले, तो देख लेना बेटा, स्टार कलर, स्टार और ग्रे, ये लेड और जिंक के ही याद रखने हैं, ग्रे और व्हाइट ही याद रखने हैं बस, और कुछ याद नहीं रखना इसमें, ठीक है। आएगा तो वो यही आएगा, और तो क्या ही पूछेगा वो। अब आता है कि cobalt nitrate charcoal cavity test क्या है। इससे पीछे तो हमने चारकोल कैविटी टेस्ट किया। अब सुनो, if white residue is obtained in the previous test, अगर तुमको माल में फूंक देने पे सफेद कलर आ रहा है, व्हाइट प्रेसिपिटेट आ रहा है, मतलब व्हाइट रेसिड्यू बच रहा है नीचे, तो दो से तीन ड्रॉप कोबाल्ट नाइट्रेट की डाल देंगे। इसीलिए मॉडिफाई हो गया कोबाल्ट नाइट्रेट।
बाकी सब काम एज इट इज है। कोबाल्ट नाइट्रेट की एक दो बूंदे डालने पर जब तुम उस फूंकनी से हीट करोगे तो कोबाल्ट नाइट्रेट टूटेगा, और नाइट्रेट हमेशा मेटल ऑक्साइड NO2 और O2 में टूटता है, अगर वो सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम और सीजियम का नहीं है तो। वो लोफाई नाइट्रेट होते हैं। लोफाई नाइट्रेट हमेशा नाइट्राइट प्लस O2 में टूटते हैं, और उसके अलावा दुनिया का हर नाइट्रेट मेटल ऑक्साइड NO2 और O2 में ही टूटता है। तो अब हुआ क्या कि salt Na2CO3 ये तो पहले से है, तुमने क्या मिलाया, कोबाल्ट नाइट्रेट, और फिर उस फूंकनी से वापस गर्म किया। अब क्या बनेगा, मेटल ऑक्साइड तो तुम्हारे पास पहले ही बन रहा था ना, अरे भाई मेटल ऑक्साइड तो तुम्हारे पास पहले ही बन रहा था। अब इस मेटल ऑक्साइड का ही कलर अगर व्हाइट आ जाए तो हम डिसाइड कैसे करें, तो इस मेटल ऑक्साइड के साथ तुमने जानबूझ के ये बनाया। अब ये मेटल ऑक्साइड प्लस कोबाल्ट का ऑक्साइड मिल गए, क्यों? क्योंकि तुमने कोबाल्ट नाइट्रेट मिला दिया। कोबाल्ट नाइट्रेट मिलाया ही इसलिए ताकि इसका ऑक्साइड और इन दोनों की वजह से तो प्रीवियस इन दोनों ने मिलके तो पहले ही ऑक्साइड बना रखा है, तुमने वो मिलाया तो अब इसका भी ऑक्साइड आ गया। अब ये इन दोनों का ऑक्साइड, इन दोनों ने मिलके जो ऑक्साइड बनाया और इसका जो ऑक्साइड है वो मिलकर अलग-अलग कलर देते हैं। तो ये देख लो जनाबे आली, देखो सी ओ ओ ओ ओ कॉमन है, ये तो बनेगा ही, लेकिन इसका भी व्हाइट आता है, इसका भी व्हाइट आता है और इसका भी व्हाइट आता है। अगर सी ओ ओ साथ में नहीं हो तो ये तीनों व्हाइट देते हैं, लेकिन व्हाइट से हम क्या करते हैं, डिसाइड नहीं कर पाते, तो हमने इन तीनों के लिए कोबाल्ट नाइट्रेट अलग से मिलाते हैं। तो जो अगर ये सेपरेटली सिंगल इंडिविजुअल सफेद कलर देगा, ये भी सफेद कलर देगा और ये भी सफेद कलर देगा, लेकिन सफेद कलर से हमें आइडेंटिफाई नहीं हो पाता, इसलिए हमने साथ में इनके ऑक्साइड को और ऐड किया, और वो क्या है, कोबाल्ट का ऑक्साइड। अब ये दोनों मिलकर एक कलर बनाते हैं जिसको बोलते हैं ग्रीन, इन दोनों मिलकर एक कलर बनाते हैं जिसको बोलते हैं ब्लू, और अब ये दोनों मिलकर एक कलर बनाते हैं जिसको पिंक। याद करने का तरीका है, जनाबे आली मांगे, है ना, जनाबे आली मांगे ग्रीन बंगला पिंक, पिंक के आगे जो तुम्हारा मन करे लगा देना, ठीक है। जनाबे आली मांगे ग्रीन बंगला पिंक। समझदार हो तुम, सब समझदार हो, बना लिया मन में कि क्या लगाना है तुम्हें आगे। अरे होली निकल गई पर कलर नहीं जा रहे। जनाबे आली मांगे ग्रीन बंगला पिंकी।
विश्वजीत बताऊंगा तेरे को हॉरिजॉन्टल वर्टिकल है। एक कह रहा सर कितने क्वेश्चन आते हैं इस चैप्टर से? बेटा चैप्टर ही पहली बार आ रहा है neet में। कह रहे कितने चैप्टर, कितने पागल आदमी, कहां से आए हो तुम? अब आता है वेट टेस्ट। देखो असली कहानी अब शुरू होएगी, पर अच्छी बात है कि ज्यादा नहीं है, 20-25 स्लाइड है, फटाफट देखते जाओ, जो जो चीजें याद करवा रहा हूं करते जाओ। वेट टेस्ट का मतलब है कि हमको वो ड्राई टेस्ट तो हो गए केटायंस के, ये वेट टेस्ट है। वेट टेस्ट का मतलब वही जिस तरह से वहां पे एक सोडा एक्सट्रैक्ट बनाया था एनायन के लिए बनाया था, इसमें क्या होता है कि एक ओरिजिनल सॉल्यूशन बनाते हैं। यहां कोई सोडा एक्सट्रैक्ट नहीं बनाना है। यहां सबसे पहले उठाना है चूर्ण, चूर्ण को डालना है किसमें, किसमें, टेस्ट ट्यूब में, और टेस्ट ट्यूब में जाते ही सबसे पहले पानी डालो, चूर्ण मिलाया, पानी डालो, घुल गया, खुशियां मनाओ। क्यों? क्योंकि जो घुल गया वही ओरिजिनल सॉल्यूशन है। वापस सुन लेना, चूर्ण, चूर्ण में पानी, वो भी ठंडा, घुल गया, टेकन एज ओरिजिनल सॉल्यूशन, खुशियां, टाइम बच गया बहुत सारा। लेकिन पानी मिलाया नहीं घुला, मजा नहीं आ रहा, गरम करो भाई, या तो गर्म पानी मिला दो या हीट कर दो, एक ही बात है यार। पानी मिलाया नहीं घुला, हीट किया, घुल गया, खुशियां मनाओ, हो गया ओरिजिनल सॉल्यूशन। नहीं हुआ, गरम किया नहीं घुला, एचसीएल मिला दिया उसमें, घुल गया, खुशियां मनाओ, ओरिजिनल सॉल्यूशन यही है। नहीं घुला, डाइल्यूट एचसीएल मिलाया पहले, नहीं मिला, नहीं घुला, कंसंट्रेट एचसीएल मिलाया, घुल गया, खुशियां मनाओ, नहीं घुला, आगे बढ़ो, डाइल्यूट HNO3 मिलाओ, नहीं घुला, घुल गया, खुशियां मनाओ, नहीं घुला, एक्वारेजिया मिलाओ, अब कहां जाएगा, अब कहां जाएगा, अब तो घुल जाएगा, ठीक है। तो कुल मिला के वापस सुनो, ओरिजिनल सॉल्यूशन क्या है? ओरिजिनल सॉल्यूशन साम दाम दंड भेद से की गई हुई वो प्रक्रिया है जिसमें हमारा salt जो है वो घुल जाए, उसे ओरिजिनल सॉल्यूशन कहते हैं। वापस सुनो, ओरिजिनल सॉल्यूशन क्या है? साम दाम दंड भेद से की गई वो प्रक्रिया जिससे हमारा salt सॉल्युबल हो जाए, उसे कहते हैं ओरिजिनल सॉल्यूशन। तब तक नहीं रुकना है जब तक घुलेगा नहीं, छोड़ेगा नहीं। आगे से आगे पानी नहीं घुला, गर्म पानी नहीं घुला, एचसीएल नहीं घुला, कंसंट्रेट एचसीएल नहीं घुला, HNO3 नहीं घुला, एक्वारेजिया घुल गया। भाई बहुत मेहनत करवाई तूने। इनमें से अगर पहले किसी में भी घुल जाता है तो वही ओरिजिनल सॉल्यूशन है।
सर सीधा सीधा एक्वारेजिया डाल देते। तेजस शर्मा ने अपनी नाम के अनुसार तेज बुद्धि लगाई, लेकिन जो चीज पानी में घुल जाती है उसे हम क्यों एक्वारेजिया तक पहुंचाएंगे फालतू में, बाद में मीडियम वगैरह को सब कुछ को न्यूट्रलाइज करना पड़ता है। अरे बेटा वो वहां तक की तो जरूरत ही बहुत कम पड़ती है, वो तो पानी में ही घुल जाते हैं, मैक्सिमम डाइल्यूट एचसीएल तक। सर अगर मेरी गर्लफ्रेंड का ए I R one नहीं आया तो आप गए। पहली चीज, अगर वो तेरी गर्लफ्रेंड है तो ए I R one तो नहीं आ रहा उसका, ठीक है, समझ गया तू? ए I R मतलब होता है एयर, और एयर का मतलब होता है हवा। अब हवा में भले ही तू एक नंबर की रैंक मान ले, तो हवा में तो तू रख सकता है, ठीक है, बाकी तो नहीं आएगी। हाँ तेरी गर्लफ्रेंड है तो ए I R one तो नहीं आएगी भाई देख, क्योंकि जिसकी गर्लफ्रेंड पढ़ने वाली हो वो यहाँ आके ऐसे काम कर रहा है, है? भाई या तो वो तो तेरे को सिर्फ मतलब हाँ वो कुछ भी नहीं दे रही, रैंक भी नहीं दे रही ए I R one. और किसकी गर्लफ्रेंड दे रही है ए I R one? Sir ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है क्या? पूछने के लिए लेट हो गई, रजाई में मुंह डाल के सो जाओ। चलो आगे। हाँ तो क्या ओरिजिनल सॉल्यूशन बनाया कि नहीं बनाया? ऊपर लिखा हुआ है एमडीजे, जो घुल गया वही ओएस है, ठीक है। क्या याद रखोगे? जब घुल गया तो ओएस है। अब आ जाओ इधर, मजेदार बात, जिन पर रेड सर्कल बनाए हुए हैं वो हमारे सिलेबस में है, पर अफसोस मुझे क्लासिफिकेशन बताना पड़ेगा, कारण इन्होंने हर कैटेगरी में से एक उठा लिया है, मतलब एक से ज्यादा उठा लिया है, पर हर कैटेगरी में से एक एक तो उठाया ही है। तो सुन लो बेटा, कुछ नहीं है, सिंपल सा फंडा है। अगर तुमने सॉल्युबिलिटी को ध्यान से पढ़ा है तो तुम्हें अच्छी अच्छी चीजें याद हो जाएंगी। क्या ये आज होगा प्रभात है? और आज होगा प्रभात के क्या इनसॉल्युबल होते हैं? क्लोराइड्स, ठीक है। तो मुझे अगर ग्रुप फर्स्ट का प्रेसिपिटेट चाहिए तो मैं एचसीएल मिला लूंगा।
तो मैं यहाँ पे फिलहाल तुम्हें ट्रिक्स के लिए ये चीज दे रहा हूं, आगे लेके चलता हूं, वहां पे मैं सारी चीजें एक साथ बता दूंगा। आज होगा प्रभात, होगी पंजाबी कुड़ियां सीधी बिंदास, ऐसे सब टनाटन टन, ऐसे सब टन टनाटन, है ना, ये टन, ये ऐसे सब टन टनाटन। आलू फेंका करो, सभी जानते हो। एक होता है विको मंजन, ये अपने पास निको मंजन है, निको मंजन, विको नहीं है, अपनी नई कंपनी दूसरी है निको मंजन, ज्यादा आयुर्वेदिक है। ये है भारत सरकार, भारत, भारत सरकार ना मांगो कर, है ना, ना मांगो कर, कर मतलब टैक्स, भारत सरकार ना मांगो कर। और ये है लास्ट में अमोनियम, है ना। सुन लो, वापस देख लो, अच्छे से देख लो, अच्छे से देख लो। देखो कुछ कुछ चीजें अभी से याद कराऊं। इनके क्लोराइड के प्रेसिपिटेट थे तो हम इनमें क्लोराइड HCl मिलाएंगे तो प्रेसिपिटेट आएंगे। इनके क्या प्रेसिपिटेट थे? इनके होगी पंजाबी कुड़ियां सीधी बिंदास, इनके कौन से प्रेसिपिटेट थे? ये कब मोस्ट इनसॉल्युबल थे, जरा बताना, बताइए बताइए। ये ग्रुप इसी तरह से याद करने हैं सीक्वेंस में। और मैं ये और बता दूं कि जब इधर से इधर आ रहे हो तो KSP इंक्रीज हो रही है। यही कारण है कि अमोनियम सबसे लास्ट में है और अमोनियम तो सबसे ज्यादा सोल्यूबल होता है। और ये देखो लो फाई है दो दो, तो वापस देख ले, इधर से इधर आने पर KSP इंक्रीज हो रही है, किधर से किधर रे, टॉप टू बॉटम। तो इसीलिए जब टेस्ट परफॉर्म किया जाता है तो इसी सीक्वेंस में किया जाता है कि ग्रुप फर्स्ट, फिर ग्रुप सेकंड, फिर ग्रुप थर्ड, फिर ग्रुप फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ और जीरो, ऐसे सीक्वेंस में किया जाता है। क्योंकि हमको पता है ग्रुप फर्स्ट वाले सबसे पहले प्रेसिपिटेट देंगे, क्योंकि नीचे आने पर KSP बढ़ रही है तो ऊपर वालों की KSP सबसे कम हुई। हाँ, इनके सल्फाइड के पीपीटी बनते हैं तो हम H2S ऐड करेंगे तो सल्फाइड का पीपीटी आ जाएगा। इनके कौन से पीपीटी ऐड होते हैं? इनके कौन से पीपीटी? आलू फेंका करो, हाइड्रोक्साइड, मोस्ट इनसॉल्युबल हाइड्रोक्साइड, आलू फेंका करो। तो मतलब यहां हमें हाइड्रोक्साइड चाहिए, यहां हमें क्या चाहिए? हाइड्रोक्साइड चाहिए।
क्या इनके कौन से होते हैं? इनके N I C O M N Z N, ये भी सल्फाइड होते हैं। यहां फिर हम एच टू एस ऐड करेंगे लेकिन फर्क होगा, वो भी बताऊंगा क्या होगा। यहां पे, यहां पे देखो carbonate, barium carbonate, strontium carbonate, calcium carbonate, तो यहां हम अमोनियम कार्बोनेट मिलाएंगे, ठीक है। और यहां स्पेसिफिक टेस्ट जब भी आएंगे तो आ जाएंगे। अभी आओ एक बार, ये तो खाली ट्रिक के लिए था, ये है असल कंबाइन, ठीक है, ये तो ट्रिक के लिए था। ये रहा, आज होगा प्रभात रिएजेंट, ये ग्रुप रिएजेंट है। डायरेक्ट neet में सवाल अगर आया तो वो यहां इस टेबल से ही आ जाएगा, क्योंकि मुझे तो ऐसा लगता है कि वो यही पूछ लेगा कि ग्रुप थर्ड का ग्रुप रिएजेंट क्या है, और जैसे लिखे हैं वैसे ही बोलना है, ऐसे नहीं बोलना है कि ammonium hydroxide HCl, ammonium hydroxide in presence of ammonium chloride, ऐसे बोलना है, पूरा बोलना है। यानी कि ये पहले से होगा, ये मिलाना है बाद में। तो अब मतलब पहले से होने का मतलब है ammonium hydroxide in presence of ammonium chloride बोलते हो तो मुझे बताओ टेस्ट ट्यूब में पहले क्या मिलाओगे? अरे बोले, पहले क्या मिलाओगे? पहले से कौन है? अमोनियम क्लोराइड, तभी तो बोलोगे अरे भाई ये तो मेहमान है, इन प्रेजेंस ऑफ एन, हमारी प्रेजेंस में मेहमान आते हैं ना घर में, हम तो पहले से होते हैं, तो पहले ये ऐड होगा फिर वो हिलाना है और भी वो मिलाना है, ठीक है। तो अभी इनके ग्रुप रिएजेंट अच्छे से याद करो, अच्छे से इनके ग्रुप रिएजेंट याद करो। पांच मिनट दे रहा हूं, मैं भी गले को आराम देता हूं। ग्रुप रिएजेंट अच्छे से याद करो और, और सुन ले, और सुन ले, जिन पर स्टार मार्क है उनके प्रेसिपिटेट का कलर तो याद कर ले, और ज्यादा करना नहीं है। पूछ क्यों? क्योंकि ये तो तेरे को पहले से पता है, व्हाइट है सारे। अब इसके अंदर पीबीएस काला है, ये तेरे को पहले से पता है, और सीयूएस भी काला है, ये भी पता है। तो पीबीएस और सीयूएस का कलर ही तो याद रखना है, बाकी भले ही लिखना है लिख, मत लिखना है मत लिख, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर इनके कलर एल्यूमिनियम, ये जिलेटेनियस व्हाइट पीपीटी है, ये ग्रीन, ये रेड ब्राउन है और ये ग्रीन है, ये मेरे को पहले से पता है, ये देख, ठीक है। फिर जिंक का व्हाइट होगा और एनआई का ग्रीन होगा। एनआईएस अगर सॉरी सल्फाइड है तो ब्लैक होगा, सल्फाइड है तो ब्लैक होगा और जेडएनएस है तो व्हाइट होगा, ठीक है। सल्फाइड जनरली ब्लैक होते हैं, जनरली, एक इसको छोड़ दे बस, ये इधर थोड़े से येलो और ऑरेंज हैं, बाकी जनरली ब्लैक होते हैं। देख ये कार्बोनेट है, अब कार्बोनेट तो सारे व्हाइट ही हैं, पता ही है हमको कि वो भी बेरियम, स्ट्रोंशियम और कैल्शियम एक भी डी ब्लॉक का नहीं है, सारे व्हाइट होंगे, ठीक है। इनमें कोई नो कॉमन रिएजेंट होता है और उसका टेस्ट हम अलग से कर ही लेंगे। तो और यहाँ मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड अगर आएगा तो वो भी व्हाइट कलर का आएगा। तो एक बार के लिए जल्दी से फटाफट इधर देख लो, पांच मिनट दे रहा हूं मैं, उसके बाद टेस्ट शुरू होंगे गोली की तरह। ग्रुप रिएजेंट किसी से भी पूछ लूंगा, अच्छे से याद कर ले, क्योंकि ये बेसिक सा सवाल पूछ लेगा वो। अब इतने सारे टेस्ट याद करके जाओगे, ग्रुप रिएजेंट याद नहीं है, मौज करो फिर। सर कितना रह रहा है अभी? तो कैटायन तो रह ही रहे हैं बेटा, और सवाल भी रह रहे हैं, टाइम तो लगेगा अभी, नहीं हो रहा बारह बजे तो बाद में पढ़ लेना, कोई बात नहीं। अभी नींद आ रही है तो कल देख लेना बेटा, बाद में देख लेना, टू एक्स पे देख लेना। मैं तुम्हें बाध्य थोड़ी कर रहा हूँ, पर मैं तो टुकड़े में नहीं पढ़ाऊंगा ना, मैं तो आज ही पढ़ा के जाऊंगा, कोई बात नहीं, डांट थोड़ी रहा हूँ मैं। अपनी हेल्थ का तो सबसे पहले ध्यान रखना है बेटा आपको। चौधरी साहब कह रहे हैं सर खत्म करो क्लास अब। देख बेटा, बोलने का तरीका होता है, एक बच्ची ने पूछ के गई है, ढंग से पूछ के गई है, मैंने ढंग से जवाब दिया है। तू ज्यादा चौधरी नाम लगा के चौधरी मत बने आगे आके यहाँ पे, ठीक है? खत्म करो क्लास ना, ऐसे मत बोल। तुझे खत्म करना है तो तू कर ले।
चलिए हम आगे बढ़ सकते हैं, आ जाइए। एक बार और सुन लेना कि मान लो हमने सैंपल लिया, सबसे पहले हमको डाइल्यूट HCl मिलाना है। अगर डाइल्यूट HCl मिलाने पर प्रेसिपिटेट आ गया तो हमारे पास हम ये कहेंगे कि ग्रुप फर्स्ट प्रेजेंट है। बाद में उस ग्रुप फर्स्ट में से, उस ग्रुप फर्स्ट में से कौन है, सिल्वर है, मर्क्यूरिक, मर्क्यूरस है और लेड है, ये हम बाद में आगे जाकर सेपरेट कर लेंगे। मेरी बात सुन लो, मजा आ जाएगा, अब भी मजा आ जाएगा, सुन लो, मजा ही आ जाएगा। अगर तुमने डाइल्यूट HCl मिलाया, सबसे पहले SALT लिया, SALT में तुमको नहीं पता इनमें से कौन है, तुमने SALT लिया और तुमने डाइल्यूट HCl मिलाया, प्रेसिपिटेट आ गया, बहुत खुश हो और गजब, मजा ही आ गया। लेकिन क्या सिर्फ यही हो सकता है क्या? नहीं हो सकता, वो इसमें से कोई और भी मिक्स करके दे दे। तो इसीलिए जब प्रेसिपिटेट आ गया तो हम ये बोल देते हैं कि ग्रुप फर्स्ट तो प्रेजेंट है, लेकिन हमें अगले ग्रुप के टेस्ट भी करने होते हैं, क्योंकि एक के अलावा भी तो हो सकता है कैटायन उसमें मिक्स करके दे देगा, वो तुम्हारा जानी दुश्मन हुआ तो मिक्स करके दे देगा। तो हम क्या करेंगे, जब प्रेसिपिटेट आ गया तो प्रेसिपिटेट का क्या मतलब होता है, एक ऐसी चीज जो घुल नहीं रही है, जब भी प्रेसिपिटेट आता है छान लो और छान कर वो प्रेसिपिटेट साइड में कर दो, फेंकना नहीं है, साइड में कर दो, क्योंकि उसमें HgCl है या Hg2Cl2 है या PbCl2 है, ये हम बाद में कंफर्म करेंगे। छान लिया, पीपीटी साइड में कर लिया। अब पीपीटी साइड में करने के बाद हमको छानने के बाद जो फिल्ट्रेट मिलेगा, उस फिल्ट्रेट में ये भी हो सकता है, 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 अगला ग्रुप हो सकता है ना भाई, मिक्स भी कर सकता है अगला, कोई बड़ी बात थोड़ी है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम उसमें H2S पास करवाएंगे। आप बोलोगे सर डाइल्यूट HCl भी मिलाएंगे क्या? मैं बोलूंगा नहीं, क्योंकि डाइल्यूट HCl तो पहले मिला रखा है ना तुमने। अरे उस फिल्ट्रेट में डाइल्यूट HCl तो है, उस फिल्ट्रेट में तो डाइल्यूट HCl है ना, तो इसीलिए लिखा होता है H2S in presence of dilute HCl। Dilute HCl तो तूने पहले ही मिला रखा है। अब जो फिल्ट्रेट तुम्हारा, उसको क्या बोलेंगे, फिल्ट्रेट ऑफ ग्रुप फर्स्ट। वापस सुनो, तरीका बता रहा हूं, उसके बाद चीजें आसान हो जाएंगी। Filtrate of group first, group first का फिल्ट्रेट हमारे लिए काम कर जाएगा सेकंड के लिए। तो वो जो फर्स्ट में आपने पीपीटी अलग कर दिया, अब उसका फिल्ट्रेट लेके आओ, उस फिल्ट्रेट में H2S पास करवा दो। क्यों? क्योंकि डाइल्यूट HCl तो पहले से मिला हुआ है उस फिल्ट्रेट में। अगर H2S पास करवाया और कोई प्रेसिपिटेट आ गया तो समझ जाओ ग्रुप सेकंड प्रेजेंट है।
ठीक है, प्रेसिपिटेट को साइड में करो, कर दिया सर, कर दिया प्रेसिपिटेट को साइड में, कर दिया, हो गया साइड में। प्रेसिपिटेट को साइड में कर दो, कर दिया। फिर से छान लो, छान लिया। अब जो छना हुआ है उसको आगे ले जाओ, उस छने हुए को ग्रुप थर्ड के लिए ले जाओ, मतलब filtrate of group second can be used for group third. और वहाँ बहुत आसान सी भाषा में लिखा हुआ है, देखो क्या, कि यहाँ पे कोई भी ऐसी चीज नहीं है। यहाँ पे क्या करना है, ammonium hydroxide in presence of NH4Cl लेना है, यानी पहले NH4Cl मिलाना है और फिर अमोनियम हाइड्रोक्साइड। लेकिन यहाँ पर एक चीज का ध्यान रखा जाता है कि यहाँ से यहाँ मूव करने के लिए पहले क्या करना होता है, हीट करना होता है, ताकि अगर कोई सल्फाइड आयन हो तो खत्म हो जाए, और कंसंट्रेट HNO3 वगैरह मिलाना है तो वो भी मिलाते हैं। खैर ये सारी चीजें अभी मैं बताऊँगा, कोई बात नहीं, अभी अभी मैं जस्ट एक बेसिक आइडिया दे रहा हूं, ब्रीफ कर रहा हूं इस चीजों के लिए, ठीक है। तो ammonium hydroxide in presence of NH4Cl मिलाया, अगर पीपीटी आ गया तो ग्रुप थर्ड प्रेजेंट है, नहीं आया तो एब्सेंट है, आगे का करो, आ गया तो छान लो, छने हुए माल को आगे ले जाओ, छने हुए माल को आगे ले जाओ, और क्या बोलेंगे, filtrate of group third can be used for group second fourth. Group fourth में H2S मिलानी है खाली, ये दोनों तो पहले से हैं, ये देखो खाली H2S मिलाना है। यहाँ पे H2S acidic medium में थी, यहाँ पे H2S basic medium में मिलानी है। जेईई मेंस में इस बार सवाल आया है कि यहाँ पे H2S जो है वो बेसिक मीडियम में क्यों, यहाँ से आया है, सॉरी यहाँ से, सॉरी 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 ये वाला आया कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड को अमोनियम क्लोराइड की प्रेजेंस में ही क्यों लिया जाता है। अभी सब आगे चीजें क्लियर हो जाएँगी। जेईई मेंस कल वाले पेपर में सवाल आया, चार तारीख वाले पेपर में ये सवाल आ चुका है कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड को अमोनियम क्लोराइड की प्रेजेंस में ही क्यों लिया जाता है। अभी सब सीखेंगे। अगर यहाँ पे भी ऐसे ही पीपीटी आया, नहीं आया, आया तो छान लो, आगे चल लो, नहीं आया तो डायरेक्ट आगे चल लो और सीधा मिला लो अमोनियम कार्बोनेट। इस तरह से सीक्वेंस सीक्वेंस में हमको सीखना है। मैं आपको यहाँ पे और अच्छे से क्लियर कर देता हूँ। जो कुछ मैंने बोला मैंने यहाँ लिखा हुआ है, जो कुछ मैंने बोला वो यहाँ लिखा हुआ है। आपको ये एक बार के लिए बाद में चाहे पढ़ लेना, आप बाद में पढ़ लेना, ठीक है। अभी सिर्फ मैं पढ़ा रहा हूँ, वैसे सुन लो। सबसे पहले ओरिजिनल सॉल्यूशन लेके डाइल्यूट HCl मिलाना है, ठीक है। दो केस होंगे, या तो पीपीटी नहीं आएगी या पीपीटी आएगा। पीपीटी नहीं आएगी तो सीधा बोल दो ग्रुप फर्स्ट तो नहीं है, होता तो आ जाता, AgCl उसके व्हाइट पीपीटी आ जाते, मतलब एब्सेंट है। अगर आ गया तो हम एक काम करेंगे, जब भी पीपीटी आएगा पीपीटी को साइड में रख देंगे, बाद में काम में लेंगे और छान लेंगे। ये जो फिल्ट्रेट आया ग्रुप फर्स्ट का फिल्ट्रेट है, इसमें क्या करेंगे, H2S in presence of dilute HCl, जो कि पहले से है, HCl तो उसमें पहले से है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, अब फिर से जब H2S पास करेंगे तो वही दो घटनाएँ फिर से होगी, या तो पीपीटी नहीं आएगा या आएगा, नहीं आया तो बोल दो ग्रुप सेकंड नहीं है।
और होगा तो आ जाएगा पीपीटी, और आ गया तो छान लेंगे, छान कर पीपीटी को साइड में करेंगे, बाद में उसका पोस्टमार्टम करेंगे जब होगा तब, ठीक है। और नहीं, और आ गया पीपीटी तो छानेंगे, और छान के क्या करेंगे, फिल्ट्रेट ऑफ ग्रुप सेकंड बन गया ये, ये ग्रुप सेकंड का फिल्ट्रेट हो गया, इसको हम यूज फॉर ग्रुप थर्ड करेंगे। लेकिन ग्रुप थर्ड में मूव करने से पहले हम उसे बॉइल करेंगे क्योंकि हमें H2S को उड़ाना है, और हम उसे कुछ कंसंट्रेट HNO3 की ड्रॉप्स भी मिलाएंगे ग्रुप थर्ड पे मूव करने से पहले। वो अभी बात पता, इस चीज को ध्यान रख लेना, ये ट्रीटमेंट है। एक्स्ट्रा ट्रीटमेंट क्यों दिया, कहां दिया वो सुन लो। जब ग्रुप सेकंड से ग्रुप थर्ड पे मूव करेंगे, ग्रुप सेकंड से ग्रुप थर्ड पे मूव करेंगे तो हमें कुछ एक्स्ट्रा ट्रीटमेंट, एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ती है। और वो एक्स्ट्रा केयर कौन सी है, या तो हम करेंगे उसे गर्म, उसे हम गर्म करेंगे, बॉईल करेंगे, और उसमें एक दो बूंदें या दो चार बूंदें हमें क्या मिलाएंगे, कंसंट्रेट HNO3 मिलाएंगे, और फिर वापस गर्म करेंगे। ये सब करने के बाद हमें ammonium hydroxide in presence of NH4Cl लेना है, जो कि किसका ग्रुप रिएजेंट है, थर्ड ग्रुप का रिएजेंट है, वो हम अब मिलाएंगे। ये तो एक्स्ट्रा ट्रीटमेंट है, अब ग्रुप रिएजेंट मिलाएंगे। वही दो घटनाएं होंगी, या तो पीपीटी आएगा या नहीं आएगा। नहीं आएगा तो लिख दो ग्रुप थर्ड नहीं है भाई, और आ गया तो इसका मतलब ग्रुप थर्ड है। अगर है तो छान लो, छान के पीपीटी को साइड में कर लो, फिर वो जो फिल्ट्रेट आया उसे आगे चलाओ, वो फिल्ट्रेट आया उसे फोर्थ ग्रुप के लिए काम में ले लो, क्या मिला के, H2S मिला के, ये पहले से प्रेजेंट है। अब H2S मिलाया और H, जैसे ही H2S मिलाया फिर से वही कुछ नहीं हुआ तो ग्रुप फोर्थ इज एब्सेंट, और अगर आ गया पीपीटी तो फिर से वही काम करो, छान लो, पीपीटी साइड में करो और फिल्ट्रेट अलग कर लो, उस फिल्ट्रेट को फिर आगे ले जाओ, उस फिल्ट्रेट को फिर आगे ले जाओ, ग्रुप फोर्थ का फिल्ट्रेट है वो ग्रुप पांच के लिए काम आएगा, कुछ नहीं करना, अमोनियम कार्बोनेट मिला दो, ठीक है, अमोनियम कार्बोनेट, यहां पे अमोनियम कार्बोनेट, अमोनियम कार्बोनेट मिला दो, सही कर देना, ammonium carbonate in presence of ammonium hydroxide and ammonium. अब ये तो पहले से है, ये तो पहले से है, आपको सिर्फ अमोनियम कार्बोनेट मिलाना है। वही दो घटनाएं फिर से होंगी, पीपीटी नहीं आया तो बोल दो ग्रुप पांच एब्सेंट है, आ गया तो आगे चलो, आ गया तो छान लो, छान के पीपीटी को अलग कर लो, और फिर जो फिल्ट्रेट आया है उसे ग्रुप के लिए यूज कर लो, और जो फिल्ट्रेट आया है उसे किसके लिए यूज कर लोगे, इसके लिए यूज कर लोगे। ये लो, ये एक सिंपल बेसिक सा प्रोसेस है, मुझे पता है इसको देख के थोड़ी घबराहट हो रही होगी, लेकिन नहीं, ठीक है, नहीं, क्योंकि ये भले ही तुम्हें भी एकदम घिचपिच लग रहा हो, लेकिन यही है जो तुम्हें फील दिलाएगा कि टेस्ट कैसे करते हैं, क्योंकि तुम लेबोरेटरी के अंदर जाकर इसी सीक्वेंस में टेस्ट करते हो। ये मिलाया नहीं आया तो अगला मिलाया आ गया, पीपीटी साइड में किया क्योंकि हमें पता है और भी कुछ हो सकता है, तो फिर हम आगे बढ़ रहे हैं, पीपीटी को बाद में करेंगे।
जो जो भी पीपीटी हमने साइड में किए हैं, जो जो भी पीपीटी हमने साइड में किए हैं, उनका हमें बाद में कंफर्मेटिव टेस्ट करना है। उन पीपीटी को से ही हमें बाकी के टेस्ट करने कि उन पीपीटी में वो किसका पीपीटी है, ये चीज हमें बाद में कंफर्मेटिव टेस्ट में करना है। ठीक है, कुछ भी कंफ्यूजन नहीं है, कुछ भी कंफ्यूजिंग नहीं है, ठीक है, कुछ भी कंफ्यूजिंग नहीं है। जरा सोचो, इसमें एक ही कॉमन स्टेप है और वो ये है कि जब भी कुछ तुम मिलाते हो तो दो केस होंगे, या तो पीपीटी आएगा या नहीं आएगा। अगर पीपीटी नहीं आता है ग्रुप रिएजेंट मिलाने पर, मतलब वो पर्टिकुलर ग्रुप एब्सेंट है, क्योंकि हमने पीछे जो टेबल पढ़ी उस टेबल से हमने यही तो सीखा है कि अगर ये सब मिलाओगे तो प्रेसिपिटेट आएगा, और प्रेसिपिटेट आएगा तभी ये सब ग्रुप प्रेजेंट होंगे। तो मैं ये बोल रहा हूं कि इनमें से कुछ भी मिला रहे हो आप, आप अभी छोड़ो क्या मिलाना है, आप तो सोचो कि ये रहा टेस्ट ट्यूब, इसमें आपने कुछ मिलाया, अगर प्रेसिपिटेट नहीं आया तो बोल दो कि ये वाला पर्टिकुलर ग्रुप एब्सेंट है, और अगर आ गया तो ये मत बोलो कि बस यही प्रेजेंट है, नहीं, हो सकता हो और भी चीजें हो उसमें। तो अगर आ गया तो तुम्हारा सबसे पहला काम है प्रेसिपिटेट को छान लो, और छान कर प्रेसिपिटेट को साइड में कर लो, और फिल्ट्रेट को अगले ग्रुप के लिए आगे ले जाओ, क्योंकि वो तो फिल्ट्रेट है, फिल्ट्रेट तो आगे काम आ जाएगा। भाई जो कुछ उसमें पहले था वो तो प्रेसिपिटेट बन के साइड में हो गया, वो तो दिक्कत करेंगे नहीं, है ना। अब जो फिल्ट्रेट है उसमें कोई और होगा तो आ जाएगा। मेरे ख्याल से अब चीज क्लियर है। तो तुम अगर इसको ऐसे देखोगे ना, ऐसे, और यार ये क्या है, ये कुछ भी नहीं है, इसमें कोई भी टेस्ट नहीं है, ये एक बेसिक प्रोसेस है। यहां पे लिख देना कॉमन स्टेप्स, ये कॉमन स्टेप्स हैं, और इस कॉमन स्टेप्स में भी बार बार ये कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट ही है। कायदे से देख इसको, कुछ नहीं है। ग्रुप रिएजेंट तो पहले से याद हो चुके तुम्हें कि किसमें कब क्या मिलाना है, ये तो बेसिक चीज है। और दो ही चीजें, कुछ मिलाया PPT, no PPT, if no PPT then वो जो पर्टिकुलर जिसके लिए तुमने मिलाया वो एब्सेंट, इफ पीपीटी तो प्रेजेंट, और प्रेजेंट तो पीपीटी को तो छानना पड़ेगा, पीपीटी साइड में करो, छने हुए को आगे ले जाओ, यही है और कुछ नहीं है इसमें। अगर मैंने ये चीज समझ आ गई तो मैंने इसको ही छह बार लिखा हुआ है और कुछ नहीं किया हुआ। ये याद किसको करना है? जो प्लेटिनम पागल है क्या? ये याद क्यों करेगा?
अरे याद तो ये करना कि किसका ग्रुप रिएजेंट कौन सा है, वो मैंने तेरे को पांच मिनट दिए याद करने को, ये याद कर। ये क्यों याद करेगा, ये तो मैं नहीं भी करवाऊं तो भी चलेगा। ये तो मैंने तुम्हारी सहूलियत के लिए कराया है कि तुम्हें थोड़ी लेबोरेटरी वाली फीलिंग आए, कैसे करना है, लैब वाली फीलिंग आए, लैब वाली chemistry लैब की फीलिंग आएगी कि कैसे करते हैं। अरे एक ही तो कॉमन स्टेप है। अरे गधों, ये टेस्ट ट्यूब है, इसमें कुछ मिला रहे हो, क्या मिला रहे हो, ग्रुप रिएजेंट मिला रहे हो ना। अगर ग्रुप रिएजेंट मिलाने पर प्रेसिपिटेट आता है तो वो ग्रुप प्रेजेंट है, नहीं आता है तो एब्सेंट है, नहीं आता है तो आगे बढ़, और आ गया तो छान के आगे बढ़। समझ में आया? आ गया पीपीटी आ गया तो छान के आगे बढ़, और नहीं आया तो वैसे ही आगे बढ़। अरे यार तुम भी कैसे आदमी हो यार, हैं? मैं कह रहा हूं जिसके पास कॉमन सेंस है उसके लिए ये चैप्टर बहुत आसान है। कह रहा आप थोड़ा मुश्किल लगा के। <laughs> ये सिर्फ तुम्हें थोड़ा कंफर्टेबल बनाने के लिए। मैं डायरेक्ट टेस्ट शुरू कर दूंगा, तुम्हें क्या ही पता चलेगा। मैं डायरेक्ट टेस्ट शुरू कर दूंगा। ये तुम्हें कंफर्टेबल बनाने के लिए कि हाँ यार पहले ग्रुप फर्स्ट की चीज मिलाते हैं, अगर कुछ होगा तो छान लेंगे और आगे बढ़ेंगे, कुछ नहीं होगा तो हम वैसे ही आगे बढ़ जाएंगे। यार डाइल्यूट एचसीएल मिलाया कुछ नहीं हुआ तो ग्रुप फर्स्ट है ही नहीं, तो ग्रुप सेकंड की तैयारी करो। मिलाया कुछ नहीं हुआ, सेकंड नहीं है, थर्ड की तैयारी करो। मिलाया कुछ नहीं हुआ, फोर्थ की तैयारी करो। सिंपल है। और हो रहा है अगर कुछ तो छानो और फिर आगे की तैयारी करो। अच्छा ठीक है, अब देख अगर बेसिक चीज समझ आ गई तो अब खत्म करते हैं चीजों को। ये देख, पहले ग्रुप फर्स्ट का टेस्ट करेंगे। आजा देखता जा, ऐसे कोई याद नहीं करने टेस्ट ट्यूब वगैरह ये सब चीजें अभी तेरे को अभी एक मिनट में क्लियर करवा देता हूं। आधा घंटा दे दो मेरे को, आधे घंटे में सारे कैटायन हो जाएंगे। पांच मिनट में मैं आ रहा हूं, पांच मिनट ज्यादा बोल दिए, एक दो मिनट में मैं आया, है ना। फटाफट देखो, इसमें से खूब सारी चीजें तुमको पहले से पता है।
यस, अब देख ग्रुप फर्स्ट में ये कैटायंस होते हैं, मतलब ग्रुप फर्स्ट में हमारे पास ये भी है, ये भी है और ये भी है, और neet में सिर्फ कौन सा है, ये रहा, सिर्फ लेड है। तो हम पहले कॉमन टेस्ट तो करेंगे, कॉमन टेस्ट करते हैं कि कोई भी ओरिजिनल सॉल्यूशन है, डाइल्यूट एचसीएल मिलाया, प्रेसिपिटेट आ गया। अगर प्रेसिपिटेट नहीं आया, वो केस तो इसमें मैंने लिया ही नहीं, चल मान लिया कि प्रेसिपिटेट आ गया, व्हाइट पीपीटी आ गया। क्या आ गया बेटा, व्हाइट पीपीटी। किसका किसका हो सकता है, इसका भी, इसका भी, इसका भी। अब तीनों के सफेद पीपीटी है, तो कैसे बताओगे कि सिल्वर है कि मर्क्यूर है, वो एचजी है कि लेड है, कैसे बताओगे, नहीं बता सकते ना। तो हम क्या करेंगे, पहले तो पीपीटी को छान लेंगे और फिल्ट्रेट हमारे आगे काम का है, यानी आगे काम का है, will be use for the group second. अरे यही तो था, अगर पीपीटी आ गया तो छान लो और छान के छने हुए माल को आगे ले जाओ। तो ठीक है, अभी तो हम इनका टेस्ट कर रहे हैं, तो छने हुए माल को एक बार उधर साइड में करते हैं, इस पीपीटी पे आओ। वो जो पीपीटी तुमने साइड में किया था, अब ये पीपीटी ये रहा व्हाइट। अब क्या करना है, सारा पीपीटी यूज नहीं करते बेटा, क्योंकि उस पीपीटी के टेस्ट जो है ना अलग अलग करने पड़ते हैं। तो उस फिल्टर पेपर पे पड़ा हुआ प्रेसिपिटेट, आपने अगर टेस्ट किए होंगे तो आपको पता होगा कि जहाँ फिल्टर पेपर पर प्रेसिपिटेट पड़ा रहता था उस फिल्टर पेपर को साइड में रख देते थे और मार्किंग कर देते थे कि ये ग्रुप फर्स्ट के प्रेसिपिटेट हैं, मार्किंग कर देते थे। फिर जब वापस टेस्ट करने आते थे, ऐसे वापस आ गए हम टेस्ट करने, तब उस फिल्टर पेपर में से, तब उस फिल्टर पेपर में से प्रेसिपिटेट उठाते थे और किसी टेस्ट ट्यूब में डालते थे। और हम क्या करेंगे, अब पहले गर्म वाटर डालेंगे, और हमें पता है कि PbCl2 गर्म पानी में घुल जाता है, क्योंकि वो तो वार्म वाटर में घुलता है ना। PbCl2 warm water में घुलता है, PbBr2 hot water में घुलता है, और PbI2 boiling खोलते हुए में घुलता है। अगर गर्म पानी मिलाया और सफेद प्रेसिपिटेट घुल गया तो खुशियाँ मनाओ, PbCl2 है वो, यानी बोल दो कि लेड प्रेजेंट है।
और अगर गर्म पानी में नहीं घुला तो फिर वो PbCl2 नहीं है, फिर वो AgCl और Hg2Cl2 हो सकता है, दोनों हो सकते हैं। फिर हम आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ गए हम अमोनियम हाइड्रोक्साइड, या मैंने कहा था एक्सिस ऑफ अमोनिया, कुछ भी ले सकते हो। अब क्या करेगा ये मरकरी तो अमोनिया के साथ रिएक्शन करता नहीं है, ठीक है, है ना, करता नहीं है, तो ये क्या करेगा, ये सिल्वर जो है वो इसके साथ रिएक्शन करेगा। तो अगर अमोनिया मिलाया या अमोनियम हाइड्रोक्साइड की फॉर्म में मिलाते हैं, मिलाया और घुल गया तो फिर AgCl है वो, तो फिर कह दो कि वो सिल्वर है, तो फिर क्या कहोगे कि वो सिल्वर है। और नहीं घुला, व्हाइट पीपीटी ही रहा और थोड़ी देर बाद काला हो गया, है तो पीपीटी, पहले व्हाइट फिर थोड़ी देर बाद ऐसा कुछ, ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ो हटाओ इसको, गोली मारो, ठीक है। आप तो ये समझो सिंपल सा फंडा, ये रहा व्हाइट प्रेसिपिटेट, इसमें पहले गर्म पानी मिलाओ, घुल गया लेड प्रेजेंट, नहीं घुला तो सिल्वर और मरकरी दोनों हो सकते हैं। फिर अमोनिया मिलाया, घुल गया तो सिल्वर प्रेजेंट है, नहीं घुला तो अमोनिया एच जी प्रेजेंट है। तो लास्ट में नहीं घुलना मतलब या तो वो पहले तो व्हाइट ही रहेगा और धीरे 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 वो क्या हो जाएगा, ब्लैक प्रेसिपिटेट में कन्वर्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो लास्ट में जाते जाते मरकरी में बदल जाता है। तो अगर ऐसा हो जाता है, एक्सेस ऑफ अमोनिया मिलाने पर ब्लैक पीपीटी आ जाता है लास्ट में, तो तो एच जी है, और अगर घुल जाता है तो एच एजी है, सिल्वर है। देखो क्लियर हुआ? यहीं पे क्लियर करो, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टेस्ट है। वो जो तुम्हारे पास व्हाइट पीपीटी आए, तुम्हें नहीं पता कि वो किसके व्हाइट है, गर्म पानी मिलाओ घुल गया, लेड है, नहीं घुला, दोनों हो सकते हैं, सिल्वर और मरकरी। अमोनिया ले लो, घुल गया सिल्वर है, नहीं घुला मरकरी है, बात खत्म। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? यहीं का यहीं रटना है, यहीं का यहीं रट के जाना है इसको, यहीं का रही। हिग्रो फ्लस का टेस्ट हो गया। यस। अब अगर सिल्वर आ जाए, मतलब अगर वो गर्म पानी में घुल गया, वापिस सुन लेना बेटा, अगर गर्म पानी में घुल गया तो हम कंफर्मेटिव टेस्ट तो करेंगे। हम क्या करेंगे? कंफर्मेटिव टेस्ट करेंगे। अगर वो गर्म पानी में घुल गया तो कंफर्मेटिव टेस्ट करेंगे। इसको देख के बताओ कि उस गर्म पानी वाले सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स में मैं क्या-क्या मिलाऊं कि मेरे को मिल जाए ये चीजें, जरा देख के बताओ। इसके रिजल्ट्स तुम बताओगे, इसके रिजल्ट्स तुम बताओगे। मैं देख रहा हूं चैट में, चैट में देख रहा हूं, फालतू बात मत करो, इसके रिजल्ट बताओ जल्दी।
रिजल्ट बताओ। ये तुम्हारा अरे भाई सबसे पहली चीज मैं बताता हूं, आप, मैं आपको प्रोसेस बताता हूं। ये जो भी प्रेसिपिटेट आते हैं ना, इनको सॉल्यूबल बनाना होता है और सॉल्यूबल बना के इनके कंफर्मेटरी टेस्ट करने होते हैं। तो जैसे गर्म पानी मिला दिया और वो सॉल्यूबल हो गया, तो हमारे सिलेबस में तो लेड ही है, तो हम गर्म पानी वाले उस सॉल्यूबल लेड क्लोराइड के, सॉल्यूबल लेड क्लोराइड के गर्म पानी के सॉल्यूशन में अब आगे कंफर्मेटिव टेस्ट करेंगे। ठीक है, पहला काम है पीपीटी को घोलना और घुले हुए पीपीटी में अलग अलग टेस्ट करना, यानी कि हो सकता हो बाद में उसका पीपीटी भी बना दो, ये भी कर लो। तो चलो, ये हमारा घुला हुआ है, ये हमारा घुला हुआ पीबी प्लस टू है, है ना, ये सॉल्यूबल पीबी प्लस टू है, सॉल्यूशन की फॉर्म में पड़ा हुआ है। ठीक है, सॉल्यूशन की फॉर्म में पड़ा हुआ है, वो पीबीसीएल टू है। बेसिकली ये हमारे पास है क्या, ये पीबीसीएल टू है, ये पीबीसीएल टू का वार्म वाटर है। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, यहां पे सबसे पहले, यहां पे सबसे पहले क्या करेंगे, यहां पे आएगा PbI2 आ जाएगा, PbI2। बताओ कैसा कलर का होता है रे ये? येलो कलर का, येलो पीपीटी। केसीएन, केसीएन के साथ क्या करोगे बताओ? पीबीसीएन का होल ट्वाइस, कैसा हो गया? White PPT. लेड के जनरली व्हाइट होते हैं, कुछ कुछ आयोडीन वाला येलो हो गया, पीबीएस ब्लैक हो गया, H2S है, चलो पहले बता दो पीबीएस क्या हो गया, ब्लैक हो गया। पीबी है, NaOH है, पहले क्या आएगा, PbOH का होल ट्वाइस आएगा, फिर इसमें एक्सेस NaOH और मिला लो तो ये घुल ही जाएगा पूरा येलो। तो पहले पीपीटी आएगा, फिर पीपीटी वापस नहीं आएगा, पहले पीपीटी आएगा फिर पीपीटी गायब हो जाएगा, ये सॉल्यूबल हो गया। कुछ कुछ चीजें सारी करी हुई है। ये क्रोमेट है, लेड के साथ क्रोमेट बताओ कौन सा बना था? क्रोमिल क्लोराइड टेस्ट में कौन सा आया था? क्या येलो पीपीटी आया था? येलो। मुझे बताओ ना क्या नया क्या है इसमें? ये व्हाइट है, नया क्या है? नया कुछ भी नहीं है। ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड है और वो एम्फोटेरिक है, तो क्या होगा? ये लो पीपीटी आ गया। अब पीपीटी आ गया, लेकिन आपने इसको एक्सिस अमोनियम, एक्सिस NH4OH ले लिया तो कुछ भी होगा, नो रिएक्शन, क्योंकि वो तो स्ट्रॉन्ग बेस था इसलिए उसने तो घोल दिया बाद में, लेकिन ये वीक बेस है तो ये नहीं घोलेगा। इसलिए ध्यान रखना बेटा, इसमें से जो चीजें जो कुछ है वो सब पढ़ाया हुआ है, सब कुछ पढ़ाया हुआ है इसमें से। एक चीज ये साइनाइड वाली नहीं है, व्हाइट व्हाइट पीपीटी।
आ जाओ आगे, नेक्स्ट। सिल्वर हमारे सिलेबस में नहीं है, रहने दो, ठीक है, होता तो करवा देता, हटाओ, हटा दो, कोई बात नहीं। नहीं क्या मैंने मैन बैच में करवाया है, ठीक है। बड़ा सवाल, Why Pb two plus is present in both group first and second. ओ हाँ, ये बात तो सही है, लेड जो है वो होगी पंजाबी कुड़ियां, वहां पे भी हैं, और आज होगा प्रभात, वहां पर भी हैं। अब जो चीज गर्म पानी में घुल गई उसके घुलने की नीयत तो ज्यादा ही है भाई, थोड़ा सा, और आपको तो पता है गर्म भी नहीं, वार्म वाटर, गुनगुने पानी में PbCl2 घुल जाता है। मान लो गर्मियों का दिन है और पानी है ही गुनगुना, टंकी में से ऊपर प्लास्टिक की टंकी सिंटेक्स की, जो उसमें से गर्म पानी आ रहा है, ठीक है, तो वो तो घुल जाएगा, और घुल गया तो फिल्ट्रेट में चला जाएगा, घुल गया तो फिल्ट्रेट में चला जाएगा, और फिल्ट्रेट में चला गया और फिल्ट्रेट तो तुम आगे वाले के लिए यूज करते हो, फिल्ट्रेट तो तुम आगे वाले के लिए यूज करते हो, इसीलिए लेड की इस नीयत की वजह से उससे पहले और दूसरे दोनों में रख दिया। कह रहे बेटा तू वहां क्लोराइड की फॉर्म में पकड़ा है ना पकड़ा है, तेरे को नीचे सल्फाइड की फॉर्म में पकड़ लेंगे। वापिस बोलो कि लेड जो है, लेड जो है आपको पता है कि ऊपर वाला लेड लेड क्लोराइड बनता है, और लेड क्लोराइड आपको अच्छे से पता चल गया कि लेड क्लोराइड की नीयत घुलने की ज्यादा है, जो गर्म पानी में घुल गया वो घुल ही सकता है। तो तुम्हारे को डाउट है कि ये महाराज जी नीचे नहीं आ जाए कहीं, बदमाश है ये, ये फिल्ट्रेट में आ सकता है, और अगर फिल्ट्रेट में आ गया तो ये धराई में नहीं आएगा, इसको पकड़ना तो पड़ेगा रंगे हाथ। तो ये क्लोराइड की फॉर्म में वहां पकड़ाए ना पकड़ाए, नीचे तुम सल्फाइड की फॉर्म में पकड़ लो इसको। अरे बात तो समझ आ रही है, बहुत देसी भाषा में पढ़ा रहा हूं, बड़े बड़े सवाल है, तुमको लग रहा होगा ऐसे ही लिख दिया वो बड़ा सवाल। बड़ा सवाल का मतलब ये नहीं कि जिस जो सवाल बड़ा हो, नहीं, गहरा सवाल। क्या पूछ रहा है? Why Pb plus two is present in both group first and second. बड़े बड़े salt analysis पढ़ के आ जाओगे, तुमसे पूछ लेगा अरे यार दोनों में क्यों है ये, तो तुम बोलोगे इसके क्लोराइड और इसके सल्फाइड दोनों की पीपीटी होती है। अरे तो ठीक है, तो फिर एक में ही पकड़ ले, दो क्या क्या कर रहा है, पहले में ही पकड़ाई में आ जाना चाहिए ना फिर तो। तो फिर बोल कि वो PbCl2 कम घुलता है, सॉरी वो PbCl2 जो है ना वो घुलने की नीयत ज्यादा रखता है, इसीलिए हम इसको अगर वो आ गया तो हम सल्फाइड में फिर पकड़ेंगे इसको। तो PbCl2 is sparingly soluble, during filtration filtrate में आ सकता है, इसीलिए इसे दोनों में रखा गया है कि तू वहां ना पकड़ाए, नीचे पकड़ूंगा तेरे को। अरे समझ लो रे, अच्छी हूं पल्लवी गोस्वामी है, ए पल्लवी गोस्वामी अच्छी हूं तो क्या करें, किसको कह रही अच्छी हूं?
पढ़ ले। बड़ा सवाल, ग्रुप सेकंड फिल्ट्रेट है ना, in group second filtrate first we boil it and add small amount of concentrate HNO3। Why? वो जो एक्स्ट्रा ट्रीटमेंट था वो क्यों किया, ये पूछ रहा है वो। एक्स्ट्रा ट्रीटमेंट क्यों किया? देखो अच्छे अच्छे सवाल मैं करवा देता हूं, बाद में तो टेस्ट है तो मैं करवा ही दूंगा, ठीक है। क्यों तुमने सेकंड से थर्ड पे आने से पहले, सेकंड पे थर्ड से आने से पहले, सेकंड से थर्ड पे जब मूव करोगे दो काम करोगे, उड़ाओगे, बॉईल करोगे और क्या करोगे, ये करोगे। पहली चीज, ग्रुप थर्ड में तुम्हारा सामना किससे होने वाला है? आयरन प्लस तीन से। और अगर ग्रुप सेकंड में तुमने H2S मिलाई हुई है, ग्रुप सेकंड में तुमने H2S मिलाया हुआ है ना, अरे मिलाया हुआ ना ग्रुप सेकंड में H2S, याद है, डाइल्यूट HCl, फिर ग्रुप सेकंड के लिए H2S in presence of dilute HCl, यानी कि ग्रुप सेकंड के फिल्ट्रेट में H2S है। और अगर H2S है तो वो Fe प्लस थ्री को खा के प्लस टू में कन्वर्ट कर देगी। और तुम्हारे ग्रुप थर्ड का कैटायन तो Fe थ्री प्लस है, अब तुम आगे जा रहे हो तो वो थ्री प्लस को तो वो टू प्लस बना देगी पहले ही। तो पहले जरूरी है कि इस H2S को उड़ाओ, पहले जरूरी क्या है, H2S को उड़ाओ, तो गर्म करो तो H2S उड़ जाएगी, हमें नहीं चाहिए आगे H2S, तो हम गर्म करेंगे H2S उड़ जाएगी। तो सर फिर कंसंट्रेट HNO3 क्यों मिलाया? तो कंसंट्रेट HNO3 इसलिए मिलाया कि मान लो जब तक तुमने गर्म किया उससे पहले ही वो H2S इसको रिड्यूस कर चुकी होगी, मान लो, तो तुम्हारे तो फेरिक आयन का टेस्ट चाहिए, उसने तुमको फेरस में बदल के दे दिया, तो तुम्हारा आगे जाके टेस्ट ही नहीं आएगा ना ग्रुप थर्ड का, तो वो तो फेरिक ही बचा ही नहीं, फेरिक बचा ही नहीं, उसने तो उसको फेरस बना दिया। तो तुम क्या करोगे, कंसंट्रेट HNO3 इसलिए मिलाते हो क्योंकि वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, वो रिकवरी करता है उस फेरिक आयन की कि अगर H2S ने जाते जाते काम बिगाड़ भी दिया हो तो वो उसे वापस प्लस तीन में लेके आए, क्योंकि तुम्हें अल्टीमेटली उसे प्लस तीन में ही लेके आना है। तो इसीलिए हमें दो काम पूरे, बेटा ये ऐसे सवाल करा रहा हूं ना, मैं बता रहा हूं ना, ये देखो ऐसे सवाल के बाद तो ना जनता कम और होने लग गई कि उन्हें समझ आ रहा है कि ये किस लेवल का salt analysis चल रहा है। ये उस लेवल का चल रहा है कि जेई मेन चला जा, जेई एडवांस चला जा, ये उस लेवल का चल रहा है। एडवांस की तो खैर मैं नहीं लेता गारंटी, पर मेंस की लेता हूं, है ना। जवाब अगली स्लाइड पे है, ले। Before performing the test of third group cation, of second group must be boiled off for removal of H2S gas. उबाला इसलिए जाता है ताकि H2S उड़ जाए, है ना। क्यों? Because of presence of H2S, है ना, because presence of H2S, because present presence of H2S can reduce Fe plus three into Fe2 plus. और आगे तुम्हारे को प्लस तीन का टेस्ट करना है, वो तो प्लस दो में बदल देगी अगर तुमने नहीं उड़ाया तो। तो क्या करना है हमको, after boiling also add concentrate HNO3 into it for the oxidation of Fe2 plus into, है ना, Fe3 plus. Recovery करनी है हमें वापस। क्लियर है? आगे बढ़े, है ना। देखो यार एक बात बोलूं, छह घंटे तो हो चुके हैं और किसी ने salt analysis ना शायद अपने मेन बैचेस में भी छह घंटे नहीं पढ़ाया होगा। मैं यहां फ्री में पढ़ा रहा हूं, one shot में पढ़ा रहा हूं, और अपने दिल पे हाथ रख के बोल देना कि कंटेंट का लेवल क्या है। दिल पे हाथ रख के बोल देना। क्या ये तुम्हें लगता है कि ummeed में फ्री में पढ़ाने जैसा? मैं यहाँ पे एक घंटा पढ़ के भी जाऊंगा ना तो भी मुझे नीचे कमेंट thank you sir ही मिलेगा। मेरी बात सुनना बेटा, मेरी बात समझना। अगर मैं यहाँ पे एक से डेढ़ घंटे पढ़ा के भी चला जाऊंगा ना, सिर्फ एक से डेढ़ घंटे में, और वो किस तरह से खत्म करना है मैं कर दूंगा, तो भी मुझे कमेंट में नीचे thank you sir ही मिलेगा। कोई ये नहीं बोलेगा कि यार क्या है डेढ़ घंटे में खत्म कर दिया, क्या है क्या नहीं है। Thank you sir, बहुत अच्छा लेक्चर था, thank you sir. तो बेटा वो thank you तो मेरे को डेढ़ घंटे में भी मिल सकता है। मैं बेवकूफ थोड़ी हूं जो यहाँ पे छह घंटे, अभी दो घंटे और लगेंगे तो आठ घंटे पढ़ा रहा हूं, इसका मतलब मैं बेवकूफ तो नहीं हूं। या फिर यूं कह दूं कि हूं, तुम्हारे सिलेक्शन के लिए पागल हूं, ये कह सकता हूं। किसी ने मेन बैच में आठ घंटा salt analysis नहीं पढ़ाया होगा, जाके चेक कर लेना। मैं पढ़ा रहा हूं तुम्हें, क्योंकि मुझे चिंता है उस एक सवाल की। जिस तरह से तुम सोचते हो मैं नहीं सोचता लाइफ में। तुम सोचते हो छोड़ दें क्या, नहीं, मैं कहता हूं छोड़ना तो कुछ है ही नहीं, ठीक है। और यही कारण है, यही कारण है पूरे साल तुम मुझे किसी चैनल पे कोई फालतू हरकत करते हुए नहीं दिखोगे। मैं नहीं दिखूंगा तुम्हें। दिखता हूं क्या? नहीं ना। बात जब पढ़ाई की होती है तो मैं सबसे आगे खड़ा होता हूं। बात जब पढ़ाने की होती है तो मैं सबसे आगे खड़ा होता हूं। बात जब पढ़ाने की होती है तो मैं सबसे आगे खड़ा होता हूं। देख लेना, तारीफ नहीं कर रहा हूं, फर्क नजर आ जाएगा तुम्हें। बात पढ़ाई की होगी, बात कंटेंट की होगी और बात घंटों तक खड़े रहने की होगी, मैं सबसे आगे मिलूंगा। मुझे बाकी के कामों में इतना इंटरेस्ट है भी नहीं बेटा, मैं साफ बोल देता हूं, है भी नहीं, क्योंकि मेरा प्राइम काम है पढ़ाना, मेरा प्राइमरी काम है पढ़ाना, और मुझे अपने मेन काम से ही प्यार होता है हमेशा।
ठीक है, छोटा मोटा कभी कुछ कर लेते हैं, समझ आता है, लेकिन नहीं, फर्क देख लेना तुम कभी भी, तुम्हें नहीं दिखूँगा मैं इधर उधर, लेकिन जब बात आएगी सिलेक्शन की और बच्चों को पढ़ाने की, तब से आगे खड़ा मिलूँगा। क्या जा रहा बेटा, मैं पढ़ाऊँगा भाई, पूरे साल मिल जाएगी तुमको, शॉर्ट्स मिल जाएँगे, रीलें मिल जाएँगी, सब मिल जाएगा, मेरी नहीं मिलेगी। उसका ये कारण नहीं है कि मेरी नहीं डलती, अरे मैं ही नहीं चाहता, फर्क है ना। तो यार मेरा अपना अलग तरीका है, मुझे जो पसंद है वो पसंद है और मुझे जो नहीं पसंद है वो नहीं पसंद है। एक और बड़ा सवाल, चार पाँच बड़े सवाल करेंगे हम, ये बहुत बड़े सवाल है, इनको एज इट इज ऐसे कैसे रट के चले जाना, क्योंकि जेईई मेंस में यहाँ से सवाल आ चुके हैं। वो एक लिख रहा है कि सर आज आपका डी ब्लॉक का लेक्चर देखा मैंने ummeed का, वैसा तो हमको कोचिंग वालों ने ही नहीं पढ़ाया। <laughs> अरे यार, why H2S gas, thank you बेटा, why H2S gas is used in acidic medium as a reagent for the group second. Group second का reagent बोल, ग्रुप सेकंड का reagent बोल। H2S gas in presence of dilute HCl, that means medium acidic है। क्यों तुमने एसिडिक मीडियम में HCl use की, ए, H2S use करी है? अब सुन आजा, H2S H plus S2 minus, H2S dissociation decreases in acidic medium. क्यों? कि जब मीडियम को एसिडिक करोगे तो वो H plus C L minus में टूटेगा और H2S जो है वो H plus टू, और सल्फाइड में टूटेगा। यहाँ कॉमन आयन इफेक्ट हमें इंट्रोड्यूस करवाना है। सर ऐसा क्यों? आप क्यों चाहते हो सर कि सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन कम हो जाए? देख बेटा, अगर मुझे कॉमन आयन इफेक्ट इंट्रोड्यूस करवाना है तो मैं एसिड साथ में लूँगा कि नहीं लूँगा? एसिड जब साथ में लूँगा तो H प्लस ये देगा और ये भी H प्लस दे ही रहा है। ये कॉमन आयन इफेक्ट की वजह से सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन जो है वो घट जाएगी। मैं चाहता हूँ कि मुझे बहुत ज्यादा मात्रा में सल्फाइड आयन ना मिले। अरे सर आप ऐसा क्यों चाहते हो सर? अरे सर आप ऐसा क्यों चाहते हो? क्योंकि बेटा मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, अब भी तेरे को चीजें क्लियर करता हूँ, मजा ही आ जाएगा तेरे को। यहाँ पर सल्फाइड के फॉर्म में, यहाँ पर भी सल्फाइड की फॉर्म में प्रेसिपिटेट है, ग्रुप सेकंड भी सल्फाइड की फॉर्म में प्रेसिपिटेट होता है और ग्रुप फोर्थ भी तो सल्फाइड की फॉर्म में प्रेसिपिटेट होता है।
अब तो लफड़ा हो गया। अगर इधर से इधर आओ, टॉप टू बॉटम आ रहे हो, तो तुम कह रहे हो कि केएसपी की वैल्यू बढ़ रही है। तो मेरा सवाल, मेरा सवाल कि इस फोर्थ ग्रुप में से और इस सेकंड ग्रुप में से किसकी केएसपी कम है? इस फोर्थ ग्रुप में से और इस सेकंड ग्रुप में से किसकी केएसपी कम है? प्रेसिपिटेट तो दोनों देंगे, लेकिन किसकी केएसपी कम है? जल्दी बता, जल्दी बता, जल्दी बता। ग्रुप टू की है ना, ग्रुप टू की। अबे चार लिखने वाले क्या गधे हो क्या? बिल्कुल। मैं कह रहा हूं इधर से इधर आने पर केएसपी बढ़ रही है, नीचे आने पर केएसपी बढ़ रही है, तो कह रहे हैं कि इसकी केएसपी कम है। बट वो ऊपर है तो उसकी केएसपी कम हुई, इसकी ज्यादा हुई। सेकंड की केएसपी कम है, तो प्रेसिपिटेट बनने की नीयत किसकी ज्यादा होगी? अच्छा, मैंने एक चीज बताई थी, जिसकी केएसपी कम उसका प्रेसिपिटेट उतना ही ज्यादा, जिसकी केएसपी कम उसका प्रेसिपिटेट उतना ही ज्यादा, जिसकी केएसपी कम उसका प्रेसिपिटेट उतना ही, उतना ही जल्दी, ठीक है, उतना ही जल्दी। मतलब सोचो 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 सोचो, अब मुझे यहां पे क्या करना है सल्फाइड आयन ज्यादा देके? जब ये खुद ही चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं कि हमारी केएसपी कम है, तो मुझे यहां बहुत ज्यादा सल्फाइड आयन नहीं चाहिए, क्योंकि इनकी खुद की नीयत ज्यादा है प्रेसिपिटेट बनने की। जो सामने से कह रहा हो कि जल्दी लाओ, मतलब आप इनको सल्फाइड आयन थोड़ा सा सूंघा दोगे ना तो भी कहेंगे आ हा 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 प्रेसिपिटेट बन गया, थोड़ा सा ही चाहिए, ज्यादा चाहिए ही नहीं। तो सर हम ज्यादा क्यों नहीं ले रहे हैं, हम ज्यादा क्यों नहीं ले रहे हैं? क्योंकि अगर ज्यादा रह गए तो ये प्रेसिपिटेट बन जाएंगे, क्योंकि इन्हें एक्चुअली ज्यादा चाहिए। क्यों? क्योंकि इधर से इधर आ रहे हो तो केएसपी की वैल्यू इंक्रीज हो रही है, यानी कि अगर इनका प्रेसिपिटेट चाहिए तो H2S की कंसंट्रेशन ज्यादा चाहिए, सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा चाहिए। और हमने अगर ऊपर ही ज्यादा रख ली तो उनके साथ साथ ये नीचे वाले प्रेसिपिटेट आ जाएंगे, अगर हुए salt में तो हमारे लिए दिक्कत हो जाएगी। हम कर रहे हैं ग्रुप सेकंड का टेस्ट और हमें आ जाएंगे ग्रुप फोर्थ के प्रेसिपिटेट, क्योंकि ये भी तो सल्फाइड के ही प्रेसिपिटेट होते हैं। अरे तो ये तो दिक्कत हो गई। इसीलिए हमने पहले ही सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन को कम कर दिया, क्योंकि ज्यादा रखने पे तो चौथे वाले भी आ जाएंगे, कम करेंगे तो सिर्फ दूसरे वाले आएंगे, क्योंकि दूसरे वालों की नीयत ऑलरेडी ज्यादा है प्रेसिपिटेट बनने की। तो हम, हमने उनकी नीयत पे ही पहले दिमाग लगा लिया कि अरे ये तो बन जाएंगे, ये लिए दिए बैठे हैं सल्फाइड आयन के साथ, तो हमने कंसंट्रेशन को डिक्रीज कर दिया। बेटा सवाल समझ आया कि नहीं आया? बेटा सवाल समझ आया कि नहीं आया? बेटा सवाल समझ आया कि नहीं आया? बेटा बहुत बड़ा सवाल है, सिर्फ नाम का बड़ा नहीं है, वो वाकई बड़ा सवाल है कि क्यों H2S को एसिडिक मीडियम में यूज करते हो? Because when H2S gas ionize then H2 minus concentration is sufficient for PPT.
of second as well as fourth group. क्योंकि जब तुम मीडियम को एसिडिक नहीं करोगे, जब तुम मीडियम को एसिडिक नहीं करोगे तो इतने सल्फाइड आयन आ जाएँगे कि वो दूसरे और चौथे ग्रुप के कैटायंस का प्रेसिपिटेट दे देंगे। और हमारे को तो लफड़ा हो गया, बोले चौथे का अभी थोड़ी चाहिए यार, अभी तो दूसरे का ही चाहिए। तो हम क्या करेंगे, पहले ही दिमाग लगा लेंगे, बोले H2S को बोलेंगे कि तुझे जाना तो है लेकिन मीडियम एसिडिक रखूँगा। क्यों रखूँगा? But in acidic medium sulphite ion concentration decrease हो जाएगा due to the common ion effect. हमने मीडियम को एसिडिक ले लिया, कॉमन आयन इफेक्ट की वजह से रिएक्शन को बैकवर्ड रखा थोड़ा सा, तो हमारे पास सल्फाइड आयन कम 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 आए, और कम आए तो चौथे वाला तो टच भी नहीं कर पाएगा इनको। और सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन अगर कम रही तो चौथे से हम फ्री हो गए, अब हमारे को दूसरे ही मिलेंगे सिर्फ। क्लियर? स्वाद आ गया? आ गया तो लाइक कर दो। ओके, क्लियर हुआ बेटा? बहुत बड़ा सवाल है। अब अगला सवाल, अगला सवाल ये जो इस बार इसका उल्टा, इसका उल्टा, इसका उल्टा सवाल अगला देख। Why H2S gas is used in basic medium for group fourth cations? Group second के लिए तुमने एसिडिक मीडियम में H2S मिलाई, ग्रुप फोर्थ के लिए अब तुम वापस बेसिक मीडियम में H2S मिला रहे हो। देख लो, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, इस, इस सवाल को मुझे करवाना ही नहीं है, क्योंकि यह सवाल तुम्हें समझ आ गया, यह सवाल तुम्हें समझ आ गया, क्योंकि ग्रुप फोर्थ के लिए मुझे सल्फाइड आयन ज्यादा चाहिए, और ज्यादा चाहिए तो मैं मीडियम बेसिक लूँगा। अब yes Ishika, to increase concentration of sulphide ion, very good बेटा, है ना, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, है ना। अब, अब हमें सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा चाहिए, अब तो हमें सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा चाहिए, तो इसीलिए ग्रुप फोर्थ में हम बेसिक मीडियम को यूज कर रहे हैं ताकि हम ऑड आयन इफेक्ट लगाएँ। ऑड आयन कैसे लगाएँगे कि अब हम H2S ऐसे टूटेगा, बेसिक मीडियम हम NH4OH ले रहे हैं, NH4 प्लस और OH माइनस में उसका H प्लस और OH माइनस मिलके पानी बन जाएगा, ऑड आयन इफेक्ट बोलते हैं इसको। ये पानी जब बन जाएगा तो खटाखट खटाखट चीजें खत्म होएगी। जब इधर से प्रोडक्ट को तुम, इस प्रोडक्ट को आप जानते हो ना बेटा, अगर तुम प्रोडक्ट साइड से प्रोडक्ट को फटाफट यूज करते हो तो रिएक्शन जल्दी जल्दी फॉरवर्ड आती है। तो हम प्रोडक्ट को यूज करवा रहे हैं, ये प्रोडक्ट, ये प्रोडक्ट, ये मिल, मिल के पानी बना रहे हैं। ये जब पानी बना रहे हैं तो खटाखट खटाखट सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन बढ़ रही है, बोले जल्दी लाओ, because more sulphide ion concentration is required for the precipitation of group fourth. उसके बाद नीचे दूसरा सवाल है।
बेटा यही सवाल, यही सवाल अगले साल, यही सवाल अगले साल सारे बच्चों के लिए इस चैप्टर का खतरनाक इमेज क्रिएट कर देंगे अगर आ गए तो। कह रहे क्या है ये? चलो हो गया ये बात, तो आ जाओ आगे। बड़ा सवाल, Y N H four C L is added with N H four O H four group third. ये कल वाले जेई मेंस में आ चुका है, आई मीन 4 तारीख वाले में आ चुका है, पहली शिफ्ट में आई थिंक, हाँ पहली या मॉर्निंग, मॉर्निंग इवनिंग का तो आइडिया नहीं, बट 4 तारीख में पहले दिन ये सवाल आ चुका है। क्या आया है कि अमोनियम क्लोराइड क्यों ऐड करते हैं अमोनियम हाइड्रोक्साइड के साथ ग्रुप थर्ड के कैटायन के लिए। तो इसका भी मजेदार बात है बेटा, और मजेदार बात क्या है वो सुनो। हमें ग्रुप थर्ड को किस फॉर्म में प्रेसिपिटेट निकालना है? हाइड्रोक्साइड की फॉर्म में। जाके चेक कर लो, आलू फेंका करोगे हाइड्रोक्साइड बनाने हमें। ग्रुप थर्ड मतलब आलू फेंका करो, आलू फेंका करोगे हमको क्या बनाने हैं? हाइड्रोक्साइड बनाने हैं। अब हुआ क्या वो सुनो, अमोनियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम क्लोराइड जब मिक्स करते हो तो कॉमन आयन इफेक्ट लगता है। अब कॉमन आयन इफेक्ट हमें इंट्रोड्यूस करवाना है यहाँ पे, और कॉमन आयन इंट्रोड्यूस क्यों करवाना है? क्योंकि मुझे सेम चीज यहां पर भी हाइड्रोक्साइड आयन की कंसंट्रेशन कम चाहिए, क्योंकि सिर्फ एल्यूमिनियम, आयरन और कॉपर, सॉरी क्रोमियम, आलू फेंका करो, एल्यूमिनियम, आयरन और कॉपर ये तो कम में ही बना लेंगे, लेकिन अगर ज्यादा रह गया, लेकिन अगर ज्यादा रह गया, ज्यादा रह गया तो नीचे बैठा हुआ मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी आ जाएगा, और मैग्नीशियम अगले ग्रुप में बैठा है आगे, तो हम चाहते हैं कि मैग्नीशियम का हाइड्रोक्साइड आके डिस्टर्ब ना करे, इसीलिए हमको हाइड्रोक्साइड आयन की कंसंट्रेशन कम करनी है। भाई ऊपर वाला है, मैग्नीशियम नीचे है, ऊपर वाले को कम OH माइनस दोगे तब भी पीपीटी बना देगा, सेम सल्फाइड की तरह सोचो, ऊपर वालों को कम सल्फाइड दिए तब भी पीपीटी बना लिए, समझ रहे हो ना बात को। इसी तरह से यहां पर भी ऐसा है कि यहां पर भी हमें OH माइनस का हमें कम चाहिए कंसंट्रेशन, क्योंकि ज्यादा हुआ तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा, और ज्यादा होने पे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बन गया तो हमारा तो लपड़ा हो गया भाई, हमारा तो लपड़ा हो गया। कौन सा लपड़ा हो गया? ये वाला लपड़ा हो गया, ये देखो ये लपड़ा, ये लपड़ा, ये इसका प्रेसिपिटेट आ जाएगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का, ये भी पीपीटी होता है। चलो ये पीपीटी नहीं होता, ये पीपीटी नहीं होता, तो इनकी तो टेंशन नहीं है, NaOH soluble होता है, KOH soluble होता है, लेकिन मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड तो प्रेसिपिटेट होता है। Hydroxides, all hydroxide are insoluble, ठीक है, एक्सेप्ट लो फाई, तो ये तो नहीं बन रहे पर ये तो बनेगा। अब लफड़े वाली बात हो गई। और ये सवाल क्यों आया? क्योंकि इस पे स्टार लग रहा है, मतलब ये सिलेबस में है, और ये भी दोनों सिलेबस में है, इसीलिए उन्होंने ये सवाल पूछ लिया, क्योंकि थर्ड और सिक्स्थ ग्रुप दोनों से ये कनेक्टेड हैं।
तो याद रखिएगा बेटा, हमको क्यों इस तरह की चीज करनी पड़ रही है, ताकि हमको सिक्स्थ ग्रुप का अमोनियम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का प्रेसिपिटेट ना आ जाए, उसके लिए हमें हाइड्रोक्साइड आयन का कंसंट्रेशन कम रखना है। ओके, और कितनी देर लगेगी पूछने वाले? चलो भाई, बीच में मैंने ये थोड़ा सा तुम्हारा टेस्ट चेंज किया, तुम्हें बताया, क्योंकि फिर हो सकता हो बहुत सारे बच्चे लास्ट में छोड़ के चले जाएं, तो मैंने तुम्हें बताया कि लेवल क्या है, ऐसे सीखो इसको। चीजें जब सिखाई जाती है तो चीजें अच्छी भी लगती हैं और चीजों से चीजों से प्यार भी होता है और चीजें याद भी रहती है। तो मैंने ग्रुप फर्स्ट तो क्लियर कर ही लिया था, अब हम ग्रुप सेकंड पे आ जाते हैं बेटा, है ना। बीच में मैंने आपको ये थोड़े बहुत सवाल थ्योरेटिकल क्वेश्चंस करवा लिए, हालांकि आंसर्स लिखे हुए थे समय बचाने के लिए, बट ऐसा नहीं है कि वो आपके समझ नहीं आए होंगे। आप नोट्स पढ़ोगे, आपके एक एक चीज क्लियर हो जाएगी। Test for the group second. First group अगर प्रेजेंट है ठीक, नहीं है तो भी ठीक। तो दो तरीके हैं, या तो तुम डायरेक्ट ओरिजिनल सॉल्यूशन लेके H2S in presence of dilute HCl डाल दो। भाई अगर डायरेक्ट OS लेते हो, भाई डायरेक्ट ही सेकंड ग्रुप का टेस्ट कर रहे हो तुम, मान लो, जो कि करना नहीं चाहिए, पर वरना मेन प्रॉपर तरीका क्या होता है कि ग्रुप फर्स्ट का फिल्टरेट लेके आओ, ग्रुप फर्स्ट का फिल्टरेट लेके आओ और वहां पे H2S डालो डाइल्यूट HCl की प्रेजेंस में, ठीक है, H2S ही डालनी है हमको। और ऐसा क्यों करते हैं हम एसिडिक मीडियम में H2S, ये भी हमको पता है, हमने सीख लिया, ताकि कंसंट्रेशन कम रहे। तो हमें यहां पर प्रेसिपिटेट मिलेंगे और प्रेसिपिटेट भी अलग अलग कलर के मिलेंगे। अगर ब्लैक आता है तो PbS, HgS और CuS हो सकते हैं। ये हमारे सिलेबस में है नहीं, बस देख लो, खाली खाली देख लो। लेकिन यहां पे हमारे पास दो तरीके हैं, एक ग्रुप सेकंड में सब ग्रुप बने हुए हैं, सेकंड ए और सेकंड बी। तो एक येलो अमोनियम सल्फाइड होता है, इनमें से सारे, अब ये प्रेसिपिटेट आ गए, अब आप इस प्रेसिपिटेट को येलो अमोनियम सल्फाइड के साथ रिएक्शन करवा लो, अगर सॉल्युबल हो गए तो सेकंड बी है, और अगर सॉल्युबल नहीं हुए तो सेकंड ए है। और सेकंड ए हमारे सिलेबस में है, और उसमें से भी सिर्फ वो पीबी और सीयू ही हमारे सिलेबस में है, ये दो ही है हमारे सिलेबस में बस। होगी पंजाबी कुड़ियां सीधी बिंदास, वो सेकंड ए है, और ऐसे सब टन टनाटन वो सेकंड बी है। तो सेकंड बी का तो एक भी हमारे सिलेबस में नहीं है, सेकंड ए के दो हैं हमारे पास। होगी पंजाबी कुड़ियां सीधी बिंदास में से सिर्फ पंजाबी और कुड़ियां हमारे सिलेबस में है, है ना। सीधी बिंदास है या क्या है वो नहीं पता, सिलेबस में पंजाबी और कुड़ियां होनी चाहिए, ठीक है भाई।
तो आ जाओ फिर आगे बढ़ते हैं। हमको तो ये सब तो चीजें हमको पता ही है, छोड़ो ना ये, हम तो डायरेक्ट लेड का टेस्ट ही कर लेते हैं ना, ठीक है। अब वो जो ब्लैक पीपीटी आया हम उसे लेड का मान रहे हैं क्योंकि हमारे सिलेबस में वही है यार। अब लेड का ब्लैक पीपीटी है, उसको हम डाइल्यूट HNO3 के साथ रिएक्शन करेंगे, तुम बताओ क्या बनेगा। ये पीपीटी है, HNO3 गया तो NO3 बन जाएगा, लेड का नाइट्रेट बन जाएगा, ऑल नाइट्रेट्स आर सोल्यूबल, बस हो गया सोल्यूबल। लेकिन तुम्हें अभी रुकना थोड़ी, मैंने कहा ना चलते रहो, मजे रहो, ठोक बजा के बात करना है। लेड सल्फाइड कंसंट्रेट HNO3 घुल गया, घुल गया तो मन को शांति थोड़ी है, फिर से इसका पीपीटी बनाएंगे। कंसंट्रेट डाइल्यूट H2SO4 सल्फेट बन गया, व्हाइट पीपीटी आ गया, घुल गया, फिर पीपीटी आ गया। यार अभी फिर मैं तो नहीं मानूंगा, बोले अच्छा तू नहीं मानेगा तो क्या करेगा, अब मैं अमोनियम एसीटेट मिलाऊंगा, एसीटेट लेड के साथ चिपकेगा, लेड एसीटेट फिर से सोल्यूबल हो जाएगा। ये चाहे इस फॉर्म में देख लो चाहे इस फॉर्म में देख लो, एक ही बात है, एक ही बात है दोनों। अमोनियम का ये एसीटेट वाला कॉम्प्लेक्स देख लो चाहे ये देख लो, दोनों एक ही बात है, किसी भी फॉर्मेट में देख लो, ये फिर से घुल गया, मतलब पीपीटी सॉल्यूबल, पीपीटी सॉल्यूबल। फिर मजा आ रहा, कह नहीं अब तो मैं डाई पोटेशियम क्रोमेट मिलाऊंगा, कह रहा हाँ, कह रहा हाँ, और पोटेशियम क्रोमेट मिला दो, फिर फिर पीपीटी, फिर पीपीटी आ गया, अब येलो आ गया, फिर मैं NaOH मिलाऊंगा, वो भी एक्सेस, फिर से सॉल्यूबल हो गया। अब देख चला करा क्या, उसी एक टेस्ट ट्यूब में लगातार चीजें खाट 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 ऐड किए जा रहे हैं। टेस्ट ट्यूब पीबीएस, ओ हो हो पीबीएस ब्लैक पीपीटी, ठीक है कोई बात नहीं, ब्लैक पीपीटी HNO3 क्या बन गया, कह रहा लेड नाइट्रेट, घुल गया, बोला हाँ घुल गया, ठीक है, डाइल्यूट H2SO4, ओ व्हाइट पीपीटी क्या बन गया, PbSO4, हाँ ठीक है वापस गोल लूंगा, लेड एसीटेट लिया, अमोनियम एसीटेट लिया, अमोनियम एसीटेट लिया, एसीटेट लेड एसीटेट बन गया, क्या हो गया, घुल गया। नहीं नहीं फिर से इसको तो मैं पीपीटी बनाऊंगा, मेरे को मजा नहीं आ रहा। कह रहा अच्छा ऐसे बात, पोटेशियम क्रोमेट मिला दे, लेड क्रोमेट बन गया, येलो पीपीटी, कह रहा अच्छा नहीं नहीं फिर गोलूंगा, NaOH मिला दे, फिर घुल गया। समझ आ रहा है? कुछ भी इसमें ऐसा परेशान करने वाला बात नहीं है, कोई भी परेशान करने वाली बात नहीं है। ऐसे बस खाली तुमको बस रिवाइज करना है, किसमें क्या बनना है, किसमें क्या बनना है, किसमें क्या। अब मैं तुमको ये पूछूं कि लेड एसीटेट में पोटेशियम क्रोमेट मिलाऊंगा तो क्या बनेगा, डायरेक्ट सवाल इस टुकड़े से पूछ लूं तो क्या तुम नहीं बता सकते कि येलो प्रेसिपिटेट आएगा लेड क्रोमेट का?
अब आता है copper, copper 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 का टेस्ट देखते हैं, कॉपर का टेस्ट देख लेते हैं। आज भी कॉपर, कॉपर का ब्लैक पीपीटी, ठीक है, क्या होगा? CuS, वो भी ब्लैक, वही सेम चीज, फिर HNO3 मिलाओ, क्या बनेगा? कॉपर नाइट्रेट। क्योंकि ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो सल्फर है, H2O है, NO है, सब बन गया इधर। लंबे समय तक अगर आप इसको गर्म करोगे तो लास्ट में हमें ये सब चीजें अगर आपको याद नहीं भी रहती तो चलेगा, CuSO4 का ब्लू, ब्लू सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। क्यों बन गया ये CuSO4 का ब्लू सॉल्यूशन? क्योंकि हीट करने पर जो HNO3 है ना, वो इस सल्फर को सल्फेट में बदल देता है। ये देखो, ये रहा, ये सल्फर को सल्फेट में बदल देगा और यही सल्फेट कॉपर प्लस टू के साथ ऐड होके CuSO4 बन जाएगा। ये ब्लू सॉल्यूशन हो गया। अब आप इसमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड मिला दो तो क्या होगा? कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर सल्फेट का बेसिक कॉपर सल्फेट का एक पीपीटी आ जाएगा। फिर इसमें आप अमोनियम हाइड्रोक्साइड मिला दो और एक्सिस, और एक्सिस में अमोनियम हाइड्रोक्साइड का मतलब है NH3, और वो क्या होता है? लिगेंड। तो क्या बन जाएगा? CuNH3 4SO4 deep blue colour का सॉल्यूशन बन गया। ये पहले ही बता रखे हैं ये सब कि डीप ब्लू कलर का सॉल्यूशन होता है, ये कॉम्प्लेक्स ये वाला। फिर एसिटिक एसिड मिला दो, आपको पता है कि इसको मैं वापस पीपीटी बनाना चाहता हूं, ठीक है, वापस इसको आपको पसंद नहीं आ रहा ये कॉम्प्लेक्स, वापस इसको सल्फेट बनाओगे, नॉर्मल SALT बनाओगे, कैसे बनाओगे? तो क्या करोगे, इस कॉपर को फ्री तो करोगे, कॉपर को फ्री करोगे। अब आपको ये पसंद नहीं आ रहा, पसंद नहीं आ रहा है तो इसमें इसको कॉम्प्लेक्स बनाने वाला है कौन? अमोनिया। तो तुम एसिड लेके आओ। अमोनिया जब भी एसिड को देखती है अमोनियम बन जाती है। तो इस अमोनिया को लालच दिया तुमने एसिटिक एसिड का, कह रहे कि यार तू अमोनिया हट, CuSO4 ही चाहिए हमें तो सादा वाला। तो अमोनिया अमोनिया को हटाने के लिए तुमने एसिड लिया, एसिड अमोनिया को जाके खाएगा और अमोनियम बनाएगा। अमोनिया फ्री हो गई, अमोनियम बन के गायब। अब बचा सिर्फ CuSO4। अरे अमोनिया हटा दो, सिर्फ CuSO4 बना, ये CuSO4 आ गया। ये सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट है। CuSO4 में अगर तुम K4FeCN6 मिलाते हो, K4FeCN6 मिलाते हो तो चॉकलेट ब्राउन कलर का पीपीटी आता है, जिसका फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है, है ना, और जिसका फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है और ये टेस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वापस सुन लो एज इट इज, ये थोड़ा सा, ये थोड़ा सा मुश्किल है और थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, है ना। कॉपर का टेस्ट है, मुश्किल भी है और इंपॉर्टेंट भी है। कुछ नहीं करना है, सल्फाइड को HNO3 के साथ रिएक्शन करते हो तो पहले तो कॉपर नाइट्रेट का सॉल्यूशन बनता है, लेकिन उसी को अगर लगातार आप हीट करते रहते हो तो फाइनली वो जो HNO3 होता है वो उस सल्फर को सल्फेट में बदल देता है, और उस सल्फेट की वजह से फाइनली वो नाइट्रेट में ना रहकर कॉपर सल्फेट में आ जाता है ब्लू कलर के सॉल्यूशन में।
अब उस पहले कॉपर सल्फेट को तुमने इस फॉर्मेट में लिया, फिर इसी को वापस कॉपर सल्फेट में बदल दिया, और फाइनली उस कॉपर सल्फेट को तुमने K four F E C N six के साथ रिएक्शन करवा के C U two F E C N six chocolate brown PPT बना दिया। ये कोऑर्डिनेशन की एप्लीकेशन chemistry में मैंने बैचेस के अंदर तो पढ़ा रखा है, हजार से कम हो गए हैं लोग अब, मैं समझ सकता हूं, और पूछे जा रहे हैं लगातार कि सर ये कितना बाकी है। अरे बस थोड़ा सा ही है, देख ले, आजा नेक्स्ट, मेरे को क्या करना है। ग्रुप थर्ड, ग्रुप थर्ड की बात करते हैं, आ जाओ जल्दी आ जाओ। ये लो, ये कुछ कॉपर के टेस्ट दिए हुए हैं, ये तुम देख लेना, क्योंकि इसमें एक भी टेस्ट ऐसा नहीं है जो तुम्हें समझ नहीं आएगा, सब पहले कहीं ना कहीं करवा रखे हैं, देख लेना। एक ही नया है कि अगर कॉपर प्लस टू आई माइनस के साथ रिएक्शन करता है तो पहले C U two I two plus I two, नहीं ये भी करवा दिया, ये भी बना दिया, दूध और बॉर्नविटा वाला है ये, दूध बॉर्नविटा ओवरऑल ब्राउन, ये बॉर्नविटा, ये बॉर्नविटा ओवरऑल ब्राउन करवा दिया। ये भी करवा रखा है K three C U C N four, ये भी, ये तुम खुद ही देख लो, पहले हाइड्रोक्साइड बनेगा, अब कॉपर इसके साथ रिएक्शन नहीं करेगा क्योंकि वो बेसिक है, ये हाइड्रोक्साइड बनेगा, लेकिन एक्सिस N H four O H के साथ ये रिएक्शन कर जाएगा क्योंकि यहाँ पे एन एच थ्री लिगेंड की तरह काम कर जाएगा। और ये अभी पीछे बता ही दिया कि डायरेक्ट कॉपर प्लस टू के साथ अगर तुम के फोर एफ ई सी एन सिक्स मिलाते हो तो डायरेक्ट ये चॉकलेट ब्राउन पीपीटी बन ही जाएगा। तो ऐसा इसमें एक भी नहीं है जो तुम्हें समझ नहीं आया, ठीक है, एक भी ऐसा नहीं है, क्योंकि तुम्हें अल्टीमेटली समय देना ही पड़ेगा। Group third, test for the group third. Group third F E three plus A L three plus NEET में है, सी आर वाला हमारे सिलेबस में नहीं है। तो फिल्ट्रेट ऑफ ग्रुप सेकंड ले लो, पीछे वाला, उसमें गर्म करो कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री, गर्म इसलिए किया ताकि एच टू एस उड़ जाए, और कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री इसलिए मिलाया ताकि अगर कोई प्लस दो वाला एफ ई बन, मतलब अगर एच टू एस ने किसी आयरन को प्लस दो बना दिया है तो ताकि वो वापस उसको प्लस तीन में ले जाए। अब ऐड करेंगे हम ग्रुप रिएजेंट, वो रहा हमारा ammonium hydroxide in presence of ammonium chloride, और ऐसा भी इसलिए करते हैं ताकि हाइड्रोक्साइड आयन की कंसंट्रेशन कम हो जाए और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का प्रेसिपिटेट आने से बच जाए, क्योंकि वो नीचे आगे ग्रुप सिक्स्थ का है। तो ये भी इसलिए मैंने ये सवाल भी करवा दिया कि क्यों अमोनियम हाइड्रोक्साइड इसकी प्रेजेंस में मिलाया जाता है, to introduce common ion effect. तो हमारे पास जब भी हम ऐसे करेंगे तो पीपीटी आएंगे, gelatinous white PPT, red brown PPT और ग्रीन। अच्छी बात यह है कि इन तीनों का कलर अलग अलग है, इसलिए हमें माथा फोड़ी नहीं करनी पड़ती है कि किसका है। तो सिंपल सी बात है, जिलेटिनियस व्हाइट पीपीटी आएगा और रेड ब्राउन आएगा, हमको तो इन दोनों से मतलब है, क्रोमियम का ग्रीन होता है, पर हमें इन दोनों से मतलब है।
और ये सब HCl में सॉल्यूबल होते हैं। पूछो क्यों? कि इसमें HCl मिलाओगे AlCl3 बनेगा, इसमें HCl मिलाओगे FeCl3 बनेगा, इसमें HCl मिलाओगे CrCl3 बनेगा, और all chlorides are water soluble except आज होगा प्रभात। ठीक है बेटा, तो इसका मतलब है ये सब के सब डाइल्यूट HCl में सॉल्यूबल होंगे। तो पहले हम क्या करेंगे, इन सब में HCl ही मिलाएंगे। डाइल्यूट ले लो, कंसंट्रेट ले लो, फर्क नहीं पड़ता है ना। जो डाइल्यूट में घुल रहा है वो कंसंट्रेट में भी घुलेगा बेटा, जो डाइल्यूट में घुल रहा है वो कंसंट्रेट में भी घुलेगा। ये डाइल्यूट HCl भी ले सकते हो आप यहाँ पे। तो ये रहा वो पीछे वाला एल्यूमिनियम का हाइड्रोक्साइड, व्हाइट जिलेटिनियस पीपीटी, मिला दिया HCl, बन गया AlCl3। जैसे ही AlCl3 बना, अब इस सॉल्यूशन को दो पार्ट में डिवाइड कर दो। पहले पार्ट में NaOH मिलाओ, अगेन जिलेटिनियस व्हाइट पीपीटी आ गया NaOH मिलाते ही, और ज्यादा मिलाओ सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बन गया। इसका नाम मैंने पहले ही बता दिया था, स्टार्टिंग में ही बता दिया था कैसे बनता है। दूसरे पार्ट में AlCl3 है बेटा, और ये इंपॉर्टेंट है और इसको लेक टेस्ट बोलते हैं। लेक टेस्ट क्यों बोलते हैं? क्योंकि झील जैसा नीला नीला रंग दिखेगा अभी आपको बाद में कि ये AlCl3 है, इसमें आपने ब्लू लिटमस मिलाया, क्योंकि AlCl3 है कैसा, एसिडिक। अरे भाई HCl है, AlCl3 किससे बना हुआ है? AlCl3 किससे बना हुआ है? एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड और HCl से। HCl acid है और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड वीक बेस है, एम्फोटेरिक है, वीक बेस है, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से बना हुआ salt एसिडिक ही होगा, और जब एसिडिक होगा तो ब्लू लिटमस मिलाओगे तो लाल हो जाएगा, क्योंकि ये तो एसिडिक है। अरे भाई ये तो एसिडिक है, तो ब्लू मिलाओगे तो क्या हो जाएगा, लाल हो गया। अब लाल को वापस नीला कैसे करोगे, तो फिर से बेस मिला दो। अब हमने इसने ड्रॉप वाइज अमोनियम हाइड्रोक्साइड मिलाना है। तो पेप लिटमस सॉल्यूशंस भी होते हैं, पेपर नहीं सॉल्यूशंस भी होते हैं। तो यहां ब्लू लिटमस सॉल्यूशन मिलाया, लाल हो गया। यहां पे बेस मिलाया, वही लाल फिर से ब्लू हो गया। और जब ये ब्लू हुआ ना, तो क्योंकि ये पहले तो बनता है जिलेटिनियस व्हाइट पीपीटी, क्योंकि हाइड्रोक्साइड है, तो पहले क्या बनेगा, जिलेटिनियस व्हाइट पीपीटी, मतलब हल्का हल्का जेल जैसा पीपीटी बनेगा, और ऊपर से तुमने बेसिक मीडियम डाल दिया तो कलर लाल से हो गया ब्लू। अब ब्लू कलर का जिलेटिनियस पीपीटी दिख रहा है और ऊपर तैर रहा है, तो ये एक झील जैसा नजर आता है। झील समझते हो, लेक, लेक, ये लेक टेस्ट है, ये लेक टेस्ट है, झील मतलब वो तैरता हुआ ब्लू कलर का PPT, lake like floating blue PPT. Reason है बेसिक NH4OH रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देगा, और क्योंकि यह हाइड्रोक्साइड है तो इस एल्यूमिनियम को वापस एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बना देगा, लेकिन इस बार उसका कलर थोड़ा थोड़ा नीला रहेगा, और इसको बोलते हैं लेक टेस्ट। ये सिलेबस में है बेटा, लेक टेस्ट है ना।
अरे सर टफ चैप्टर है। फिर अभी आज के लेक्चर के बाद दो ही चीजें होंगी भाई, या तो वाकई में पढ़ लेंगे या ढंग से ही छोड़ देंगे इसको, कह रहे हटा रहे यार क्या पंचायती है। आ जाओ आयरन के लिए पढ़ लेते हैं बेटा, फेरिक आयन के लिए वही सेम चीज, इसका पीपीटी कंसंट्रेट HCl FeCl3 सॉल्यूशन बन गया, ठीक है। येलो कलर का सॉल्यूशन होता है बेटा ये। इसको टू पार्ट में डिवाइड कर दो, जैसे पीछे वैसे किया, इसको भी दो पार्ट में टेस्ट ट्यूब में बांट दो। पहले पार्ट में क्या करोगे, पहले पार्ट में K four F E C N six मिला लो, थोड़ा सा मिलाओ। जब आयरन के प्लस तीन में K four F E C N six मिलाते हैं तो प्रसियन ब्लू कलर का पीपीटी आता है, है ना। ये आपने कोऑर्डिनेशन में पढ़ा हुआ है F E four F E C N six, जिसमें आयरन बाहर वाला आयरन तीन में और अंदर वाला आयरन दो में रहता है, तो आयरन तीन और दो दोनों ऑक्सीडेशन स्टेट में है और इसको बोलते हैं प्रशियन ब्लू पीपीटी। और यहां पे अगर तुम इसको थोड़ा नहीं और एक्सेस में मिला देते हो तो एक कोलोइड सॉल्यूशन बन जाता है, कोलोइड, कोलोइड सॉल्यूशन बनता है ये। और कोलोइड सॉल्यूशन क्यों बनता है? स्टेट चेंज नहीं हुई, बस बाहर बैठे हुए चार आयरन थे, अंदर अगर एक्सेस में मिलाओगे तो पोटेशियम आयन इसको बोलेगा कि चल निकल, थोड़ी हवा आने दे, तो ये बोलेगा कि K F E F E C N six. देखो आयरन अभी भी बाहर वाला तीन में है, अंदर वाला दो में है, फर्क नहीं पड़ता, इसीलिए ब्लू कलर तो अभी भी है। फर्क यह है कि वो प्रेसिपिटेट है और ये सॉल्यूबल होता है, कोलोइड होता है बेटा, ये ये पीपीटी नहीं होता। इसीलिए याद रखना, अगर सवाल आता है कि प्रशियन ब्लू का फॉर्मूला क्या है, तो प्रशियन ब्लू का फॉर्मूला दोनों है, लेकिन पूछता है कि प्रशियन ब्लू की पीपीटी का फॉर्मूला क्या है, प्रेसिपिटेट क्या है, तो प्रेसिपिटेट में फिर ऊपर वाला फॉर्मूला ही देना, क्योंकि जब पोटेशियम आयन ऐड हो जाएगा तो पीपीटी बनने की नीयत कम हो जाएगी, क्योंकि वो तो वैसे ही लो फाई होता है, इसीलिए ये सॉल्यूबल हो चुका है। ठीक है बेटा, पार्टिकल साइज का फर्क आ जाता है बेसिकली, इसमें पार्टिकल साइज जो है ना वो छोटी हो जाती है, ठीक है, इस वजह से वो कोलोइड की फॉर्म में आ जाता है, वो पीपीटी की फॉर्म में, ये कोलोइड की फॉर्म में। सर कितना कमा लेते हो? वाह, मयंक कुमार पूछ रहा। बस इतना कि दाल रोटी चल मिल जाए। दूसरे पार्ट में एससीएन मिला लो, अरे एससीएन माइनस मिला लो या के एससीएन ले लो, थायोसाइनाइड, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ब्लड रेड कलर का सॉल्यूशन आ जाएगा। और या F E S C N three लिख दो या F E S C N two plus लिख दो, एक ही बात है, किसी भी फॉर्म में लिख दो, ब्लड रेड कलर आता है, ठीक है। और ये है तो, तो सब, ये मत मान लेना कि ये तुम्हारे सिलेबस में नहीं है, है बेटा, है ना। आ जाओ आगे।
ग्रुप फोर्थ, थर्ड हो गया, फोर्थ की बात कर लेते हैं, आ जाओ। फोर्थ का रिएजेंट H2S basic medium में, और क्यों? क्योंकि H2S में सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा चाहिए, तो ये किया पीपीटी, नो पीपीटी मतलब ग्रुप फोर्थ कैटायन एब्सेंट। अगर पीपीटी आया और पीपीटी को डाइल्यूट HCl मिलाया तो पीपीटी अगर डिसॉल्व हो जाए डाइल्यूट HCl में तो वो MnS और ZnS है, और अगर सॉल्यूबल नहीं होए तो वो NIS और COS है। अरे निको मंजन ही तो है ओ भाई, फोर्थ ग्रुप में है क्या? निको मंजन, निको मंजन, ये फोर्थ ग्रुप है निको मंजन। तो होता क्या है कि पहले जो पीपीटी आता है उस पीपीटी के कलर देखो, अगर व्हाइट पीपीटी आया तो, तो क्या है, ZnS confirm ही हो जाएगा वहां पर। बफ कलर का फ्लैश, मांस जैसे कलर का, मांस कलर, मांस का कलर देखा है आपने? मीट, मीट का कलर देखा है कैसा होता है? एकदम पिंक पिंक टा है ना, वो MnS होता है, बफ कलर। ब्लैक हुआ तो NIS और COS होंगे, ठीक है। हालांकि इसको और तरीका है, डाइल्यूट HCl तुम मिला दो, अगर डाइल्यूट HCl मिलाने पर सॉल्यूबल नहीं होते हैं तो वो NIS और COS हैं, और अगर सॉल्यूबल हो जाते हैं तो वो MnS और ZnS है, ठीक है भाई। अगर ये सॉल्यूबल नहीं हुए तो अब हम इनमें से ये दोनों हो सकते हैं, और दोनों हो सकते हैं तो हम क्या करेंगे, एक्वारेजिया मिला के या हॉट एंड कंसंट्रेट HNO3 मिला के इनको घोल देंगे। घुल गए और पिंक कलर आ गया तो कोपा, कॉपर प्लस, कोबाल्ट प्लस टू है, और अगर ग्रीन कलर आया तो Ni2 plus है, ठीक है। Ni2 plus का ग्रीन कलर होता है, याद रख लेना। तो अब इनके इसमें तो कोई मतलब नहीं है, टेस्ट से मतलब है, हम टेस्ट कर लेते हैं। तो हमारे सिलेबस में जिंक है और Ni है, तो पहले हम जिंक का टेस्ट करते हैं। वही ZnS की पीपीटी आ गई, कौन सी? व्हाइट, डाइल्यूट HCl मिलाया, सॉल्यूबल हो गया, ZnCl2 बन गया, ठीक है। इसका पार्ट ए और पार्ट बी सेम चीज, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। पहले पार्ट में NaOH मिलाया, पहले तो जिलेटिनियस व्हाइट पीपीटी आया और NaOH मिलाया, लास्ट में ये वाला कॉम्प्लेक्स बन गया, सॉल्यूबल हो गया, ये अच्छे से पहले बता चुका हूं। फिर पार्ट बी है, पार्ट बी में अमोनियम हाइड्रोक्साइड मिलाया, ठीक है, पार्ट बी में अमोनियम हाइड्रोक्साइड मिलाया, ठीक है। क्यों मिलाया? न्यूट्रलाइज करने के लिए, क्योंकि ZnCl2 acidic medium में बना हुआ है, वो वीक, वीक बेस है और ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो ये क्या बनेगा, ऐसा न्यूट्रलाइजेशन हुआ। फिर K4FeCN6 मिलाया इसके अंदर, और K4FeCN6 के अभी तक हम तीन पढ़ चुके हैं। कॉपर के साथ रिएक्शन जिसमें चॉकलेट ब्राउन पीपीटी बना था K4FeCN6 का कॉपर प्लस टू के साथ, K4FeCN6 का आयरन प्लस तीन के साथ प्रशियन ब्लू कलर बना था, और K4FeCN6 का Zn plus two के साथ ब्लू व्हाइट पीपीटी बनता है। ये ब्लू व्हाइट पीपीटी है ZnFeCN6। यहीं पे अगर Cu2 लिख दोगे, इसकी जगह Cu2 लिख दोगे तो हो जाएगा चॉकलेट ब्राउन पीपीटी, ये वाला सेम रहेगा।
और यहाँ लिख दोगे अगर F E four F E C N six whole thrice three, यहाँ इधर थ्री, तो वो हो जाएगा प्रशियन ब्लू कलर का पीपीटी। ये रिएक्शन की फॉर्म में लिखा हुआ है, जरूरी नहीं है वो ऊपर समझ आ गया तो ये भी समझ आ जाएगा, नीचे वाला रिएक्शन की फॉर्म में लिखा हुआ है, ठीक है बेटा। आ जाओ आगे, अगला क्या है, एन आई। मजेदार बात है कि एन आई सबसे प्यारा है, एन आई सबसे प्यारा है। पूछो क्यों? क्योंकि एक ही टेस्ट है इसका, पता ही लग जाता है सीधा, और वो भी कौन सा, डीएमजी वाला। कौन सा? डीएमजी वाला। डीएमजी मतलब dimethyl glyoxime, rosy red PPT, rosy red PPT है ना, ब्रिलियंट रेड भी लिखता है इसको। ये देखो ब्लैक एनआईएस एक्वारेजिया घुल गया, NiCl2, ग्रीन कलर का सॉल्यूशन है, NH4OH बेसिक मीडियम में डीएमजी मिला दो, पहले DMG negative DMG negative dimer बना लेंगे और एनआई को फंसा देंगे, रोजी रेड पीपीटी। ये सब कॉम्प्लेक्स करवा चुका हूं, इस कॉम्प्लेक्स के बारे में ढेर सारे सवाल जो है मैं एक साथ करवा चुका हूं, ऑप्टिकली इनएक्टिव, स्क्वायर प्लेनर, सब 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 पढ़ा चुका हूं। इसमें कोई चीज ऐसी नहीं है बताने वाली, सब आता है तुमको। आता है कि नहीं आता है पहले ही बताओ। अब आता है ग्रुप पांच, पांचवा ग्रुप, फिर छठा और फिर जीरो, तीन चार स्लाइड और आ जाओ। पांचवा ग्रुप, बहुत बढ़िया, पांचवा ग्रुप। दो तरीके हैं, या तो तुम ओरिजिनल सॉल्यूशन ले लो तो तुम्हें ये सब मिलाने पड़ेंगे, या तुम पीछे वाले का फिल्ट्रेट ले लो और पीछे वाले के फिल्ट्रेट में ये दोनों तो प्रेजेंट हैं, सिर्फ अमोनियम कार्बोनेट मिलाना है, बाकी सब पहले से हैं। बाकी सब मतलब ये दोनों, ये दोनों तो पीछे मिले हुए हैं। अगर तुम ओरिजिनल सॉल्यूशन लेते हो, फिल्ट्रेट नहीं लेते हो, ओरिजिनल सॉल्यूशन लेते हो तो तो सब मिलाने ही पड़ेंगे तुमको। और अगर तुम फिल्ट्रेट लेते हो पहले वाले का मान लो, तो फिर तुमको खाली अमोनियम कार्बोनेट मिलाना है, क्योंकि बाकी सब तो पहले से प्रेजेंट है उसमें, पहले ही मिला दिए थे अमोनियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम क्लोराइड। तो होगा कुछ नहीं, यहाँ व्हाइट प्रेसिपिटेट आएंगे, आ गया व्हाइट प्रेसिपिटेट, तीनों ही व्हाइट देते हैं, तीन है, तीनों ही क्या देते हैं, व्हाइट देते हैं, तीनों के तीनों व्हाइट देते हैं। फिर एसिटिक एसिड मिलाना है इसमें, क्या करना है इसमें, एसिटिक एसिड मिलाता है, ये भी घुल जाएगा, ये भी घुल जाएगा, ये भी घुल जाएगा। PPT dissolve due to formation of acetates of calcium, barium and sulphate, strontium. इन सब के एसीटेट बनेंगे और एसीटेट तो सोल्यूबल होते हैं ना, all acetates are water soluble except आज होगा क्यों, है ना, तो ये आज होगा क्यों में से तो कोई है नहीं, तो इनको एसिटिक एसिड मिलाओगे तो ये सब के सब घुल जाएंगे, क्योंकि इन सब के एसीटेट बन जाएंगे, ठीक है।
आप चाहो तो यहाँ पे फ्लेम टेस्ट भी कर सकते हो, इसलिए थोड़ा सा बचा लिया जाता है प्रेसिपिटेट डायरेक्ट हीट में गर्म करने के लिए। फिर इसके तीन टुकड़े कर दो, part one, part two, part three, A B C. इसके ये जो घुल गया उसके तीन टुकड़े कर दो और तीनों टुकड़ों में देखो ऐसे मिला दो। ये पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी इसी सीक्वेंस में मिलाना है। पार्ट ए में पहले, तुम्हें नहीं पता, कोई सा भी एक पार्ट ए ले लो और उसमें पहले पोटेशियम क्रोमेट ही मिलाना है। अगर येलो पीपीटी आ गया तो वो BaCrO4 का पीपीटी है, और अगर पीपीटी नहीं आया, ठीक है, तो आगे बढ़ो, पार्ट टू में अमोनियम सल्फेट मिलाओ। अगर SrSO4 का पीपीटी आ गया, strontium sulphate, white PPT confirm है। पार्ट सी में अमोनियम ऑक्सलेट मिलाओ, white PPT of calcium oxalate, calcium two plus is confirm. अब देखो मजेदार बात, एमडीजे तो इधर है, जो बेरियम होता है ना तुम्हारा, वो इसके, इसके और इसके किसी के साथ नहीं घुलता, इसीलिए पहले ये दोनों नहीं मिला सकते। क्यों? क्योंकि एक एक कम कर देना बेटा। नीचे आओ, स्ट्रोंशियम, बेरियम, स्ट्रोंशियम, कैल्शियम, देख ले वापस देख, barium, strontium, calcium, B S C, और बी एस सी में एक एक चीज उड़ाते रहो, मतलब इसमें तीनों के साथ इंसॉल्यूबल है ये। और, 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 और स्ट्रोंशियम में एक हटा दो, बाकी के दो बच गए, ये दोनों के साथ इंसॉल्यूबल है। तीसरा कैल्शियम, दो हटा दो, ये सिर्फ ऑक्सलेट के साथ इंसॉल्यूबल है। अब मेरी बात सुनो, पहले अगर तुम ऑक्सलेट मिला दोगे किसी भी पार्ट में, वापिस सुनना बेटा, वापिस सुनना, ये मजेदार चीज तो यही है, मजे ले लेगा तुम्हारा कोई जैसे सवाल पूछ के। अगर तुम इन दोनों, इन तीनों पार्ट में से एक दो तीन कोई भी एक पार्ट उठाओ और अगर तुम अमोनियम ऑक्सलेट मिला देते हो तो ऑक्सलेट तो कैल्शियम का भी इंसॉल्यूबल है, ऑक्सलेट स्ट्रोंशियम का भी इंसॉल्यूबल है, और ऑक्सलेट तो बेरियम का भी इंसॉल्यूबल है। तो कैसे बोलोगे कि बेरियम है कि कैल्शियम है कि स्ट्रोंशियम है? कैसे बोलोगे? नहीं बोल सकते, नहीं बोल सकते। इसीलिए पहले ये नहीं मिलाना है अमोनियम ऑक्सलेट। उसी तरह से अगर तुम पहले, अगर तुम पहले अमोनियम सल्फेट मिला देते हो तो बेटा सल्फेट तो इसका भी इंसॉल्यूबल है और सल्फेट ऊपर वाले का भी इंसॉल्यूबल है। हाँ, तो कैसे बोलोगे कि बेरियम है कि स्ट्रोंशियम है?
इसीलिए सीक्वेंस में ही डालना पड़ता है। मतलब पहले तो क्रोमेट ही डालो, क्योंकि अगर क्रोमेट डालने पर, सुन ले बेटा, अगर क्रोमेट डालने पर प्रेसिपिटेट नहीं आया, अगर क्रोमेट डालने पर, पोटेशियम क्रोमेट डालने पर पीपीटी नहीं आया, तो डेफिनेटली बोल सकते हो कि बेरियम इज एब्सेंट, क्योंकि बेरियम ही है जो क्रोमेट के साथ पीपीटी देगा। तो इसीलिए पहले क्रोमेट मिलाया जाता है, पहले सीक्वेंस में मिलाया जाता है, पहले क्रोमेट ही मिलाया जाता है, क्योंकि क्रोमेट अगर पीपीटी नहीं दे रहा है तो इसका मतलब है बेरियम एब्सेंट है, लिख सकते हो। आगे बढ़ो, अब तुम कैल्शियम और स्ट्रोंशियम की बात करोगे। इसलिए याद रखना बेटा, ये सीक्वेंस में ही मिलाई जाती है, जिस तरह से ये ए इसी सीक्वेंस में मिलाना है, पहले क्रोमेट, पहले क्रोमेट, फिर ammonium sulphate and then ammonium oxalate. वापिस बोलो, वापिस बोलो, पोटेशियम क्रोमेट, पोटेशियम क्रोमेट पहले मिलाएंगे, पोटेशियम क्रोमेट पहले मिलाएंगे, पहले कोई और नहीं मिलाना है वरना हमारा टेस्ट खराब हो जाएगा। पोटेशियम क्रोमेट पहले मिलाना है, फिर अमोनियम सल्फेट मिलाना है और फिर अमोनियम ऑक्सलेट मिलाना है। स्टेप बाय स्टेप ही चलना है, वरना कंफर्मेटरी टेस्ट खराब हो जाएगा, नहीं बता पाओगे क्या एब्सेंट है क्या प्रेजेंट है। कॉमन सेंस है ना, ठीक है, याद रहेगा। इसी सीक्वेंस में, जिस सीक्वेंस में लिखे हैं उसी सीक्वेंस में बताना है बेटा। Group six, sodium, magnesium, potassium. Magnesium हमारे सिलेबस में है, टेस्ट ऑफ मैग्नीशियम डायरेक्ट कर लो, है ना। क्या मिलाया जाता है? सोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट मिलाया जाता है, तो मैग्नीशियम अमोनियम फॉस्फेट का व्हाइट पीपीटी आ जाता है। ये अभी इसमें जेईई मेंस में पूछा हुआ है कि ये कलर क्या होता है इसका, तो व्हाइट पीपीटी होता है। ये जेईई मेंस में पूछा हुआ सवाल है, ठीक है। कब पूछा? 2000 जनवरी वाले में पूछा, जनवरी जो पहले हुआ था ना, पहले वाली शिफ्ट में पूछा हुआ है, व्हाइट पीपीटी होता है। सवाल, अब तक मैग्नीशियम कार्बोनेट के प्रेसिपिटेट क्यों नहीं आए? वो आ जाने चाहिए थे भाई, इतना कुछ मिला रहे हो तुम, तो अब तक मैग्नीशियम कार्बोनेट का पीपीटी आया क्यों नहीं? बताओ, अब तक मैग्नीशियम कार्बोनेट का पीपीटी आया क्यों नहीं, जबकि तुमने कार्बोनेट डालना शुरू कर दिया था बेटा। मेरे ख्याल से यहां से तुमने कार्बोनेट डालना शुरू कर दिया, ये यहां से इसको तुमने पांचवें ग्रुप में कार्बोनेट डाला, तो मैग्नीशियम कार्बोनेट का भी प्रेसिपिटेट भी तो आ सकता था यहाँ पे, क्योंकि मैग्नीशियम कार्बोनेट की केएसपी भी इतनी कम होती है कि वो इनके साथ पीपीटी दे देगा। तो ये क्या आया क्यों नहीं, क्यों अभी हमको प्रेसिपिटेट नहीं मिला, जबकि कार्बोनेट की फॉर्म में तो मैग्नीशियम भी लो केएसपी होता है, इसका भी पीपीटी आ जाएगा, तो अब तक क्यों नहीं आया? तो रीजन है, हर जार हर जगह हमने अमोनियम हाइड्रोक्साइड मिलाया, हमने अमोनियम क्लोराइड मिलाया, हमने अमोनियम कार्बोनेट मिलाया, हमने अमोनियम को साथ में रखा हुआ है। और अमोनियम को साथ जब भी रखोगे ना, तो अमोनियम और कार्बोनेट।
अमोनियम और कार्बोनेट में क्या होगा कि ये तो एसिडिक होता है कार्बोनेट तो, तो ये क्या करेगा, ये H प्लस, ये H प्लस अपना H प्लस दे देगा इसको, इसको H प्लस देके इसको बाइकार्बोनेट बना के अमोनिया गैस बन जाएगा। अब बाइकार्बोनेट जो होते हैं वो सॉल्यूबल होते हैं। यही कारण है कि महाराज जी अभी तक प्रेसिपिटेट बन के नहीं निकले, क्योंकि आप मीडियम में लगातार अमोनियम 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 फेंक के ही तो मार रहे हो यार। अमोनियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम क्लोराइड, कब से लगे पड़े हो, अमोनियम मिलाए जा रहे हो, मिलाए जा रहे हो, मिलाए जा रहे हो। तो इसीलिए इसीलिए इसका प्रेसिपिटेट अब तक नहीं आया, आ जाना चाहिए था, क्योंकि मैग्नीशियम कार्बोनेट में की प्रेसिपिटेट आने की टेंडेंसी है, उसकी केएसपी भी बहुत कम होती है, लेकिन फिर भी नहीं आया। उसका कारण है कि साथ में जो बैठा अमोनियम है उसने उस कार्बोनेट को बाइकार्बोनेट में बना के रखा, इसीलिए वो कभी प्रेसिपिटेट आ ही नहीं पाया। तो इसीलिए हम भी इसको कार्बोनेट की फॉर्म में प्रेसिपिटेट नहीं कर पाएंगे। तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर हाइड्रोजन फॉस्फेट मिलाएंगे और हाइड्रोजन फॉस्फेट मिलाकर फॉस्फेट की फॉर्म में ही प्रेसिपिटेट लेंगे। आ जाओ फिर आगे, ये तो छोटे छोटे से टेस्ट है। अब अगला सवाल लो, अमोनियम टेस्ट, ग्रुप जीरो आ गया बेटा, लास्ट लास्ट ग्रुप चल रहा है, इसके बाद सवाल करेंगे। लास्ट ग्रुप चल रहा है, इसके बाद क्वेश्चंस करेंगे। आ जाओ जल्दी बताओ, क्यों इसका फिल्ट्रेट यूज नहीं कर सकते हम? अमोनियम आयन के टेस्ट के लिए फिल्ट्रेट यूज क्यों नहीं किया जाता? अमोनियम आयन के टेस्ट के लिए फिल्ट्रेट को क्यों यूज नहीं किया जाता? इसके लिए फिल्ट्रेट यूज नहीं करते, क्यों? इसके लिए ओरिजिनल सॉल्यूशन ही लेके आते हैं, इसके लिए ओरिजिनल सॉल्यूशन ही लेके आते हैं। उसका कारण सुनो क्या, फिल्ट्रेट में तुम डेढ़ साल पहले शुरू हुए थे अमोनियम मिलाते मिलाते, कह रहे ammonium hydroxide, ammonium chloride, ammonium bicarb, ammonium carbonate, दे अमोनियम, दे अमोनियम, दे अमोनियम, दे अमोनियम, जाने कब से अमोनियम मिला रहे हो तुम, हैं? ग्रुप थर्ड से शुरू हुए हो तुम अमोनियम मिलाना। ग्रुप थर्ड का ग्रुप रिएजेंट है ammonium hydroxide in presence of ammonium chloride, है ना, जिसमें आलू फेंका करवाते हैं। ग्रुप थर्ड से तुम अमोनियम मिलाना शुरू हो गए थे और अमोनियम मिला के तुम अमोनियम का ही टेस्ट करोगे, ये तो वही बात हो गई बेटा कि मेरे पैसे खो गए, पैसे खो गए, पैसे खो गए, नहीं मिल रहे, नहीं मिल रहे, नहीं मिल रहे, अब क्या करें, नहीं मिल रहे हैं। तो तो मैंने किसी को बोला कि तू एक काम कर, पांच सौ रुपये यहाँ डाल दे और वही पांच सौ रुपये मैं उठाऊंगा, अरे मेरे पैसे मिल गए, मिल गए, मिल गए। अरे तो वो पैसे थोड़ी मिल रहे यार, वो तो तूने ही डाले, वो तो तूने ही डाले। इसलिए अमोनियम के लिए पिछला फिल्ट्रेट यूज नहीं किया जाता है, क्योंकि हमने खुद मिलाया है, तो फिर क्या करोगे, खुश हो जाओगे, ओ अमोनियम आ गया, अमोनियम आ गया, अमोनियम तो आएगा रे, तूने ही तो मिलाया है।
इसीलिए इसके लिए ओरिजिनल सॉल्यूशन ही यूज किया जाता है, जिस जो अमोनियम रहित हो, ताकि उसमें अगर अमोनियम हो तो पता चले कि अगले ने दिया है। अरे समझ तो आ रहा है? अरे यही बात हुई यार, वो तो क्या एग्जाम्पल है, मतलब बढ़िया ही एग्जाम्पल है। तुम ही मिला के तुम ही ढूंढ के खुश हो जाओगे, ओ अमोनियम है तो है ही वो, तो तुमने मिला है। तो इसीलिए हमेशा ओरिजिनल सॉल्यूशन यूज करते हैं। कुछ नहीं करना, अमोनियम को जब भी बेसिक मीडियम दिखाओगे तो अमोनिया बन जाएगा, और अमोनिया में नेसलर्स रिएजेंट मिला दो, रेड ब्राउन पीपीटी आ जाएगा। वो भी कौन सा, H G O dot H G N H two I, Millon's base वाला, iodide of Millon's base, red brown PPT, पहले ही बता दिया मैंने, ठीक है। ये रेड ब्राउन पीपीटी आ जाएगा अमोनिया। और अमोनिया की जितनी रिएक्शन है वो डेव, डेवर्डाज में भी बता रखी है, है ना। डेवर्डाज के साथ अमोनिया, अमोनिया जब डेवर्डाज में बना था, डेवर्डाज एलोय वाले में अमोनिया बना था, तो अमोनिया के आगे कितनी तरह की रिएक्शंस थी वो सब इसमें लग जाएगी। उसमें से एक तो यही रही। सर कोई पूछ रहा है is this enough for NEET? <laughs> वो, वो हंस रहा है, वो खुद ये चीज पूछते हुए हंस रहा है कि is this enough for the NEET है। <laughs> आ जाओ, ये रहा के ओ एच एन ए ओ एच मिलाओ, अमोनिया गैस निकलेगी। अब अमोनिया गैस का टेस्ट करना है तो एक तो तुम क्या करोगे कि एच सी एल और एच सी एल में डिप करके ले आओ, ग्लास रोड को एच सी एल में डिप करके लाओ। एच सी एल में डिप करोगे तो ये अमोनियम क्लोराइड बन जाएगी, वो वाइट डेंस फ्यूम आ जाएंगे, ये बचपन में सीखा था हमने। और दूसरे पार्ट में तुम क्या करोगे कि जो अमोनिया निकल रही है उस टेस्ट ट्यूब को ऐसे टेढ़ा करके इसमें नेसलर्स रिएजेंट डाल दो। तो जब नेसलर्स रिएजेंट डालोगे तो ये आती हुई अमोनिया उसके साथ रिएक्शन करेगी और ब्राउन पीपीटी बनाएगी। ये रहा आयोडीन ऑफ मिलोन्स बेस, ये रहा, ये लो, बस बन गया। और क्या हो गया, जीरो ग्रुप खत्म। कोई बात ऐसी है इसमें समझ नहीं आ रही तो बताओ। ये लो, ये भी हो गया हमारा। इसको मैं कर देता हूं सेव। अब करते हैं सवाल। हमारा थियरी कंप्लीट है, अब हम क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो जो आसान आसान सवाल होंगे मैं होमवर्क लिख दूंगा, है ना। वैसे आसान नहीं छोड़ सकता मैं, ये नया चैप्टर है तो क्वेश्चंस ऐसे तो नहीं छोड़ सकता, पर कोशिश करते हैं। अब क्वेश्चंस करेंगे, जल्दी आ जाओ भाई, सारे सवाल कर रहे हैं फटाफट, जल्दी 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 बढ़ जा जनता, उठ जा उठ जा जनता, अल्लाह में भरा हुआ है तूने, जल्दी आ जा।
कितने क्वेश्चंस हैं सर? <laughs> ए भाग। तो सावन उसे बुझाए, सावन जो अगन लगाए उसे कौन बुझाए, कौन बुझाए। सर एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस दोगे क्या? यस, एक्सपेक्टेड दूंगा। एक मिनट में मैं आया, सवाल बता दो फटाफट। मुझसे मत पूछो कैसे मंदिर टूटा सपनों का, हमसे मत। आ जाओ भाई, करें शुरू। सवाल बहुत सारे हैं, थोड़ी सी स्पीड रखना। सवाल कम से कम सत्तर अस्सी होंगे, कम से कम। इनमें से कौन वोलेटाइल प्रोडक्ट देगा, किसके साथ? Dilute H two S O four. Dilute, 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 यानी कि पहली चीज तो class A, class A, class A, class A में भी सब ग्रुप वन, सब ग्रुप वन में क्लोराइड नहीं होता है, आ, फ्लोराइड नहीं होता है, और सल्फेट तो खैर होता ही नहीं है, तो आंसर हो गया एन ए टू एस। चलो आगे चलो फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी। सॉल्ट एक्स है, डाइल्यूट एच सी एल है, गैस वाई निकलेगी। If gas Y has rotten egg like smell, ओहो, तो वाई तो एच टू एस हो गई, तो ए काट दो, ए काट दो, ए काट दो, बचा ही यही। चलो रिस्पेक्टिवली के हिसाब से वाई बना, यही बचा ना। जल्दी आ जाओ।
आ जाओ आ जाओ, मजे आ जाएँगे। चलो अगला, which salt remains unaffected by concentrate H two S O four? बता रहे, जल्दी बता, ये क्या चल गया ये, चल पोलम पोल, जनता जा रही है अब। हम्म, पहले में और भयंकर टक्कर है, वो इसीलिए टक्कर है क्योंकि मैंने कहा था कंसंट्रेट H two S O four के साथ तो ग्रुप वन और सब ग्रुप वन और सब ग्रुप दोनों कर जाएँगे। गलती कर गए बेटा, गलती कर गए। कंसंट्रेट H two S O four के साथ दोनों कर जाएँगे, लेकिन डाइल्यूट के साथ इधर वाला नहीं करेगा, सब ग्रुप टू नहीं करेगा, है ना। तो इसलिए ध्यान रखना, कंसंट्रेट H two S O four के साथ दोनों के साथ कर जाता है। अगर सब ग्रुप वन है, सब ग्रुप वन है तो वो कंसंट्रेट H two S O four और dilute H two S O four दोनों के साथ रिएक्शन कर जाएगा, दोनों के साथ रिएक्शन कर जाएगा बेटा, ये ध्यान रख लेना। बता दिया था मैंने इसको एक एग्जांपल से। नेक्स्ट, ये तो सवाल ही गलत है, नहीं गलत नहीं है, कर देंगे। Concentrate H, H two S O four है, वाई वेपर्स हैं, वो वेपर्स पानी में जाके ब्राउन सॉल्यूशन दे देती है, तो इसका मतलब है ये तो बी आर टू है। अब ये बी आर टू है तो ये बी आर माइनस हो गया, बात खत्म, ले हो गया। तो ये तो हो गया वाई, ये हो गया एक्स, खत्म बात। चलो next, which of the following acidic radical can interfere with the test of cation? बाप सॉफ्ट है, ले आंसर चार, oxalate. N A two C two O four, C two O four दो तरह की गैस देता था, ये वाली गैस तो सी ओ होती थी और साथ में सी ओ टू होती थी। क्या सी ओ न्यूट्रल ऑक्साइड है? क्या ये ब्लू फ्लेम के साथ जलती है? क्या ये P D C L two reducing agent होती है ना बेटा, सी ओ जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट होती है, क्या ये रिड्यूस कर देगी P, P D black में? आंसर है सही, तो आंसर हो जाएगा चार। आंसर क्या हो जाएगा बेटा? चार। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ फटाफट।
Which of the following gelatinous PPT dissolve in the excess of NaOH? Gelatinous PPT की बात करिए तो पहली चीज तो इसको तो हटा दो, इसको भी हटा दो। तो जिलेटिनियस पीपीटी तो एक ही है ना, जिलेटिनियस पीपीटी तो एक ही है और आंसर हो गया वो भी पहला। जिलेटिनियस पीपीटी बोल दिया तो वैसे कट गए दोनों। Next, white PPT which remains insoluble, ये व्हाइट पीपीटी होता नहीं है, हटा दो। ये पीपीटी नहीं होता है, हटा दो। और ये जिलेटिनियस पीपीटी होता है जो कि एचसीएल में सॉल्युबल ही होता है, तो ये भी हटा दो। ये ऐसा होता है जो दोनों में नहीं घुलता, इसके लिए एक्वारेजिया का जुगाड़ करना पड़ता है, याद है, BaSO4 हो जाएगा। चलो आगे आओ। Which one is coloured PPT, लगाओ दिमाग। मैग्नीशियम व्हाइट है, कैल्शियम व्हाइट है, जिंक व्हाइट है, D ten white, S block white, एक ही बचा ये ग्रीन, कैल्शियम क्रोमियम का हाइड्रोक्साइड ग्रीन, चार। Next, AgCl PPT is soluble in excess of NH3 due to, क्या होता है ऐसा कि AgCl अमोनिया के साथ घुल जाता है, क्या करता है वो ऐसा, क्या वो कॉम्प्लेक्स बना लेता है बेटा, क्या वो कॉम्प्लेक्स बना लेता है AgNH3 2 प्लस? अरे बोलो, कह रहे पोल कराओ, अबे रुक जा रहे, सवाल बहुत सारे हैं, पोल कर रहा है बैठ के, दस हुए हैं अभी तो। BaCO3 solution X में है, तो गलती से आ गया पीपीटी कुछ, हटाओ इसको, अधूरा सवाल। ब्लैक पीपीटी और HCl इनसॉल्युबल, ब्लैक पीपीटी है X और HCl में इनसॉल्युबल है। पहली चीज ये तो ब्लैक है ही नहीं, काट दो। ये भी ब्लैक है ही नहीं, काट दो। ये भी तो ग्रीन है, काट दो, बचा ही एक है, हटाओ। भाग गई जनता। अब दो ही तरीके से जारी होगी जनता, या तो हो नहीं रहे होंगे या हो रहे होंगे। Na2S dilute H2SO4 gas Y, ठीक है भाई, ठीक है चलो। गैस में ये गैस तो फिर अगर Na2S है तो ये तो H2S ही होगी। अब H2S में तुम अगर लेड एसिटेट मिलाओगे तो PbS बनेगा। अब PbS जो है वो सॉल्यूबल होता है क्या डाइल्यूट HCl में? Y is SO2 तो काट दो, व्हाइट पीपीटी काट दो। पहले और चौथे में से आंसर होगा। पहला जो लगाएगा वो आधा पड़ेगा स्टेटमेंट, पहला जो पढ़ा, पहला जो लगाएगा वो आधा पड़ेगा। चौथा आंसर है इसका। क्यों? क्योंकि अगर HCl डाला तो ये PbCl2 बनेगा, अगर HCl डाला तो ये PbCl2 बनेगा और PbCl2 इनसॉल्युबल होता है, इसलिए ये सॉल्युबल नहीं होता। आंसर चार होगा। पहला पढ़ने वाले आधा अधूरा अधूरा स्टेटमेंट पढ़ोगे, अधूरा नहीं पढ़ना है बेटा, अधूरा स्टेटमेंट नहीं पढ़ना है।
Next, H2S can not be identified by, H2S reducing agent है, ठीक है, इसको सामने ऑक्सीडाइजिंग एजेंट चाहिए है, इसको चाहिए है, इसको आयरन प्लस तीन है, करेगा क्या? कुछ नहीं करेगा, हटाओ। ऐसा कोई नहीं है जिसका आइडेंटिफाई नहीं कर पाता, सबको कर लोगे। आयरन प्लस तीन को दो में बदल देगी, सात को प्लस दो में बदल देगी, छह को इसमें ग्रीन में बदल देगी, ये ग्रीन हो जाएगा, ये डीकलराइज हो जाएगा और ये आयरन प्लस टू में चला जाएगा तो ग्रीन कलर का हो जाएगा। तो बदल सकती है भाई, सबको बदल सकती है। आंसर हो गया D. Next, give the correct order of solubility in the following. Sulphite नहीं है, ये सल्फाइड है, सल्फाइड सॉल्ट। ये NEET में भी पूछा हुआ सवाल है एक बार पहले, पहले जब तो सिलेबस में ही नहीं था तब भी पूछ लिया था ये वाला। बताओ, ये पता है कि लो फाई सल्फाइड सबसे ज्यादा सॉल्युबल होते हैं तो ये तो सबसे आगे आएगा। फिर ये रहा होगी पंजाबी कुड़ियां, ये कुड़ियां हैं तो ये पीछे ही आएंगी क्योंकि मोस्ट इनसॉल्युबल है। बताओ फिर बीच में कौन बैठेगा? अपने आप जेडएनएस बैठ जाएगा, अपने आप जेडएनएस बैठ जाएगा। ठीक है बेटा। सर आप मेरे दिल के अंदर रहते हो, तन्हाई जिंदगी नाम है उसका। Next, brown ring test NO2 minus use of FeSO4। FeSO4 क्या करता है? ऑक्सीडाइज नहीं, ऑक्सीडाइज तो करता ही नहीं है ना, बात ही खत्म हो गई। Reduce HNO3 into NO, क्या सवाल है, क्या सवाल है। Which of the following PPT dissolve on boiling, यही वो मजाक वाले सवाल है, ये भी खुलेगा, ये भी खुलेगा, ये भी खुलेगा, है ना। बी छोटा कर देना, ये भी खुलेगा। तुमको बी बड़ा चाहिए क्या? छोटा कर देना, छोटा ही होता है। Chromyl chloride test can be given by, ये नहीं देगा, बताया था, ये भी नहीं देगा, बस बचे दो, ये दे देंगे ए और बी। जो chromyl chloride test given by, हाँ ठीक है, कौन देगा? दोनों आयनिक है, वो प्लस टू में आयनिक है और ये एनएसीएल आयनिक ही है। मजा आ रहा है? आओ फिर आ रहा है तो। Brown ring test in presence of dilute H2SO4। Dilute H2SO4 में नाइट्रेट तो नहीं देगा, Dilute H2SO4 में नाइट्रेट नहीं देगा, कौन देगा बताओ? नाइट्राइट देगा, क्योंकि nitrate dilute H2SO4 के साथ रिएक्शन ही नहीं करेगा। Next, white PPT completely soluble in ammonia. White PPT, ये तो पीपीटी नहीं है, ये, ये भी पीपीटी नहीं है, ये सॉल्युबल होता है, H G two C L two PPT होता है, और ये वाइट है ही नहीं। एक ही बात आई, AgCl ये घुल जाता है, AgBr आधा अधूरा घुलता है और AgI नहीं घुलता है अमोनिया में। Aqueous. Which of the following is a source, which of the following is source, ये तो रिपीट हो गया सवाल मेरे ख्याल से, आ चुका था ये सवाल तो, रुक जाओ। Which does, which do not give any gaseous product with dilute HCl. Dilute HCl के साथ ये दे देगा, सल्फाइड दे देगा, सल्फेट नहीं देगा, सल्फेट कोई प्रोडक्ट देता ही नहीं है ना, सल्फेट तो क्लास बी का एनायन है। Which is a coloured PPT, coloured PPT, coloured PPT, coloured PPT, coloured PPT, coloured PPT, ये, ये वाइट होता है, ये वाइट होता है, और ये सिल्वर वाला भी वाइट ही होता है। इसका कार्बोनेट पेल येलो होता है, तो यहाँ पे हम कार्बोनेट है नहीं तो ये पेल येलो लिख दो, है ना। अब थोड़ा तुमको पता लग रहा होगा कि मैंने जो वो दिमाग लगवाया ना कि भाई तू देख ले वाइट वाइट छंट जाते हैं अलग से, वाइट वाइट है ना, वाइट, तो ए जी बी आर थोड़ा सा पीला होता है, है ना, पता ही होगा आपको, पढ़ा दिया है और याद तो रखना ही पड़ेगा बेटा, क्या ही कर सकते हैं। Completely insoluble in H N A three, completely insoluble in N H three, completely insoluble A G I होगा। ये घुलता है, ये आधा घुलता है, ये कभी नहीं घुलता। Flame test is not given by magnesium और बेरिलियम नहीं देते तो इसका मतलब है मैग्नीशियम वाला सॉल्ट नहीं देगा। माइक्रोकॉस्मिक सॉल्ट का फॉर्मूला, पीछे चार चाहिए, सात नहीं चाहिए, दस नहीं चाहिए, हो गया, एक ही बात है, लो एक ही चीज बची। Microcosmic salt, sodium ammonium hydrogen phosphate, है ना। चले आगे। थिनार्ड ब्लू, तुम तो सिर्फ ब्लू से याद रख लो। जनाबे आली मांगे, जनाबे आली मांगे, बंगला गाड़ी पिंकी, यही था ना। तो बंगला मतलब ऊपर और ऊपर मतलब जेड एन था, तो ये हो जाएगा। इसका असली नाम होता है थिनार्ड ब्लू, वैसे ब्लू ही ठीक है, ठीक है ना, याद आ रहा है ना। जनाबे आली मांगे, जनाबे आली मांगे, बंगला गाड़ी पिंकी, तो ए हो जाएगा, तो वो थिनार्ड ब्लू।
थिनार्ड ब्लू उसका प्रॉपर नेम होता है, ब्लू से हो जाएगा तुम्हारा यार, क्यों परेशान हो रहे हो? नाम याद कर लेना, Thenard blue. Colour of borax bead test of Fe in oxidising flame. Oxidising मतलब आयरन प्लस तीन में रहेगा, प्लस तीन में रहेगा तो येलो येलो, अरे येलो येलो, चलो भाई चल, चलो भाई चल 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 चल। In microcosmic bead test the colour in oxidising flame and, and reducing flame are respectively blue and red for. कह रहा है कि ऑक्सीडाइजिंग में तो नीला है और रिड्यूसिंग में ब्लू है। हाँ, गाट कॉपर बीजीआर है ना, ऐसा ही कुछ था ना, ब्लू ग्रीन रेड, तो रेड और उसके बाद कलरलेस, तो ये तो अपना कॉपर लल्ला कॉपर कॉपर है, ये तो हमारा कॉपर है, कॉपर है कॉपर। प्रीवियस क्वेश्चन में ग्रीन लिखवाया है, कहाँ लिखवाया है ग्रीन? इसमें गलती से लगा दिया होगा बेटा, अगर किसी बैच में भी, तो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में तो ग्रीन नहीं आएगा, येलो ही आएगा, सही कर लेना उसको। अगर गलती से टिक कर दिया हो तो उसे ठीक कर लेना बेटा। किसी के नोट्स में अगर मैंने भी गलती से ग्रीन आंसर लगा रखा हो या नोट्स में ग्रीन लिख दिया हो, ठीक कर लेना उसके, ठीक है भाई, येलो ही होगा अगर ऐसा है तो। मुझे नहीं पता मैंने कहा क्या भूल भाल गए भाई, जल्दबाजी में हो जाती। बोरेक्स बीड कौन नहीं देता? ये दे देगा, ये दे देगा, ये दे देगा, ये, ये नहीं देता क्योंकि ये डी टेन है। और बोरेक्स बीड टेस्ट सिर्फ ट्रांजिशन मेटल्स के लिए होता है। इससे भी पीछे कहाँ ग्रीन लगा दिया भाई, मैं पागल वागल हो गया, क्यों परेशान कर रहे हो? मैंने तो ग्रीन नहीं लगाया, ये मैं तो कोई ग्रीन है ही नहीं। उसके बाद यही सवाल है, ब्रिलियंट रेड वही है, लेक टेस्ट तो वैसे ही ब्लू होता है, प्रशियन ब्लू ब्लू होता है, ये बचा एक ही, ये वाइट होता है, बात खत्म हो गई, फिर एक ही बचा। क्या ब्रिलियंट रेड और क्या रेड है, एल्यूमिनियम वाला थिनार्ड ब्लू। हाँ तो थिनार्ड ब्लू में ग्रीन, जिंक का ग्रीन होगा। मैंने कुछ गलत बोल दिया क्या? ट्रिक मुझे जो है वो जनाबे आली मांगे उसका कलर क्या होता है? एक बार एनसीईआरटी में कंफर्म करूँ क्या? रुको, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, अगर मिस्टेक कहीं है तो वो देखना पड़ेगा ना, हो सकता हो मैंने भी गलत लिख दिया हो। एक बार रुको बेटा, है ना, क्योंकि अभी तो पता है कि मिस्टेक सही हो सकती है। वन मिनट, हाँ वन मिनट, अभी उसको ठीक करते हैं। अगर कुछ मिस्टेक करी होती है उसे ठीक करेंगे। वेट, हाँ मैंने बंगला गाड़ी बोल दिया, वो गाड़ी बंगला पिंक की है। हाँ बेटा सही कर देना बेटा, सही कह रहा एकदम सही कह रहा, इसको सही कर लेना बेटा। वो एक्चुअली ना ज, ऐसे मेरे को ट्रिक से याद नहीं था ना, तो मैंने ट्रिक गलती कर दी। मेरे को इतना पता है कि जनाबे आली ये ऐसे होता है कि Z N O C O O है ना, एल टू ओ थ्री और सी ओ ओ और एम जी ओ और सी ओ ओ, और ये होता है ये ये गाड़ी होता है ना, गाड़ी बंगला पिंकी, ठीक है। तो ये ग्रीन हो गया, ये ब्लू हो गया और ये पिंक हो गया। अब ठीक कर लेना इसको, है ना, अब अब गलती नहीं होगी। वो गाड़ी पहले चाहिए भैया आज की तारीख में, गाड़ी बंगला है ना, गाड़ी बंगला, और तो ब्लू अब एल्यूमिनियम वाला हो जाएगा फिर तो, ये लो, ठीक है। अब ठीक है, अब तो ठीक है, हो गया बेटा क्लियर। अच्छी बात है, अभी बता दिया तुमने। हाँ जी हाँ जी हाँ जी ठीक है, okay okay okay, thank you. कोई बात नहीं भाई, इतनी देर से खड़ा हूँ दिमाग। विच इज मोस्ट इनसॉल्यूबल, वो क्रोमेट तो एक का ही इनसॉल्यूबल था और वो भी ऊपर वाला बीएससी, तो यही वाला तो इनसॉल्यूबल था, ये तो सॉल्यूबल थे बेचारे, इनके क्रोमेट तो सॉल्यूबल होते हैं, इसीलिए तो हमने मिलाया नहीं था पहले क्रोमेट, इसीलिए मिलाया था ताकि, सॉरी इसीलिए मिलाया था ताकि बेरियम का पहले आ जाए, ठीक है। अब तो समझ गए। True statement about containing F E three plus, क्या ये S N C L two से रिड्यूस हो जाएगा? ये रिड्यूसिंग एजेंट होता है, इनर्ट पेयर इफेक्ट में पढ़ाया हुआ है, हो जाएगा। पीपीटी दे देगा क्या? दे देगा एनएओएच के साथ। क्या देगा, कौन सा देगा ये? F E, F E O H का होल थ्राइस दे देगा, पीपीटी होता है, ठीक है। Give blue PPT with K four F E C N six, ये है प्रशियन ब्लू, बस ठीक है, फिर आंसर हो जाएगा चार, आंसर हो जाएगा बेटा फोर्थ। दे रहा है ये, दे दे, सबके साथ करता है ये तो काम है ना। तेरे सर होमवर्क दे दो, फैल जाएगा ना अभी, अभी तो सवाल आए नहीं है एग्जाम वाले, ये तो क्या मेरे बनाए हुए हैं। White PPT, dilute HCl, soluble, NaOH, white PPT, excess NaOH, soluble. चलो बात करते हैं क्या है। वाइट पीपीटी ये है नहीं, काट दो। कैल्शियम क्लोराइड पीपीटी हो ही नहीं सकता क्योंकि क्लोराइड है तो सॉल्यूबल होगा। ZNS की अगर बात करें, हाँ कॉपर हाइड्रोक्साइड की अगर बात करें तो कॉपर हाइड्रोक्साइड आगे अमोनियम उसके NaOH के साथ रिएक्शन नहीं करता। कॉपर हाइड्रोक्साइड अगर है तो वो NaOH के साथ रिएक्शन नहीं करता, यहाँ पे रिएक्शन नहीं होगी। तो बचा एक ही ZNS। अगर यहाँ ZNS लेते हो तो ये ZnCl2 बनेगा और ये ZnCl2 बनेगा, तो पहले ZnOH का होल ट्वाइस बनेगा और एक्सेस मिलाओगे तो ZnOH का होल फोर बनेगा, ठीक है, और साथ में Na2 लिख दो ऐसे, तो आंसर हो गया थर्ड। तुम पता नहीं मुझसे जल्दी कैसे आंसर, क्योंकि तुमको तो आंसर पे ही ध्यान देना होता है ना भाई। Group reagent for the fourth, fourth में क्या होता है बेटा, फोर्थ में क्या होता है, H2S होती है, क्योंकि फोर्थ वाले सल्फाइड होते हैं तो H2S तो हो गई, लेकिन H2S dilute HCl की प्रेजेंट में नहीं होती, वो तो सेकंड के लिए होती है। तो H2S in presence of, हाँ यस, बेसिक मीडियम में H2S लेते हैं, ठीक है, बेसिक मीडियम में H2S लेते हैं। आंसर हो गया थर्ड। आंसर क्या हो गया बेटा, थर्ड हो गया। ये क्या है, PbCrO4 correctly matched, red नहीं होता ये तो। Fe4 FeCN6 3, ये ग्रीन नहीं होता, प्रशियन ब्लू है ये तो। NiDMG blue colour का नहीं होता, रेड होता है। ये रहा ZN2, यस, है ना, तीन बताए थे ना K4 FeCN6 के साथ, यस, आंसर हो गया चार। आंसर क्या हो गया बेटा इसमें भी चार। रुक जाओ भाई, सिजू का कह रहे कि क्वेश्चन होमवर्क दे दो, ठंड पाओ। Presence of HCl aqueous solution of cation X H2 PPT obtained. X can not be ah, H2S HCl की प्रेजेंट में यानी प्रेजेंस में यानी कि सेकंड ग्रुप का कैटायन होना चाहिए। जिंक यहाँ क्या कर रहा है, जिंक को हटाओ क्योंकि ये फोर्थ ग्रुप का है, जिंक को हटाओ। यस, लाइक करो बेटा, लाइक करो। डिसॉल्व है ये, पता नहीं क्या लिखा हुआ है।
हाँ, AgI dissolve in excess of KI, D block वाले KI के साथ नहीं बनाते, पी ब्लॉक वाले बना लेते हैं। PbOH का whole twice is dissolve in excess NaOH, NaOH excess लोगे तो घुल जाएगा, सही है। NH4OH लोगे तो नहीं घुलेगा। AgCN is insoluble, ये भी गलत है, घुल जाएगा वो, CN cyanide बन जाएगा, तो आंसर सेकंड हो गया, फिर और क्या है, ठीक है। नेक्स्ट, इसमें से किसकी KSP सबसे कम है? <laughs> ये तो बहुत आसान है, ये इसकी, इसकी नहीं नहीं lowest KSP, sorry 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 sorry, lowest KSP मतलब जिसका पीपीटी सबसे जल्दी आएगा, होगी पंजाबी कुड़ियां, पंजाबी, इसका जला दो, इसकी थोड़ी ज़्यादा होगी, थोड़ी ज़्यादा होगी, इसकी तो सबसे ज़्यादा होगी, ये तो सॉल्युबल है, ठीक है, पहला हो जाएगा PbS। Aqueous solution of cation X H2S, black PPT आया, ठीक है भाई। In borax test of salt, आगे सवाल पढ़ो, जल्दबाजी मत करो। In borax test of salt X, oxidising flame में ब्लू रहता है और उसमें रेड रहता है, कॉपर हो गया, बात खत्म, पढ़ो, ये लो आंसर ही चार हो गया इसका, है ना। आधा नहीं पढ़ना है, ब्लैक पीपीटी पे बहुत सारे लेड लगा देंगे, कह रहे पीबीएस हो गया। आंसर पू, पूरा पढ़ना है, पूरा पढ़ना है बेटा, पूरा पूरा पढ़ना है। AIEEE 2003, which statement is correct? Fe plus 3 ions gives deep green precipitate, वो तो प्रसियन ब्लू देता है ना, काट दो। On heating potassium calcium and bicarb potassium calcium and bicarbonate ions we get a precipitate of K2CaCO3। ये कैसा सवाल है? K2CaCO3 ये भी नहीं है, प्रेसिपिटेट नहीं आएगा, वो तो कॉम्प्लेक्स और बन रहा है कार्बोनेट का। Manganese salt give a violet borax bead test in reducing flame. Manganese last वाला था, इधर इधर तो लाइट वॉयलेट लाइट वॉयलेट और फिर कलरलेस कलरलेस था, तो इसका मतलब है ये भी गलत है क्योंकि रिड्यूसिंग में तो कलरलेस कलरलेस था। From a mixed precipitate of AgCl and AgI, ammonia solution dissolves only AgCl. या yes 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 yes, answer हो गया बेटा चार। आंसर क्या हो गया इसमें? चार हो गया। AIEEE 2003 का सवाल है। अब आपके PYQ शुरू हो चुके हैं।
महा रिवीजन कब आएगा? अभी और बच रहा है क्या बेटा? है महा रिवीजन और बच रहा है क्या? तुम कैसे लोग हो चुके हो ना, तुमको पता ही नहीं है कि तुम्हें चम्मच से खाने की आदत हो गई है, स्पून फीडिंग वाली चीज कर दी तुमने। हमने भी क्या है ना कि तुम्हारे लिए कुछ green colour produced in the borax bead test of chromium three, chromium तीन क्या देता? क्रोमियम तीन तो हर जगह ही ग्रीन देता है, हाँ, लेकिन तीन तो बनेगा क्या? मेटाबोरेट बनेगा उसका बोरेक्स बीड में, तो ये बन जाएगा। जेईई मेन दो हज़ार उन्नीस का सवाल है। अनिल अनाड़ी उपाध्याय क्या कह रहा है? दादीच भाई कब तक पढ़ाओगे? भाई तू क्यों जग रहा है, सो जाना कोई वीडियो सा देख के। Which of the following statement is correct? When a mixture of NaCl and K2Cr2O7 is gently warmed with concentrated H2, तो क्रोमिल क्लोराइड टेस्ट है बेटा, पकड़ो इसको। जेई 1998 में पूछा हुआ है, उन्नीस सौ अट्ठानवे में पूछा हुआ सवाल है। Deep red vapours is evolved, बिल्कुल CrO2Cl2। The vapours when passed into NaOH gives a yellow solution, ये भी सही है। क्लोरीन गैस इसमें निकलती नहीं है क्योंकि हमें तो रिडॉक्स करवानी ही नहीं होती। Chromyl chloride is formed, answer हो जाएगा पहला दूसरा चौथा, पहला दूसरा चौथा आंसर। सवाल हो गया। An aqueous solution of a substance give a white precipitate on treatment with dilute hydrochloric acid, which dissolves on heating. Ah, when hydrogen sulfide is passed through the hot acidic solution, a black PPT is obtained. देखते जाओ, aqueous solution of substance give a white PPT on treatment with dilute H2SO4, dilute hydrochloric acid. White PPT आ रहा है भैया, white PPT, white PPT किसका आएगा? क्रोमियम का तो नहीं आएगा, तो इसको तो हटा दो, ठीक है। फिर उसके बाद गर्म करने पर घुल जा रहा है, और गर्म करने पर घुलने वाला में से ये नहीं है, ये नहीं है, एक ही बचा फिर लेड, है ना। लेड क्लोराइड ही गर्म करने पे घुलेगा ना, लेड क्लोराइड ही तो गर्म करने पे घुलेगा मेरे भाई, ओ मेरे भाई, ए भाई। आगे चले, अब तो पेट भी दर्द करने लग गया बोल बोल के।
चल भाई, कह रहा colourless gas with irritating smell, okay. फिर इधर कलरलेस गैस है, इरिटेटिंग स्मेल है, तो इसका मतलब है ये तो SO2 हो गई। अब SO2 K2Cr2O7 के साथ मिलाओगे तो ग्रीन कलर कर ही देगी क्योंकि वो रिड्यूसिंग एजेंट है। तो बताओ फिर क्या है, तो ये X तो होगा सल्फाइट, अगर ये सल्फाइट होगा तभी तो SO2 निकलेगी। जेई 2003 का सवाल है, तो आंसर पहला ही हो गया और तो बाकी तो होगा ही नहीं। आ जाओ अगला, sodium fusion extract, oh my god क्या कह रहा है, obtained from aniline on treatment with iron in air Prussian blue। अब ये देखो ऊपर वाला टेस्ट तो अपने क्या सिलेबस में नहीं है, लेकिन इसने पूछ लिया कि प्रशियन ब्लू का फॉर्मूला बता दो, तो तुम तो इस सवाल को सीधा सीधा ये मान लो कि प्रशियन ब्लू का फॉर्मूला कौन सा है, ये जेई एडवांस का सवाल है। तो प्रशियन ब्लू का फॉर्मूला पहला ही है यार, छोड़ो ना, ऊपर वाले को मत पढ़ो, छोड़ो, वो तो प्रशियन ब्लू का फॉर्मूला पूछ रहा है, चिंता मत करो, हो जाएगा तुम्हारा काम, ठीक है बेटा। प्रशियन ब्लू का फॉर्मूला पूछ रहा है वो, बात खत्म, वो लिख दो F E four F E C N six three. Next, passing H2S gas into a mixture of Mn2 plus Ni2 plus Cu2 plus Hg2 plus ion in a acidified aqueous solution. Okay, वापिस देखो जरा, H2S एसिडिक मीडियम में ग्रुप सेकंड वाले होंगे, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, निको मंजन नहीं होंगे, होगी पंजाबी कुड़ियां सीधी और बिंदास, क्योंकि H2S एसिडिक मीडियम में ग्रुप सेकंड के लिए होती है, तो ग्रुप सेकंड वाले छांट लो, फोर्थ वाले काट दो। जेई 2011 का सवाल है। अब बोलोगे NEET के क्यों नहीं करा, तो गधे NEET में तो अब पहली बार आया ना चैप्टर है, कहाँ क्या खाता है तू, क्या खाता है बेटा? Which of the following hydrogen halides react with AgNO3 to give a precipitate that dissolve in S2O3 2 minus के साथ तो सारे ही घुल रहे थे ना, है? S2O3 ये तो प्रेसिपिटेट ही नहीं देगा, काट दो फिर ये भी घुल जाएगा, ये भी घुल जाएगा, ये भी, मतलब इससे बनेगा AgCl, इससे बनेगा AgBr, इससे बनेगा AgI, और ये तीनों के तीनों तो अगर सल्फाइड S2O3 2 माइनस के साथ रिएक्शन कर रहे थे तो सॉल्युबल ही तो थे, तो आंसर हो जाएगा 1 3 4। ले भाई टनाटन, चल ये तो वैसे ही हटा दे इसको, तो ये तो प्रेसिपिटेट ही नहीं बनाएगा ना, तो एच एफ तो AgF बनेगा इसके साथ, तो AgF PPT थोड़ी बनाएगा। 1 3 4 हो गया।
Sir may I go to toilet? Yes, yeah yeah yeah, जाना बेटा। Upon treatment with the ammoniacal H2S, the metal ion that precipitate as a sulfide. Ammoniacal H2S, ammoniacal H2S मतलब बेसिक मीडियम वाला, बेसिक मीडियम। और बेसिक मीडियम मतलब, मतलब होता है क्या, group four, group fourth, group fourth का मतलब हो गया आयरन एक थर्ड ग्रुप है, ए, ये, हाँ, निको मंजन, निको मंजन हो गया बेटा, मंजन, निको मंजन। नहीं तो जेई में तो salt शुरू से है, ये कह रहा सर जेई वाला कैसे पूछ रहा है, नहीं तो जेई में तो salt analysis है ना बेटा, ढंग से जेई में है हमेशा से, neet में पहली बार ऐड हुआ है, तो हमें तो जो मिलेंगे PYQ वो जेई के ही मिलेंगे, उसमें से छांट छांट के बनाने पड़ेंगे, और तो क्या ही कर सकते हैं। क्या कह रहा है, इतना बड़ा सवाल है, तुम पढ़ो, मेरे तो टाइम ही नहीं है इतना। पूछ तो लास्ट में प्रेसिपिटेट पी रहा है, ये पी प्रेसिपिटेट कौन सा है, तो पी के लिए पूछो क्या क्या दिया हुआ है, बाकी तो बकवास लिखी हुई है इसने, मुझे ऐसा लगता है पूरा सवाल ही बेकार है ये। ये मुझे लग रहा है कि ऐसा कुछ सवाल है कि इसको सो इसको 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 ना तुम एक काम करो, पूरा सवाल मत पढ़ो, ये सवाल यहाँ तक ही काफ़ी है, इसकी ज़रूरत नहीं है। ये आगे पूरा बड़ा सवाल होगा मे बी, बट उसकी हमें ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो हमारे सिलेबस में नहीं है। यहाँ तक भी अगर करोगे तो ये सवाल हो जाएगा। इस सवाल को यहाँ से भी कर लो तुम, मतलब यहाँ तक कर लो, सीधी बात है, ये वाला यहाँ तक कर लो, लो इससे ही निकल जाएगा कि गर्म पानी में कौन घुलता है, हो गया तुम्हारा काम। गर्म पानी में ये लेड घुलता है, लेड, चलो काफ़ी है ये। उससे आगे वो पी क्यू आर एस के बाद क्या होता है कि पैराग्राफ के क्वेश्चंस होते हैं, तो इसके बाद भी और सवाल होते हैं जो होंगे नहीं आगे, है ना। तो मैंने सिर्फ ये एक ही उठाया है। The color developed when sodium sulfide is added to the sodium nitroprusside. Sulfide SNP को STNP कर देता है, और STNP का कलर क्या होता है? पर्पल। आ जाओ आगे। In the test of iodine when I2 is treated with Na2S2O3, ये हमने कहा था ना वो बॉर्नविटा को सफेद बनाने वाली रिएक्शन, तो NaI के बाद आगे क्या था? Na2S2O4, Na2S4O6, Na2S4O6, ये रहा, यही था, हाइपो से बदल गया था वो। अरे वाह, बच्चों को याद है सारी चीजें यार, मुझे मतलब एक अलग लेवल पे खुशी हो रही, पता है तुम्हें।
आधे आ चुके बेटा हम। Find the number of acidic radicals which can form colored gas when treated with dilute H2SO4. अब कलर में डाइल्यूट H2SO4 के साथ ये बनाएगा पर कलर नहीं बनाएगा। यस, ये बना लेगा। ये डाइल्यूट H2SO4 के साथ रिएक्शन नहीं करेगा, ये नहीं करेगा, ये नहीं करेगा, तो एक ही है रे, only one, only one coloured, तो फिर एक ही बनेगा। ये बनेगा बट कलर्ड नहीं होगा, ये एक ही बनेगी भाई, बस एक, only one, NO2 minus. Chromyl chloride test कौन देगा? हम्म, नहीं देंगे, यस दे देंगे। In layer test of I minus and Br minus, if reddish brown layer comes first. अब रेडिश ब्राउन अगर पहले आ गई तो Br प्रेजेंट है और I एब्सेंट है, दोनों बातें सही हैं। आ जाओ फिर आ गए। Identify the correct statement. The PPT of BaCO3 is insoluble in dilute HCl. Soluble होता है वो तो, इनकरेक्ट हो गया। लेड नाइट्रेट के साथ अगर Na2S लोगे तो white PP of PPT of HgS आएगा। H2S turns, H2S turns lime water milky. PPT HgS की वाइट कहाँ से होने लगी, तो इसको तो काट दो। BaCO3 BaCl2 बनेगा, घुल जाएगा। ये लाइम वाटर को मिल्की क्यों करेगी? एक भी सही नहीं है इसमें, सारे गलत है, एक भी सही नहीं है, सारे गलत है बेटा। Which of the following gives a suffocating gas when treated with diluted? Suffocating कौन देगा? सल्फाइड देगा, सल्फाइट देगा, सॉरी। हम्म, salt M, ये देखो क्रोमिल क्लोराइड टेस्ट ही है ये, वापस से देख लेना है ना। तो अब इसमें क्या कह रहा है कि एम कौन हो सकता है, तो वही सेम चीज़ है कि कौन दे देगा, तो ब्रोमाइड नहीं दे सकता, ठीक है। तो ये पूरा टेस्ट देखने के बाद ये पता लगेगा ये क्रोमिल क्लोराइड देता नहीं है, ये देगा नहीं, क्लोरेट का क्लोराइड देगा नहीं, तो आंसर हो गया सेकंड, ठीक है बेटा। क्रोमिल क्लोराइड पर दो सवाल ज़्यादा है। What is the colour of C O O A L two O three? जनाबे आली, तो वो तो बंगला है तो ब्लू हो गया फिर, है ना, क्योंकि अब तो गाड़ी पहले चाहिए, गाड़ी पहले चाहिए और बंगला और फिर पिंकी है, तो ब्लू हो गया। अब इस बार तो सही हूं ना मैं।
अब क्या है ये? Identify C, transparent glassy bead N A B O two plus B two O three, तो बी टू ओ थ्री हो गया। फिर strongly heated C plus D, अभी और होंगे इसमें सवाल, देख लो पहले। तो ए तो हो गया तुम्हारा N A two B four O seven dot ten H two O, ये हो गया तेरा N A B O two plus B two O three, और ये है H three B O three metaborate strongly heated. अपने तो, अपने तो सिर्फ यही पूछा है ना, छोड़ो ना फिर क्यों पंचायती कर रहे हैं इतना बड़ा सवाल करके। Test of ammonium ion can not be done within group analysis. During group analysis several times NH4 compound is added in. सब सही है भाई, पहला ही ठीक है, यही तो रीजन है। ग्रुप ANALYSIS में नहीं क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि वो हमने अमोनियम आयन खूब मिलाए हैं, पहला ही ठीक है। ठीक है, अगला सवाल, Which of the following is not group first cation? कह रहे हैं इसमें से कौन सा ग्रुप फर्स्ट केटायन नहीं है, सिंपल सा पूछ रहा है। अ, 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 कॉपर नहीं होता। C U two plus K C N soluble complex बनाएगा एक्सिस में, तो ये बनेगा K three C U C N four. ठीक है, अब इसमें पहली चीज कॉपर आ रहा है आपका प्लस वन में, यानी कि डी टेन कॉन्फ़िगरेशन हो गया। डी टेन होने के बाद कोऑर्डिनेशन नंबर छः तो इसमें है नहीं, और कोऑर्डिनेशन नंबर चार इसका दिख रहा है साफ साफ। स्क्वायर प्लेनर ये है नहीं क्योंकि डी टेन है। डायामैग्नेटिक ये हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक ये होगा नहीं, तो आंसर हो गया कौन सा, एक तो सेकंड और कौन सा हो गया fourth, second and fourth. Weightage of this chapter in NEET, बेटा अभी थोड़ी डिसाइड होगा, कैसे बता दूँ मैं, हैं कैसे बताऊँ बता, पहले से बता दूँ, भगवान थोड़ी हूँ।
ये बताओ देखें। Type of sulphide PPT may be obtained in the group second. Group second में अगर तुम सोचोगे तो पीबीएस टाइप था, एचजीएस था, यानी एमएस टाइप का तो था। फिर S N S two type भी था, एस एन एस टू भी एक टाइप था, तो एस एन एस टू भी मतलब एम एस टू टाइप का भी था, और B I two S three type का भी था, यानी कि ऐसा भी था। तो ये नहीं था बस, बाकी तो एक तीन और चार टाइप के सल्फाइड तो बनते ही हैं, एक तीन चार टाइप के, एक तीन और चार के, एक भी बनता बेटा, एक भी बनता है, B I two S three होता है ना, A S two S three ऐसे वाला। थोड़ा सा ध्यान से देखना तो पता लग जाएगा, ठीक है मानता हूँ प्रॉपर नहीं है, बट ये तो बहुत बेसिक सी बात है। Yes, what is the group third? Group third में अमोनियम हाइड्रोक्साइड और एन एच फोर सी एल, वो भी इसलिए कि ओ एच माइनस की कंसंट्रेशन को कम करना होता है ताकि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का प्रेसिपिटेट ना आ जाए। चलो आ जाओ अगला। Which of the following cation gives PPT in two groups during the group analysis? कहाँ पे दो जगह पीपीटी है? ये लेड है ना, पंचायती करता है, दो जगह आ जाता है बेटा, इसीलिए इसको दो जगह रखा हुआ है। बताया था क्यों रखा हुआ है, क्योंकि ये छन के नीचे आ जाता है। अरे याद है ना, चलो फिर आगे आओ फिर। What are the following steps are to be done before the adding group third reagent? Third reagent का ग्रुप रिएजेंट ऐड करने से पहले हमें क्या ट्रीटमेंट करना था बेटा बताओ? क्या हमें इसको पहले छानना था? क्या हमें इसमें H two S O four add करना था? नहीं। क्या हमें इसमें कंसंट्रेट H two S O four add करना, कंसंट्रेट H N O three add करना था? आंसर हो गया दूसरा और चौथा। मजा आ रहा है बेटा? ऐसा तो लग रहा है ना कि कुछ पढ़ा है? अरे मुझे बताओ, ऐसा तो नहीं लग रहा है ना कि रटे हुए करवा रहा हूँ? रटे हुई चीजें तो नहीं करवा रहा हूँ ना? ईमानदारी से बता देना बेटा। ना तो ढंग से रटवाया है, नहीं रटवाया मैंने, मैंने पढ़ाया है, मैंने सिखाया है, और मैं इतना जानता हूं कि होने को गलत हो रहे होंगे, बच्चों से सवाल नहीं हो रहे होंगे, लेकिन बेटा मेहनत कर रहे हो, हिम्मत, हाथ पैर तो मार रहे हो ना। अरे पहले तो कुछ नहीं कर रहे थे ना, अब हाथ पैर मार रहे हो ना, अब कुछ तो याद आ रहा है ना। लाइक करना, खूब शेयर करना इस वीडियो को। A substance is on treatment with dilute H two S O four liberate a colorless gas which produces turbidity with baryta water and turns acidified dichromate solution green. आहा, देखो बेटा, इसमें दो जगह से हमें पकड़ना पड़ेगा। अगर ऑब्वियस सी बात है कलरलेस गैस CO2 भी हो सकती है और SO2 भी हो सकती है, ठीक है, CO2 भी हो सकती है और SO2 भी हो सकती है। ये भी कलरलेस है, ये भी कलरलेस है। द प्रॉब्लम इज कि इसको जब तुम बेरियम हाइड्रोक्साइड में मिलाओगे जो कि बेराइटा वाटर होता है, तो ये भी लाइम वाटर को मिल्की कर देगी, मतलब BaCO3 बना देगी मिल्की।
मजे की बात यह है कि तुम इधर बेरियम हाइड्रोक्साइड मिलाओगे तो भी लफड़ा है, ये बी ए एस ओ थ्री बना के ये भी मिल्की हो जाएगा। तो यहाँ से तो तुम सी ओ टू और एस ओ टू को अलग अलग नहीं कर पा रहे, यहाँ से तो नहीं कर पा रहे, लेकिन अगर तुम यहाँ पे K two C R two O seven लेते हो तो यहाँ नो रिएक्शन होगा। लेकिन यहाँ तुम अगर K two C R two O seven लेते हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है डी ब्लॉक के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, तो ये क्रोमियम प्लस थ्री यानी कि इसको ग्रीन कर देगा, ये ऑरेंज होता है तुम्हारा, इसको ग्रीन कर देगा क्योंकि ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम करती। तो दूसरी वाली चीज से तुमको पकड़ में आएगा, दूसरी वाली चीज से तुमको पकड़ में आएगा कि ये सल्फाइट था, क्योंकि कार्बोनेट हो नहीं सकता, कार्बोनेट दे देगा सी ओ टू, कार्बोनेट क्या देगा बेटा सी ओ टू, और ये क्या देगा बेटा तुम्हारा एस ओ टू। तो सी ओ टू और एस ओ टू, बेराइटा वाटर को तो दोनों में ही टर्बिडिटी ले आएँगे, वो मिल्की ले आएँगे, बेराइटा वाटर से तो हम नहीं कर पाएँगे। तो किससे, ना ही लाइम वाटर से हम इन दोनों को सेपरेट कर पाते हैं, ना ही हम बेराइटा वाटर से कर पाते हैं, हम K two C R two O seven से कर सकते हैं, के एम एन ओ फोर से कर सकते हैं, इनसे इन दोनों को सेपरेट किया जा सकता है। ठीक है, डी कौन लिख रहा है बे, डी कौन लिख रहा है बे? अरे याद है ना, वो रिड्यूसिंग एजेंट है, वो कर लेगा, ये क्या करेगा सी ओ टू तो K two C R two O seven के साथ कुछ भी नहीं करता। ये मत बोलना कि नहीं बेटा, ये तो डी ब्लॉक का सवाल है बेटा, डी ब्लॉक पी ब्लॉक जैसा तुमको ठीक लगे वैसे मान लो, मेरे को क्या करना है। ये क्रोमिल क्लोराइड बनता है, ये ये लो C R O two C L two, red vapour इसकी बनती है, देख लो एक बार। हम्म, अगला सवाल करो, लगाओ दिमाग। ब्राउन रिंग है क्या? ब्राउन रिंग ही है ना, हाँ। ब्राउन रिंग का नाम ढूंढो, ब्राउन रिंग का नॉर्मल नाम, ऐसे ऑप्शन से पता लग जाएगा इसमें क्या है, वो ऑप्शन से ही पता लग जाएगा तुमको, ऑप्शन से पता लगा। फेरस नाइट्रो कुछ, यही नाइट्रोसो फेरस सल्फेट नॉर्मल नाम है। Solution of chemical compound X react with AgNO3 solution to form a white PPT. Okay. Y which dissolves in NH4OH to give a complex Z. When Z is treated with the dilute HNO3, Y reappears. अब ये क्या बीमारी दे दी इन्होंने। हम्म, चलो इसको भी करके देखते हैं। Solution of chemical compound X react with AgNO3 give a form a white PPT. White PPT, white PPT, white PPT, इधर से नहीं आएगा, इधर से नहीं आएगा, इधर से नहीं आएगा, तो आंसर तो हो गया। फिर भी बता देता हूँ कि NaCl ले लिया और AgNO3 ले लिया तो बनेगा AgCl का वाइट PPT। अब इसकी रिएक्शन अगर तुमने करवाई NH4OH के साथ, वो भी एक्वस, तो ये कॉम्प्लेक्स बन जाएगा बेटा AgNH3 2, और इस पे प्लस ना लगा के बाहर Cl लगा लो, ये हो गया। अब इसमें अगर तुम क्या मिला रहा है ये, इसमें ये डाइल्यूट HNO3 मिला रहा है, डाइल्यूट HNO3 मिला रहा है, और डाइल्यूट HNO3 क्या करेगा, H प्लस देगा। इसको जब भी H प्लस दिखाओगे, इसको जब भी H प्लस दिखाओगे तो ये अपना लोन पेयर दे देगा, ये अपना लोन पेयर दे देगा, मतलब ये तो अमोनिया तो है वो इसकी दीवानी हो जाएगी H प्लस की, तो इसको तो निपटा दिया। अब इधर से वही सेम चीज, जैसे एक, एक किसी और जगह पे करवा रहा था मैं ऐसा चीज कि कॉपर सल्फेट बाहर निकलवा रहा था, तो मैं भी यही कह रहा हूं कि अगर इस अमोनिया को बाहर निकालना है तो एसिडिक, एसिडिक मीडियम दे दो। ये अमोनिया गया, अमोनिया जैसे ही गया तो बचा कौन, AgCl, फिर से वाइट पीपीटी आ गया, तो वो रीअकर हो गया, ऐसे होगा ये। अरे समझ आया, समझ आया ना, आसान है ना। मैंने कहा ना कॉम्प्लेक्स में से जब भी अमोनिया को निकालना हो मीडियम को एसिडिक कर देना बेटा। अमोनिया को एसिड बुला लेगा H प्लस दे के, कह रहा इधर आ, और अमोनियम बना के भगा देगा, अमोनियम बना के भगा देगा। जैसे ही वो अमोनियम बना हमारे किसी काम का नहीं, क्योंकि अमोनियम लिगेंड की तरह काम नहीं करता, हो गया काम खत्म। चलो आगे चलो, बताओ, when I2 is passed through KCl F minus KB, मतलब I2 Cl minus को Cl2 में नहीं बदल सकता, F माइनस को F2 में नहीं, कुछ नहीं होगा इसमें, कुछ भी नहीं होगा। I2 गरीब को कह रहे हो कि जाके इलेक्ट्रॉन छीन आओ, कैसे छीन के आएगा बेटा, नहीं छीन सकता वो तो, बिल्कुल नहीं छीन सकता। As salt gives violet vapors, violet vapors I minus, violet vapors I minus देगा। क्रोमिल क्लोराइड में वो लास्ट में जो सी आर ओ फाइव बनता है ना, ये तो तुम ही कर देना यार होमवर्क, इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट पूछ रहा है वो, इसकी क्या होगी बताओ। जेईई मेन 2024 जनवरी वाला सीजन, जनवरी वाला सेशन है, ऑफिशियल सवाल है, ऐसा मेमोरी बेस्ड नहीं है। यही सेम सवाल आया था बाद में, जो बच्चों को पेपर रिलीज होता है ना।
बताओ। प्लस छः। अरे कैसा सवाल पूछ रहे हैं। <laughs> बटरफ्लाई स्ट्रक्चर होती है। चलो अगला क्या कह रहा है? On passing a gas X through Nessler's reagent, a brown precipitate is obtained. The gas, कौन सी गैस नेस्लर्स रिएजेंट के साथ ब्राउन पीपीटी दे रही थी? अमोनिया दे रही थी। याद आ रहा है जेईई मेन 2024 का, इस बार के जनवरी के क्वेश्चन है, है ना? ठीक है बेटा। Statement 1, the gas liberated on, uh, warming a salt with dilute H2SO4 turns a, turns a piece of paper dipped in a lead acetate into black. Okay, okay, okay. Uh, it is a confirmatory test of sulfide ion. हाँ भाई, वो जिस बच्चे को तुमने भेजा था ना तुम्हारे साथ वाले को कि जाके वो ऐसे तेल की शीशी में से तेल निकाल के लिया, वो वैसे टाइप वाला, वो वाला, आ, तो वो तो सही है। Uh, in statement first, the color of paper turns black because of the formation of lead sulfite. Lead sulfite. अब अगर ये प्रिंटिंग एरर है तो नहीं पता, और अगर यही है तो सल्फाइट नहीं बनता, इसलिए स्टेटमेंट पहला सही है लेकिन दूसरा गलत हो जाएगा। लेड सल्फाइड बनता है, सल्फाइड बनता है। देखो खेल गया वो तुम्हारे साथ, खेवर ट ठ ड से खेल गया बेटा, वो ट और ड से खेल गया, ट और ड से खेल गया, ट और ड से खेल गया जेईई मेंस 2024। नाइस, आगे चलो आगे चलो आगे चलो, मजे ले लिए उसने तुम्हारे। Molar mass of the, molar mass का हम क्या करेंगे, ये तो इस सवाल का तो कोई मतलब भी नहीं है। ये तो कह रहा है कि इनमें से कौन कंसंट्रेट H2SO4 के साथ कलर्ड वेपर नहीं देगा, तो कलर्ड वेपर ये दे देगा, बी आर टू दे देगा। मोलर मास का हम क्या गोली मारेंगे, एन ओ टू और ये, ये आई टू और ये, ये एच एफ देगा, तो फिर सी ए एफ टू ही नहीं देगा ना, बात खत्म। सवाल पागल बना रहे हैं, मोलर मास दे रहे हैं और भाई साहब पता नहीं क्या क्या, और पूछ क्या रहा है वो कि कलर कौन नहीं बनाएगा, तो सी ए एफ टू नहीं बनाएगा ना, वो तो एच एफ बनाता है, clear solution, etching of glass है ना। तो एफ माइनस जब होगा, ये सब तो ये तो कलर्ड है, ये नहीं बनाएगा। मैं ले रहा हूँ तुम्हारा मोलर मास, किस क्या करें मोलर मास का, क्या करें, ठीक है। Which does not evolve colored vapors on heating with concentration. अच्छा अच्छा, मोलर मास पूछ रहा है वो, अच्छा ये आधा सवाल है, तो मोलर मास तुम निकाल लेना बैलेंस करके, जैसे भी निकालना चाहते हो, पूरा तुम कर लेना, मुझे क्या है, मेरा काम तो ये है कि कौन नहीं देता। मोलर मास पूछा है भाई, आगे मैंने गलत पढ़ा है उसमें पूछा है, सॉरी, तुम कर लेना। The compound that is white in colour, ammonium sulphide, तो क-, घुल जाता है। Lead sulphate PbSO4, lead iodide PbI2 yellow होता है। अमोनियम आर्सिनोमोलिब, आर्सेनिक आ गया, ये तो कॉम्प्लेक्स है अमोनियम आर्सिनोमोलिब्डेट, तो ये तो कॉम्प्लेक्स है, ये भी नहीं होगा। लेड सल्फेट वाइट PbSO4 हो तो रहा है हमारा काम, चलो इसी से हो जाएगा। आ जाओ आगे, आ जाओ आगे, आ जाओ। ये तुम कर लेना जेई मेंस का, क्या कह रहा है ये, the reaction of the oxidation state of chromium, किसी भी प्रोडक्ट में क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट चेक कर लेना, इस पूरे क्रोमिल क्लोराइड टेस्ट में प्लस छः ही होगी, होमवर्क दे रहा हूँ, प्लस छः ही होगी। Dimethyl glyoxime forms a six membered covalent chelate, छह मेंबर की तो रिंग ही नहीं होती, छह member covalent chelate when treated with NiCl2, six membered covalent chelate, six membered ring. Prussian blue precipitate contains iron both in plus 2 and plus 3 oxidation state. In the light of above statement, दूसरा तो सही है, डाईमिथाइल जो है वो सिक्स मेंबर्ड, अब ये समझ नहीं आ रहा है कि सिक्स मेंबर्ड जो रिंग है किस हिसाब से दिया हुआ है इसने, six membered covalent chelate, six membered में सिक्स मेंबर की रिंग पूछना चाह रहा है, या अगर पूछना चाह रहा है तो फिर दो छः मेंबर की होती है और दो पांच मेंबर की होती है, या टोटल रिंग चार पूछना चाह रहा है, ये चीज़ ही क्लियर नहीं है। इसको एक बार देख के क्लियर करेंगे बेटा, है ना, क्योंकि वो लैंग्वेज से समझ नहीं आ रहा मुझे, लैंग्वेज से समझ नहीं आ रहा बेटा, उसको बाद में क्लियर करेंगे ना। ये तो कंफर्म है कि नीचे वाला तो सही है, खैर नीचे वाला तो सही है, बट ऊपर वाले में सिक्स मेंबर्ड कोवेलेंट चिलेट का क्या मतलब है? सिक्स मेंबर की रिंग तो होती है दो, तो दो छः मेंबर की होती है और इधर दो पांच मेंबर की होती है, इस हिसाब से तो वो सही होना चाहिए। इसको चेक करूंगा फिर उसके बाद देखेंगे ना बेटा। बस दो ही सवाल और बचे हैं। क्या है ये तो रिपीट है, ये दोनों तो रिपीट है, तो एक ही बचा फिर तो। इसको तुम भी देख लेना एक बार, ठीक है। जेई मेंस 2024 का सवाल है, जनवरी का सवाल है, इसको तुम एक बार देख लेना या मुझे एक मिनट दे दो बस, मैं चेक करता हूँ इसको, एक मिनट दे दो बस, एक मिनट, एक मिनट दे दो बेटा।
इसको बाकी नहीं रखूंगा मैं, हो गया बस, ये लास्ट सवाल है। आंसर तीन दिया है ऑफिशियल इसने एनटीए ने, तो इसका मतलब है वो ये कह रहा है कि टोटल छह मेंबर की रिंग है इसमें, है ना। ये तो फिर इसको गलत दिया हुआ है, तो वो टोटल नंबर ऑफ रिंग्स की बात बोल रहा है, तो पहला फॉल्स और दूसरा सही दिया हुआ है, ठीक है बेटा। उन्होंने फिर उसको कंसिडर सिक्स मेंबर्ड की रिंग नहीं किया है क्योंकि अच्छा okay okay okay, not only six membered ना, दो सिक्स मेंबर्ड होती है प्लस दो फाइव मेंबर्ड होती है। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर, ओके ओके ओके, अब समझ आ गया। ये कह रहा है कि केवल सिक्स मेंबर्ड की रिंग बनेगी, नहीं नहीं नहीं, दो छह मेंबर की होगी, दो फाइव मेंबर होगी, सॉरी मैं खुद ही गलत पढ़ रहा था। हाँ तो गलत ही है, दो तो सिक्स मेंबर्ड की होगी और दो फाइव मेंबर्ड की होगी, हम जानते हैं, इसीलिए ऊपर वाला तो गलत ही हो गया, सिर्फ सिक्स का लिख रहा है वो, उसे पांच का भी लिखना था, पांच मेंबर की रिंग भी होती है उसमें। हो गया हो गया हो गया हो गया, बिल्कुल हो गया, ठीक है। अगला सवाल ये है, NaCl react, अब कितनी बार पूछेगा भाई क्रोमिल क्लोराइड 2024, क्रोमिल क्लोराइड का सवाल इस बार आ रहा है neet में, ओके, पढ़ के जाना अच्छे से। क्रोमिल क्लोराइड खुद दो बार पूछ चुका है जनवरी में, क्या कर रहा है, क्या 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 पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है कि क्रोमिल क्लोराइड क्या होगा और येलो सॉल्यूशन कौन सा होगा। तो येलो सॉल्यूशन ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो एक ही बचा, ये तो क्रोमिल क्लोराइड है और येलो सॉल्यूशन है, है ना, ठीक है बेटा, ओके। चलो भाई ये देख लो, पूरे करवाएं, है ना। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका, thank you, thank you so much, मजा बहुत आया, मुझे तो बहुत आया, I hope आपको भी आया होगा। इस पूरे सफर में भी मुझे बहुत मजा आया। मैं आपसे कहता हूं, यकीन मानिए मेरा कि मैं जितना शिद्दत के साथ बैचेस में पढ़ाता हूं, ummeed में भी उतना ही शिद्दत के साथ पढ़ाता हूं, यकीन मानिए। इसीलिए प्लीज कभी मेरे नीचे, मतलब कमेंट बॉक्स में मेरे वीडियो के नीचे प्लीज आप ये ना लिखें, मुझे दिल दुखता है कि क्या ये सफिशिएंट है क्या। एक आठ घंटे, नौ घंटे, दस घंटे मेहनत के बाद अगर मैं ये कमेंट पढ़ता हूं तो मुझे पर्सनली बुरा लगता है। ठीक है, इतना बुरा भी नहीं लगता, आखिरकार आप आ, बच्चे ही हो, पूछ लेते हो, आपको नहीं पता होता। लेकिन यकीन मानिए मैं कोई भी कंटेंट में कटौती नहीं करता हूं। मैं सबसे पहले पढ़ने के, पढ़ाने के लिए ही खड़ा हूं यहाँ पे, और आगे भी आपको पढ़ाने के लिए ही खड़ा रहूंगा, ठीक है। चलिए बेटा, ऑल द वेरी बेस्ट आप सबको neet के लिए, है ना।
बहुत बहुत आपको जो है अच्छे से आत्मविश्वास के साथ आप जाइएगा, है ना। गुड लक, शुक्रिया, थैंक यू, मिलेंगे कभी फिर से, धन्यवाद, याद रखिएगा।